हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? तो फटाफट से एक बार मुझे चैट सेक्शन में बता दो, क्या हम लाइव हैं, क्या ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है? तो स्वागत है आप सभी लोगों का Bahubali Physics के सीरीज में, स्वागत है आप सभी फ्यूचर डॉक्टर्स का NEETNation के इस चैनल पे। जल्दी बताइए फास्ट मुझे एक बार कि ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है। If everything is perfect we are good to go. Yes, good morning, good morning, good morning, good morning everyone, very good morning, good morning, good morning. Yes, after a long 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 time, ठीक है, एंड uh, माही भैया is back on the YouTube with the best of the series बेटा, ठीक है ना। तो आज हम क्या करने वाले हैं वो मैं आपको बता दूंगा, कब कब हम करने वाले हैं वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। Yes, who is eligible for this series, zero to hero series, सारी बातें करेंगे। यस, फटाफट से पहले जरा शेयर कर दो, स्प्रेड कर दो, अपने सभी दोस्तों को बुला दीजिए। लास्ट मिनट पर अगर आप लोगों को लग रहा है कि सब कुछ बिखरा हुआ है, ठीक है, लास्ट मिनट पर यदि आपको लग रहा है कि मेरे हाथ से सब कुछ निकल गया या बिखरा हुआ सा आप महसूस कर रहे हैं, तो यदि, सुनना ध्यान से, यदि आपको लगता है कि सब कुछ बिखरा हुआ है तो समझना, यदि आपको लगता है कि सब कुछ बिखरा हुआ है तो समझना ये एक नई एकता का शुभारंभ है। मेरे दोस्त, ये अंत नहीं आरंभ है, ये अंत नहीं आरंभ है। यस, सो जितने भी बच्चों ने अच्छे से चीजें की हुई हैं, अरे रुको यार, मैंने इतनी अच्छी शायरी बोली और हमारा आईपैड ही जो है गायब हो गया था। उसने कहा यह कि अंत नहीं आरंभ है। <laughs> है ना। मुझे टेक्नोलॉजी में अगर कुछ हो जाता है ना ऊपर नीचे, because I am not that much of tech savvy, मुझे बड़ा डर सा लगता है कि यार ये क्या हो गया। यस, हंड्रेड प्लस पॉसिबल। जल्दी से आप सब लोगों को एक बात बता देता हूं, जिस किसी भी स्टूडेंट्स ने थोड़ा बहुत physics पढ़ रखा है, रिवीजन में प्रॉब्लम है, फॉर्मूलाज याद नहीं रह रहे हैं, एक एक फॉर्मूला पॉइंट वाइज मैं आप लोगों के सामने लिखता चला जाऊंगा, ठीक है। आज हम क्या-क्या चीज़ें करने वाले हैं तो मैं बता देता हूं बेटा आप लोगों को। चैप्टर वाइज टोटल physics में अगर हम बात करते हैं, ठीक है ना, टोटल हमारी जो physics है उस physics में आ, कितने यहाँ पर एनसीईआरटी के पार्ट हैं। तो physics में दो चीज़ें बेटा, क्लास इलेवेंथ आप लोगों का कंप्लीट करना होता है और साथ ही साथ आपको क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट करना होता है, राइट। थोड़ा सा सीरीज के बारे में बता दूं तो थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या होने वाला है, ठीक है। क्लास इलेवेंथ में दो पार्ट है बेटा, क्लास इलेवेंथ में दो पार्ट है, पार्ट वन और क्लास इलेवेंथ में है एक आपका पार्ट टू। एनसीईआरटी जिस तरह से ब्रेक है उसी तरह से हम काम कर रहे हैं। तो पार्ट वन में आपका होने वाला है यूनिट्स एंड डायमेंशन से लगाकर कहां तक, till rotation, unit and dimension to rotation. तो ये जो आपका एक पार्ट है बेटा एनसीईआरटी का, ये हम आज कंप्लीट करेंगे, ठीक है। पार्ट टू में आपका कहां पर आता है, तो पार्ट टू में आप बात करते हो सर ग्रेविटेशन से लगाकर, पार्ट टू में आप कहां पर बात करते हो बेटा, ग्रेविटेशन से लगाकर तो आपको वेव्स तक, ठीक है, ग्रेविटेशन से वेव्स तक। ऐसे ही क्लास ट्वेल्थ में भी दो पार्ट है, तो टोटल चार पार्ट में we will cover entire theory, जिसमें हम लोग पॉइंट वाइज फॉर्मूलाज बनाएंगे। कुछ कुछ चीज़ों की मैं आप लोगों के लिए अनाउंसमेंट करता हूं कि ये जो BAHubali physics है, इसमें अभी मैंने आप लोगों को आठ क्लासेस का शेड्यूल दिया है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बम्पर ऑफर इस पे दे रहा हूं, ठीक है। तो सुनिएगा और आपको बहुत अच्छे से, है ना, जिन भी बच्चों ने अच्छे से पढ़ के रखा है उनके लिए बहुत बेहतरीन होने वाला है। तो चा-, दो क्लासेस यहाँ पर, तो क्लास इलेवेंथ के लिए दो क्लासेस, क्लास ट्वेल्थ के लिए दो क्लासेस, ये है थ्योरी की, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दो क्लासेस क्लास इलेवेंथ के एक हज़ार क्वेश्चंस करेंगे बेटा अपन यहाँ पर, और ट्वेल्थ में भी दो क्लासेस करके हम एक हज़ार क्वेश्चंस करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो थाउजेंड क्वेश्चंस, थाउजेंड क्वेश्चंस आपका काम बढ़िया हो जाएगा। टोटल कितना हो जाएगा, दो हज़ार सवाल। अब सवाल ये आता है कि सर आज तक अगर physics नहीं पढ़ी है तो बेटा ये सेशन अटेंड करना, फॉर्मूलाज रिवाइज करना, ठीक है। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि यार देखो ये सही तरीका है, बट अब और कुछ किया भी नहीं जा सकता। अगर अभी तक नहीं पढ़ रहे थे, नहीं पढ़ा, so this is the last hope that you can do something, और जिससे आप थोड़ा बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो आपको सारे फॉर्मूलाज अच्छे से रिवाइज करना है एंड उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। जो सवाल आपसे बन रहा है वेल एंड गुड है, जो नहीं बन रहा है उससे चाहे किसी से डाउट पूछो, सॉल्यूशन देखो, मदद लो किसी की, लेकिन वो सवाल तुम्हें करते आना चाहिए। That should be your attitude, क्योंकि केवल चौबीस पच्चीस दिन बचे हैं बेटा, तो बहुत स्ट्रांग तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है एवरीवन। बहुत बढ़िया, यहां तक सबको क्लियर है। अब क्या बम्पर ऑफर है, तो देखो यहां पर टू प्लस टू टोटल चार क्लास हो गई, टू प्लस टू टोटल ये चार, चार और चार आठ क्लासेस का शेड्यूल तो मैंने अभी आप लोगों को बता ही दिया।
इसके अलावा इसी BAHubali physics की सीरीज में मैं आप लोगों को ये बोल रहा हूं, एक होता है बच्चों NCERT में पॉइंट्स टू पॉन्डर, ठीक है ना, पॉइंट्स टू पॉन्डर, तो I will explain entire points to ponder in one go, ठीक है। दूसरा फिर यहां पर क्या होता है बेटा, पॉइंट्स टू पॉन्डर के बाद में complete experimental physics along with question, ठीक है ना, complete experimental physics, complete experimental physics with questions, ठीक है ना, with questions in one shot बेटा, ठीक है, एक शॉट, वन शॉट में सवालों के साथ कंप्लीट एक्सपेरिमेंटल physics, ये मेरा दूसरा आप लोगों को तोहफा। तीसरा यहां पर all graph based, all graph based questions, यहां पर हम क्या करेंगे, क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ बेटा, क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, एक क्लास यहां पर लेंगे, एक क्लास यहां पर लेंगे, ठीक है। इलेवेंथ के सारे ग्राफ, ट्वेल्थ के सारे ग्राफ, क्लियर है सब लोगों को? इतनी बातें समझ में आ गई। उसके अलावा आई विल बी टेकिंग, ठीक है, मॉर्निंग 22 अप्रैल से शुरू करेंगे हम ये वाली कहानी, ठीक है। 22 अप्रैल से ये मेरा टेंटेटिव डेट डिसाइडेड है बेटा कि 22 अप्रैल से, 22 अप्रैल के पहले पहले मैं ये सारा आपको करा दूं यहां तक। 22 अप्रैल के बाद में बच्चों यहां पर हम करेंगे एवरी डे, 22 अप्रैल के बाद में हम क्या करेंगे, एवरी डे हम करेंगे 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बेटा, 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हर दिन करेंगे, ठीक है ना, 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हर दिन, जिसमें क्या होगा तो सेक्शन बी में, सेक्शन बी में होंगे बेटा NCERT एग्जाम्पलर्स, कंपलसरी है ये, मैंने यहाँ पर NCERT एग्जाम्पलर्स जो होंगे वो यहाँ पर होंगे सेक्शन बी में, और सेक्शन ए में कुछ अलग सवाल। अब बताइए अगर इतना, इतना आपने जस्ट बिफोर नीट कर लिया तो क्या कुछ ऐसा है physics में जो रह जाता है या आप बेहतर स्कोर नहीं कर सकते? यार इसके लिए चैट सेक्शन थोड़ा सा जो है दिल से नहीं भर जाना चाहिए था, ठीक है। सो, अभी जो क्लासेस हैं, अगली क्लास का आपको जो शेड्यूल बना हुआ है वो 14 अप्रैल को दिख रहा है बेटा, क्योंकि मेरी थोड़ी सी ऑफलाइन में भी यूटिलिटी होती है तो मैं उसको फिगर आउट करा के विल प्लान डेली क्लासेस, ठीक है ना। अभी आप लोगों के लिए मोर देन इनफ चीज़ें मैंने प्लान कर दी है, थोड़ा प्लान किया है, थोड़े थोड़े करके एग्जीक्यूट करते हैं। पहले ये 8 क्लासेस एग्जीक्यूट करते हैं, उसके बाद में फिर ये मैंने बता आपको पहले से इसलिए दिया बिकॉज यू शुड अंडरस्टैंड कि सर के दिमाग में क्या चीज़ें हैं और अगर ये BAHubali physics हम फॉलो करते हैं तो हमारा कितना फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। तो you all will be getting 140 plus अगर आपने शिद्दत से इसको फॉलो कर लिया तो, ठीक है। गॉट द पॉइंट बेटा? चलिए आगे बढ़ें एवरीवन।
Class duration देखिए, since I am going to write down all the things, ठीक है, ऐसे क्लास में ही मैं लिखते चला जाऊंगा, नोट्स बनाऊंगा, so I don't know exactly कितना टाइम लेने वाला है, maybe 4 hours, maybe 5 hours, 6 hours, ठीक है, 6 घंटे हो सकता है, ठीक है। बट येस, आप नोट्स अगर नहीं बना रहे हैं साथ साथ तो कोई बात नहीं, you will be getting this notes in the Telegram बेटा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पहला दिन था इसलिए बहुत सारी चीज़ें आपको बतानी थी, that's why, uh, मैंने आपको कंप्लीट एक्सप्लेन कर दिया है। उसके साथ साथ बेटा 2025 वाले बच्चों के लिए मेरा Unacademy प्लस पर एक बैच आ रहा है जिसका नाम है फाल्कन, और अभी Unacademy का जो Subscription है वो मात्र मिल रहा है 5000 रुपये में, टिल कब तक, फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल तक। तो अगर कोई भी आपका जूनियर इंटरेस्टेड है या आप उसे जानते हैं और अगर वो स्टार्टिंग से physics को बढ़िया करना चाहता है तो suggest him a Falcon batch using code M S live, ठीक है। चलिए आ जाइए फटाफट शुरू करते हैं बेटा। सबसे पहला चैप्टर हम कौन सा शुरू करने वाले हैं, ऑफ कोर्स जल्दी बताइए, यूनिट्स एंड डायमेंशन, ठीक है। सबसे पहला चैप्टर हमारा होगा बेटा यूनिट एंड डायमेंशंस, ठीक है। चलिए आप बताइएगा आज के सेशन के बाद में कि सर लिखकर, अ, बढ़ाने वाला बढ़िया है या पहले से नोट्स बने हुए हो तो ज़्यादा अच्छा है, तो मैं थोड़ी और मेहनत कर लूँगा, मैं पहले से नोट्स लेकर आ जाऊंगा। बट पहले से नोट्स वाला सेशन मैं ऑलरेडी क्लास 11th क्लास 12th का ले चुका हूं, तो this is something new, तो हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहले बेटा यूनिट एंड डायमेंशन में जो हम बात करते हैं वो है फिजिकल क्वांटिटी की। तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जब आप डिफाइन करते हैं, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जब आप डिफाइन करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, उसमें दो चीजें आती है। क्या क्या आती है, एक क्वांटिटी को हम क्यू कहते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू को हम एन कहते हैं और यूनिट को हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। इसमें बच्चों लैग हुआ था, नहीं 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 होगा, लैग नहीं होगा, जस्ट अ मिनट, मैं कनेक्टिविटी चेक कर लेता हूं। ऑल गुड है बेटा, ऑल गुड नाउ? नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, यस आप सब ठीक है। तो Q is equal to क्या होता है बेटा, N into U होता है, जहां पर Q क्या है फिजिकल क्वांटिटी, N यहां पर न्यूमेरिकल वैल्यू, U यहां पर यूनिट होता है। अगर आपने U चेंज किया बेटा, अगर U आपका क्या होता है, U चेंजेस, तो उससे आपका N भी क्या होता है, N also changes, N also changes, but यहां पर ये Q कैसा रहता है बेटा, ये Q कांस्टेंट होता है। इसको ग्राफ बनाकर समझा देते हैं, ढंग से देखिएगा जरा। तो अगर आपने यहां पर N वर्सेस U का ग्राफ बनाया, यहां पर आपने लिया न्यूमेरिकल वैल्यू N, यहां पर आपने लिया बेटा से यूनिट U, तो देखिएगा जरा ये जो ग्राफ होता है, this graph goes like this, ये ग्राफ कुछ इस तरह से जाता है। ये ग्राफ क्या एक्सप्लेन कर रहा है? ये ग्राफ एक्सप्लेन कर रहा है कि अगर u बड़ा हुआ, यूनिट बड़ी हुई तो न्यूमेरिकल वैल्यू छोटी होगी, और अगर यूनिट छोटी हुई तो न्यूमेरिकल वैल्यू बड़ी होगी। अब समझाते हैं एग्जाम्पल से। जैसे आपने बोला मास, तो मास को अगर आप लिखोगे तो वन और वन के साथ आपने लिखा केजी, इसी को आप क्या लिख सकते हो, थाउजेंड ग्राम। इसी को आप क्या लिख सकते हो बेटा, थाउजेंड ग्राम। तो आपको समझ में आ गया कि केजी बड़ी यूनिट है, इसके साथ न्यूमेरिकल वैल्यू केवल वन है, ग्राम छोटी यूनिट है, उसके साथ न्यूमेरिकल वैल्यू थाउजेंड है। लेकिन यही ग्राफ अगर सवाल में आपको ऐसे पूछा जाए, यही ग्राफ आपको सवाल में ऐसे पूछा जाए कि यहां पर आपको लेना है n इंटू you और यहां पर आपको लेना है बेटा, चाहे n ले लो चाहे आप u ले लो, n और u में से कुछ भी, तो ग्राफ कैसा होगा, तो ग्राफ कैसा होगा। अब बच्चों ध्यान से सुनिएगा, सिंस यहां पर आपने वर्टिकल एक्सिस पर क्या लिया, n इंटू you, और n इंटू you कौन है, फिजिकल क्वांटिटी, जो क्या रहती है, कांस्टेंट। तो यहां पर लाइन कैसी चली जाएगी, स्ट्रेट लाइन चली जाएगी। लाइन कैसी होगी बेटा, स्ट्रेट लाइन, कांस्टेंट, वो वेरी नहीं करेगी, चाहे आपका n वेरी करे चाहे आपका u वेरी करे। इतनी बात अगर आपको समझ में आ गई हो तो इसी पॉइंट से रिलेटेड नेक्स्ट पॉइंट क्या, अगर Q is equals to N U है और अगर Q कांस्टेंट है बेटा, तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, हम लिखेंगे इसका मतलब N one U one is equals to हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, एन टू यू टू लिख सकते हैं। यही वो फॉर्मूला है जो यूनिट कन्वर्जन में काम आता है बेटा, यही वो फॉर्मूला है जो यूनिट कन्वर्जन में आप लोगों को काम आएगा। क्या यहां तक सबको सारी बातें क्लियर हो रही है? फिजिकल क्वांटिटी में इतनी बात सबको समझ में आ गई बच्चों? किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन? नेक्स्ट कहानी, नेक्स्ट कहानी आती है जिसे हम कहते हैं बेटा डायमेंशंस, ठीक है ना। नेक्स्ट यहां पर कौन-कौन से फिजिकल क्वांटिटीज है पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं फटाफट से। तो फिजिकल क्वांटिटीज को हम डिफाइन करते हैं कितने तरीकों से, तीन तरीकों से। कितने तरीकों से डिफाइन करेंगे बेटा फिजिकल क्वांटिटी को हम? तीन तरीकों से। कौन-कौन से तरीके हैं तीन? यहां पर देखिए कंप्लीट रिवीजन मतलब कंप्लीट रिवीजन, ठीक है ना। तीन तरीकों में पहला तरीका जिसे हम कहते हैं सर फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज जो ना एक दूसरे पर डिपेंड करें ना किसी और पर डिपेंड करें। ये कैसे होते हैं बेटा? ये होते हैं इंडिपेंडेंट। ये कैसे होते हैं दोस्त? ये होते हैं कंप्लीटली इंडिपेंडेंट, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर क्या-क्या होंगे फटाफट से बताइए। एग्जाम्पल के तौर पर मास, लेंथ, मैं इधर से बोल रहा हूं आप उस तरफ बोलिए, दोहराते जाइए साथ साथ, तो रिवीजन बहुत बेहतरीन और प्रॉपर होगा। मास, लेंथ, साथ में क्या आएगा टाइम, फिर क्या आएगा बेटा यहां पर करंट, और क्या होगा टेम्परेचर, और क्या होगा बेटा ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है। और क्या होगा बेटा, तो लास्ट होगा आपका amount of substance. Is that clear? ये पता होना चाहिए कि ये यहां पर टोटल सेवन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज है जो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करती है और ना ही किसी और पर डिपेंड करती है। ये ऐसे फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज है जिससे पूरी physics को डिफाइन किया जा सकता है। फिर दूसरा आता है बेटा जिसे हम कहते हैं डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी। क्या होते हैं डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी? जो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी या बेस क्वांटिटी की मदद से डिराइव किए जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप बोलेंगे सर वेलोसिटी, वेलोसिटी को डिराइव किया जाता है लेंथ और टाइम यूज करके बेटा। किससे? लेंथ और टाइम की मदद से डिराइव होगा। फोर्स की अगर आप बात करोगे तो फोर्स आएगा बेटा यहां पर मास इनटू में एक्सेलरेशन। मास और एक्सेलरेशन को लिखेंगे वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम। फिर आप यहां पर क्या लिखोगे, मास तो मास रहेगा, वेलोसिटी को लिख सकते हो लेंथ बाय टाइम, तो length divided by time square. Everyone clear है यहां तक? तो derived physical quantities are those जो बेस क्वांटिटीज को यूज करके यहां पर बनाई जाती हैं। फिर आती हैं कुछ ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज बेटा, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जो क्या होती हैं यहां पर आ, ना तो फंडामेंटल में आती है और ना डिराइव्ड में आती है, जैसे आपका plane angle and solid angle. कौन कौन से एंगल बेटा? Plane angle and solid angle, ठीक है ना, plane angle and solid angle. Got the point everybody? ठीक है, तो बेसिक्स यहां पर क्लियर हो गया, फटाफट से क्लियर हो गया। अब डायमेंशन के बारे में बात करते हैं कि डायमेंशन का इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों हम डायमेंशन पर बात करते हैं। देखिए बहुत सारी थ्योरी और बहुत कुछ बात की जा सकती है, but I am writing down the things, points बनाकर ये सेकंड पॉइंट हमने कंप्लीट किया। वही चीजें जो सवाल के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है और जो आप लोगों को रिवाइज करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर आता है बेटा थर्ड पॉइंट, जिसे अपन कहते हैं डायमेंशन। थर्ड पॉइंट जिसे अपन क्या कहते हैं बेटा, डायमेंशन। बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल आएगा ही आएगा इससे, ठीक है। डायमेंशंस, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी की पावर्स में रिप्रेजेंट करने का तरीका इस डायमेंशंस बेटा, ठीक है ना। जैसे मुझे अगर यहां पर एग्जांपल के तौर पर वेलोसिटी को क्या करना हो, रिप्रेजेंट करना हो, तो मैं वेलोसिटी को कैसे रिप्रेजेंट करूंगा? इसको डायमेंशन को हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा जाता है। वेलोसिटी को डिफाइन करने के लिए मास की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन लेंथ की वन पावर चाहिए और टाइम की पावर माइनस वन चाहिए। तो यहां पर this is what we called dimension बेटा, इसे हम क्या कहते हैं, डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी, इसे स्क्वायर ब्रैकेट में हम लिखते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है? डायमेंशन से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में हम बात करते हैं। आप सब लोगों को मालूम है, आप सब लोगों को मालूम है कि एरिया क्या चीज होती है, ठीक है ना। एरिया, डायमेंशन ऑफ एरिया, अब देखिए डायमेंशन ऑफ एरिया की जब हम बात करेंगे तो आप बोलेंगे सर एरिया तो सर्कल का भी हो सकता है, और सर्कल का एरिया होगा तो आप लिखोगे sir pi R square. Area तो यहां पर रेक्टेंगल का भी हो सकता है, मैंने कहा बिल्कुल सही हो सकता है, और रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा बेटा, लेंथ इनटू विड्थ होगा। फिर आपने बोला सर एरिया तो स्क्वायर का भी तो हो सकता है, और स्क्वायर का एरिया क्या होगा बेटा, ए स्क्वायर। फिर आप यहां पर सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर भी ले सकते हैं, जिसे you can write 4 pi R square. तो बच्चों यहां पर चाहे आप ये सभी चीजें यूज कर रहे हैं, चाहे आप फॉर्मूला सर्कल का यूज करें, स्क्वायर का यूज करें या रेक्टेंगल का यूज करें, यहां पर जो एरिया का डायमेंशन आएगा बेटा, जो एरिया का डायमेंशन आएगा वो आएगा ओनली एल स्क्वायर। इससे हमें एक बात समझ में आती है कि dimension does not depend on which formula we are using. चाहे कोई भी फॉर्मूला यूज करो, ठीक है, whatever formula you guys are using, dimension हमेशा सेम ही आने वाला है। तो फॉर्मूले के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, पहली बात ये समझ में आ गई, क्लियर है सबको? चलिए बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। यहां पर नोट पॉइंट भी देखो आप लिखते चलिएगा अगर आपको लगता है कि हाँ ये बात आपको पता नहीं थी तो। अब मैं डायमेंशन में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमेंशन है जो आपको पता होना चाहिए किसी भी सवाल को सॉल्व करने के लिए, ठीक है ना एवरीवन। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमेंशंस यहां पर जो हमें हर दम याद होंगे तो बहुत अच्छे से काम हो जाएगा। Most important, most important dimensions, most important dimensions कौन-कौन से हैं? सबसे पहला तो वही वेलोसिटी, वेलोसिटी के लिए डायमेंशन होगा L T minus one. Acceleration, acceleration का डायमेंशन होगा बेटा एल टी माइनस टू। फिर उसके बाद में फोर्स का डायमेंशन होगा बेटा M L T to the power minus two. ये तो सुपरस्टार है, फोर्स जो है ना बेटा ये सुपरस्टार है। फोर्स का डायमेंशन सबको याद होना ही चाहिए, ये बहुत सारी जगहों पर यूज होता है और डायरेक्ट, आ, जो है आपको, आ, क्वेश्चन पता चल जाएंगे। वर्क हो गया, एनर्जी हो गया और टॉर्क हो गया, इन सब के लिए सेम होता है। वर्क, एनर्जी, टॉर्क बेटा, वर्क, एनर्जी, टॉर्क, इन तीनों के लिए डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा, M L square T to the power minus two. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कई बार डायरेक्ट सवाल आता है कि बताइए इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज में से किसका डायमेंशन जो है सिमिलर है। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? आगे बढ़े बेटा, क्लियर है, बहुत बढ़िया। नाउ सेकेंड हम यहां पर बात करते हैं किसका, अब वर्क हो गया, एनर्जी हो गया, तो आता है यहां पर बेटा पावर, ठीक है ना, क्या आता है यहां पर पावर। पावर के डायमेंशन की जब आप बात करोगे वो होता है एनर्जी पर यूनिट टाइम, तो डायमेंशन हो जाएगा M L square T to the power minus three. Energy यहां पर पर यूनिट टाइम तो M L square T to the power minus three. फिर आता है बेटा देखो यहां पर, चाहे आप प्रेशर लिखें, चाहे आप क्या लिखें बेटा प्रेशर, प्रेशर या फिर आप लिखेंगे बेटा स्ट्रेस, या फिर आप लिखेंगे यंग्स मॉडुलस। प्रेशर, स्ट्रेस या फिर modulus of elasticity, Young's modulus हो, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी हो, या फिर आपका हो यहां पर बल्क मॉडुलस बेटा, Young's modulus, bulk modulus, modulus of rigidity, इन सबके भी फॉर्मूलाज क्या होते हैं बेटा, एग्जैक्ट सेम होते हैं। तो चाहे यंग्स मॉडुलस हो, चाहे जी हो, या फिर चाहे यहां पर क्या हो बेटा आपका, आप बोलेंगे सर बल्क मॉडुलस बी हो, तो हम लिखेंगे डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा, M L to the power minus one, T to the power minus two, क्योंकि प्रेशर क्या होता है बेटा, force per unit area. Pressure क्या होता है बेटा, फोर्स पर यूनिट एरिया। क्या ये बात भी सबको समझ में आ गई? तो मैं एक एक करके सारी चीजें आपके सामने लिखते चले जा रहा हूं, जिसे आप ध्यान में रखेंगे तो काम आपका बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए moment of inertia. Moment of inertia क्या होता है, तो मास इनटू में डिस्टेंस का स्क्वायर। तो ये होगा बेटा यहां पर एम एल स्क्वायर होगा, इसमें टी जीरो हो जाता है। फिर आता है आपका angular momentum. What is angular momentum? तो एंगुलर मोमेंटम होता है बेटा एम वी आर. क्या होता है बेटा, एम वी आर. एम का मास एम, वी का एल टी माइनस यहां पर क्या होगा बेटा वन, और आर का होगा एल, यानी कि इसका डायमेंशन क्या हो गया, M L square T minus one. क्या हो गया बेटा dimension, M L square T minus one, angular momentum. वो सभी फॉर्मूलाज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बस मैं वो लिख रहा हूं, प्लीज ध्यान से सुने समझें। क्या यहां तक सबको क्लियर हो गया? ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट बेटा आपका linear momentum, P is equal to mass into velocity. यहां पर इसका डायमेंशन क्या हो जाएगा, एम एल टी माइनस क्या हो जाएगा बेटा वन, एम एल टी माइनस क्या हो जाएगा बेटा वन। क्या यहां तक भी बात समझ में आ गई? नेक्स्ट आगे बढ़े बच्चों, आगे बढ़े जी, ठीक है। इसके बाद आता है हम नेक्स्ट जब बात करेंगे बेटा लेटेंट हीट का, ठीक है, किसकी बात करेंगे बेटा, लेटेंट हीट का। तो अब यहां पर ध्यान से सुनिएगा, when you are talking about latent heat, इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो होता है L square T to the power minus two. क्या होता है बेटा, L square T to the power minus two. अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको यह समझ में आ गया कि सर ये एक तरह से वेलोसिटी का स्क्वायर ही हो गया। ये क्या हो गया बेटा, वेलोसिटी का स्क्वायर हो गया। तो असर्शन रीजन में इसका सवाल बनता है, ठीक है। डायमेंशन में यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम? ये सारे फॉर्मूलेज याद होने चाहिए। इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो what you have to remember, अब डायमेंशन में अधिकतर जब क्लास ट्वेल्थ के डायमेंशन बच्चों के सामने आते हैं तो बहुत परेशान होते हैं। क्लास ट्वेल्थ के डायमेंशन याद रखने के कुछ तरीके बताते हैं। आपको पता होना चाहिए चार्ज का डायमेंशन क्या होता है। तो जो चार्ज होता है बेटा वो होता है यहां पर ए और साथ में होता है टी। चार्ज का डायमेंशन क्या होता है बेटा, ए और साथ में क्या होता है टी। अब आपको यहां पर कुछ कुछ फॉर्मूले अगर पता हो तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। आपको वर्क डन तो पता है, अब आपसे पूछा जाएगा V, और ये V क्या है बेटा, ये V है पोटेंशियल, या इस V को हम बोलते हैं बेटा, इस V को हम क्या कह सकते हैं, वोल्टेज। पोटेंशियल बोलो या फिर क्या बोलो बेटा, इसको वोल्टेज बोलो। अब देखो यहां पर ये बेसिक फॉर्मूले में क्या होता है बेटा, ये होता है work done per unit charge, या तो इससे निकल जाएगा या फिर एक चीज आपको और पढ़ा रखी है, क्या पढ़ा रखी है, P is equal to V into में I बेटा, ये भी आप लोगों ने पढ़ा है। P क्या है यहां पर, P है बेटा पावर, V क्या है वोल्टेज, I क्या है करंट। तो यहां से भी वैल्यू निकल कर आ जाएगी। कैसे निकालेंगे, तो भाई हमने इससे किया तो हमें पता चला कि M L square T to the power minus two, और यहां पर चार्ज के लिए अपन क्या लिखेंगे, ए और साथ में क्या लिखेंगे टी। तो वे, जो वोल्टेज है उसका डायमेंशन क्या आ जाएगा, एम एल स्क्वायर, यहां पर T to the power minus three और A to the power minus one. Now यहां से अगर आप वोल्टेज के लिए लिखोगे तो वो क्या हो जाएगा बेटा, that voltage would be power divided by current. और पावर के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा बेटा, पावर अभी पढ़ाया था, M L square T to the power minus three, और नीचे यहां पर करंट क्या हो जाएगा बेटा, ए। तो आपके पास यहां से भी फॉर्मूला सेम ही आ गया, M L square T to the power minus three A to the power minus one. क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? So this is also very very important. Class twelfth का कोई भी डायमेंशन बहुत इजीली क्रैक हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एवरीवन, क्या यहां तक बात समझ आ गई सब लोगों को? नेक्स्ट, ये पता होने के बाद में और क्या पता होना चाहिए? अब आपको बहुत सारी चीजें पूछी जाएगी। कोई पूछेगा कि बताइए कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या होगा, तो भाई हम बोलेंगे कैपेसिटेंस का फॉर्मूला चाहिए ना, तो कैपेसिटेंस क्या होता है, Q is equal to CV के फॉर्मूले से डिराइव होगा। यार मुझे मालूम है Q क्या है, मुझे मालूम है V क्या है, तो मैं C का डायमेंशन डिराइव कर लूंगा। एवरीवन लॉजिक समझ आ रहा है? हर चीज याद नहीं रखी जा सकती बेटा। वो जो टेबल होती है एनसीईआरटी में जिसमें पचास साठ अलग अलग डायमेंशन लिखे होते हैं, सारे याद नहीं किए जा सकते और ना ही याद करने की जरूरत है। जो जो चीजें तुम्हें पता है बस उन्हीं चीजों के बेसिस पर सारा काम किया जा सकता है। तो you have to understand कि क्या करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, यहां पर अगर कोई आपसे पूछे बताइए डायमेंशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, कोई आपसे पूछे, नया ही सवाल लेकर आ गया, ठीक है ना, लेकिन उसके पहले कुछ चीजें और बता देता हूं बेटा। L बाय आर जब आप यहां पर करोगे, ठीक है, आर इंटू में C जब यहां पर करोगे, या फिर under the root of L C जब आप यहां पर देखोगे, ये सभी का सभी चीजें क्या होती है बेटा, टाइम होती है। ये सभी की सभी चीजें क्या होती है, टाइम होती है। Very very important, very very important. Direct सवाल आते हैं बेटा कि बताइए इसमें से कौन सा यूनिट टाइम बनाएगा, कौन सा डायमेंशन टाइम का डायमेंशन होगा, तो इसे याद रखना आप लोगों को, ठीक है ना। इसे क्या करेंगे बेटा, आप याद रखेंगे। अब मैंने आपसे क्या कहा था कि कोई आपसे पूछे कि बताइए dimension, dimension of electric field and magnetic field क्या होगा, ठीक है। मान लीजिए आपके सामने सवाल आया और आप क्लूलेस हैं, आपको नहीं पता, लेकिन आपको इतना जरूर पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है उसे हम क्या लिख सकते हैं, उसे हम लिख सकते हैं फोर्स पर यूनिट चार्ज।
अब फोर्स के डायमेंशन मुझे मालूम है, चार्ज के डायमेंशन मुझे मालूम है, मैं इलेक्ट्रिक फील्ड का डायमेंशन बना दूंगा, बन जाएगा नहीं बनेगा, समझ आ रहा है? तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायमेंशन कैसा हो गया, ये हो जाएगा एम, एल हो जाएगा square, T to the power पता है क्या हो जाएगा माइनस थ्री, और ए टू दी पावर क्या होगा minus one. Got the point everyone? समझ गए? समझ गए? सबको चमका? किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई दिक्कत बेटा? अच्छा एम एल स्क्वायर नहीं आएगा, सॉरी एक एल कम होगा, एम एल स्क्वायर नहीं आएगा, मैंने गलती से स्क्वायर कर दिया, ठीक है, है ना। यहां पर एल की पावर वन ही रहेगी, एल की पावर वन, फोर्स है ना, M L T to the power minus two और ए टी ऊपर जाएगा। मैग्नेटिक फील्ड, क्या तुम जानते हो मैग्नेटिक फील्ड के लिए हम क्या लिख सकते हैं? F is equal to B I L. तो मैंने क्यों पिछली स्लाइड में फोर्स को स्टार बनाकर रखा था? क्योंकि फोर्स एक ऐसा डायमेंशनल फॉर्मूला है जो लगभग लगभग हर जगह सेट हो जाता है और उससे हर तरह की डायमेंशन कैलकुलेट की जा सकती है। दैट इज वाई अब यहां पर F is equal to B I L हो गया, आई करंट है, एल लेंथ है, एफ आपका फोर्स है। तो डायमेंशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड अगर हमें निकालना है तो क्या हो जाएगा बेटा, एफ डिवाइडेड बाय आई और साथ में क्या होगा एल। तो हम बोलेंगे बहुत आसान हो गया सर इसका डायमेंशन, ये हो जाएगा यहां पर M L square, sorry square नहीं आएगा, M L T to the power minus two, नीचे क्या होगा करंट के लिए एम्पियर और लेंथ के लिए बेटा एल, एल से एल कैंसिल हो गया, so dimension would be M, यहां पर T to the power minus two और A to the power minus one. अब बताइए जरा एवरीवन, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं that you can identify, derive कर सकते हो, डायरेक्ट निकल कर आ सकती है, ठीक है। इसके अलावा और क्या-क्या चीजें हैं जो आपको याद होनी चाहिए? तो आपको याद होनी चाहिए बेटा कि यहां पर जो डायमेंशन ऑफ सी होता है, सी, वो ही यहां पर क्या होता है बेटा, one divided by under the root of क्या होता है यहां पर mu naught into epsilon naught, जहां पर म्यू नॉट क्या है, परमिटी, म्यू नॉट है परमिएबिलिटी, और एप्सिलॉन नॉट क्या है बेटा, परमिटिविटी। ये सब कुछ आप जानते होंगे, ठीक है ना एवरीवन, क्लियर बच्चों? ये रिवीजन क्लास है, कुछ चीजें आप लोगों के लिए हो सकता है एकदम से नहीं हो, तो मैं ये बोल रहा हूं कि जितना मैं लिख रहा हूं उतना तो कम से कम, ये बेयर मिनिमम है, इतना तो आपको आना ही चाहिए। तो यहां पर इसका डायमेंशन क्या हो गया बेटा, ये जो आप देख रहे हो one divided by this is actually equals to C, और सी यहां पर क्या है बेटा, तो सी स्पीड ऑफ लाइट है, जिसका डायमेंशन क्या होगा, एल टी माइनस वन होगा। You have to remember this thing. अब अगर आपसे कोई बोल ले कि बताइए डायमेंशन ऑफ एप्सिलॉन नॉट यहां पर क्या होगा, आपसे कोई पूछ ले डायमेंशन ऑफ म्यू नॉट यहां पर क्या होगा, you can derive all these things बेटा, ठीक है ना। एक और चीज यहां पर छोटी-छोटी बातें होती है, आइए जरा समझाते हैं। सर कैसे डिराइव करेंगे epsilon naught and mu naught को बेटा?
ठीक है, तो अगर कोई भी, कोई भी करंट कैरिंग वायर हो, कोई भी करंट कैरिंग लूप हो बेटा, उसके सेंटर पर कोई भी करंट कैरिंग लूप हो उसके सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है mu naught I divided by two R, mu naught I divided by two R. और तुम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला बना लिया, मैग्नेटिक फील्ड पता है, आर पता है क्या होता है, आई पता है क्या होता है, तो म्यू नॉट आ जाएगा। बोलो यस और नो। फिर तुम्हें एप्सिलॉन नॉट निकालना है ना बेटा, एप्सिलॉन नॉट कूलम्ब्स लॉ में यहां पर यूज होता है F is equal to one divided by क्या होता है बेटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, यहां पर क्या होता है क्यू वन, यहां पर होता है क्यू टू और नीचे क्या होता है सर आर का स्क्वायर। तो यहां से एप्सिलॉन नॉट की डिपेंडेंसी किसके ऊपर है, दो चार्जेस के ऊपर, which is Q one and Q two, और यहां पर यह आ जाएगा आर स्क्वायर, साथ में आ जाएगा एफ। क्या आपको चार्जेस के डायमेंशन पता है, क्या आपको आर का डायमेंशन पता है, क्या आपको एफ का डायमेंशन पता है? तो yes we can get the value. Am I right everybody? Clear है? नहीं पढ़ाओ, कभी नहीं पढ़ाओ तो भी काम हो जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में? समटाइम्स, समटाइम्स क्या होता है ना, ये चीजें अगर आप भूल गए बेटा, ये इतना तो बेसिक है कि क्यों आपको पता होना चाहिए क्या है, ठीक है। पोटेंशियल क्या होता है उसके डेफिनेशन की दो तरीके हो गए। पोटेंशियल पता होने के बाद में कैपेसिटेंस निकालना हो निकल जाएगा, इंडक्टेंस निकालना हो निकल जाएगा, रेजिस्टेंस निकालना हो निकल जाएगा, फिर चाहे जो निकालो आप, ठीक है। गॉट द पॉइंट एवरीबॉडी? बहुत बढ़िया। यहां तक अगर समझ में आ गया हो तो फटाफट से चैट में थम्स अप कर दो। आगे बढ़ते हैं कि भाई डायमेंशंस के यूज क्या-क्या हैं, ठीक है ना। अब डायमेंशंस के यूज पर आते हैं, तो यूज ऑफ डायमेंशन, ठीक है, ये हमारा पॉइंट नंबर बनेगा फिफ्थ बेटा, ठीक है ना। मैं पॉइंट वाइज बना रहा हूं सो that आप लोगों को पूरा चैप्टर पॉइंटर्स के फॉर्म में मिल जाए, ठीक है। यहां पर हम बात करेंगे next is use of dimension, use of dimension, use of dimensions. Use of dimension में पहला यूज होता है बेटा क्या, तो आप बोलेंगे पहला यूज है sir N one U one is equal to N two U two. हम क्या कर सकते हैं इसकी मदद से, हम कर सकते हैं यूनिट कन्वर्जन। क्या कर सकते हैं बेटा, यूनिट कन्वर्जन कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। कैसे करना यूनिट कन्वर्जन, तो 500 सवाल करवाऊंगा, उसमें एक सवाल इसका आएगा, ठीक है। 500 सवाल जब आएंगे उसमें करवाएंगे, ठीक है। फिर सेकंड यहां पर क्या होता है बेटा, तो यहां पर इसे हम बोलते हैं principle of homogeneity. Second one is principle, second one is principle of homogeneity. और क्या बोलता है बेटा principle of homogeneity, everyone? Principle of homogeneity कहता है कि इफ समथिंग से F is equals to A plus यहां पर क्या हुआ बेटा बी, तो dimension of F should be equal to dimension of A and this is equal to dimension of B. ऐसा होना जरूरी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर सवाल कई बार आते ही हैं बेटा, ठीक है ना। तो प्रीवियस ईयर में आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर में आपको बहुत सारे देखने को भी मिल जाएंगे। तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी क्या होगा यहां पर, राइट हैंड साइड के dimension should be equal to left hand side के डायमेंशन, राइट हैंड साइड के dimension should be equal to left hand side के डायमेंशन। Is that clear? जैसे एक यहां पर आपको एग्जांपल से बता देते हैं, एक यहां पर आपको एग्जांपल से बता देते हैं बेटा, velocity v is equals to, velocity v is equals to, यहां पर क्या बोला है, तो यहां पर आपको बोला गया है कि velocity v is equals to a into में टाइम t और प्लस यहां पर बोल दिया बेटा क्या, तो ये हो गया आपका b t square. Velocity v is equals to यहां पर a t plus b t square. तो आप बोलोगे वेलोसिटी का जो डायमेंशन होगा वही डायमेंशन ए टी का होना चाहिए, वही डायमेंशन ए टी का होना चाहिए, राइट। तो इससे डायमेंशन ऑफ ए निकल कर आ जाएगी। तो डायमेंशन ऑफ ए क्या होगा, dimension of A would be dimension of velocity divided by time. Velocity क्या होता है बेटा, तो वेलोसिटी होता है यहां पर आपका, अ, लेंथ इनटू में time to the power minus one और नीचे आपने टाइम एक और कर दिया। तो जो ए होगा उसका डायमेंशन हो गया एल टी माइनस टू, यानी कि ये एक्सेलरेशन हुआ, यानी कि ये एक्सेलरेशन हुआ। सिमिलरली जो डायमेंशन v का है बेटा वही डायमेंशन किसका होना चाहिए था, बी टी स्क्वायर का। Rule is very simple, rule is very simple. यदि कोई दो चीजें जुड़ रही है या घट रही है तो वो तभी जुड़ सकती है और घट सकती है जब उनके डायमेंशन सेम होंगे। एम आई राइट? तभी वो जुड़ पाएंगी और घट पाएंगी जब उनके डायमेंशन सेम होंगे, अदरवाइज ऐसा नहीं हो पाएगा। तो यहां पर आप लिखेंगे सर बी का डायमेंशन अगर निकालना है तो ये होगा वी का dimension divided by T square. अब हम जानते हैं वी का डायमेंशन तो क्या होता है बेटा, L T to the power minus one, और टी का डायमेंशन क्या होगा बच्चों, टी स्क्वायर। तो जो आपका बी होगा वो एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जिसका dimension L T to the power minus three है। एम आई राइट एवरीबॉडी? क्या यहां तक सबको क्लियर हो गया कि how to get the dimension? तो पहला यूज है यूनिट कन्वर्जन, दूसरा यूज है principle of homogeneity, dimensionally correctness check करने का तरीका, whether a given equation is dimensionally correct और नॉट। अब यहां पर इसी, अ, सेकेंड पॉइंट से, इसी सेकेंड पॉइंट से रिलेटेड एक नोट होता है बेटा, वो आपको समझना है सभी लोगों को। नोट पॉइंट मतलब इंटरेस्टिंग सवाल, नोट पॉइंट मतलब इंटरेस्टिंग सवाल, वो ये कि अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है, if, if any equation, if any equation is dimensionally correct, everyone, if any equation is dimensionally correct, अगर कोई इक्वेशन कैसी बेटा डायमेंशनली करेक्ट है, देन, देन क्या होगा यहां पर, then it may और may not correct physically, it may और may not, it may और may not correct physically, it may और मे नॉट करेक्ट फिजिकली। क्या ये बात भी सबको समझ में आ गई? फिजिकली वो करेक्ट हो ऐसा जरूरी नहीं है। आपको एक एग्जांपल से समझाते हैं, आपको एक एग्जांपल से समझाते हैं, S equals to U T और प्लस यहां पर आपने लिखा बेटा हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है। ये वाली इक्वेशन डायमेंशनली भी करेक्ट है, ये वाली इक्वेशन आपकी अगर आप देखोगे तो क्या ये इक्वेशन आपकी डायमेंशनली करेक्ट है बच्चों? जल्दी बताओ, क्या ये इक्वेशन आपकी डायमेंशनली करेक्ट है? हम बोलेंगे यस। क्या ये इक्वेशन आपकी मैथमेटिकली यानी कि फिजिकली करेक्ट है? हम बोलेंगे यस। लेकिन अगर एक एग्जांपल मैंने लिया s इक्वल्स टू, यहां पर मैंने कर दिया ut और मैंने हाफ की जगह पर वन कर लिया और इसको कर दिया ए टी स्क्वायर, तो ये जो इक्वेशन जो हमने लिखी है सेकंड पर, ये डायमेंशनली तो अब भी करेक्ट है लेकिन फिजिकली रॉन्ग हो गया। ये क्या हो गया बेटा आपका? तो ये हो गया आपका डायमेंशनली, तो क्या हो जाएगा बेटा डायमेंशनली तो ये अब भी करेक्ट है, लेकिन मैथमेटिकली कैसा हो गया ये? मैथमेटिकली ये रॉन्ग हो गया। इसलिए हमने लिखा है कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी अगर डायमेंशनली करेक्ट है तो हो सकता है वो फिजिकली रॉन्ग हो जाए, हो सकता है वो फिजिकली सही हो जाए, ठीक है। लेकिन इसके रिवर्स में बात करेंगे बेटा, अगर if any equation, if any equation is physically, if any equation is physically और उसे बोलेंगे मैथमेटिकली बेटा, फिजिकली और मैथमेटिकली, फिजिकली और मैथमेटिकली करेक्ट, अगर ऐसा है तो it will be, it will dimensionally, it will dimensionally correct as well, is it will dimensionally correct as well, यानी कि कंपल्शन हो गया। अगर कोई, अगर कोई भी इक्वेशन कैसी करेक्ट है बेटा, फिजिकली अगर कोई इक्वेशन करेक्ट है, जैसे यहां पर अपन ने लिखा फिजिकली या फिर मैथमेटिकली करेक्ट है, तो वो डायमेंशनली भी करेक्ट होगा 110%, यहां पर मे और मे नॉट भी नहीं होगा। इसके लिए हम क्या देखेंगे, इसके लिए हम देखेंगे बेटा एक इक्वेशन जहां पर बच्चों को अक्सर कंफ्यूजन होता है। इक्वेशन आती है बेटा यहां पर एक जिसके बारे में बच्चे सोचते हैं कि शायद एक सही नहीं होगा, और वो है S N is equal to U और प्लस यहां पर क्या होता है बेटा, S N is equal to U plus, जल्दी बताइए इक्वेशन याद है, S N is equal to, थोड़ा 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 तुम लोग भी आओ चैट में जरा, राइट, टू एस, वाह बहुत बढ़िया। मैं लिख रहा हूं S N, distance travelled by the particle in one second, ठीक है ना, distance travelled by the particle in one second, ये होगा ए बाई टू, यहां पर क्या होगा बेटा ए बाई टू, ठीक है, A by two and two N minus one, is that clear? A by two, हाँ ये हुई ना बात, A by two, two N minus one. Is that clear? A by two, two N minus one. यहां पर बेटा ये जो है ना, ये भी डायमेंशनली करेक्ट है, बिकॉज ये क्या है आपका, ये आपका डिस्टेंस इन वन सेकेंड बेटा, distance in one second only. तो यहां पर हिडन इस एस के साथ, यहां पर इस यू के साथ हिडन वन सेकेंड मल्टीप्लाइड है, यहां पर भी हिडन वन सेकेंड मल्टीप्लाइड है। तो ये इक्वेशन मैथमेटिकली और डायमेंशनली दोनों करेक्ट है। तो जब भी कभी कोई इक्वेशन, मैंने इसको क्या कहा है बेटा, नोट पॉइंट कहा है, ध्यान से देखिए आप जरा, मैंने इसको क्या कहा है, नोट पॉइंट कहा है। कोई भी, कोई भी इक्वेशन यदि कैसा होगा बेटा, मैथमेटिकली, मैथमेटिकली करेक्ट होगा तो फिजिकली भी करेक्ट होगा, फिजिकली अगर करेक्ट है तो आप बोलेंगे डायमेंशनली भी करेक्ट है, लेकिन रिवर्स ट्रू नहीं है, डायमेंशनली करेक्ट है तो मैथमेटिकली रॉन्ग हो सकता है। प्लीज इस बात को ध्यान रखें। तीसरा यहां पर सेकेंड यूज से रिलेटेड नोट पॉइंट क्लियर हो गया। तीसरा जो यूज होता है बेटा डायमेंशन का, वो तीसरा यूज आपको समझाना है। तीसरे यूज पर आ जाते हैं फटाफट से। तीसरा यूज क्या होता है बच्चों, तो यहां पर dimensions can be use, dimensions क्या हो जाएंगे बेटा, dimensions can be, can be used to derive, used to derive an expression, derive an expression. Example के तौर पर आपको पता होता है कि जैसे time period depends on, time period of a physical pendulum depends on three things बेटा, ठीक है ना। कोई अगर मेरे पास यहाँ पर पेंडुलम है और वो पेंडुलम यहाँ पर आपने देखा इस तरह से होता है बच्चों, उस पेंडुलम को अगर आपने इस तरह से ऑसिलेट करवाया, उसका टाइम पीरियड तीन चीजों पर डिपेंड कर रहा है। किस किस पर, मास ऑफ द बॉब पर, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग पर and acceleration due to gravity पर। तो यहां पर हम डायमेंशनली वी कैन राइट कि T is proportional to mass to the power A, length to the power B and G to the power C. यहां पर we know the dimension of mass, we know the dimension of length, we know the dimension of G. तो डायमेंशनली इसको हम डिराइव कर सकते हैं, T या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगा बेटा under the root of L divided by G. यहां पर जब आप प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं तो एक कांस्टेंट होता है, और ये जो कांस्टेंट होता है बेटा ध्यान से सुनना, इस कांस्टेंट की information can not be obtained, cannot be obtained by dimensional analysis, cannot be obtained by dimensions. Dimensions की मदद से हम इसको ऑब्टेन्ड नहीं कर सकते। इसका मतलब डायमेंशन एनालिसिस का ये क्या हो गया, एक ड्रॉबैक हो गया। यहां पर K में 2 पाई भी हो सकता है, साइन थीटा भी हो सकता है, कॉस थीटा भी हो सकता है, ठीक है ना। तो इसके कुछ ड्रॉबैक्स हैं। ड्रॉबैक्स कैसे हैं, ये केवल उसी इक्वेशंस को डिराइव कर सकता है जो मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन में रखे हों, एडिशन प्लस माइनस वाली टर्म डिराइव नहीं कर सकते। तो यहां पर आपको कुछ जो है इसके ड्रॉबैक्स बता देते हैं बेटा, कुछ इसके जो है ड्रॉबैक्स हैं और ये सारी चीजें आप लोगों को पता होनी चाहिए एग्जाम में जाने से पहले, क्योंकि इन ड्रॉबैक्स पर भी असर्शन रीजन बन सकता है बेटा, ठीक है ना। तो यहां पर प्लस एंड माइनस वाली टर्म, प्लस एंड माइनस वाली term derive, plus and minus वाली टर्म डिराइव नहीं होगी, ठीक है ना। प्लस एंड माइनस वाली टर्म डिराइव नहीं होगी, पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरे पॉइंट पर जब आप आएंगे बेटा तो दूसरा पॉइंट देखिए, दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट, ठीक है। यहां पर अगर किसी इक्वेशन में sine theta cos theta exponential या लॉगरिथम अगर है तो वो भी यहां पर डिराइव नहीं होगा, ठीक है। अगर किसी इक्वेशन में आ गया मान लीजिए साइन थीटा, अगर आ गया कॉस थीटा, या फिर अगर आ गया e to the power something something, या फिर आ गया and log of something something, तो ये टर्म्स भी क्या होगी बेटा, ये टर्म्स भी डिराइव नहीं होंगी, ये टर्म्स भी क्या नहीं होंगी बेटा, डिराइव नहीं होगी। क्या ये भी सबको क्लियर हुआ? ये टर्म्स भी डिराइव नहीं होती हैं, ठीक है। कोई भी फिजिकल फॉर्मूला, कोई भी फिजिकल फॉर्मूला जिसके पास केवल तीन डायमेंशंस होंगे वही बस डिराइव हो सकते हैं, बाकी डिराइव नहीं हो पाएंगे, ठीक है ना। तो यहां पर हम लिखेंगे कोई भी, कोई भी फॉर्मूला, कोई भी फॉर्मूला जिसका डिपेंडेंसी तीन से ज्यादा फिजिकल क्वांटिटी पर है, तीन से ज्यादा फिजिकल क्वांटिटी पर है, डिराइव, डिराइव नहीं होगा, डिराइव नहीं होगा। क्या ये बात भी समझ में आ गई सब लोगों को? मस्त मस्त, देखो छोटी छोटी बातें हैं सब आपके सामने लिख दी। तो डायमेंशंस यहां तक क्लियर हो जाता है, डायमेंशन में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, डायमेंशन की सारी कहानियां क्लियर है, डायमेंशंस के हम लोगों ने सारे ड्रॉबैक्स भी देख लिए, अंडरस्टैंडिंग भी बिल्ड कर ली, सारी चीजें क्लियर हो गई। यहां तक अगर किसी को कोई प्रॉब्लम या कंफ्यूजन हो तो बताइए जरा, हम आगे बढ़ जाएंगे बेटा। अगर नहीं है तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी में ही मैं आपको यहाँ पर एक नोट पॉइंट छोटे में और लिख के बता देता हूँ, which is you have to remember बेटा। नोट पॉइंट ये है कि अगर आपने लिखा है e to the power something something, तो ये जो समथिंग समथिंग होता है ना, ये हमेशा डायमेंशन लेस होता है बेटा, ठीक है। और एज अ होल ये ई, ये पूरा भी क्या होगा आपका, डायमेंशन लेस होगा। साथ ही साथ जैसे आपने लिखा मान लीजिए साइन, साइन के साथ ब्रैकेट में कुछ भी लिखोगे तो ये भी पूरा क्या होगा बेटा आपका, डायमेंशन लेस होगा। और कंप्लीट साइन थीटा भी आपका क्या हो जाएगा बेटा, डायमेंशन लेस हो जाएगा। आई बात समझ में? सिमिलरली बेटा अगर आपने लिखा लॉग, लॉग के साथ अंदर कुछ भी लिखो वो कैसा होगा, वो डायमेंशन लेस होगा, वो डायमेंशन लेस होगा और कंप्लीट लॉग की टर्म भी डायमेंशन लेस हो जाएगी। सवाल सॉल्व करने में ध्यान आया, सवाल सॉल्व करने में ये जो है आप लोगों को हेल्प करेगा, ठीक है बच्चों।
क्लियर है? एग्जाम्पल कौन से पॉइंट का चाह रहे हो आप बेटा? थर्ड पॉइंट का, थर्ड पॉइंट का। कोई भी फिजिकल क्वांटिटी ले लीजिए बेटा, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जो मास पे भी डिपेंड है, लेंथ पे भी डिपेंड है, टाइम पे भी डिपेंड है और करंट पे भी डिपेंड है, तो फिर अब जो है वो फिजिकल क्वांटिटी यहां पर फॉर्मूले से डिराइव नहीं हो पाएगी बेटा, ठीक है ना? क्लियर है अनीशा, आयशा? राइट, चलिए आगे बढ़े बेटा। नाउ इस चैप्टर का फर्स्ट पोर्शन कंप्लीट हुआ, इस चैप्टर का सेकंड पोर्शन आता है जिसे अपन कहते हैं एरर इन मेजरमेंट बेटा, ठीक है ना। तो यहां पर डायमेंशन, यूनिट एंड डायमेंशन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। क्या किसी को कोई प्रॉब्लम है? फटाफट फटाफट किया बेटा अपन लोगों ने, ठीक है, फटाफट फटाफट किया। मैं सामने आपके लिख लिख के कर रहा हूं सो that आपको ज्यादा अच्छे से यहां पर, आ, क्लैरिटी हो। एरर इन मेजरमेंट, ठीक है ना, क्या करने वाले बेटा अपन यहाँ पर एरर इन मेजरमेंट। ये वाला चैप्टर थ्योरेटिकल है, ये वाला चैप्टर कैसा है बेटा? थ्योरेटिकल है। थ्योरेटिकल चैप्टर में ज्यादा वक्त लगेगा, फॉर्मूले वाले चैप्टर में वक्त कम लगेगा, ठीक है ना, फॉर्मूले वाले चैप्टर में वक्त कम लगेगा। देखिए वक्त बहुत करीब है, एग्जाम बहुत पास है, तो फिर अब घड़ी देखकर नहीं पढ़ सकते, फिर ये नहीं सोच सकते कि सेशन लंबा हो गया, फिर ये हो गया। यहां अगर बैठे हो मेरे सामने तो पढ़ ही रहे हो ना, ये तो नहीं कर रहे कि कुछ और चल रहा है, कुछ ना कुछ काम की बातें हो रही ना। तो if we are taking a long session जिसमें पांच छह घंटा भी अगर आप मेरे साथ पढ़ रहे हो तो you are doing a good job. आप एग्जाम के जस्ट पहले पूरी physics एक बार रिवाइज कर लोगे, फिर मैं पॉइंट्स टू पॉन्डर कराऊंगा, फिर रिविजन हो जाएगा, सारे ग्राफ कराऊंगा, फिर रिविजन हो जाएगा, चार से पांच बारी मैं खुद करा दूंगा। और मेरे शॉर्ट नोट्स तो बेटा टेलीग्राम पर पूरे भारत में फेमस है यार, पूरी दुनिया जानती है मेरे लिखे हुए नोट्स कितने अमेजिंग है, तो वो सब यूज कर ही रहे हैं, तो आप निश्चिंत रहिए, ठीक है। चलिए एरर इन मेजरमेंट, एरर का मतलब क्या होता है? एरर का मतलब होता है, पहला पॉइंट यहां पर आएगा बेटा, एरर का मतलब होता है यहां पर डिफरेंस इन, एरर का मतलब क्या हो गया बेटा? डिफरेंस किसके किसमें, in actual difference in actual value and measured value, actual value and यहां पर क्या बेटा आपका मेजर्ड वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू में जो डिफरेंस होता है उसी को हम क्या कहते हैं बेटा? एरर कहते हैं, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं बेटा? एरर कहते हैं। आई बात समझ में? चलिए अब यहां पर एरर में आगे बढ़ने से पहले, एरर में बहुत सारी चीजें होती है, लेकिन एरर में आगे बढ़ने से पहले कुछ बेसिक चीजें हैं जो आप लोगों को समझानी और सिखानी है। तो यहां पर दूसरा पॉइंट आता है बेटा, which is आपका एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन, ठीक है ना। क्या होगा बेटा आपका यहां पर एक्यूरेसी क्या होगी एंड यहां पर हम बात करेंगे बेटा प्रिसीजन के बारे में, एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन के बारे में बहुत अच्छे से एक एग्जांपल से समझाता हूं। What do you mean by accuracy and what do you mean by precision. Suppose हमें लेंथ मेजर करना है और लेंथ की एक्चुअल वैल्यू है 10 पॉइंट, या एक, एक काम करते हैं, लेंथ की एक्चुअल वैल्यू है 2 पॉइंट, यहां पर 25 बेटा, ये क्या है उसकी एक्चुअल वैल्यू है, ये क्या है बच्चा, ये उसकी एक्चुअल वैल्यू। एवरीवन ये क्या है बेटा? एक्चुअल वैल्यू है। क्लियर है? नाउ अब अगर 2.25 एक्चुअल वैल्यू है तो ध्यान से सुनिएगा, यहां पर अगर मैंने कहा कि L is equal to मेरे पास आ गया 2.23, क्या आ गया बेटा? 2.23, तो इसे मैं बोलूंगा ये मोस्ट एक्यूरेट हुआ। ये कैसा हुआ बेटा? मोस्ट एक्यूरेट हुआ। कैसा हुआ बेटा? Most accurate. क्यों मोस्ट एक्यूरेट? क्योंकि एक्चुअल वैल्यू के बहुत करीब है, एक्चुअल वैल्यू के बहुत करीब है। ये मेजर्ड वैल्यू, ये एक्चुअल वैल्यू है, तो मेजर्ड वैल्यू एक्चुअल वैल्यू के बहुत करीब हो तो वो मोस्ट एक्यूरेट होता है। साथ ही साथ अगर मैंने यहां पर लिखा L is equal to, L is equal to two point, मैंने लिखा यहां पर वन फाइव, ठीक है, 2.1532, तो मैं इसे बोलूंगा यहां पर ये वाला मोस्ट प्रिसाइज बोला जाएगा बेटा। क्या बोला जाएगा इसको? मोस्ट प्रिसाइज बोला जाएगा। Are you get the point बेटा? क्यों मोस्ट प्रिसाइज? क्योंकि ये ज्यादा डेसिमल पॉइंट्स तक, ज्यादा डेसिमल के बाद ज्यादा डिजिट तक आपको वैल्यू बता रहा है। इसमें केवल दो डिजिट तक आप रिलाय कर सकते हो, इसमें आप चार डिजिट तक रिलाय कर सकते हो। इसका मतलब ये मोस्ट प्रिसाइज हुआ, एक्यूरेट नहीं हुआ। लेकिन एक ऐसा रिजल्ट, एक ऐसा रिजल्ट जिसकी वैल्यू आ गई बेटा टू पॉइंट, क्या आ गया बेटा? रिजल्ट आ गया टू पॉइंट, यहां पर टू, टू पॉइंट टू फोर, ठीक है, नाइन एट, तो फिर हम इसको क्या बोलेंगे? ये आपका मोस्ट एक्यूरेट भी हुआ बेटा, ये आपका मोस्ट एक्यूरेट भी हुआ और ये आपका मोस्ट प्रिसाइज भी हुआ, मोस्ट एक्यूरेट भी हुआ और मोस्ट प्रिसाइज भी हुआ। ये वैल्यू ऐसी है जो एक्चुअल रिजल्ट के भी पास है और बहुत ज्यादा पॉइंट्स तक भी आपको वैल्यू बता रही है, तो मोस्ट एक्यूरेट भी और मोस्ट प्रिसाइज भी। एक्यूरेसी प्रिसीजन क्लियर सबको? एवरीवन क्लियर है? तो एक्चुअल वैल्यू के जितना पास उतना एक्यूरेट, और जितना ज्यादा, जितना ज्यादा वो क्या होगा, आ, लंबे डेसिमल के बाद जितने ज्यादा पॉइंट्स तक वो वैल्यू बताएगा वो उतना ही प्रिसाइज होगा। यस और नो एवरीवन, यहां तक क्लियर हो गया? ठीक है। एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन के बाद में यहां पर आता है थर्ड पॉइंट, जिसे अपन कहते हैं बेटा सिग्निफिकेंट फिगर, और डायरेक्ट सवाल कई बार सिग्निफिकेंट फिगर पर भी आ जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर हम बात करेंगे किसकी बेटा? सिग्निफिकेंट फिगर्स की। किसकी बात करेंगे बच्चों? सिग्निफिकेंट फिगर्स की। तो when we are talking about significant figures, तो सिग्निफिकेंट फिगर्स में कुछ रूल्स होते हैं जिनका हमें ध्यान रखना है। सबसे पहला कौन सा बेटा? सबसे पहला यहां पर आएगा all non zero digits are significant. Everyone क्या लिखेंगे बच्चों? ऑल नॉन जीरो डिजिट्स क्या लिखे जाएंगे? All non zero digits are significant. Everyone, all non zero digits are significant, ठीक है ना। सारे के सारे नॉन जीरो डिजिट्स सिग्निफिकेंट होंगे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपसे पूछूं टू थ्री फोर एट टू, तो इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे? पांच। मैंने आपको बोला two point three four eight two, तो कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे? पांच। मैंने आपसे बोला two three four point eight two, तो भी कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे? पांच। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि डेसिमल कहां पर है। अगर डिजिट्स आपके कैसे हैं बेटा, विदाउट जीरो है, नॉन जीरो डिजिट है, तो where is the decimal doesn't matter. हमेशा सारे नंबर को गिनो, जितने हैं उतने सिग्निफिकेंट फिगर हो गए। ठीक, पहला रूल सबको क्लियर है, कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए फिर यहां पर हम बात करते हैं रूल नंबर टू की। बेटा जितने भी यहां पर आपके ट्रेलिंग जीरोस होंगे without decimal are not significant, ठीक है ना। क्या होगा बेटा? Trailing zeros. What do you mean by trailing zero बताते हैं। Trailing zeros without decimal, trailing zeros without decimal are यहां पर क्या होंगे? नॉट सिग्निफिकेंट होंगे बेटा, नॉट सिग्निफिकेंट। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैंने लिखा टू थ्री डबल जीरो, इसके पास केवल दो ही सिग्निफिकेंट फिगर होंगे, लेकिन अगर मैंने लिखा टू थ्री पॉइंट डबल जीरो तो यहां पर फिर आपको चार सिग्निफिकेंट फिगर लेने पड़ेंगे। विद डेसिमल वो पीछे वाले जीरो काउंट होंगे, विदाउट डेसिमल पीछे वाले जीरो काउंट नहीं होंगे। क्या ये लॉजिक सबको क्लियर हो गया? ठीक है। फिर आता है पॉइंट नंबर सी बेटा। पॉइंट नंबर सी में अगर आपने एक नंबर ऐसा लिखा, ठीक है ना, तो all zeros between between decimal and first non zero, ठीक है ना, ऑल जीरोस क्या लिखेंगे बेटा अपन यहां पर, all zeros before before first non zero, first non zero number, first non zero number are लिखा जाएगा नॉट सिग्निफिकेंट। एग्जाम्पल से समझ आएगा, एग्जाम्पल से समझ आएगा। मैंने लिखा zero point zero two five, मैंने एग्जाम्पल लिखा zero point zero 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 two five seven seven. तो गाइज यहां पर कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे? यहां पर केवल बस ये दो ही सिग्निफिकेंट फिगर होंगे। यहां पर कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे? तो ये लास्ट के केवल चार ही सिग्निफिकेंट फिगर होंगे। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? तो सिग्निफिकेंट फिगर में the rule is very simple, the rule is very simple बेटा। यहां पर मैंने एग्जांपल दे दिया zero point zero zero two five seven zero zero zero. तो बेटा यहां पर ये सारे के सारे काउंट हो जाएंगे। इसके पास कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे? छह। और जिसके पास जितने ज्यादा सिग्निफिकेंट फिगर होंगे वो उतना ही ज्यादा मोर प्रिसाइज, मोर एक्यूरेट होगा। जितने ज्यादा सिग्निफिकेंट फिगर होंगे उतना ही बेहतर वो रिजल्ट आपको बताएगा। Is that clear? समझ में आ गई बात? इसका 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 तीनों का एग्जाम्पल क्लियर हुआ। फोर्थ पॉइंट यहां पर आता है, फोर्थ पॉइंट यहां पर आता है, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जब आप रिप्रेजेंट करते हैं इन साइंटिफिक नोटेशन, ठीक है ना, तो साइंटिफिक यहां पर हम बोलेंगे sir scientific representation of number, scientific representation of number कैसे लिखा जाएगा साइंटिफिक तरीके से बेटा? तो साइंटिफिक तरीके से अपन लिखते हैं ऐसे, जैसे मैंने लिखा six point two एट इंटू में ten raise to the power से 19, तो बेटा जी यहाँ पर ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे सिग्निफिकेंट, और कितने तीन सिग्निफिकेंट फिगर होंगे, और ये ten raise to the power में जो कुछ भी लिखा है ये होगा आपका नॉट सिग्निफिकेंट, ये होगा नॉट सिग्निफिकेंट। आई बात समझ में सब लोगों को? एक नोट पॉइंट यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए लिख रहे हैं, जल्दी से ध्यान रखिएगा। नोट पॉइंट ये कि change of unit does not change the significant figure बेटा, ठीक है ना। Change of change of unit, change of unit क्या करेगा बेटा, change of unit does not change, does not change significant, significant figure बेटा, does not change significant figure everyone, ठीक है, does not change significant figure. यहां पर एक बच्चे ने कहा है कि sir two five point double zero two five zero में कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे, तो जितने भी ये सारे हो जाएंगे बेटा, all zeros between two non zeros are significant बेटा। जो भी जीरोस हैं कोई दो नॉन जीरो के बीच में आते तो वो क्या होते हैं, सिग्निफिकेंट होते हैं। जैसे जो नंबर आपने बोला बेटा, जो नंबर आपने बोला two five point zero zero two five zero, तो उसमें सारे जीरोस सिग्निफिकेंट हुए, तो two five zero zero चार, टू फाइव जीरो तीन, सात उसमें सिग्निफिकेंट फिगर होंगे। राइट एवरीबॉडी, क्लियर हो गया? समझ आया यहां तक सबको? समझ गए? किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई दिक्कत? आगे बढ़े जी, तो सिग्निफिकेंट फिगर क्लियर है। राउंडिंग ऑफ बता देते हैं क्विकली। राउंडिंग ऑफ का अगला पॉइंट आपका आ रहा है पॉइंट नंबर फोर बेटा, राउंडिंग ऑफ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, राउंडिंग ऑफ भी करते आना चाहिए। नीट में तो कम लेकिन जेई में बहुत ज्यादा राउंडिंग ऑफ का इंपॉर्टेंस होता है बेटा, ठीक है ना। तो राउंडिंग ऑफ करते हुए आना चाहिए। तो राउंडिंग ऑफ कैसे करेंगे, राउंडिंग ऑफ रूल में, राउंडिंग ऑफ रूल में रूल नंबर वन पर बात करेंगे बेटा। Rule number one, if last dropped digit बेटा, इफ लास्ट ड्रॉप्ड डिजिट कैसा है यहां पर, इफ लास्ट ड्रॉप्ड डिजिट, ठीक है ना, if last dropped digit is more than five, more than five, then यहां पर हम क्या करेंगे जल्दी बताइए, then increase, then increase preceding number, उसके पहले वाला, then increase preceding number by one, ठीक है ना। एग्जाम्पल से समझाते हैं, जैसे मैंने आपसे कहा सिक्स पॉइंट टू थ्री, यहां पर बोल दिया सेवन, ये लास्ट ड्रॉप्ड डिजिट क्या है बेटा, सेवन है, and seven is more than five, तो यहां पर ये जो उसके आगे वाला नंबर है विच इज थ्री, उस थ्री को हमें क्या करना पड़ेगा, थ्री को हमें थ्री प्लस वन कर देना पड़ेगा, that will convert to four. तो राउंडिंग ऑफ क्या होगी इसकी, इसकी राउंडिंग हो जाएगी बेटा सिक्स पॉइंट टू फोर। क्या ये लॉजिक सबको समझ आया? क्या ये लॉजिक सबको समझ आया एवरीवन?
नेक्स्ट बात करेंगे, अगर हमने लिखा यहां पर मान लीजिए सिक्स पॉइंट, अगर हमने क्या लिखा बेटा यहां पर सिक्स पॉइंट, मान लीजिए यहां पर हमने लिखा, अगला अगला रूल बताते हैं, फिर अगला आपको यहां पर एग्जांपल बताएंगे। रूल नंबर टू पर आते हैं बेटा। रूल नंबर टू में इफ लास्ट ड्रॉप द डिजिट, अगर यहां पर देखो, ठीक है ना, अगर लास्ट डिजिट, अगर आपका लास्ट डिजिट कैसा होगा, अगर लास्ट डिजिट पांच से पांच से छोटा होगा, पांच से छोटा होगा तो, तो कोई, तो कोई चेंज नहीं करेंगे, तो कोई चेंज नहीं, नहीं करेंगे, तो कोई चेंज नहीं करेंगे। एकदम देसी भाषा में लिख रहे हैं बेटा, ठीक है। अगर लास्ट डिजिट पांच से छोटा होगा तो कोई चेंज नहीं करेंगे। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लिया हमने यहां पर नंबर सिक्स पॉइंट टू थ्री और वन ले लिया। वन कैसा है जी, वन आपका लेस देन फाइव है, तो राउंडिंग ऑफ जब आप इसकी करेंगे तो आप सीधा लिख देंगे six point two three, three remains as it is. Three क्या हो जाएगा बेटा, एज इट इज रह जाएगा, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। क्या ये बात सबको क्लियर हो गई? पॉइंट नंबर सी पर आते हैं, come on everyone, point number C पर आते हैं। यदि, यदि लास्ट नंबर, लास्ट नंबर फाइव ही है, लास्ट नंबर क्या है बेटा, फाइव ही है, तो उसके पहले, उसके पहले इवन या ऑड चेक करेंगे, इवन या ऑड देखेंगे। क्या देखेंगे बेटा, उसके पहले इवन या ऑड है, यदि इवन या ऑड देखेंगे। अब इवन या ऑड देखा तो क्या हुआ, अगर आपका क्या है बेटा ऑड है तो odd will change to even, odd किस में चेंज होगा, इवन में हो जाएगा। और यदि अगर आपका इवन है तो इवन रहेगा यहां पर, remains even as it is, उसमें कोई फर्क नहीं आएगा। एग्जाम्पल से आपको समझ आएगी चीजें, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया सिक्स पॉइंट टू थ्री और यहां पर बोला फाइव, ये वाला नंबर कैसा है बेटा, ऑड है, ये वाला नंबर क्या है बेटा, ऑड है, तो इसमें क्या करोगे, प्लस वन करके, प्लस वन करके और आप इसको क्या कर दीजिए, इवन कर दीजिए, मतलब सिक्स पॉइंट क्या हो जाएगा दोस्तों, सिक्स पॉइंट टू फोर हो जाएगा। एवरीवन चमक गया सबको। आगे बढ़ते हैं, अगर इवन है, अगर क्या है बेटा इवन है, जैसे एग्जांपल six point two two five है, तो यहां पर ये टू कैसा है बेटा, ये टू इवन है, तो यहां पर हम राउंड ऑफ भी कैसे करेंगे, सिक्स पॉइंट टू टू, कुछ भी यहां पर दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। चमक गया सबको एवरीवन, रूल समझ में आ गए, सिग्निफिकेंट फिगर क्लियर हो गया, सिग्निफिकेंट फिगर क्लियर हो गया बेटा, सिग्निफिकेंट फिगर के साथ राउंडिंग ऑफ क्लियर हो गया, कहीं कोई प्रॉब्लम? चलिए एरर्स में आते हैं। किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना, तो यहां पर पॉइंट नंबर कौन सा बनेगा आपका, फिफ्थ। अब आते हैं हम असली दुनिया में, एरर की दुनिया में, ठीक है ना बेटा। तो एनी फिजिकल क्वांटिटी, ठीक है ना, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी, एग्जांपल ले रहा हूं मैं लेंथ की, ठीक है ना, तो मैंने जब लिखा लेंथ इज इक्वल्स टू, मैंने लिखा लेंथ इज इक्वल्स टू, यहां पर मैंने लिखा टू और प्लस माइनस करके मैंने यहां पर लिखा बेटा जीरो पॉइंट जीरो वन। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है ये हम समझते हैं। अगर मैंने लेंथ को लिखा ऐसे मीटर में, तो ये बताता है कि ये वाली जो वैल्यू है इसे हम लेंथ की एक्चुअल वैल्यू कंसिडर करेंगे। ये क्या होगा बेटा, ये लेंथ की एक्चुअल वैल्यू कंसीडर की जाएगी और ये जो यहां पर आपके पास वैल्यू है ये आपका डेल्टा एल होगा और इसे हम कहेंगे एब्सोल्यूट एरर। बेटा क्या कहेंगे इसको, एब्सोल्यूट एरर कहेंगे। अब आपको समझाते हैं कि एब्सोल्यूट एरर होती क्या चीज है। वही जो आपने लिखा एरर, एरर क्या होता है, true value minus measured value, यही आपका एब्सोल्यूट एरर है। True value minus measured value, यही क्या होता है बेटा आपका एब्सोल्यूट एरर होता है। एरर कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। नोट पॉइंट लिखा देते हैं आपको। नोट पॉइंट क्या लिखेंगे बच्चों, एरर कभी भी क्या नहीं होता है, एरर कभी भी नेगेटिव, एरर कभी भी नेगेटिव, यहां पर एरर कभी भी नेगेटिव नहीं, नहीं होगा। अब वो इंस्ट्रूमेंट में आपका वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज वहां मत चले जाना कि सर यहां पर तो नेगेटिव हो रही है, मैं एब्सोल्यूट एरर की बात कर रहा हूं। इसलिए एरर को हमेशा कैसा लिखा जाएगा, जो भी एरर होगी उसको मोड में लिखा जाएगा। जो भी एरर होगी उसे किस में लिखेंगे बेटा अपन, मोड में लिखेंगे। क्यों लिखेंगे मोड में, समझ आ गया सबको, क्लियर है? एरर हमेशा जुड़ेगी, गलतियां हमेशा जुड़ेंगी और गलतियों से जुड़ जुड़ कर जुड़ जुड़ कर गलतियां और ज्यादा गलतियां हो जाएंगी, तो ये हमेशा ध्यान रखना है एरर के मामले में। ठीक है बच्चों, आई बात समझ में? अब ये गलतियां होती क्यों हैं, ये तो क्लियर है कि सर ट्रू वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू है। पहले तो हमें वैल्यू मेजर क्यों करनी है, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को बिना मेजर करे काम कैसे चलेगा, तो मेजर तो करना पड़ेगा। तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हो उसे मेजर करना पड़ता है। मेजर करेंगे तो ऑफ कोर्स भाई गलती होगी। अब गलतियां किस तरह की हो सकती है उस पर बात करते हैं बेटा। तो जब आप यहां पर बात करते हो एरर की, एरर में दो तरह की चीजें होती है बच्चों। एरर में यहां पर दो तरह की चीजें होती है, कौन कौन सी? एक होती है सिस्टमेटिक एरर, एक होगी बेटा यहां पर आपकी सिस्टमेटिक एरर और एक होगी आपकी रैंडम एरर। एक होगी बेटा यहां पर आपकी कैसी error, random error. Systematic error और रैंडम एरर। पहले रैंडम एरर समझाते हैं, ठीक है, कि ये क्या होता है। ये बिन पेंदे का लोटा है, ये कुछ भी हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है, ये प्लस भी हो सकता है, ये माइनस भी हो सकता है, एक्चुअल वैल्यू के ऊपर भी हो सकता है, एक्चुअल वैल्यू के नीचे भी हो सकता है। तो यहां पर एक्चुअल वैल्यू के, एक्चुअल वैल्यू के ऊपर या नीचे कुछ भी, ऊपर या नीचे कुछ भी संभव है। एवरीवन, एक्चुअल वैल्यू के ऊपर या नीचे कुछ भी हो सकता है। लेकिन यहां पर अगर हम सिस्टमेटिक एरर की बात करें तो या तो ऊपर होगा या तो, या तो कैसा होगा बेटा, या तो एक्चुअल वैल्यू के ऊपर, एक्चुअल वैल्यू के ऊपर या नीचे, दोनों में से कोई एक चीज होगी, दोनों एक साथ नहीं होती है। मतलब ये सिस्टमैटिक है, या तो सारी values plus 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 जा रही है या सारी values minus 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 जा रही है, तो ये सिस्टमैटिक हुआ। सिस्टमैटिक फिर तीन तरीकों से हो सकती भैया, कौन कौन सा? एक तो आपके इंस्ट्रूमेंट की गलती हो, एक तो कैसी हो जाए बेटा यहां पर आपकी इंस्ट्रूमेंटल एरर हो जाए। कैसी एरर हो जाए बेटा? इंस्ट्रूमेंटल एरर हो जाए, यानी कि इंस्ट्रूमेंट ही खराब हो, जैसे वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज में जीरो एरर हो तो फिर आंसर आपका गलत आएगा। तो इंस्ट्रूमेंट को करेक्ट करना पड़ेगा, इंस्ट्रूमेंट की एरर को सुधारना पड़ेगा। अब आप टेप से लेंथ नाप रहे हो और टेप टूटी हुई है, टेप कहीं से टूटी हुई है तो अंदाजे से गलतियां हो जाएंगी। तो यहां पर इंस्ट्रूमेंटल एरर को अगर आप देख रहे हैं तो ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट यहां पर आता है आपका, नेक्स्ट यहां पर आता है क्या बेटा, तो आप यहां पर बात कर रहे हो सर लैक ऑफ नॉलेज की। नेक्स्ट क्या आएगा बेटा यहां पर, lack of knowledge, lack of क्या होगा बेटा यहां पर आपका नॉलेज होगा। अब लैक ऑफ नॉलेज मतलब यार जिस चीज को तुम एक्सपेरिमेंट कर रहे हो उसके बारे में तुम्हें गणित ज्ञान ही नहीं है, तुम जानते ही नहीं हो कुछ, तो तुम गलतियां करोगे ना, तो तुम गलतियां करोगे तो यहां पर आपकी जो है वो सिस्टमेटिक एरर होगी, क्योंकि वो व्यक्ति जो है ना, व्यक्ति विशेष, वो जिस तरह की गलती कर रहा है वो रिपीटेडली वैसी ही गलती करता चला जाएगा, तो ये लैक ऑफ नॉलेज की वजह से भी होता है, ठीक है ना। फिर यहां पर ये गलती किसकी वजह से हो सकती है, और ये गलती किसकी वजह से हो सकती है बेटा यहां पर, तो आप जो भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उस एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट करना ना आए। एक तो लैक ऑफ नॉलेज हुआ कि कुछ भी आपको पता नहीं है, ठीक है ना, एक तो आपको कुछ भी अता पता नहीं है, और दूसरा इंस्ट्रूमेंट यूज करना ना आए, ठीक है ना। दूसरा यहां पर क्या होगा बेटा, अगर आप इंस्ट्रूमेंट यूज ना कर पाए, इंस्ट्रूमेंट यूज ना कर पाए तो भी ये एरर होगी। बोलो यस और नो, क्या ये बात भी समझ में आ गई सब लोगों को? रैंडम में रैंडम एरर कैसे हो सकती है? अंदाजे लगाना। रैंडम एरर कैसे हो सकती है बेटा? तो रैंडम एरर एक व्यक्ति की गलती यहां पर यह भी हो सकती है कि भाई अंदाजे लगाना, अंदाजा लगाना कि कम होगा ज्यादा होगा, तो वो कुछ भी वैल्यू लगाया जा रहा है, ठीक है, तो ये रैंडम एरर में आता है। यहां एक नोट पॉइंट लिख रहा हूं, बहुत जबरदस्त, ध्यान से सुनिएगा, बहुत जबरदस्त, ठीक है ना। नोट पॉइंट सब लोगों के लिए। नोट पॉइंट ये है बेटा कि यदि, यदि number of observation, number of observation increases, then Then random error कम होगा, रैंडम एरर कम होता है, but, but systematic error S E में, में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, में कोई फर्क नहीं होगा। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है कि मैंने क्या लिखा है? एग्जाम्पल से बताते हैं आपको बेटा, एग्जाम्पल से बताते हैं और उससे आप लोगों को बढ़िया से समझ आ जाएगा। So let's have an example. Example ये है कि मैंने यहाँ पर, ठीक है, length is measured five times, length is क्या किया गया बेटा, बेटा यहाँ पर measured five times, length is measured five times with an error, with an error कितना बेटा यहाँ पर, with an error x percent, length is measured five times with an error कितना बेटा यहाँ पर एक्स परसेंट। अब मैंने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हंड्रेड टाइम्स बढ़ा दिए बेटा, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या किए मैंने, सौ टाइम बढ़ा दिए। यस, आज पहली Class है बेटा। Now, now number of measurement, now number of measurement, now number of measurement, number of measurement is कितने बेटा फाइव हंड्रेड, मतलब आपने सौ गुना बढ़ा दिए। Then, then यहां पर आप बोलेंगे then, अच्छा ये वाली एक्स कैसी है बेटा, तो इसको मैं बोल रहा हूं रैंडम एरर, ये क्या है बेटा आपकी रैंडम एरर है। और यहां पर आप बोल दीजिए मान लीजिए तीन परसेंट, और ये तीन परसेंट आपकी कैसी है बेटा, सिस्टमेटिक एरर है। रैंडम एरर कितनी है बेटा, रैंडम एरर है आपकी यहां पर एक्स परसेंट, सिस्टमेटिक एरर कितनी है आपकी तीन परसेंट। ध्यान से सुनना, random error X percent, systematic error तीन परसेंट। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि ऑब्जर्वेशन अगर आपने सौ गुना बढ़ा दिए तो जो एरर होगा, जो एरर होगा कौन सा वाला बेटा, रैंडम वाला एरर, उसका नया परसेंटेज कितना हो जाएगा मालूम है, एक्स बटा सौ। जितना यहां पर, जितना यहां पर गुना ऑब्जर्वेशन बढ़ाओगे उतना ही रैंडम एरर कम होगा। लेकिन सिस्टमेटिक एरर की अगर आप बात करेंगे तो सिस्टमेटिक एरर तो अभी भी आपका तीन परसेंट ही होगा। सिस्टमेटिक एरर तो तब सुधर सकता है जब तुम इंस्ट्रूमेंट को ठीक करोगे, जब तुम इंस्ट्रूमेंट को ठीक करोगे, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। क्या यहां तक बात समझ आ गई सब लोगों को? ये नोट पॉइंट क्लियर हुआ बेटा सब लोगों को? बहुत बढ़िया। तो यहां पर आपके सारे पॉइंट हो गए। फिफ्थ पॉइंट के बाद में यहां पर six point most important formulas होते हैं बेटा, ठीक है। यहां पर आता है सर रिलेटिव एरर क्या होगी, आता है क्या बेटा यहां पर रिलेटिव एरर क्या होगी? तो बच्चों रिलेटिव एरर को हम क्या बोलेंगे, रिलेटिव एरर को हम बोलेंगे ये होता है एरर इन मेजरमेंट, जो भी एब्सोल्यूट एरर होगा divided by true value. Absolute error divided by क्या होगा बेटा, ट्रू वैल्यू। इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे यहां पर क्या हो जाएगा, डेल्टा एक्स बाई एक्स को रिलेटिव एरर बोलते हैं। फिर आता है आपका परसेंटेज एरर। क्या आता है बेटा यहां पर आपका परसेंटेज एरर। तो परसेंटेज एरर की जब आप बात करेंगे तो परसेंटेज एरर में बेटा रिलेटिव एरर को ही आपको क्या करना है, 100 से मल्टीप्लाई कर देना, तो परसेंटेज एरर हो जाएगी। ठीक है, तो परसेंटेज एरर आ गया। अब आता है प्रपोगेशन ऑफ एरर। यदि दो क्वांटिटी को आपस में जोड़ा या घटाया जाए, जोड़ा या घटाया जाए, मल्टीप्लाई या डिवाइड किया जाए तो उसमें एरर कैसे लिखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। तो सेगमेंट नंबर 7 पर आते हैं सभी लोग, सेगमेंट नंबर 7 पर आ जाएं बच्चों, एवरीवन, ठीक है ना। तो प्रपोगेशन ऑफ एरर क्या करने वाले हैं अब हम, प्रपोगेशन ऑफ एरर पर चर्चा करेंगे। प्रपोगेशन ऑफ एरर, और प्रपोगेशन ऑफ एरर में चर्चा होगी तो जैसे z is a quantity which is depend on a plus b बेटा, या a minus b। A plus b लिखो या a माइनस बी लिखो, जिसमें z को क्या बोलोगे, जिसमें जो तुम्हारा z है वो क्या होगा, वो होगा स्मॉल z और उसमें एक एरर होगी प्लस माइनस डेल्टा z। तो जानते हैं यदि इफ, ध्यान से सुनना, if z is equal to a plus b है तो यहां पर आपका स्मॉल z तो स्मॉल a प्लस b हो जाएगा, और यदि आपका z है a माइनस बी तो आपका स्मॉल z तो a माइनस बी हो जाएगा, लेकिन दोनों में ही डेल्टा z, यहां पर भी आपका delta a plus delta b ही होगा और यहां पर भी डेल्टा z आपका delta a plus delta b ही होगा। That means absolute error add up हो जाएगी बेटा, एब्सोल्यूट एरर एड अप हो जाएगी। बोलो यस और नो एवरीवन, क्या ये लॉजिक सबको क्लियर है? क्या ये लॉजिक सबको क्लियर है? कोई physical quantity A plus B हो रहा है, ए में एरर है, बी में एरर है, ए में भी एरर है, बी में भी एरर है, तो अगर ऐड होना है तो एक्चुअल आंसर तो ऐड करके आ जाएगा, लेकिन एरर को भी ऐड करना पड़ेगा। सब्ट्रैक्शन अगर हो रहा है तो एक्चुअल वैल्यू तो सब्ट्रैक्ट करके आएगी, लेकिन उसमें भी आपको क्या करना पड़ेगा, एब्सोल्यूट एरर को ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, एग्जाम्पल से बताता हूं तो आपको यहां पर क्लियर होगा बेटा। एग्जाम्पल से बता देता हूं, जैसे मैंने कहा L one is equal to six plus minus zero point zero six, ठीक है, ये आपकी लेंथ है 1, ठीक है, लेंथ है आपकी 2, जिसको आपने क्या कहा बेटा 3 प्लस माइनस, यहां पर क्या लिखा 0.03, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब मुझे यहां पर चाहिए बताइए L one plus L two क्या वैल्यू होगी विथ एरर, और यहां पर मैंने आपसे पूछा बताइए L one minus L two क्या होगी विथ एरर। तो बच्चों L one plus L two कर रहे हो ना, तो L one plus L two तो पहले तुम सीधा सीधा लिख दो कि 6 प्लस 3 होगा, आंसर होगा 9।
L one minus L two चाहिए तो सीधा सीधा आंसर लिख दो कि सर सिक्स माइनस थ्री होगा, आंसर आएगा थ्री। लेकिन व्हाट अबाउट डेल्टा एल? तो यहाँ पर आप लिखोगे परसेंटेज एरर के साथ बेटा, तो आपको लिखना पड़ेगा नाइन प्लस माइनस ये आपका zero point zero six plus ये आपका जीरो पॉइंट जीरो थ्री, यानी कि दोनों ऐड हो गए तो वैल्यू कितनी आ गई, वैल्यू आ गई nine plus this value would be zero point zero nine. बोलो यस और नो, क्या ये बात सबको समझ में आया एवरीवन? लेकिन यहां पर देखो, यहां पर एक्चुअल वैल्यू तो आपकी थ्री है, लेकिन जब एरर की बात करोगे प्लस माइनस तो आपको लिखना पड़ेगा zero point zero six minus zero point zero three. तो यहां पर बच्चे सोचते हैं कि सर माइनस लगाना पड़ेगा, नहीं, यहां पर भी प्लस ही आएगा, यहां पर भी प्लस ही आएगा। और अगर प्लस ही आ रहा है तो value would be three plus minus क्या लिखोगे आप यहां पर जीरो पॉइंट जीरो नाइन ओनली। क्या ये बात आप सबको समझ में आ गई? क्या ये बात सबको समझ में आ गई? तो एरर का प्रपोगेशन एडिशन और मल्टी, यहां पर एडिशन और सब्ट्रैक्शन में कैसे होगा, क्लियर हो रहा है, ठीक है। यदि यहां पर आपका प्रपोगेशन ऑफ एरर में पॉइंट ए क्लियर हो गया, अब हम आते हैं पॉइंट बी पर। एवरीवन पॉइंट बी पर यदि कोई फिजिकल क्वांटिटी आइदर लिखी हो कि ये ए क्रॉस बी होगी, या फिर अगर कोई physical quantity Z is equal to A divided by B लिखी हो, तो बच्चों स्मॉल जेड, स्मॉल जेड जो एक्चुअल वैल्यू है वो तो मल्टीप्लाई करके और डिवाइड करके ही आएगा, लेकिन यहां पर जब आप डेल्टा जेड लिखोगे so that should be plus minus क्या होनी चाहिए बेटा, तो एक्चुअल यहां पर जो एरर होगी ए में वो रिलेटिव एरर प्लस जो बी में रिलेटिव एरर होगी उसका सम टोटल होगा। क्या ये बात सबको समझ में आती है? कम ऑन एवरीवन, क्या ये बात सबको समझ में आती है? Is this clear to you all? Is this clear to you all? Is this clear to you all? ठीक है बेटा, देखो सभी अगर फॉर्मूलों के एग्जाम्पल मैंने दिए तो क्लास चल जाएगी बारह तेरह घंटे, ठीक है ना, इसलिए फटाफट से रिवाइज करते हैं। जब हम इसी पार्ट के पाँच सौ सवाल करेंगे तो ये नोट्स आप साथ में लेकर बैठना, एक एक चीज क्लियर हो जाएगी बेटा, ठीक है ना, एक एक चीज क्लियर हो जाएगी, इसलिए डोंट वरी, है ना। मैंने जितना आपको कहा है, मैंने जितना आपको कहा है वो सारी चीजें, जितना मैंने आपको समझाया है, जितना मैंने आपको बताया है, उतना अगर आपने कंप्लीट कर लिया इस बाहुबली सीरीज का, ट्रस्ट मी गाइस, आप आराम से आराम से one thirty, one forty plus score करोगे। हाँ, थोड़ी मेहनत आपकी अपनी लगेगी कि यार पीवाईक्यू एटलीस्ट आप सॉल्व कर लो, डाउट अगर आते हैं तो आप उन्हें सॉल्व कर लो, ठीक है, कनेक्ट कर लो। आई बात समझ में? ठीक है बेटा, चले आगे बात करें। बहुत बढ़िया, यहां तक हो गया क्लियर सबको। नेक्स्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक फॉर्मूला आता है बेटा, सी वाला पॉइंट। कौन सा पॉइंट बनेगा यहां पर? सी वाला पॉइंट। और ये सी वाला पॉइंट मैं ऑरेंज कलर से लिख रहा हूं, उसी से क्लियर हो जाएगा कि ये बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
यदि कोई भी physical quantity, let us suppose that x dependent on certain number, जैसे a to the power 3, b to the power 2, c to the power यहाँ पर नीचे 1 और d to the power से 1 बाई 3, और यहाँ पर a, b और c और d सब में कुछ कुछ परसेंटेज एरर है, तो find percentage error in x बेटा। तो उस कंडीशन में आप बोलोगे जो भी परसेंटेज एरर होगा किसमें बेटा, x में, percentage error in x would be equal to जो जिसकी पावर है वो पहले सामने आ जाएगी, जैसे a की पावर 3 है, अब उसमें मल्टीप्लाई होगा बेटा यहाँ पर डेल्टा a बाई a और मल्टीप्लाई बाई 100, फिर यहाँ पर प्लस करके b की पावर कितनी है 2, तो वो आ जाएगी यहाँ पर delta b divided by b और मल्टीप्लाई बाय आपका 100 आ जाएगा। फिर c की पावर कितनी बेटा 1, तो वो हो जाएगा 1 और ये हो जाएगा आपका डेल्टा c बाई c और इनटू में कितना हो जाएगा आपका 100, और फिर प्लस यहाँ पर क्या होगा d की पावर 1 बाई 3 है तो ये हो जाएगा आपका delta d divided by d multiply क्या होगा बेटा 100 होगा। ध्यान से सुनिएगा, ये जो यहां पर है नीट के लिए बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नीट के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, so please be careful while dealing with this, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े एवरीवन। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है यहां पर आपका नेक्स्ट पॉइंट नंबर अपना बनेगा कौन सा, नेक्स्ट पॉइंट नंबर बन रहा है 8। पॉइंट नंबर 8 में बेटा आता है यहां पर इंस्ट्रूमेंट, और इंस्ट्रूमेंट में कौन सा बेटा वर्नियर कैलिपर। क्या आता है बेटा यहां पर हमारा वर्नियर कैलिपर। तो वर्नियर कैलिपर की जब आप बात करेंगे, वर्नियर कैलिपर में दो स्केल होती है, एक जिसे अपन कहते हैं मेन स्केल और एक होता है जिसमें हमारा यहाँ पर वर्नियर स्केल बेटा, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिखा होता है M divisions, M divisions of main scale क्या करते हैं बेटा, कोइंसाइड्स करते हैं, एन डिविजन्स कोइंसाइड्स विथ कितना यहाँ पर बेटा, N vernier scale division, VSD मतलब वर्नियर स्केल डिवीजन, और यहाँ पर मेन स्केल डिवीजन के साथ कोइंसाइड कर रहे हैं। तो बच्चों 1 अगर मुझे यहां पर डिफाइन करना हो कि 1 vernier scale division is equal to what, तो आपको बोलना पड़ेगा सर वो m डिवाइडेड बाय n होगा, m डिवाइडेड बाय n होगा और इनटू में होगा यहां पर 1 main scale division, 1 main scale division. तो इससे बनता है बेटा वर्नियर कैलिपर का लिस्ट काउंट, और लिस्ट काउंट क्या होता है, लिस्ट काउंट होता है यहां पर 1 main scale division, 1 main scale division minus 1 vernier scale division ऊपर वाली लाइन से, जहां पर एन डिवीजन कोइंसाइड करते हैं एन डिवीजन के साथ, वहां से हमने 1 डिवीजन की वैल्यू कितनी बना ली बेटा, एम बाई एन, वहां से अपन ने क्या बना लिया बेटा, एम बाई एन। तो यहां से लिस्ट काउंट का formula comes out to be कितना हो जाएगा, तो 1 मेन स्केल डिवीजन आपको बाहर रखना है ब्रैकेट में, और अंदर यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, 1 minus M divided by N, 1 minus M divided by N. सवाल में गिवन होगा, सवाल में गिवन होगा वैल्यूज यहां पर कैसे लेनी है, ठीक है। गॉट द पॉइंट एवरीबॉडी, यहां तक सबको क्लियर हो रहा है।
बहुत अच्छे। तो दिस इज द फॉर्मूला बेटा, this is the formula that we are talking about, ठीक है ना। ये वो फॉर्मूला है जो आपको लिस्ट काउंट वर्नियर कैलिपर का निकालने में काम आएगा। अब बारी आती है कि सर रीडिंग कैसे ली जाती है। अब बारी आती है कि सर रीडिंग कैसे ली जाती है। तो जब भी आप वर्नियर कैलिपर में रीडिंग लेंगे तो रीडिंग में यहाँ पर क्या होगा, एक होगा बेटा मेन स्केल रीडिंग और दूसरा होगा बेटा यहाँ पर आपका वर्नियर स्केल रीडिंग। ध्यान से सुनिएगा। तो जो मेन स्केल रीडिंग होता है वो होता है मार्क ऑन मेन स्केल। क्या होता है बेटा यहाँ पर आपका mark on main scale just before, just before zero of vernier scale. Vernier scale की जीरो के जस्ट पहले, वर्नियर स्केल की जीरो के जस्ट पहले जो आपको दिखता है, एग्जाम्पल से बताते हैं so that you will understand कि सर अगर मान लीजिए ये हमारी मेन स्केल है और मेन स्केल का यहाँ पर एक मार्क है एंड that mark is 25 बेटा ये मार्क क्या हो गया 25, और इसके नीचे यहाँ पर ये रहा आपका जीरो। ये जीरो किसका है बेटा बता देते हैं, ये जीरो है आपका वर्नियर स्केल का। ये जीरो किसका है बेटा, वर्नियर स्केल का। तो वर्नियर स्केल की जीरो के जस्ट पहले क्या दिख रहा है आपको 25। वर्नियर स्केल की जीरो के जस्ट पहले क्या दिख रहा है 25। तो आंसर क्या होगा आपका 25 होगा। आंसर क्या होगा बेटा 25 होगा। आई बात समझ में, आई बात समझ में सबको, एवरीवन? इंस्ट्रूमेंट जब पढ़ाएँगे और अच्छे से क्लियर कर देंगे। अब यहाँ पर आप लोगों के लिए एक एग्जांपल और बना देते हैं, सो दैट क्विकली चैट में आंसर कीजिएगा, क्विकली चैट में आंसर कीजिएगा। I want everyone to answer quick, everyone, I want everyone to answer this, ठीक है ना, सभी लोग करेंगे बच्चों। यहां पर हमने आपसे कहा कि this is the zero, this is the zero, ये है जीरो किसका बेटा, वर्नियर स्केल का। ये है जीरो किसका बेटा, वर्नियर स्केल का। एवरीवन, तो मैंने यहां पर लिखा है, मैंने यहां पर लिखा है 21, मैंने यहां पर लिखा है 22, मैंने यहां पर लिखा है 23। Come on tell me MSR की वैल्यू क्या होगी, come on tell me MSR की वैल्यू क्या होगी। अच्छा, अब आप बोलोगे कि सर एमएसआर की वैल्यू एमएम में होगी या सेंटीमीटर में, तो मेन स्केल जिसमें लिखा हो, मेन स्केल जिसमें लिखा हो, मेन स्केल आपको अगर एमएम में लिखा हो तो आप एमएम लोगे, और मेन स्केल अगर सेंटीमीटर में तो आप सेंटीमीटर में लोगे। तो वर्नियर स्केल की जीरो के जस्ट पहले क्या दिख रहा है, 21, वेरी गुड। तो यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, 21 हो जाएगा। आई बात समझ में? वीएसआर, वीएसआर में टोटल दो चीजें होती हैं, क्या क्या? वीएसआर में होता है बेटा, यहां पर वीएसआर में होता है कोइंसाइडिंग वर्नियर स्केल डिवीजन और साथ में होता है into least count. Least count क्या होता है मैं पहले बता चुका हूं। Now what is this coinciding vernier scale division, CVSD क्या है बेटा? तो ये होता है आपका mark of vernier scale that exactly, that exactly coincide, that exactly क्या करेगा बेटा, coincides with Mark of with mark of main scale, with mark of main scale. Example से समझाते हैं, एग्जाम्पल से समझाते हैं, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जिसको थियोरेटिकली बताकर आगे निकलना कोई पॉइंट नहीं बनेगा बेटा, ठीक है ना। तो यहां पर हमने बहुत सारे नंबर्स लिए, यहां पर अपन ने बहुत सारे नंबर्स लिए, right everyone, we are taking up a lot of numbers like this, ठीक है, हमने इस तरह से नंबर लिए। यहां पर हम वर्नियर स्केल की बात कर रहे हैं, तो ये वर्नियर स्केल का एक नंबर हो गया, वर्नियर स्केल का दूसरा नंबर हो गया, वर्नियर स्केल का तीसरा नंबर हो गया, ये वर्नियर स्केल का क्या हो गया बेटा, यहां पर आपका तीसरा नंबर हो गया कुछ ऐसे, और ये वर्नियर स्केल का चौथा नंबर हो गया। ये जीरो है, ये वन है, ये टू है और ये फोर, ये थ्री है। ये क्या लेना पड़ेगा बेटा, दिस इज थ्री। तो यहां पर आप देखो जरा, अच्छा इधर ऊपर ये मान लीजिए आपका इक्कीस है, ये बाईस है, ये आपका तेईस है, ठीक है, ये आपका चौबीस है। तो यहां पर बताइए सीवीएसडी की वैल्यू क्या होगी, सीवीएसडी की वैल्यू क्या होगी, कम ऑन एवरीवन, सीवीएसडी की वैल्यू क्या होगी। यहां पर अगर मैंने इसको इस तरह से किया है तो व्हाट विल बी सीवीएसडी। आपको यह देखना है कि वर्नियर स्केल का, वर्नियर स्केल का कौन सा डिवीजन, वर्नियर स्केल का कौन सा डिवीजन एग्जैक्टली कोइंसाइड करता है। तो कई बार बच्चे सोचते हैं कि सर यहां पर आंसर चौबीस होगा, नहीं बेटा, चौबीस तो मेन स्केल का है, चौबीस तो मेन स्केल का है। सर ने क्या लिखा, सर ने लिखा mark of vernier scale, vernier scale का मार्क जो कोइंसाइड करेगा किसके साथ, मेन स्केल के मार्क के साथ। तो यहां पर कौन कोइंसाइड कर रहा है बेटा, तो यहां पर आप बोलोगे थ्री और थ्री करेक्ट आंसर होगा। कम ऑन एवरीवन, सबको चमक गया, सबको चमक गया कि नहीं? तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, थ्री होगा। इज दैट क्लियर सबको बहुत अच्छे से, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक है। अब यहां पर आती है बेटा एरर्स आती है, ठीक है ना। तो हम बात करेंगे सर जीरो एरर के बारे में, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो भी चल रहा है यहां पर जीरो एरर, ठीक है। तो जो जीरो एरर होती है उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करके बता देते हैं। Zero error if without object, ठीक है ना, if without object jaws are touch, if without object jaws are touch and, and zero of main scale and zero of vernier scale not coincide, अगर दोनों आपस में कोइंसाइड ना करें, not coincide, then, then क्या होगी, then there is, then there is zero error, then there is zero error. अलग-अलग इसके टाइप होते हैं, एग्जाम्पल से समझाते हैं बेटा। अच्छा, जीरो एरर को अगर जीरो एरर है तो करेक्ट रीडिंग कैसे लिखोगे?
तो करेक्टेड रीडिंग जो होगा वो हो जाएगा बेटा यहाँ पर आपका M S R, M S R plus आप यहाँ पर लिखोगे क्या बेटा, वी एस आर, और इसमें से आपको माइनस करना पड़ेगा यहाँ पर बेटा एरर। क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा एरर। और ये जो एरर है अल्जेब्रिकली सब्ट्रैक्ट होगी बेटा। कैसे सब्ट्रैक्ट होगी, अल्जेब्रिकली सब्ट्रैक्ट होगी। अल्जेब्रिकली सब्ट्रैक्ट होगी का मतलब क्या है, प्लस है तो प्लस रखना है और माइनस है तो माइनस रखना है, प्लस है तो प्लस रखना है और माइनस है तो माइनस रखना है। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। एरर मैं आपको बता देता हूं फटाफट से, एरर मैं आपको बता देता हूं फटाफट से बेटा, राइट क्या होगी। तो सबसे पहली यहां पर टाइप ऑफ एरर आती है जिसके बारे में हम बात करेंगे। ये रहा हमारा मेन स्केल बेटा, ये रहा हमारा जीरो, ठीक है, किसका, मेन स्केल का, और ये रहा हमारा जीरो किसका बेटा, वर्नियर स्केल का। तो ये है जीरो किसका बेटा, मेन स्केल का, ये है जीरो बेटा किसका, वर्नियर स्केल का। एग्जैक्टली कोइंसाइड हो गए तो हम लिखेंगे नो एरर। यहां पर क्या लिखेंगे बेटा, नो एरर, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए टाइप नंबर टू पर आ गए, टाइप नंबर टू पर आ गए, जिसमें आपने देखा कि सर यहाँ पर ये लाइन है, यहाँ पर ये आपका जीरो है, कौन सा, मेन स्केल का, लेकिन जो वर्नियर स्केल का जीरो है वो इससे थोड़ा सा राइट साइड रह गया। वर्नियर स्केल का जीरो कहाँ रह गया बेटा, थोड़ा सा राइट में रह गया, थोड़ा सा राइट में रह गया। जूम करके दिखा देते हैं, आपको समझ आएगा। ये क्या है बेटा, ये है आपका जीरो, किसके, मेन स्केल का जीरो है। ये जीरो किसका है बेटा, वर्नियर स्केल का जीरो है, हल्का सा राइट में है, zero is slightly right side of the main scale. तो हम इसे बोलेंगे बेटा ये एरर कौन सी होगी, पॉजिटिव जीरो एरर। इसे हम क्या बोलेंगे बच्चों, इसे हम कहेंगे ये होगा हमारा पॉजिटिव जीरो एरर। क्या होगा बेटा, पॉजिटिव जीरो एरर होगा। निकलेगा कैसे, निकलेगा यहां पर ये आपको देखना होगा, कोई ना कोई डिवीजन तो कोइंसाइड कर रहा होगा, सीवीएसडी, कोई ना कोई तो डिवीजन क्या कर रहा होगा बेटा, कोइंसाइड कर रहा होगा, और इनटू में फिर लिस्ट काउंट बेटा, तो ये आंसर आ जाएगा। कोई ना कोई, अगर जीरो कोइंसाइड नहीं कर रहा है तो कोई ना कोई कोइंसाइड करेगा, पक्की बात है, ठीक है। तो इससे आंसर निकल कर आ जाएगा। सी वाले पॉइंट में हम आएंगे तो यहां पर आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा सर, ये रहा हमारे पास रेफरेंस लाइन, ये रहा हमारे पास में मेन स्केल का जीरो, और यहां पर वर्नियर स्केल का जो जीरो होगा वो कहां पर होगा बेटा, वर्नियर स्केल का जीरो होगा zero of vernier scale left में, मेन स्केल के जीरो से कहां पर होगा बेटा, लेफ्ट में। तो इस एरर को हम क्या कहेंगे, इस एरर को हम यहां पर कहेंगे बेटा नेगेटिव जीरो एरर। क्या कहेंगे बेटा, नेगेटिव जीरो एरर। और ये होगा total number of division minus करना पड़ेगा सीवीएसडी और इनटू में लिस्ट काउंट। ये बात आपको बस यहां पर याद रखनी बेटा, टोटल नंबर ऑफ डिवीजन में से total number of vernier scale division में से सीवीएसडी माइनस करना पड़ेगा। क्या ये बात सबको समझ में आ गई एवरीवन?
क्लियर है यहां तक सबको? बहुत बढ़िया से। चलिए आते हैं फटाक से जरा हम स्क्रू गेज के ऊपर, ठीक है ना। अगला आपका पॉइंट नंबर कौन सा बनेगा भैया? पॉइंट नंबर बनेगा सर नाइन। पॉइंट नंबर नाइन पर आते हैं और नाइन में we'll starting with screw gauge, ठीक है ना। बस इसी चैप्टर में ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि इसमें समझाने वाली चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा हैं, बाकी में फॉर्मूलाज हैं तो इस उन बाकी चीज़ों में टाइम थोड़ा कम लगना चाहिए, ऐसा मेरा अंदाजा है। अब बाकी तो कुछ कह नहीं सकते। देखिए रावलपिंडी एक्सप्रेस भगाने का भी कोई मतलब नहीं है। समझ आ रही है सारी बातें सब लोगों को, एवरीवन? स्क्रू गेज की बात करते हैं। स्क्रू गेज में क्या होता है बेटा, तो स्क्रू गेज में ना एक आ, सिलेंडर होता है जिसके ऊपर स्केल बनी होती है, ठीक है, और उसके ऊपर एक थिम्बल होता है जो ऐसे घूमता है और आगे पीछे खिसकता है। When I will teach you instrument, उस दिन मैं आपको उसका कंप्लीट डेमो दिखाऊंगा, उस दिन मैं आपको उसका कंप्लीट डेमो दिखाऊंगा। या एक काम ये भी कर सकते हैं, ठीक है, एक मिनट अगर वक्त दो तो मैं कोशिश करता हूं अभी आप लोगों को दिखाने के। रुके जरा, I have that thing with me. जल्दी से थोड़े से अगर बालकों को और साथ लेके आ जाओ, ठीक है, मैं ऐसी प्यारी चीज़ बताने वाला हूं, मज़ा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है ना। हाँ, क्या आप लोग तैयार हैं? बहुत बढ़िया। कोशिश करिए मैंने, कोशिश करिए मैंने कि आप लोग देख लें। ये देखो, ये होता है स्क्रू गेज, ये होता है स्क्रू गेज। जब विदाउट ऑब्जेक्ट आप इसे देख रहे हो ना, विदाउट ऑब्जेक्ट, ठीक है, कहां पर, ये स्टड्स में, दिखा नहीं सकता वैसे क्योंकि हाथ लगाकर वो सेटअप मैंने वैसा बना रखा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हो ये थिम्बल होती है, ऐसे, ऐसे घूमती है, देखो ये थिम्बल होती है, ऐसे घूमती है, दिख रही है सब लोगों को। This thimble is rotate like this, ऐसे घूमती है। और फिर इसमें हम क्या करते हैं, यहां पर हम इसको खोल के इसके बीच में हम इसको, ये जो ऑब्जेक्ट आप देख रहे हो इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे लाके हम रख सकते हैं। फिर इसके बाद ऐसे थिम्बल को ऐसे कनेक्ट करते हैं। तो ये जो आप देख रहे हो ना बेटा, ये जो सर्कुलर स्केल की लाइन है, इस लाइन के जस्ट पहले जो मार्क नजर आता है वो मेन स्केल का मार्क है। और फिर इस रेफरेंस लाइन के साथ सर्कुलर स्केल का एक डिवीजन कोइंसाइड करा, देखो यहां पर आपको वो 25 कोइंसाइड करता हुआ दिखेगा, दिख रहा है 25। तो मेन स्केल रीडिंग हो जाएगी इसकी कितनी बेटा, यहां पर 0 1 2 3 4, fourth division. Got the point everyone? और 25 क्या हो जाएगा बेटा इसका, 25 हो जाएगा इसका coinciding circular scale division. Least count कैसे निकालना है मैं आपको बताता हूं। चलिए, तो यहां तक अगर आपको बात समझ में आ गई हो तो विल मूव अहेड, ठीक है। तो मैंने कहा कि चलो मैं दिखा भी देता हूं, है ना, मैं दिखा भी देता हूं। तो स्क्रू गेज में हम क्या करते हैं बेटा, स्क्रू गेज में सबसे पहले एक कहानी होती है जिसको अपन कहते हैं बेटा पिच। क्या होता है पिच? तो पिच होता है यहां पर डिस्टेंस, पिच होता है बेटा distance moved by, distance moved by thimble, distance moved by thimble ठीक है, इन वन रोटेशन बेटा, distance moved by thimble in one rotation. एक रोटेशन में थिम्बल जितना मूव करेगा उसी को हम पिच कहते हैं। लिस्ट काउंट क्या होता है बेटा, तो लिस्ट काउंट हो जाता है यहां पर आपका पिच पी डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, number of circular scale division, number of circular scale division. Generally circular scale division 50 या फिर 100 होते हैं, 50 या फिर 100 होते हैं, ठीक है एवरीवन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब रीडिंग कैसे लेंगे बेटा, तो रीडिंग में जब आप यहां पर बात करते हैं तो रीडिंग में आपको लिखना होगा कि सर एक तो हमें चाहिए मेन स्केल रीडिंग और दूसरी हमको चाहिए यहां पर सर्कुलर स्केल रीडिंग। तो मेन स्केल रीडिंग में हम क्या बोलेंगे, मेन स्केल रीडिंग में हम बोलेंगे sir mark of, mark of main scale, uh, just, है ना, mark of main scale, last mark of main scale visible to us, ऐसा कर देते हैं इसको, ठीक है ना, last mark of main scale visible to us, visible to us, ठीक है, विजिबल टू अस, जो हमें लास्ट में दिखता है, जो हमें लास्ट में दिखता है बेटा, उसके बाद के तो सर्कुलर स्केल के अंदर छुप जाएंगे ना, सर्कुलर स्केल के अंदर क्या करेंगे, छुप जाएंगे उसके बाद के, अभी तो दिखाया था। चलिए, तो सर्कुलर स्केल रीडिंग को क्या बोलेंगे, सर्कुलर स्केल की जो रीडिंग होती है बेटा सीएसआर, सर्कुलर स्केल जो रीडिंग होती है बेटा सीएसआर, इसे हम कहते हैं coinciding circular scale division into में बोलेंगे बेटा लिस्ट काउंट। और ये कोइंसाइडिंग सर्कुलर स्केल डिवीजन क्या होता है, ये होता है आपका mark of circular scale, mark of circular scale that, that exactly, that exactly क्या करेगा, कोइंसाइड करेगा, दैट एग्जैक्टली क्या करेगा बेटा, coincides with reference line, that exactly coincide with reference line, जो सेंटर में लाइन होती उसके साथ जो कोइंसाइड करता। अभी दिखाया था आप लोगों को, कम ऑन एवरीवन। वर्षा बेटा एक बार दोबारा एट द, देखो अभी ना वक्त बहुत हो जाएगा, इसलिए at the end of the session अगर तुम्हें वर्नियर कैलिपर का वीएसडी फिर से समझना है, मैं ऐसे ही दिखा के कराऊंगा बेटा। यहां पर देखिए आप, यहां पर देखिए आपका रीडिंग क्या होगा, रीडिंग होगा अगर यहां पर एमएसडी, ये जो आप देख रहे हो ना जीरो और उसके बीच का जो गैप है बेटा, जीरो और वन के बीच का जो गैप है वो है पॉइंट फाइव, जीरो और वन के बीच का जो गैप है वो पॉइंट फाइव, तो यहां पर point five plus point five plus point five plus point five, ये वाला डिवीजन क्या हो गया टू एम एम, ये वाला डिवीजन कौन सा हो गया बेटा, तो इस लाइन के जस्ट पहले देखो, इस लाइन के जस्ट पहले तुम्हें क्या दिख रहा है, टू एम एम दिख रहा है, और 25वां डिवीजन इस रेफरेंस लाइन के साथ एग्जैक्टली कोइंसाइड कर गया। रेफरेंस लाइन ऐसी है और ये 25वां डिवीजन यहां पर एग्जैक्टली कोइंसाइड कर गया। तो तुम्हें समझ आ गया एमएसआर क्या है, तुम्हें समझ आ गया सी वी, अ, जो है सीसीएसडी क्या है बच्चों, यस और नो एवरीवन। तो मैं तुम्हें वैल्यू भी दिखा देता हूं यहां पर, मैंने click on the display value तो आपको समझ आएगा कि एमएसडी का वैल्यू यहां पर क्या है बेटा, एमएसडी का वैल्यू टू एम एम है और यहां पर देखिए 25 सीएसडी है। इसमें लिस्ट काउंट मल्टीप्लाई किया वो पॉइंट टू फाइव एम एम बन गया। कम ऑन एवरीवन, जोरदार। अरे यार इसके लिए तो दिल आ जाने चाहिए, कितना बेहतरीन तरीके से बताया है, ठीक है। चलो अब इसमें भी एरर होती है, इसमें भी क्या होती है बेटा, एरर होती है, तो एरर को समझ लेते हैं फटाफट से। इसमें भी क्या होती है बेटा, एरर होती है। तो एरर में जब आप देखोगे, ठीक है ना, एरर में जब आप देखोगे, ये आपकी रेफरेंस लाइन है, ये आपका जीरो है, ये किसका जीरो है बेटा, मेन स्केल का। और यहीं पर अगर आपका सर्कुलर स्केल का लाइन आ जाए, यहीं पर आपका क्या आ जाए बेटा, सर्कुलर स्केल भी आ जाए, यहीं पर आपकी सर्कुलर स्केल भी आ गई एग्जैक्टली सेम जगह पर, और यहाँ पर आपका रेफरेंस पर आ गया जीरो। मतलब जीरो किसका है, ये आपका सर्कुलर स्केल का जीरो। ये किसका जीरो है बेटा, ये मेन स्केल का जीरो है। तो हम इसको बोलेंगे नो एरर। ये कंडीशन क्या होगी बेटा, नो एरर होगी। ये कंडीशन कैसी होगी बेटा, नो एरर होगी। क्लियर है? ये कंडीशन क्या होगी बेटा, नो एरर होगी। ये फॉर्मूलाज है बच्चे, फॉर्मूलाज है, इसलिए इसमें थोड़ी सी आप लोगों को हो सकता है प्रॉब्लम आ रही हो, क्योंकि अगर पहले से पढ़ा हुआ नहीं है तो फिर एकदम से चीज़ें आपको लगेंगी कि यार ये कुछ भी, अ, जो है हुआ है, हमको, अ, समझ नहीं आई बात, ठीक है। इसमें यहाँ पर सर्कुलर स्केल थोड़ी सी पीछे रह जाएगी, जीरो आपको मेन स्केल का विजिबल होगा और वर्नियर स्केल का जीरो नीचे रह जाएगा। वर्नियर स्केल का जीरो, सॉरी, सर्कुलर स्केल का जीरो कहां रह जाएगा बेटा, नीचे। तो हम इसको बोलेंगे पॉजिटिव, पॉजिटिव जीरो एरर बेटा, पॉजिटिव जीरो एरर कहेंगे। और ये होगा यहां पर आपका प्लस सी सी एस डी और इनटू में लिखना पड़ेगा बेटा लिस्ट काउंट, ठीक है। और यदि आपने क्या किया, यदि आपने इस तरह से रेफरेंस लाइन ली, ये आपने मेन स्केल का रीडिंग बनाया, और यहां पर अगर आपका जीरो कहां चला जाता है, सर्कुलर स्केल जीरो को छुपा देती है बेटा। सर्कुलर स्केल क्या करेगी बेटा, सर्कुलर स्केल इस जीरो को छुपा देगी। अगर सर्कुलर स्केल ने इस मेन स्केल के जीरो को छुपा दिया तो आपका सर्कुलर स्केल का जीरो कहां चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। आपको कैसे पहचानना है, आपको पॉजिटिव और नेगेटिव एरर पहचानने के लिए एक तरीका यूज करना है कि जीरो मेन लाइन के नीचे है तो पॉजिटिव, जीरो मेन लाइन के ऊपर है तो नेगेटिव। तो इस एरर को हम क्या बोलेंगे बेटा, इसको हम बोलेंगे negative zero error, negative zero error, और इसको लिखा जाएगा माइनस साइन के साथ, वही टोटल नंबर ऑफ डिवीजन में से आपको लिखना पड़ेगा सी सी एस डी माइनस करके और इनटू में लिस्ट काउंट। आई बात समझ में, आई बात समझ में? कम ऑन एवरीवन, क्लियर हो गया सब लोगों को? तो पहला और दूसरा दो चैप्टर हमारे यहाँ पर unit and dimension, error in measurement खत्म हो गए बेटा। Now let's move to the next chapter. जल्दी से बताइए, how is the जोश in the chat section? Come on everyone. पूरा क्लास इलेवेंथ एक साथ नहीं होगा बेटा, दो पार्ट में करना पड़ेगा, दो पार्ट में करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो पार्ट वन होगा हमारा रोटेशन तक और पार्ट टू होगा हमारा ग्रेविटेशन से वेव्स तक। आज हम पार्ट वन करेंगे। कम ऑन, चलिए आ जाइए, आ जाइए। नेक्स्ट यहां पर आता है आपका motion in a straight line बेटा, ठीक है ना। नेक्स्ट हम चैप्टर कौन सा पढ़ रहे हैं, motion in a straight line, motion in straight लाइन जिसे हम वन डी कहते हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारा आ गया है motion in a straight line, revision सारा हो चुका है। सबसे पहले motion in a straight line में यहाँ पर हम बात करेंगे सर, दो चीज़ें हमारे पास होती है। कोई भी अगर एक पार्टिकल यहाँ पर इनिशियली है, फाइनली वो घूम कर कहीं आ गया, ये इनिशियल पॉइंट है, ये उसका फाइनल पॉइंट है। इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक वो कई सारे रास्ते, वो इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक कई सारे रास्ते ट्रैवल करके यहाँ पहुँच सकता है। इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक आने के लिए अनगिनत रास्तों को वो यूज़ कर सकता है। एम आई राइट? अनगिनत रास्तों से होता हुआ, अनगिनत रास्तों से होता हुआ वो यहाँ पहुँचेगा। कम ऑन एवरीवन। लेकिन, लेकिन अगर मैं इन दोनों रास्तों के बीच में अगर एक स्ट्रेट पॉसिबल डिस्टेंस की बात करूँ तो वो एक ही संभव हो सकती है, हाँ कि ना? एवरीवन, एवरीवन, ठीक है, क्लियर है बच्चों? यहां पर तो ये आपको जो है पाथ क्या बताते हैं और ये क्या बताते हैं। तो पहला पॉइंट यहां पर मैंने डायग्राम बनाया है। पहला पॉइंट यहां पर शुरू होगा, हम बात करेंगे डिस्टेंस के बारे में, हम बात करेंगे बेटा यहां पर किसके बारे में, डिस्प्लेसमेंट के बारे में। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों को अलग-अलग तरीके से समझते हैं। ये क्या होता है, तो ये होता है बेटा यहां पर आपका actual path, actual path length, ठीक है। ये क्या होता है बेटा, एक्चुअल पाथ लेंथ होता है, ठीक है। ये क्या हो सकते हैं, तो ये देखो मैंने डायग्राम बना के रखा हुआ है, ये मल्टीपल पॉसिबल हो सकते हैं, यस और नो, मल्टीपल पॉसिबल वैल्यूज हो सकती है कि नहीं हो सकती है, पॉसिबल है, ठीक है। ये कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, ये कभी भी क्या नहीं होगा बेटा, नेगेटिव नहीं होगा। Come on everyone, can't be negative at all, कभी भी नेगेटिव नहीं होने वाला है, ठीक है। तो एक्चुअल पाथ लेंथ है, मल्टीपल पॉसिबल वैल्यू है, कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। Can't be zero for moving object, ठीक है। क्या होगा यहां पर, can't be zero, can't be zero किसके लिए, for, for moving object, can't be zero for moving object, moving object के लिए कभी भी जीरो नहीं हो सकता। Can't be zero for round trip, क्या होगा बेटा यहां पर, एक चीज और है, कांट बी जीरो, कभी भी जीरो नहीं होगा इन राउंड ट्रिप बेटा, राउंड ट्रिप में भी कभी जीरो नहीं होने वाला है। ये डिस्टेंस की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट यहां पर क्या होगा बेटा, डिस्प्लेसमेंट के केस में हम लिखेंगे सर ये होगा शॉर्टेस्ट, ये क्या होगा बेटा, shortest possible, shortest possible path यहां पर होगा बेटा। और इसकी डायरेक्शन होती है, ये कैसा होता है, ये होता है आपका स्केलर फिजिकल क्वांटिटी, और ये कैसा होता है बेटा, वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी। इसके पास डायरेक्शन होती है, इनिशियल से शुरू होता है और फाइनल की तरफ जाता है, इनिशियल से शुरू होता है फाइनल की तरफ जाता है। कम ऑन एवरीवन, इनिशियल से शुरू होकर कहां जाएगा, फाइनल की तरफ। इसके पास क्या होती है सर, एक यूनिक वैल्यू होती है। क्या होता है बेटा इसके पास, यूनिक, यानी कि एक सिंगल वैल्यू होगा। एग्जाम्पल देखो यहां पर, ये पाथ आपका वन है, ये पाथ आपका टू है, ये पाथ आपका थ्री है, ये पाथ आपका फोर है। डिस्टेंस चार हो सकती है लेकिन डिस्प्लेसमेंट एक ही है।
डिस्टेंस आपकी चार हो सकती है लेकिन डिस्प्लेसमेंट आपका एक ही है, ठीक है ना। तो ये क्या हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट की अगर आप बात करोगे तो ये हो जाएगा बेटा आपका can be, can be positive, can be negative and even zero also, can be positive, negative and even zero also, ठीक है। कैसे जीरो हो सकता है, कैसे नेगेटिव हो सकता है, एक एग्जांपल से समझाते हैं। जैसे ये रहा आपका, यहां पर एक लाइन बेटा, यहां पर क्या आपका x is equal to zero है। अगर ये पार्टिकल का इनिशियल पॉइंट है, ए से शुरू किया पार्टिकल यहां पर आ गया बी पर, ठीक है, तो यहां पर जो डिस्प्लेसमेंट होगा बेटा वो होगा पॉजिटिव एवरीवन। पार्टिकल अगर यहां पर है इस तरफ एक्स के अपोजिट साइड में, तो यहां पर आप क्या लिखोगे, यहां पर जो डिस्प्लेसमेंट होगा पार्टिकल का वो नेगेटिव होगा। भाई पार्टिकल इस तरफ आ गया ना, तो एरो आपका लेफ्ट में हो गया, यहां पर एरो आपका राइट में हो गया। लेकिन अगर मान लीजिए आपका पार्टिकल आई से शुरू करके बी पे जाता, वापस आई पे आ जाता है, आई से शुरू किया बी पे गया और बी से वापस आई पर आ गया, उस कंडीशन में आप बोलोगे आई से बी पर गया और बी से वापस आई पर आ गया, तो राउंड ट्रिप हो गई बेटा, और राउंड ट्रिप के लिए डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। बोलो यस और नो, कम ऑन एवरीवन, सबको चमक गया फटाक से, सबको चमक गया कि डिस्टेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है। Distance actual path length, displacement shortest possible path from initial to final. Negative, positive, zero कुछ भी हो सकता है, वेक्टर क्वांटिटी है, डायरेक्शन हमेशा इनिशियल से फाइनल होगी, दैट इज द पॉइंट, ठीक है, क्लियर है सब लोगों को। चलिए नेक्स्ट, यहां पर हम बात करते हैं, दो चीजें होती है। सेकंड पॉइंट आता है बेटा हमारा, सेकंड पॉइंट आता है स्पीड के बारे में। सेकंड पॉइंट क्या आता है बच्चों, स्पीड के बारे में, कि स्पीड क्या चीज होती है। स्पीड होती है कि अगर गाड़ी चल रही है तो कितनी तेज चल रही है। यहां पर क्या लिखेंगे बेटा, स्पीड क्या बताती है, गाड़ी कितनी, गाड़ी कितनी तेज, गाड़ी कितनी तेज चल रही है, गाड़ी कितनी तेज चल रही है बेटा, गाड़ी कितनी तेज चल रही है, ये कौन बताएगा, स्पीड बताएगा। Rate of change of distance बोलते हैं अपन इसको, ठीक है ना। तो v is equal to क्या बोलेंगे बेटा यहाँ पर, d divided by dt, और यहाँ पर इसमें क्या होता है, यहाँ पर आपके पास इसमें डिस्टेंस होता है। आई बात समझ में। स्पीड कैसा फिजिकल क्वांटिटी बेटा, स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है। क्या ये कभी नेगेटिव होगा, तो हम लिखेंगे सर ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, can't be negative, please take care of this thing, can't be negative. आई बात समझ में। स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकता का मतलब ये नहीं है कि स्पीड डिक्रीज नहीं हो सकता, स्पीड इंक्रीज डिक्रीज कांस्टेंट हो सकता है। स्पीड क्या हो सकता है बेटा, कैन बी, कैन बी यहां पर क्या होगा, तो can be increase, can be increase, can be decrease and can be even constant also बेटा, ठीक है ना। तीनों बातें संभव है। कई बार बच्चे समझ लेते हैं कि नेगेटिव का मतलब है इंक्रीज भी नहीं होगा, डिक्रीज भी नहीं होगा और कांस्टेंट भी नहीं हो सकता। तो नेगेटिव नहीं होगी मतलब वैल्यू नेगेटिव नहीं होगी, लेकिन कम ज्यादा कम ज्यादा या स्थिर हो सकता है। आप जब स्कूटी चलाते हो ऑब्जर्व करो, तुम स्कूटी को तेज कर सकते हो, हां कर सकते हैं, स्लो कर सकते हो, हां कर सकते हैं, और लगातार एक जैसी रफ्तार से चला सकते हो, हां चला सकते हैं, बस वही बात है, ठीक है। तो स्पीड समझ में आ गई सब लोगों को, एवरीवन। स्पीड के बाद आता है बेटा नेक्स्ट टर्म जिसको कहते हैं वेलोसिटी। क्या फर्क है स्पीड और वेलोसिटी में, समझाते हैं। तो वेलोसिटी बोलेगी कि गाड़ी कितनी तेज चल रही है और किधर चल रही है, कितना और किधर, ये दोनों बातें इन्वॉल्व हो जाती है, मतलब मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी इन्वॉल्व होता है बेटा, ठीक है ना। तो यहां पर कितना, कितना के साथ साथ कितना तेज, कितना तेज और उसके साथ साथ यहां पर किस तरफ, कितना तेज और, और साथ में क्या बताएगा बेटा ये यहां पर किस तरफ। अब ये जो किस तरफ है ना, ये आपको बताता है डायरेक्शन, कितना तेज वो बताता है स्पीड, किस तरफ वो बताता है डायरेक्शन। तो ये क्या है बेटा, ये है आपके पास स्पीड, और ये किस तरफ मतलब क्या हो गया, किस तरफ का मतलब हो गया बेटा डायरेक्शन। तो वेलोसिटी में दो बातें हैं, मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है। इसीलिए वेलोसिटी को हम क्या कहते हैं, वेलोसिटी को हम कहते हैं rate of change of rate of change of displacement. Come on everyone, मतलब वेलोसिटी को अपन क्या कहेंगे, कहेंगे dx divided by dt। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? वेलोसिटी को क्या कहेंगे बेटा, dx divided by dt। Come on everyone, तो वेलोसिटी dx by dt हो गई, बहुत बढ़िया। वेलोसिटी क्या हो गई बेटा, dx by dt हो गई। मतलब इसी को हम क्या कहेंगे, इसी को हम कहेंगे slope of x versus t का ग्राफ। बेटा ये क्या हो जाएगा आपका, slope of x versus t का ग्राफ हो जाएगा। वेलोसिटी में यहां तक सारी बातें क्लियर, किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं। चलिए अगला पॉइंट, अगला पॉइंट आता है पॉइंट नंबर थ्री में बात करेंगे बेटा। पॉइंट नंबर थ्री में बात करेंगे तो यहां पर आती है सर एवरेज, एवरेज आती है आपका स्पीड क्या होगा, एंड यहां पर आता है बेटा कि एवरेज बताइए यहां पर वेलोसिटी क्या होगा। Come on quickly, average speed क्या होगा, एवरेज वेलोसिटी क्या होगा। एवरेज स्पीड का मतलब हो जाता है कि sir total distance, average speed का मतलब क्या होता है बच्चों, एवरेज स्पीड का मतलब होता है कि total distance divided by total कितना टाइम लगाया, total distance divided by total कितना टाइम लगाया। एवरेज वेलोसिटी का मतलब क्या हुआ कि टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना है, टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना है और कितना आपने उस डिस्प्लेसमेंट को अचीव करने में टाइम लगाया। आई बात समझ में, क्लियर है? अब यहां पर दो बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज यूज होते हैं जिन्हें आपको समझना है, ठीक है। अब देखिए यहां पर नोट पॉइंट के साथ लिखेंगे क्योंकि नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछे जाते हैं। तो सवाल यह होता है कि यदि कोई भी पार्टिकल ए से शुरू करता है, बी पर जाता है वाया सी, और वो गया यहां पर कैसे, टी वन टाइम के लिए, टी टू टाइम के लिए, स्पीड जब we one था, स्पीड जब we to था, तो जानते हैं यहां पर आप क्या लिखेंगे, यहां पर आप लिखेंगे कि सर इसकी एवरेज वैल्यू जब हम बनाएंगे तो इसकी एवरेज वैल्यू के लिए आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपको क्या पता है, आपको पता है टाइम और स्पीड। तो टोटल डिस्टेंस के लिए क्या लिखोगे, V one T one plus क्या लिखोगे बेटा जी, V two T two and divided by क्या लिखोगे, टोटल टाइम। टोटल टाइम कितना हो जाएगा आपका, T one plus T two. Come on everyone. इसमें शर्त यह है कि अगर T1 और T2 दोनों बराबर हो जाए, T1 और T2 दोनों बराबर हो जाए, यानी कि पार्टिकल अलग-अलग स्पीड से इक्वल टाइम के लिए ट्रैवल करेगा, तो उसमें जो V एवरेज का फॉर्मूला होता है दोस्तों वो होता है V1 प्लस होता है V2 and whole divided by होता है 2। Am I right everyone? V1 plus V2 divided by 2। यही कहानी ऐसे भी हो सकती है सर कि यहां पर मान लीजिए ये आपका पार्टिकल है which is going from A से शुरू किया, B पर उसने जाना है, वाया C जाना है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट X ट्रेवल किया, यहां पर x2 ट्रेवल किया, स्पीड v1 है, यहां पर स्पीड v2 है। मतलब क्या पता है इस बार, डिस्टेंसेस पता है, तो टाइम नहीं मालूम तो टाइम को कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो जब यहां पर आप लिखोगे v एवरेज तो ये क्या आएगा बेटा, ये आएगा आपका x1 प्लस आएगा x2, टोटल डिस्टेंस हो गया। नीचे यहां पर टाइम की जगह पर आपको बोलना पड़ेगा sir x1 divided by v1 plus लिखना पड़ेगा बेटा x2 divided by v2। Am I right everybody? जल्दी से बताइए। अब इसमें शर्त क्या है कि यदि x1 is equals to x2 हो जाएगा तो उस कंडीशन में ये जो v एवरेज है, ये जो v एवरेज है बेटा, इसकी वैल्यू क्या होगी? तो आप लिखेंगे सर, इसको लिखने का तरीका अपन थोड़ा सा ऐसे लिखेंगे, ध्यान से सुनिएगा, फिर अपन कन्वर्ट करेंगे। उस कंडीशन में ये हो जाएगा आपका 2 डिवाइडेड बाय, आपको लिखना पड़ेगा sir V average is equals to 1 divided by V one और प्लस लिखेंगे sir 1 divided by V two. इस फॉर्मेट में लिखना जरूरी क्यों है, क्योंकि कई बार 2 की जगह जब 3 दिया होगा तो फिर यही याद आएगा बेटा, जब 2 की जगह 3 होगा तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर 3 हो जाएगा। सिंपल है, है कि नहीं भाई? x1 plus x2 plus x3 होगा तो 1 प्लस 1 प्लस 1 3 हो जाएगा ना, और इधर क्या आएगा 1 by V one plus one by V two plus one by three. तो ये याद रखना है, इसलिए मैंने इसको ऐसे लिखा। इसी को थोड़ा सा जब हम सॉल्व करेंगे तो this can be written as this V average is equals to twice times of V one V two and whole divided by क्या लिखेंगे बेटा, वी वन प्लस वी टू। बच्चों इस पर पी वाई क्यू आ चुका है, इस पर पी वाई क्यू ऑलरेडी आ चुका है। क्या ये बात आप सब जानते हैं? इस पे पी वाई क्यू आ चुका है ऑलरेडी, सबको क्लियर है? चैट सेक्शन में थम्स अप्स, चैट सेक्शन में थम्स अप्स, कम ऑन एवरीवन, ये बातें क्लियर हैं। चलिए, तो average speed, average velocity clear हो गया सब लोगों को, किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत?
हम्म गुड, ठीक है। Next, next point is point number four. Point number four में आता है हमारा एक्सेलरेशन। पॉइंट नंबर फोर में क्या आता है बेटा? पॉइंट नंबर फोर में आता है सर एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन, ठीक है, एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन को अपन लिखते हैं ए से। और ये क्या बताता है? ये बताता है rate of change of velocity. क्या बताता है बेटा? Rate of change of velocity. और इसी का फॉर्मूला ये भी लिखा जा सकता है सर, एक्स इंटू में dv divided by dx। बेटा क्या लिखा जा सकता है? एक्स इंटू में dv divided by dx। बोलो यस और नो। हाँ सर, कब तक चलेगा सेशन, कोई आइडिया? आ, मुझे जहां तक लगता है बेटा एक या दो बजे तो कम से कम हो जाएगी, ठीक है, एक या दो तो बजनी चाहिए, क्योंकि सारे चैप्टर्स कंप्लीट अगर करने हैं, तरीके से अगर कंप्लीट करने हैं, भगाना नहीं है सेशन, तो हमें आ, उस तरह से करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो a is equals to dv divided by dt और x dv by dx क्या बताता है? Rate of change of velocity. तो यहां पर वेलोसिटी में चेंज कैसे होगा बेटा? तो वेलोसिटी में चेंज दो तरह से हो सकता है। वेलोसिटी अगर है तो वेलोसिटी में दो दो चीजें हैं, क्या क्या हैं? वेलोसिटी के पास मैग्नीट्यूड है, ध्यान से सुनना, वेलोसिटी के पास क्या है बेटा? मैग्नीट्यूड, जिसे हम क्या कहते हैं? स्पीड कहते हैं, जिसे अपन क्या कहते हैं बेटा? स्पीड। और इसके पास क्या है बेटा? वेलोसिटी के पास डायरेक्शन भी है। वेलोसिटी के पास क्या है बेटा? डायरेक्शन भी है। तो अगर ये चेंज हो रहा है, ये चेंज होगा तो कैसे चेंज होगा? ये चेंज होने के दो तरीके। यदि आपका एक्सेलरेशन पैरेलल हुआ वेलोसिटी के, तो हम यहां पर बोलेंगे स्पीड अप होगा, तो v क्या करेगी बेटा? इंक्रीज होगी, ठीक है। और अगर आपका एक्सेलरेशन कैसा हो गया? एंटी पैरेलल हो गया, एंटी पैरेलल टू v, तो यहां पर आपकी v क्या करेगी बेटा? डिक्रीज करेगी। इसको हम कहेंगे रिटार्डेशन। इसको हम क्या कहेंगे बेटा? रिटार्डेशन। एक बात मैं आपको बता देता हूं, बच्चे हमेशा सोच लेते रिटार्डेशन मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन, ऐसा जरूरी नहीं है। रिटार्डेशन हमेशा नेगेटिव हो ऐसा जरूरी नहीं है। देखिए आपको एक एग्जांपल से बताते हैं। यहां पर v आपने राइट साइड लिया और a आपने लेफ्ट में लिया, तो यहां पर a को नेगेटिव और v को हम पॉजिटिव लेंगे, ये आपका रिटार्डेशन है। लेकिन अगर आपका v कहां पर लिया आपने? लेफ्ट में, और आपने a कहां पर लिया बेटा? राइट में, तो ये a आपका पॉजिटिव है बट स्टिल ये रिटार्डेशन है। तो समझ में आ रही है बात? Retardation that does not mean कि एक्सेलरेशन हमेशा कैसा होता है? नेगेटिव। चलिए डायरेक्शन के बारे में बात करते हैं। तो डायरेक्शन तभी चेंज होगा जब एक्सेलरेशन कैसा होगा बेटा? परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी होगा। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पर आपका सर्कुलर मोशन बेटा, एग्जाम्पल के तौर पर क्या होगा बच्चों? सर्कुलर मोशन होगा। क्या ये बात भी सबको समझ में आ गई? एवरीवन क्लियर है? थोड़ा देखो लिख भी रहा हूँ, समझा भी रहा हूँ, समझाते हुए करेंगे तो जल्दी नहीं तो अदरवाइज केवल फॉर्मूला लिखते हुए आगे बढ़ना है तो इतनी देर में चार चैप्टर खत्म कर चुके होते, ठीक है ना। तो केवल फॉर्मूला लिखकर आगे नहीं बढ़ रहे हैं हम ना, मतलब आप चैट में बता सकते हो कि सर फॉर्मूला लिखकर बस आगे बढ़ जाइए, तो we can do that also, ठीक है ना।
बट मेरा ये मानना है कि देखो यार ढंग से जरा चीजें करेंगे ना तो अच्छे से कवर अप होंगी सारी बातें, ठीक है। यस, अंडरस्टूड एवरीवन। चलिए अब यदि आपका एक्सेलरेशन क्या होगा बेटा, यदि आपका एक्सेलरेशन ना तो एंगल, यहां पर एंगल क्या बनाया बेटा, यहां पर एंगल बनाया theta is equal to zero, यहां पर एंटी पैरेलल में एंगल कितना बनाया theta is equal to 180। अब अगर आपका एक्सेलरेशन और वेलोसिटी होगा जीरो और 180 के बीच में, 90 भी नहीं बना रहा है, तो फिर होगा पैराबोलिक मोशन बेटा, ठीक है ना। इफ एंगल बिटवीन, ध्यान से सुनना, if angle between acceleration vector and velocity vector is not 90, 0 and 180, then, then motion is parabolic. Then motion is कैसा होगा बेटा, then motion is parabolic. Is that clear? Then motion is parabolic. Example हम पढ़ेंगे प्रोजेक्टाइल मोशन में भी थोड़ी देर बाद आने वाला है। क्या यहां तक बात सबको समझ में आ गई? एक्सेलरेशन की पूरी पिक्चर क्लियर है? अब देखो आपको एक छोटी सी बात समझाते हैं कि क्या-क्या चीजें यहां पर होती है कनेक्टेड और कैसे अपने को सोचना होता है, तो मोशन कैसे कैसे होंगे, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए एक होगा जहां पर एक्सेलरेशन अगर आपका जीरो है, एक्सेलरेशन के जीरो होने का मतलब है वेलोसिटी का कांस्टेंट होना, एक्सेलरेशन के जीरो होने का मतलब है वेलोसिटी का कांस्टेंट होना, वेलोसिटी के कांस्टेंट होने का मतलब है मोशन का यूनिफॉर्म होना, मोशन का यूनिफॉर्म होना यानी कि यूनिफॉर्म मोशन हो गया। और उस कंडीशन में जो डिस्टेंस होगी उसको सीधा सीधा बस अपन खाली s equals to V T से कैलकुलेट कर लेंगे। लेकिन यदि एक्सेलरेशन आपका कैसा हो जाए, एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट हो जाए बेटा, तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन में वेलोसिटी अब आपकी लगातार चेंज होगी, तो यहां पर ये यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन बोला जाएगा। वेलोसिटी कैसी होगी आपकी, कांस्टेंट नहीं है, वेलोसिटी कांस्टेंट अगर नहीं है, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है, ये बात भी समझा दूं, पता चला तुम बोलो अरे सर ऐसे कैसे, एक्सेलरेशन कांस्टेंट और वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, क्योंकि बेटा पार्टी अगर एक्सेलरेशन जीरो नहीं है तो या तो उसका मैग्नीट्यूड बदलेगा या उसकी डायरेक्शन, दोनों में से कुछ ना कुछ तो बदलना तय है। एक्सेलरेशन के होने का मतलब ही है rate of change of velocity. तो सर्कुलर मोशन में भी वेलोसिटी क्या होगी, चेंज होगी, क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होगा लेकिन डायरेक्शन चेंज होगी, ठीक है ना एवरीवन, बहुत बढ़िया। चलिए तो यहां पर हम इसे बोलते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम, uniformly accelerated motion, uniformly accelerated motion हम इसको कहते हैं। और एक्सेलरेशन चूंकि कांस्टेंट है तो यूज करना होगा हमें, use all equations of motion, use all equations of motion. Everyone, सारे इक्वेशंस ऑफ मोशन यहां पर वैलिड होंगे। अभी आगे चल के लिखता हूं नेक्स्ट स्लाइड में, जगह नहीं बची यहां पर।
एक्सेलरेशन अगर आपका कैसा हुआ, कांस्टेंट नहीं हुआ, तो हमें कैलकुलस यूज करना पड़ेगा। क्या यूज करना पड़ेगा? कैलकुलस यूज करना पड़ेगा। कैलकुलस यूज करना पड़ेगा मतलब एक्चुअल फॉर्मूला। एक्चुअल फॉर्मूला जैसे a is equals to क्या आपका dv divided by dt, या फिर आपका v into में dv by dx, या फिर आपका v is equals to dx divided by dt। बात समझ में आ रही है सब लोगों को ऐसे? ठीक है, चलिए तो एक एक करके चर्चा करते हैं और यहां से आपको कुछ और बेहतरीन बातें सिखाते हैं, फिर हम एवरेज एक्सेलरेशन पर आ जाएंगे। क्या यहां तक सबको क्लियर है? क्या यहां तक सबको क्लियर है बच्चों? किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, तो यहां पर आप क्या करोगे, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन वाली बात बताते हैं। यदि x as a function of आपके पास टाइम है, यदि x कैसा बेटा आपके पास फंक्शन ऑफ टाइम है एंड you want की वेलोसिटी क्या होगी, तो x को आपको क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। X को आप डिफरेंशिएट करोगे और पावर यहां पर क्या होगी बेटा, x में जो भी पावर होगी वो डिक्रीज होगी बाय वन। वो डिक्रीज होगी कितने से बेटा, बाय वन से। रामबाण चीज बता रहा हूं, ये रामबाण चीज बता रहा हूं बेटा, ठीक है ना। वेलोसिटी अगर मेरे पास as a function of time है और अगर मैंने उसको डिफरेंशिएट कर लिया, वेलोसिटी को मैंने डिफरेंशिएट किया, तो यहां पर भी क्या होगी बेटा, यहां पर पावर आपकी डिक्रीज होगी। पावर आपकी डिक्रीज होगी कितने से बेटा, बाय वन से। तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक्सेलरेशन आ जाएगा। एक्सेलरेशन को डिफरेंशिएट करने से, एक्सेलरेशन को डिफरेंशिएट करने से कुछ नहीं मिलता है, झटका लग जाता है। कुछ नहीं मिलेगा, झटका लगेगा। कुछ नहीं मिलेगा, झटका लगेगा। झटका अच्छा नहीं लगता, ठीक है, इसलिए कुछ नहीं मिला। जर्क बोलते हैं इसको। डीए बाई डी टी क्या लगेगा, एकदम से झटका लग जाएगा, ठीक है। चलिए यहां पर डिफरेंशिएट किया, वेलोसिटी मिला, डिफरेंशिएट किया, एक्सेलरेशन मिला। एक्सेलरेशन को जब इंटीग्रेट करते हैं, एक्सेलरेशन को जब क्या करते हैं बेटा, इंटीग्रेट करते हैं, तो पावर में क्या होता है, पावर यहां पर इंक्रीज हो जाती है कितने से बेटा, बाय वन। पावर क्या हो जाती है बेटा, इंक्रीज हो जाती है बाय वन। सिमिलर यहां पर वेलोसिटी को जब तुम क्या करोगे बेटा, वेलोसिटी को जब तुम इंटीग्रेट करोगे तो यहां पर क्या होगा, जो इसका पावर होगा वो इंक्रीज हो जाएगा, पावर हो जाएगा इंक्रीज बेटा कितने से, बाय वन। सर एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो, एक्स को इंटीग्रेट करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा, एक्स को इंटीग्रेट करोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, कचरा हो गया, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है सब लोगों को, यहां तक क्लैरिटी मिल रही है बेटा, कैसे सोचना है, क्या सोचना है। एक एग्जांपल करा देता हूं फटाक से, so that you guys can understand कि हाँ यार हमको क्या पढ़ाया सर ने। यदि मैंने आपसे कहा x is directly proportional to t square, then, then x is directly proportional to t square, then acceleration will be, then acceleration will be क्या होगा? तो बच्चों x को डिफरेंशिएट किया तो वेलोसिटी यहां पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू t हो जाएगी, पावर एक कम होगा, टू से कहां पर आ जाएंगे वन पर, पावर एक से कम होगा, यही सिखाया था। वेलोसिटी डिफरेंशिएट होगी, एक्सेलरेशन आएगा, पावर एक से कम होगा तो t की पावर क्या हो जाएगी, जीरो, यानी कि देन एक्सेलरेशन क्या होगा, t की पावर जीरो पर, यानी कि इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम, तो एक्सेलरेशन क्या हो गया, एक्सेलरेशन हो गया कांस्टेंट। सबको चमका एवरीवन।
सबको चमका एवरीवन, बहुत बढ़िया से, अच्छे से, ठीक है ना। तो कैसे सोचना है, क्या सोचना है, समझ आ रहा है एवरीबॉडी? ठीक है, आपसे पूछा, ठीक है, एक सवाल मैंने कि यहां पर given that acceleration is directly proportional to t to the power, t to the power क्या बोला बेटा यहां पर one by two, then, then आपसे पूछा है x is directly proportional to t to the power, यहां पर क्या बोल दिया बेटा n divided by two, n divided by two, जहां पर बताइए n की वैल्यू क्या होगी, ऐसे बोल दिया, ठीक है। अब एक्सेलरेशन से वेलोसिटी पर आएंगे तो t की पावर में वन बढ़ेगा, one by two, one by two plus one करना पड़ेगा, मतलब कितना हो जाएगा बेटा थ्री बाई टू। अरे कितना हो जाएगा थ्री बाई टू ना, तो v की पावर कितने, v is directly proportional to t to the power three by two. फिर जब v को करोगे बेटा तो x क्या होगा, x में फिर पावर वन से बढ़ेगी तो t to the power कितना हो जाएगा फाइव बाई टू। तो कंपेयर करो इन दोनों को एवरीवन, क्या करो इन दोनों को बेटा कंपेयर करो। तो सवाल को कंपेयर किया, समझ आया कंपेयर करके कि sir n is equal to five is the answer, sir n is equal to five is the answer, am I right champions? Yes, मजा आ गया, मजा आ गया, ठीक है कि नहीं? आगे बढ़ते हैं भाई, एक्सेलरेशन की दुनिया समझ में आ गई। एक्सेलरेशन की दुनिया समझने के बाद में हम चलते हैं आगे एवरेज एक्सेलरेशन के बारे में, ठीक है ना। तो पॉइंट नंबर मेरे ख्याल तो हमारा बनेगा फाइव, ठीक है ना। एक्सेलरेशन में ही हम बात कर रहे हैं बेटा एवरेज एक्सेलरेशन की, और सवाल कई बार आ जाते हैं तो अच्छे से इसको समझना पड़ेगा, ढंग से जरा विजुअलाइज कर लीजिए। एवरेज एक्सेलरेशन ये होता है कुछ और नहीं, change in velocity, change in velocity divided by total time taken, change in velocity divided by total time taken. किसी भी वेलोसिटी का चेंज कैसे निकाला जाएगा? वेलोसिटी का चेंज निकाला जाएगा v final माइनस आप यहां पर क्या करेंगे बेटा v इनिशियल और डिवाइडेड बाय आप यहां पर क्या करेंगे बेटा डेल्टा t, डिवाइडेड बाय आप यहां पर क्या करेंगे बेटा डेल्टा t। आई बात समझ में सभी लोगों को यहां तक क्लियर हो गया एवरेज एक्सेलरेशन भी, ठीक है। चलिए अगला सिक्स नंबर का पॉइंट डिस्कस करते हैं। सिक्स नंबर का पॉइंट डिस्कस करते हैं जिसमें हम बात करेंगे एक्सेलरेशन ए मेरा क्या हो चुका है बेटा कांस्टेंट हो चुका है, और एक्सेलरेशन ए अगर मेरा कांस्टेंट है तो मैं इसे बोलूंगा यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, जिसमें हम यहां पर तीन चार इक्वेशंस के बारे में चर्चा करेंगे। पार्टिकल ने यहां से मोशन शुरू किया है ए से, वो कहां तक जा रहा है बेटा बी पर। यहां पर time t is equal to क्या है जीरो, ये पॉइंट हुआ इनिशियल। यहां पर टाइम क्या हुआ बेटा टी। पार्टिकल क्या कर रहा है जी, पार्टिकल एक्सेलरेट कर रहा है एक्सेलरेशन ए से। कितना डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करेगा एस। यहां पर स्पीड क्या है यू, यहां पर क्या होगी बेटा वी। तो क्या क्या फॉर्मूला होंगे, तो पहला formula v is equal to, come on everyone, v is equal to u plus a t, और इसी को हम क्या लिख सकते हैं वेक्टर नोटेशन में भी, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे बेटा s इक्वल्स टू क्या लिखा जाएगा यू टी, और प्लस क्या लिखेंगे आप इसको हाफ ए टी स्क्वायर। फिर क्या लिखेंगे बच्चों v square is equals to जल्दी से u square plus two a s, और फिर क्या लिखेंगे यहां पर distance travelled by the particle in Nth second बेटा S N is equal to U और प्लस आप लिखेंगे यहां पर ए बाई टू और ब्रैकेट में आएगा two n minus one. Is that clear? क्या ये बात समझ में आ रही है? ये फॉर्मूलाज आपको तभी यूज करना है, ये फॉर्मूलाज आपको तभी यूज करना है बेटा जब यहां पर एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, अदरवाइज आप नहीं यूज कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं यूज कर सकते हैं। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? क्या ये बात भी सबको समझ में आ रही है? कम ऑन चैंपियंस, इतनी चीजें क्लियर हो गई, ठीक है। यहां पर जो आपने एस लिखा है, इस एस को हम यहां पर क्या लिख सकते हैं? अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, अगर एक्सेलरेशन क्या है बेटा, कांस्टेंट है, तो हम कैसे लिखेंगे यहां पर? वी एवरेज अगर आपको चाहिए, क्या चाहिए बेटा यहां पर? एक और फॉर्मूला, पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, पांचवा फॉर्मूला बेटा, एक्सेलरेशन जब भी कांस्टेंट होगा तो एवरेज वेलोसिटी हो जाएगी initial velocity plus final velocity divided by two, initial velocity plus final velocity divided by two. बच्चों यहां पर मिड पॉइंट होगा, ये वाली डिस्टेंस एस बाई टू होगी, ये वाला डिस्टेंस भी एस बाई टू होगा, तो इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, ये वाला जो पॉइंट है हमारा, इस पॉइंट को हम बोलेंगे बेटा मिड पॉइंट। क्या बोलेंगे बेटा इसको हम मिड पॉइंट बोलेंगे, और मिड पॉइंट को हम रिप्रेजेंट एम से करेंगे। एम से रिप्रेजेंट अगर आपने मिड पॉइंट को किया तो क्या आपको एक बात समझ में आ रही है कि यहां पर मिड पॉइंट वेलोसिटी भी आप लिख सकते हैं, और मिड पॉइंट वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होगा? मिड पॉइंट वेलोसिटी का फॉर्मूला होगा बेटा यू स्क्वायर प्लस क्या होगा वी स्क्वायर डिवाइडेड बाय क्या होगा बेटा टू। आई बात समझ में? U square plus V square divided by two. ये कैसा है बेटा? तो ये एक तरह से हो गया आपका एरिथमेटिक मीन, और ये कैसा हो गया बेटा रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी की तरह। पहले आपने वेलोसिटी को स्क्वायर किया, फिर आपने ऐड किया, डिवाइड बाय टू करके मीन निकाला और उसका स्क्वायर कर दिया। तो ध्यान रखना मिड पॉइंट वेलोसिटी को क्या हम यहां पर रूट मीन स्क्वायर कह सकते हैं? तो जवाब होगा यस। रूट मीन स्क्वायर कह सकते हैं तो जवाब होगा, जवाब होगा यस बेटा। कहां देखने को मिलेगा पता ही आपको? ये आपको असर्शन रीजन में देखने को मिलेगा। बदमाश सवाल जितने भी होंगे उसमें। क्लियर है एवरीवन? यहां तक समझ में आ गई? किसी को कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन? ठीक है। नेक्स्ट यहां पर क्या पॉइंट बनता है बेटा? नेक्स्ट यहां पर एक पॉइंट बनता है which is very important for you all, और वो ये कि यहां पर होता है बेटा स्टॉपिंग डिस्टेंस। अगर कोई भी पार्टिकल, चलिए उसको मैं नेक्स्ट में थोड़ा सा डायग्राम बनाकर बनाता हूं, अदरवाइज यहां पर बहुत ज्यादा खिचड़ी हो जाएगी। बट एक चीज जरूर है, अगर यहां पर इफ कंडीशन लगा के if u is equal to zero कोई पार्टिकल अगर स्टार्ट कर रहा है फ्रॉम रेस्ट, तो यहां पर हम लिखेंगे कि जो उसकी डिस्टेंस होगी बेटा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगी, t square. Look at the formula, look at the formula, ये वाला, यस और नो। अगर u जीरो हो गया तो फिर हम यहां पर बोलेंगे कि अगर वो पार्टिकल ट्रैवल कर रहा है कुछ इस तरह से, वो पार्टिकल अगर ट्रैवल कर रहा है कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर, यहाँ पर हर टाइम इंटरवल में जो डिस्टेंस वो ट्रैवल करेगा वो टाइम यहाँ पर टी है, यहाँ पर भी वो टाइम टी है, तो यहाँ पर वो एक्स चला तो यहाँ पर वो थ्री एक्स चलेगा। आई बात समझ में? फिर अगले में वो क्या करेगा बेटा, तो अगले में वो टाइम टी के लिए जब चलेगा तो वो फाइव एक्स चलेगा। तो we have to understand this कि one is to three is to five के रेशो में चलता है, one is to one is to three is to five के रेशो में चलता है। और अगर मैं आप लोगों से कह दूं बेटा कि displacement in first T second is to displacement in second time T second is equal to displacement in three T is equal to, तो बच्चों आपको फिर यहां पर देखना पड़ेगा ये होगा वन इज टू फोर, मतलब टू टी का मतलब क्या है, टू टी का मतलब ये टोटल टाइम, तो थ्री एक्स प्लस एक्स दोनों हो गया। यहां पर थ्री टी का मतलब क्या है, ये भी टी, ये भी टी और ये भी टी, तो पांच तीन आठ और एक नौ, तो फिर यहां पर one is to four is to nine होगा। ये हमें पता होना चाहिए, ये इस पर बेस्ड नीट में पीवाईक्यू सवाल आ चुका है, राइट बच्चों? नीट में बेस्ड क्या हो चुका है, पीवाईक्यू सवाल आ चुका है। क्लियर यहां तक सबको चमक गया एवरीवन? आगे बढ़े जी, ठीक है। अगला, अगला जो यहां पर हम बात कर रहे हैं बेटा स्टॉपिंग डिस्टेंस के बारे में बात करेंगे। तो यहां पर एक तरह से, आ, एक ही पॉइंट के अंदर हम चल रहे हैं, तो वी आर टॉकिंग अबाउट यहां पर स्टॉपिंग डिस्टेंस। किसके बारे में बात करेंगे बेटा? स्टॉपिंग डिस्टेंस को समझते हैं, थोड़ा सा जल्दी से आ जाइएगा, स्टॉपिंग डिस्टेंस के बारे में समझ लेते हैं ताकि आपको थोड़ा सा ध्यान रहे। चलिए, स्टॉपिंग डिस्टेंस में क्या होता है कि कोई भी अगर पार्टिकल है आपका, कोई भी अगर पार्टिकल है आपका, यहां पर इस तरह की बात है, यहां पर पार्टिकल है, उसकी वेलोसिटी कितनी बेटा, यू है। यहां पर उसने सामने किसी ऑब्जेक्ट को देखा, यहां पर सामने उसने किसी ऑब्जेक्ट को देखा और देखकर उसे लगा कि अरे यार ये तो गड़बड़ हो गई, अगर गाड़ी चलती रही तो इसको हम ठोक देंगे, हमें ठोकना नहीं है, हमें बचाना है, हमें बचाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ब्रेक लगाना पड़ेगा। लेकिन वो थोड़ी देर तक तो सोचता ही रह जाएगा। तो यहां पर आएगा बेटा point of application of brake. तो इतनी देर में भी तो गाड़ी चल गई ना, और इस टाइम को हम बोलते हैं ड्राइवर का रिएक्शन टाइम। इस डिस्टेंस को हम कहते हैं बेटा लेग डिस्टेंस। क्या कहते हैं इसको हम? Leg distance. यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस होती है, फिर इसी को हम बोलेंगे बेटा ब्रेकिंग डिस्टेंस। इसको हम क्या बोलेंगे? This is what we call बेटा ब्रेकिंग डिस्टेंस। तो जो लेग डिस्टेंस है, जो लेग डिस्टेंस है वो तो क्या होगी, तो टोटल स्टॉपिंग डिस्टेंस में दो बातें आती है बेटा, एक u इंटू में ड्राइवर्स रिएक्शन टाइम और प्लस ब्रेकिंग डिस्टेंस में आता बेटा u square divided by two A. यदि इफ कंडीशन है बेटा, कंडीशन ये है कि अगर टी आर नहीं दिया हुआ है तो आपका स्टॉपिंग डिस्टेंस क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा u square divided by two A, U square divided by two A. Everyone ध्यान से सुनेगा, U square divided by two A. यहाँ पे पता चल रहा है कि सर एस जो है वो directly proportional to U square आ रहा है। अगर आपने यू को इंक्रीज करके एन यू कर दिया तो जो आपका स्टॉपिंग डिस्टेंस है वो इंक्रीज होकर एन स्क्वायर एस हो जाता है। Please keep this in mind बेटा, ठीक है। यहां पर एक नोट पॉइंट आपको और नोट में नोट आ चुका है, नोट में नोट आ चुका है। If, if व्हीकल, देखो आपकी गाड़ी ना कभी-कभी फ्रिक्शन से भी तो रुकती है, ब्रेक नहीं लगाया आपने, फ्रिक्शन से रुक गई, ठीक है ना। If vehicle, uh, stops by, if vehicle क्या हो रहा है बेटा, stops by, stops by friction, if vehicle stops by friction, उस कंडीशन में जो तुम्हारा ए होगा उसको तुम्हें म्यू इंटू जी से रिप्लेस कर देना है, और स्टॉपिंग डिस्टेंस का जो वैल्यू है बेटा वो हो जाएगा U square divided by two mu और जी, टू म्यू और जी। ये बात भी आप ध्यान रखें, हो सकता है आप लोगों ने फ्रिक्शन में इस बात को पढ़ा हो, लेकिन मैंने यहां पर कोरिलेट कर दिया। चलेगा बच्चों, क्लियर हुआ यहां पर? तो कोई भी गाड़ी यदि रुकी किससे बेटा, फ्रिक्शन से, तो ए की वैल्यू म्यू जी हो जाएगी, तो S equals to mu U square divided by two mu g होने वाला है। ये सब याद है? अरे वाह, बहुत बढ़िया, ये सब याद था, अच्छी बात है। एक बार क्विकली ब्रशअप भी हो रहा है बेटा, यही हम याद रखने की कोशिश भी कर रहे हैं, यही हम करने की कोशिश भी कर रहे हैं। यहां तक सबको क्लियर हो गया, जल्दी से आगे आ जाइए। तो हमने, आ, एक्सेलरेशन से रिलेटेड, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए बेटा। अब हम यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि बहुत, जहाँ, जिसको कहते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो है आपका मोशन अंडर ग्रेविटी बेटा, क्योंकि वो भी क्या है, वो भी है dependent on this thing only. वो भी क्या है बेटा यहाँ पर dependent on this thing only. तो पॉइंट नंबर कौन सा था अपना, सेवन आएगा, पॉइंट नंबर आएगा बेटा सेवन। तो चलिए अपनी अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो फटाफट से, और अब हम आ गए किसमें बेटा, motion under gravity. Motion under कहां पर आ गए बेटा, मोशन अंडर ग्रेविटी। एवरीवन आ जाओ जल्दी से, मोशन अंडर ग्रेविटी पर आ गए। मोशन अंडर ग्रेविटी में जो एक्सेलरेशन होता है वो क्या होता है जी, वो होता है जी, और वो होता है ऑलवेज डाउनवर्ड, इसलिए हम उसको क्या बोल सकते हैं, कांस्टेंट। एक्सेलरेशन देखो ना वेक्टर क्वांटिटी है, मैग्नीट्यूड भी फिक्स होना चाहिए और साथ ही साथ डायरेक्शन भी फिक्स होनी चाहिए। तो एक्सेलरेशन मोशन अंडर ग्रेविटी में क्या होता है, कांस्टेंट बेटा। इसीलिए तो हम कहते हैं कि जब हमने क्या किया कभी किसी बिल्डिंग से, जब हमने क्या किया कभी किसी बिल्डिंग से, ये रही हमारी बिल्डिंग और ये बिल्डिंग की कुछ हाइट है बेटा एच, और यहां से हमने बॉल को क्या किया, ड्रॉप किया। बॉल को हमने क्या किया बेटा, ड्रॉप किया। ड्रॉप किया कितने से, u is equal to zero से। तो ये बॉल यहाँ आ जाएगी, फिर थोड़ी देर बाद यहाँ आ जाएगी, फिर थोड़ी देर बाद यहाँ आएगी। तो कुछ कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो अपने को इसमें समझनी है, ठीक है। एक तो अगर हाइट h है तो इस बॉल को जब ये आएगी ग्राउंड पे तो इसकी कुछ वेलोसिटी होगी, वो कितनी होगी वो हमें पता लगाना है, ठीक है। यहां पर देखिए, चूंकि यहां पर एक्सेलरेशन अगर आपका कांस्टेंट है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, तो ये बिल्कुल उसी तरह से वैलिड नहीं हो जाएगा कि ये डिस्टेंस आपका x होगा, ये वाला डिस्टेंस आपका क्या होगा, थ्री एक्स होगा, और ये वाला डिस्टेंस आपका फाइव एक्स होगा। कम ऑन एवरीवन, तो यहाँ पर ये रेशियो समझ में आ रहा है आप लोगों को। अच्छा, कितना टाइम में, तो ऑफ कोर्स यार ये टी टाइम में होगा, या आप इसको बोलेंगे वन सेकेंड में, ये टी टाइम में, ये अगले टी टाइम में बेटा, ये अगले टी टाइम में। अगर ये टाइम आपने वन वन सेकेंड ले लिया बेटा, ये टाइम आपने क्या ले लिया, वन वन सेकेंड, तो ये वाली डिस्टेंस आपकी कितनी हो जाएगी, ध्यान से देखिए, ये होगा पाँच मीटर, ये होगा बेटा पाँच मीटर, टाइम लगेगा वन सेकेंड। फिर यहाँ से यहाँ तक आपको लगेगा तीन गुना, मतलब कि हो जाएगा आपका पंद्रह मीटर, और ये भी कितना होगा बेटा वन सेकेंड, इसको गैलीलियो टेक्निक कहते हैं। फिर यहाँ से यहाँ तक आपका कितना हो जाएगा बेटा पच्चीस मीटर, और ये भी क्या होगा बेटा वन सेकेंड होगा। एवरीवन क्लियर हुआ? लेकिन यहाँ से यहाँ तक अगर मैं आपसे पूछूँगा टोटल, तो ये टू सेकेंड का वक्त लगेगा और डिस्टेंस बीस मीटर चलेगा। यहाँ से लगाकर यहाँ तक का अगर मैंने आपको टोटल पूछ लिया, टोटल पूछ लिया बेटा, तो फिर आपको टाइम लगेगा तीन सेकेंड और वो डिस्टेंस कितनी चलेगा बेटा, तो पैंतालीस मीटर चलेगा। क्या ये लॉजिक सबको समझ में आ रहा है एवरीवन? ठीक है। अब जब ये पार्टिकल नीचे गिरा, जब ये पार्टिकल नीचे गिरा तो इसके पास स्पीड यहाँ पर दो तरह से हो सकती है बेटा। एक हो सकती है यहाँ पर g इंटू में time of flight which is G T, और ये होगा कैसा डायरेक्शन इसका बेटा, डाउनवर्ड। और या फिर इसी v को हम लिख सकते हैं sir under the root of two G और एच बेटा, और ये भी डायरेक्शन कैसा होगा, डाउनवर्ड होगा। कितना टाइम लगेगा पार्टिकल को नीचे आने में, नीचे गिरने में, तो वो टाइम लगेगा यहाँ पर बेटा फॉर्मूला होता है under the root of two H divided by G. कितना होता है बेटा, under the root of two H divided by G. क्या यहाँ तक सबको क्लियर है? ग्रेट, क्लियर है यहाँ तक सबको समझ में आ गया? वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, कैसे गिर रहा है, क्यों गिर रहा है, क्या तरीका हो रहा है, सारी बातें। यस, आ जाइए जरा। तो सारे फॉर्मूलेज रिवाइज हो गए, कहीं किसी को कोई प्रॉब्लम? ठीक है। तो ये यहाँ पर है, this is the velocity when particle strikes the ground, ठीक है ना। ये क्या है बेटा, यहाँ पर है velocity, this is the velocity when, when particle क्या करेगा बेटा, व्हेन पार्टिकल रीचेस ग्राउंड। ये है वेलोसिटी व्हेन पार्टिकल क्या कर रहा है बेटा, reaches ground. This is the velocity when particle reaches ground. लेकिन अगर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर आपसे बोला जाए, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर what will be the velocity, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर, लेट से यहाँ पर आपने कर दिया कोई भी टाइम, ठीक है ना, तो velocity v is equal to हो जाएगा बेटा g इंटू में t। ये किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर वेलोसिटी होगी और वो डाउनवर्ड होगी जहाँ पर ये टाइम गिवन होगा कि टी बाई टू है कि थ्री टी बाई टू है कि वट एवर इट इज, जो टाइम दिया होगा उस हिसाब से हम g में मल्टीप्लाई करके आंसर खत्म कर देंगे। आई बात समझ में?
क्लियर है सब लोगों को? अब आप में से कोई बच्चा ये बोलता है कि सर ये तो आपने एक केस डिस्कस किया मोशन अंडर ग्रेविटी में, यहां पर आपने एक केस डिस्कस किया, लेकिन what if a particle is thrown in the downward direction? तो ध्यान से सुनिएगा जरा, क्या होता है कि अगर पार्टिकल को डाउनवर्ड डायरेक्शन में फेंका गया, ठीक है ना, केस यहां पर बी पर डिस्कस कर लेते हैं बेटा। तो केस बी हमने यहां पर डिस्कस किया, पार्टिकल को आपने किसी वेलोसिटी से फेंक दिया और फेंका कहां पर, नीचे फेंका आपने कहां पर, नीचे, ये होगा एच बेटा। यहां पर अगर वेलोसिटी u से आपने पार्टिकल को नीचे फेंका है तब भी नीचे आते आते उसके पास एक वेलोसिटी होगी जिसकी वैल्यू u प्लस क्या हो जाएगा बेटा, g, यहां पर टोटल टाइम t हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर टोटल टाइम t हो जाएगा। और h is equal to, तो आपको फिर लिखना पड़ेगा बेटा यहाँ पर u इंटू में टोटल टाइम t और प्लस आप यहाँ पर क्या लिखोगे बेटा, हाफ, और आपको लिखना पड़ेगा जी टी स्क्वायर। आई बात समझ में? जहां पर यहाँ t is equal to zero है और जब वो ग्राउंड पर आया तो टोटल टाइम आपका t हो गया। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो फिर तो जो दिया है उस हिसाब से काम करना पड़ेगा। रामू बेटा अगर हर एक फॉर्मूले के बाद उसका एक कनेक्टेड सवाल भी कराऊंगा तो time will be very very long for all the chapters then, ठीक है, तो फिर मैं खत्म नहीं कर पाऊंगा। और हमें पहले रिवीजन करना है एंड then रिवीजन खत्म करने के बाद में we will do the questions बेटा, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया है, टोटल चार पार्ट में पूरी physics को डिवाइड किया है, ठीक है। पहली एनसीईआरटी पार्ट इलेवेंथ, ठीक है, इलेवेंथ का पार्ट वन, फिर इलेवेंथ का पार्ट टू, फिर ट्वेल्थ का पार्ट वन, फिर ट्वेल्थ का पार्ट टू। तो एनसीईआरटी के हिसाब से हम रिवाइज करके एंड then उसके बाद में मैं हर एक पार्ट के 500 500 यानी कि 2000 सवाल कराऊंगा, ये मेरा वादा है बेटा, ठीक है। सो डोंट वरी, ठीक है। आज रिवीजन हो जाएगा और इन फॉर्मूलों का एप्लीकेशन हो जाएगा अगली बार, तो वो भी हम कर लेंगे। अभी हम क्या कर रहे हैं, physics बिखरा हुआ था, बहुत सारे बच्चों ने मुझे मैसेज डाले, रिक्वेस्ट किया कि, अ, सर physics बिखरा हुआ है, समझ नहीं आ रहा, रिवीजन कहां से करें, कहां से करें, कैसे करें। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, रिवीजन मैं करा देता हूं, ठीक है। चलो हो गया। यहां पर सी वाला पॉइंट यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत लॉजिकल और बहुत जबरदस्त बनेगा, ठीक है। आ जाइए उस पर। हम क्या करते हैं, यदि किसी पार्टिकल को यदि किसी पार्टिकल को हम कहां से फेंक देते हैं बेटा, ग्राउंड से। जब आपने उसको ग्राउंड से फेंका तो ये क्या करेगा, ये ऐसे टक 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 करके ऊपर जाएगा, ऊपर जाके और ये ऐसे घूम के ना वापस ऐसे नीचे आ जाएगा, वापस क्या करेगा बेटा, नीचे आ जाएगा। तो जब ये ऊपर जा रहा है तो टाइम ऑफ फ्लाइट है, और जब नीचे आ रहा है तो यहां पर असेंडिंग और डिसेंडिंग दो लॉजिक होते हैं बेटा, ठीक है ना। हम यहां पर एक कंडीशन लेकर चल रहे हैं और वो क्या, तो मैंने यहां पर लिखा एयर रेजिस्टेंस को हमने क्या कर दिया बेटा, एयर रेजिस्टेंस को हमने कर दिया नेग्लेक्ट। एयर रेजिस्टेंस इज क्या हो गया बेटा यहां पर, air resistance is neglected. Everyone, air resistance क्या हो चुका है बेटा, नेग्लेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो अगर यहां पर सिचुएशन समझ आ गई तो हम आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है।
तो जब आप इसको फेंकोगे किसी वेलोसिटी u से ऊपर तो ये कुछ हाइट अटेंड करेगा बेटा, और वो हाइट होगी यहाँ पर आपकी कैपिटल एच, वो हाइट होगी आपकी कैपिटल एच। ऊपर जाने में इसको कुछ वक्त लगेगा जिसे हम टाइम ऑफ एसेंट कहते हैं। यहाँ तक पहुँचने में कुछ वक्त लगेगा जिसे हम क्या कहते हैं बेटा, टाइम ऑफ एसेंट कहते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर time of ascent is equal to time of descent होगा अगर एयर रेजिस्टेंस नेग्लेक्टेड है तो, और उसकी वैल्यू होगी बेटा यहाँ पर u divided by जी के बराबर। जब ये पा-, पार्टिकल नीचे आएगा तो ये वेलोसिटी यहाँ पर v is equal to minus of u हो जाएगी, y minus of u, क्योंकि डायरेक्शन रिवर्स हो गई बेटा, मैग्नीट्यूड तो सेम है लेकिन डायरेक्शन रिवर्स हो गई, इसलिए माइनस ऑफ u। ठीक है, टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट की अगर आप बात करेंगे तो वो कितना हो जाएगा, that would be two U divided by G हो जाएगा, that would be two U divided by G, यानी कि ऊपर जाके वापस नीचे आने में two U by G time लगेगा। कितना मैक्सिमम हाइट ये ऑब्टेन करेगा बेटा, तो ये ऑब्टेन करेगा U square divided by two G. क्या होगा बेटा यहां पर, ये U square divided by two G होगा। एवरीवन क्लियर है? चमका कि नहीं चमका सभी लोगों को? बहुत बढ़िया। वेलोसिटी v समझ में आ गई, सारी कहानी क्लियर हो गई। अब देखो इसी में एक रूल बुक यहां पर बात करते हैं, इसी में हम आपको एक चीज समझाते हैं कि जब आप जाते वक्त और आते वक्त दोनों टाइम देखोगे तो particle will be at the same height for two different time बेटा, जाते वक्त टी वन टाइम पर और आते वक्त टी टू टाइम पर। तो यहां पर यदि हम दो पॉइंट्स बना लेते हैं यहां पर और यहां पर, और ये दोनों पॉइंट्स को हम इस तरह से जब यहां पर कंडीशन में बनाकर रख लेते हैं, ठीक है। जाते वक्त यहां पर टाइम कितना है आपका, जाते वक्त यहां पर टाइम कितना है बेटा, तो आप बोलेंगे सर जाते वक्त यहां पर टाइम है हमारा टी वन और लौटते वक्त टाइम कितना है बेटा टी टू। आई बात समझ में? जाते वक्त टाइम टी वन, आते वक्त टाइम टी टू, और हाइट कितना है यहाँ पर, हाइट है आपका यहाँ से यहाँ तक का हाइट है आपका एच। तो बच्चों दो फॉर्मूले और बहुत इंटरेस्टिंग बनते हैं यहाँ पर। एच को हम लिख सकते हैं यहाँ पर हाफ और ये हो जाएगा g, this is T one into T two, और एक फॉर्मूला होगा u is equal to this is half और ये हो जाएगा जी, और ये फॉर्मूला होगा बेटा आपका T one plus T two. क्या होगा बच्चे यहाँ पर, T one plus T two होगा। एवरीवन क्या ये भी क्लियर हुआ सब लोगों को? Half g T one plus T two. इतना अगर समझ आ गया तो नेक्स्ट अब हम चर्चा करते हैं कि sir, what is the total time, what is the total time अगर पार्टिकल ओ से ए पर गया और बी पर आया, ठीक है ना, तो टोटल टाइम कितना लगेगा उसको ओ से बी तक जाने में, तो हम उसको बोलेंगे यार दोनों टाइम को जोड़ दीजिए, T one plus T two, total time आ जाएगा, टोटल टाइम आ जाएगा T one plus T two अगर दोनों को जोड़ दिया, ठीक है। तो यहां तक सारे फॉर्मूलाज क्लियर है। अब हम बात करते हैं what if we consider air resistance बेटा, what if we consider air resistance, D part which is very very important बेटा। अगर हमने यहां पर एयर रेजिस्टेंस कंसिडर किया तो ठीक है, तो कंसीडरिंग क्या कर रहे हैं बेटा यहां पर, कंसीडरिंग है ना constant air drag, considering Considering constant air drag, considering constant air drag is equal to F बेटा। ये एफ क्या होता है? फोर्स होता है। एफ क्या होता है? फोर्स होता है, एयर ड्रैग, ठीक है। अब क्या होगा सुनिएगा, एयर ड्रैग क्या करता है तो इसके बारे में पहले आपको बता देते हैं कि जो एयर ड्रैग होता है एक्ट्स ऑलवेज, ये कैसा करता है बेटा, acts, acts in opposite direction of motion, in opposite क्या होगा बेटा यहां पर, opposite direction of motion, acts in opposite direction of motion, ठीक है ना, हमेशा। तो यदि आपने पार्टिकल को ऊपर फेंका किसी जगह से, आपने पार्टिकल ऊपर फेंका भैया, पार्टिकल ऊपर फेंका तो इसको ऊपर जाना चाहिए था, हमने कहा हाँ बात तो सही है कि भाई आपने फेंका तो जाना तो चाहिए था, आप फेंक रहे हैं आपकी बात कौन नहीं सुनेगा। तो आपने इसको फेंका कितने से बेटा, आपने इसको फेंका यू से, ये ऐसे करके ऊपर जा रहा था, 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 ऐसे ऐसे जाके वापस आएगा। तो पहली बात तो ये कि ये जो हाइट एच होगी इसको एच प्राइम बोलेंगे और ये लेस देन होगी बेटा U square divided by two G से। मतलब यहाँ डिनोमिनेटर में, यहाँ पर H U square divided by two G में या डिनोमिनेटर में कुछ न कुछ आना चाहिए अगर मुझे एच प्राइम लिखना है तो। दूसरी बात, यहां पर टाइम ऑफ एसेंट क्या होगा, टाइम ऑफ डिसेंट क्या होगा वो समझाते हैं। और जब ये पार्टिकल यहां पर नीचे आएगा तो इसकी वेलोसिटी कुछ v होगी और ये v भी अब आपकी क्या हो जाएगी बेटा, लेस देन u हो जाएगी, ये भी सेम नहीं रहेगी। जब वो हिट कर रहा है नीचे जमीन पर आके तो उसमें भी क्या होगा, आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि वो वेलोसिटी सेम नहीं होगा। This is very very important case बेटा, ध्यान से सुनना। कई बच्चों ने नहीं पढ़ा होगा, नहीं समझा होगा, तो मैं समझा दे रहा हूं यहां पर थोड़ा सा समय लगा के, ठीक है। अब जब पार्टिकल ऊपर जा रहा है तो यहां पर क्या होगा, यहां पर जो आपका एयर ड्रैग होगा वो होगा ए, जिसकी वैल्यू होगी बेटा एफ डिवाइडेड बाय एम, और वो नीचे लगेगा। और जब पार्टिकल नीचे आ रहा है तो आपका एयर ड्रैग ऊपर लगेगा। क्या ये दोनों लॉजिक समझ में आ गए? तो ऊपर जाते वक्त, ऊपर जाते टाइम, ऊपर जाते समय ए नीचे, जिससे जी इफेक्टिव आपका जी प्लस ए हो जाएगा, जिसकी वजह से टाइम ऑफ एसेंट आपका U plus U divided by G plus A हो जाएगा। ठीक है एवरीवन। दूसरी चीज, यहां पर नीचे, नीचे आते समय जब पार्टिकल नीचे आ रहा है तो नीचे आते समय ये क्या लगेगा, ए ऊपर लगेगा। डायरेक्शन समझ में आ रही है? मोशन से उल्टा, मोशन ऊपर एयर ड्रैग नीचे, मोशन नीचे एयर ड्रैग ऊपर। उस कंडीशन में यहां पर जी इफेक्टिव कितना होगा बेटा, तो जी इफेक्टिव हो जाएगा जी माइनस ए।
तो टाइम ऑफ डिसेंट जो होगा वो क्या होगा बेटा, टाइम ऑफ डिसेंट हो जाएगा u divided by g minus a. तो यदि आप कंपेयर करेंगे तो एसेंट में g प्लस ए हो गया, डिसेंट में g माइनस ए हो गया, यानी कि पार्टिकल को ऊपर जाने में समय कम लगेगा और नीचे आने में वक्त ज्यादा लगेगा। तो यहां से हमको ये क्लियर हो रहा है कि time of descent is more than time of ascent. Come on everyone, क्या ये लॉजिक सबको क्लियर हो गया? क्या ये लॉजिक सबको क्लियर हो गया? दूसरी बात, अब बेटा यहां पर अगर ऐसा हुआ तो आपका h प्राइम क्या होगा? तो आप h प्राइम को लिखेंगे, ध्यान से सुनिएगा, तो h प्राइम जब आप लिखेंगे तो आपको लिखना पड़ेगा कि सर ये हो जाएगा u स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या होगा, तो ये हो जाएगा सर टू जी, और यहां पर पता है क्या होगा, आप लिखेंगे, अ, g अकेला g नहीं होगा, g प्लस ए होगा, g अकेला g नहीं होगा, क्या होगा बेटा, यहां पर टू में g के साथ g प्लस ए लिखना पड़ेगा, और a को क्या लिख सकते हैं, a को लिख सकते हैं f बाई m, a को क्या लिख सकते हैं बेटा, f बाई m। तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा u स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या होगा, तो डिवाइडेड बाई हो जाएगा टू, और g को आप यहां पर कॉमन कर लीजिए, बाहर निकाल लीजिए, तो ये हो जाएगा सर आपका वन प्लस, ये हो जाएगा बेटा f डिवाइडेड बाई एम जी, और एम जी को लिख सकते हैं डब्ल्यू आई। बात समझ में सब लोगों को, एवरीवन? एंड, एंड अगर कोई आपसे पूछे कि बताइए v क्या होगा, तो v हो जाएगा बेटा यहाँ पर u, और u के साथ ब्रैकेट में यहाँ पर आ जाएगा w minus f divided by w plus f। ये याद रख सकते हो, क्योंकि कैसे याद रख सकते हैं बेटा, जब f होगा जीरो, जब f होगा जीरो, ठीक है ना, एट f इक्वल्स टू जीरो। अब देखिए जरा यहाँ पर याद रखने का तरीका समझाते हैं। एट f इक्वल्स टू जीरो आपको पता है कि h प्राइम का वैल्यू h हो जाएगा और v का वैल्यू u हो जाएगा, और यहां पर ऊपर माइनस और नीचे प्लस कैसे याद रखोगे, तो पहले ही बता दिया मैंने कि फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, कम होगी किससे, इनिशियल से। बोलो यस और नो एवरीवन। ये बहुत बहुत ज्यादा तगड़ी चीज है, ये बहुत ज्यादा तगड़ी चीज है ये, ठीक है ना। तो इसको जो है अच्छे से अच्छे से क्या करके रखेंगे, इनबिल्ट करके रखेंगे। चमका कि नहीं चमका? तो मोशन अंडर ग्रेविटी का डी वाला पॉइंट सबको क्लियर है, गॉट द पॉइंट, ठीक है। चलिए come back to the next one, come back to the next one. हम बात करते हैं बेटा डी के बाद में ई वाला पॉइंट, और ई वाला पॉइंट तो और भी जोरदार है। क्या होता है, कई बार मोशन अंडर ग्रेविटी में ऐसे सवाल आते हैं कि भैया एक बिल्डिंग पे खड़े होकर, एक बिल्डिंग पे खड़े होकर हमने वहां से किसी पार्टिकल को ऊपर फेंका, वहां से हमने किसी पार्टिकल को ऊपर फेंका, ऊपर फेंका किसी वेलोसिटी u से। अब ऊपर फेंका तो पहले वो पार्टिकल ऐसे ऊपर जाएगा और ऊपर जाके फिर वो नीचे गिरेगा, तो बताइए टोटल कितना उसको वक्त लगेगा। ये सवाल आते हैं बेटा, ये सवाल आते हैं। इसका मैक्सिमम हाइट एच गिवन होगा। तो बच्चों एक छोटा सा लॉजिक आपको समझाते हैं जिससे आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। हमको एक बात पता है कि जब ये पार्टिकल टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंचता है, जब ये पार्टिकल टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंचता है तो यहां पर वेलोसिटी क्या होती है, जीरो। Come on everyone.
जब पार्टिकल कहां पहुंचता है टॉप मोस्ट पॉइंट पर, तो वेलोसिटी होती है जीरो। यहां से यहां तक पहुंचने का कितना टाइम लगेगा, क्या ये मैं टी वन बोल सकता हूं? तो आप बोलोगे हां सर। और कितनी हाइट अटेंड करेगा, तो ये हाइट भी हम लिख सकते हैं कि इस हाइट की value u square divided by two g होगी। भाई अगर मैंने पार्टिकल को यहां से यू से फेंका तो कितने टाइम में यहां तक पहुंचेगा, तो वो बोलेगा टी वन टाइम में, और वो टी वन टाइम कितना होगा, यू बाई जी। वो टी वन टाइम कितना होगा बेटा, वो टी वन टाइम भी यू वन बाई जी होगा। एवरीवन कम ऑन एवरीबॉडी। और कितनी हाइट अटेंड करेगा, u square by two g. ये क्लियर हो गया। अगर पार्टिकल यहां पर रेस्ट पे है, पार्टिकल यहां पर रेस्ट पे है, तो ये कितनी हाइट नीचे गिरेगा यहां से यहां तक, ये हाइट में लिख सकता हूं, पता है कितना, ये हाइट टोटल गिरेगा h plus u square divided by two g. बोलो यस और नो। कितना टाइम लगाएगा गिरने में, टी टू टाइम। तो तुम क्या लिखोगे, ये टी टू टाइम, जब कोई पार्टिकल किसी हाइट से, जब कोई पार्टिकल किसी हाइट से कोई डिस्टेंस अगर नीचे गिरता है तो हम उसे क्या लिखते हैं, वो टाइम होता है under the root of two into में total height divided by g. बोलो यस और नो। लेकिन वो टोटल हाइट क्या लिखोगे, उस टोटल हाइट को हम बोल रहे हैं स्मॉल एच, जिसकी वैल्यू है कैपिटल एच प्लस कितना, u square by two g. तो यहां पर आएगा बेटा two h divided by g. Come on everyone, formula रटना नहीं पड़ेगा तुम्हें, अभी मस्त समझ आ जाएगा कि यार ये तो हमने सोचा ही नहीं था। टू डिवाइडेड बाई जी, यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा कैपिटल एच प्लस लिखना पड़ेगा u square divided by two g. जैसे ही बेटा यहाँ पर ये टू बाई जी अंदर इंटू होगा, ये फॉर्मूला फाइनली टी टू का फॉर्मूला, टी टू का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टू एच डिवाइडेड बाई जी जो होना चाहिए था, और प्लस यहां पर क्या हो जाएगा यू बाई जी का होल स्क्वायर एवरीवन। तो अगर कोई आपसे पूछे, अगर कोई आपसे पूछे कि यहां से फेंका बताओ ऊपर जाके नीचे आने में कितना वक्त लगा, तो हम बोलेंगे अब भी बताते हैं, अब भी बताते हैं, ठीक है, जस्ट वन मिनट रुक जाइए, जस्ट वन मिनट रुक जाइए और आंसर ले जाइए, ठीक है। क्या बोलेंगे हम, बोलेंगे टोटल टाइम जो इसे लगेगा वो लगेगा टी वन प्लस क्या लगेगा बेटा टी टू, और T is equal to T one पता है क्या है, यू बाई जी है। क्या आपको टी टू पता है क्या है, तो हम बोलेंगे ये हमें पता है अंडर द रूट ऑफ कितना बेटा two h divided by g और प्लस क्या बोलेंगे यहां पर यू बाई जी का होल स्क्वायर। बोलो यस और नो एवरीवन। चमका कि नहीं चमका सबको? सिंपल है कि टफ है बताइए, सिंपल है कि टफ है बताइए। आसान, एकदम आसान, एकदम आसान, बस याद रखने का तरीका। हाइट अगर एच जीरो कर दो, हाइट अगर एच जीरो कर दोगे, हाइट अगर एच जीरो कर दोगे मतलब फेंकोगे कहां से, ग्राउंड से। हाइट एच अगर कर दोगे इक्वल टू जीरो को फेंकोगे कहां से, ग्राउंड से। ग्राउंड से फेंकोगे तो पार्टिकल को ऊपर जाके आने में टाइम कितना लगना चाहिए, टू यू बाई जी। तो देख लो जरा यहां पर इसको प्रूव करा देते हैं। At h is equal to zero if you look it, तो टाइम का value comes out to be two u divided by g only. यही आ रहा है, यही आ रहा है, देख लो सभी लोग एवरीवन।
चाय ही ठंडी हो गई, ऐसी हो गई बिल्कुल कि पानी रखा हो जैसे, ठीक है, राइट। चलिए, तो इतना सबको समझ में आया बेटा, पूरा मोशन अंडर, यहाँ पर सारी मोशन अंडर ग्रेविटी की एक एक चीज, एक एक बात जो बताई, समझाई, पढ़ाई लिखाई, कहीं किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत हो तो बता दीजिए अभी, कोई दिक्कत हो तो बता दीजिए जल्दी से। नहीं बेटा, एवरीवन, चलिए डी पॉइंट क्लियर है, ई पॉइंट क्लियर है, एफ पॉइंट आता है, पॉइंट नंबर एफ आता है बेटा, which is very very important. Point number F क्या बोलता है सुनिएगा। पॉइंट नंबर एफ ये बोलता है कि यार आप खड़े हो ना ग्राउंड से किसी हाइट पर, कहाँ खड़े हो बेटा, ग्राउंड से किसी हाइट पर, यहां से आपने क्या किया सुनिएगा, यहां से आपने एक पार्टिकल को ऊपर फेंका और उसको ऊपर जाके नीचे आने में, उसको ऊपर जाके नीचे आने में जो वक्त लगा वो टी वन है। यहां से आपने एक पार्टिकल को सीधा नीचे फेंका, उसको नीचे आने में जो वक्त लगा वो टी टू लगा। तो अगर किसी पार्टिकल सेम हाइट से आप u is equal to zero से ड्रॉप कर दोगे, अगर आप किसी पार्टिकल को u is equal to zero से ड्रॉप कर दोगे तो उस कंडीशन में, जस्ट अ मिनट, हाँ जस्ट अ मिनट यार, एक इंपॉर्टेंट कॉल है ऑफलाइन सेगमेंट से। ठीक है भैया, हुआ क्लियर एवरीवन, समझ आ गया। तो पार्टिकल को ऊपर फेंका तो टाइम टी वन, नीचे फेंका तो टाइम टी टू। तो बताओ कि अगर उसी हाइट से उस पार्टिकल को हम, अ, सीधा बस खाली ड्रॉप कर देंगे तो कितना टाइम होगा, तो उसका एक रिलेशन है, ये अपने को ध्यान रखना है, तो इससे हमारा काम हो जाएगा। A B C D E F सारे पॉइंट्स क्लियर, एक भी पॉइंट में अगर कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो बताइए बेटा, हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक अगर सारी बातें क्लियर हो गई हो, अब आते हैं बेटा ग्राफ्स वाली चीज़ों पर कि ग्राफ में किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, ग्राफ में क्या-क्या पॉइंट्स आपको है जो ध्यान रखने होते हैं। तो जो ग्राफ्स की आप बात करोगे तो यदि आपका ग्राफ कैसा है बेटा, x versus, x versus time का ग्राफ है, तो इसका जो स्लोप होता है, इसका जो स्लोप होता है वो आपको क्या बताता है, वो बताता है d x divided by d t, और वो आपको बताता है कि वेलोसिटी इतनी होगी, ठीक है। तो एक आपको क्या पता चल सकता है बेटा, वेलोसिटी। दूसरा आपको क्या पता चल सकता है, एवरेज वेलोसिटी, क्योंकि उस ग्राफ से हम x final minus x initial निकाल सकते हैं, उस ग्राफ से हम यहाँ पर t final minus t initial observe कर सकते हैं, तो हमें इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मिल सकती है, हमें एवरेज वेलोसिटी मिल सकती है, किससे, एक्स वर्सेस टी के ग्राफ से, ठीक है। एरिया अंडर द कर्व क्या देगा, यहां पर एरिया अंडर द कर्व क्या देगा, एरिया अंडर कर्व क्या देगा, एरिया अंडर कर्व देगा कुछ भी नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। एरिया अंडर द कर्व क्या देगा? कुछ नहीं। इसका मतलब x वर्सेस t का एरिया अंडर कर्व जैसी कोई बात अपने को दिमाग में नहीं लानी है। इज दैट क्लियर? चलिए फिर आता अगला बेटा ग्राफ। अगला ग्राफ कौन सा होता है? वेलोसिटी वर्सेस टाइम का ग्राफ। वेलोसिटी वर्सेस टाइम का ग्राफ। ग्राफ में देखो, बस मैं खाली ये समझा दे रहा हूं कि कौन सा ग्राफ क्या देगा। जब ये पता चल जाए कि कौन सा ग्राफ क्या देगा तो ये पता हो गया कि सवाल भी वही आ सकता है। मतलब x वर्सेस t के ग्राफ से क्या पूछी जा सकती है? वेलोसिटी। X वर्सेस t के ग्राफ से क्या पूछी जा सकती है? एवरेज वेलोसिटी। उससे ज्यादा क्या ही पूछ लेगा। चमका कि नहीं? वेलोसिटी वर्सेस टाइम के ग्राफ से क्या पूछा जा सकता है? तो वेलोसिटी वर्सेस टाइम के ग्राफ से पहली चीज उसका स्लोप हमें पूछा जा सकता है। स्लोप मने dv by dt, और dv by dt क्या होता है भाई? एक्सेलरेशन होता है। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन पूछेगा। दूसरा बात क्या पूछेगा? दूसरा बात पूछेगा तुमसे एवरेज एक्सेलरेशन। क्यों? क्योंकि यहां पर भी v final minus v initial divided by t final minus t initial कर सकते हैं एवरीवन, यस और नो? तो दो सवाल ये हो सकते हैं। तीसरी चीज तुम्हें क्या पूछी जा सकती है? तो तीसरी चीज यहां पर आती है बेटा, इसका जो एरिया अंडर द कर्व होता है ना, क्योंकि वो होता है x is equal to integration of v d t, और यहां पर ये क्या होगा बेटा, ये आपको बताएगा एरिया अंडर कर्व। ये क्या होगा दोस्तों? एरिया अंडर कर्व और एरिया अंडर कर्व दोनों बातें, डिस्टेंस भी और डिस्प्लेसमेंट भी। क्या क्या बताएगा बेटा? तो दो चीजें बताएगा, ये डिस्टेंस भी बताता है और ये आपको डिस्प्लेसमेंट भी बताता है। बोलो यस और नो। अब आप बोलोगे सर दोनों कैसे? तो यदि कोई एरिया अगर नेगेटिव है भी ना, तो उसको मोड में लिख के, उसको मोड में लिख के करना प्लस ही पड़ेगा बेटा, करना प्लस ही पड़ेगा अगर डिस्टेंस है तो। लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट है तो जो एरिया प्लस है वो तो प्लस और जो माइनस है वो माइनस। चमका कि नहीं? टाइम एक्सिस के, टाइम एक्सिस के ऊपर जो एरिया है वो पॉजिटिव और टाइम एक्सिस के नीचे जो एरिया है वो नेगेटिव। तो डिस्टेंस के मामले में दोनों जुड़ जाते हैं और डिस्प्लेसमेंट के मामले में जो प्लस है वो प्लस और जो माइनस है वो माइनस ही रह जाता है। क्या ये बात समझ आई सबको एवरीवन? बहुत बढ़िया। तो यहां तक सबको क्लियर हो गया। फिर हम आगे बढ़े भैया, फिर हम आगे बढ़े तो हमें पता चला कि यार एक्सेलरेशन वर्सेस, एक्सेलरेशन वर्सेस टाइम का भी तो ग्राफ हो सकता है। हमने कहा बिल्कुल हो सकता है। तो जब एक्सेलरेशन वर्सेस टाइम का ग्राफ हो सकता है और इसको जब हम ऑब्जर्व करने पहुंचे तो हमको पता चला कि पहली चीज इसका स्लोप निकालेंगे। तो स्लोप हमें पता चला कि स्लोप क्या होगा यहां पर, d A divided by d t. ओहो, निकालते से एकदम से लगा झटका, ठीक है, डीए बाई dt जैसे स्लोप निकाला क्या लगा? झटका, मतलब कुछ भी नहीं, झटका लगेगा। इसलिए डीए बाई dt जैसी कोई चीज नहीं होती, ठीक है। डीए बाई dt जैसी वो गाड़ी पे बिठा के दोस्त को ना, नहीं नहीं गाड़ी खरीद के लाके कहते चल चल घूमने चलते, दोस्त को पीछे बिठा, पीछे बिठा के गाड़ी को एकदम से एक्सेलरेट कर दिया सट से, वेरी स्मॉल टाइम इंटरवल में हाई एक्सेलरेशन। वो पीछे वाला पीछे मिलता है, कितने कहां है, अरे कहते यार भाई अंडरस्टूड एवरीवन, क्लियर है? दूसरा पॉइंट यहां पर क्या मिल सकता है? दूसरा point very important, very important point ये मिल सकता है बेटा कि यहां पर आपको मिल सकता है चेंज इन वेलोसिटी। वो कैसे मिलेगा? वो मिलेगा ए डी टी से। तो चेंज इन वेलोसिटी क्या हो जाएगा? चेंज इन वेलोसिटी होगा एरिया अंडर कर्व से। एरिया अंडर कर्व अगर आपने निकाला तो आपके पास क्या आ जाएगा बेटा? चेंज इन वेलोसिटी आ जाएगी। क्या आ जाएगी? चेंज इन वेलोसिटी आ जाएगी। इतनी बातें अगर आपको क्लियर हो गई हो तो यहां पर हमारा काम हो जाता है मोशन इन वन डी खत्म। रिलेटिव मैं आपको पढ़ाऊंगा एक साथ टू डी पढ़ाने के बाद, ठीक है। चलो, तो यहां तक सबको क्लियर आया? चैट सेक्शन में एक बार जोरदार, मतलब अगर इतनी बातें, इतना डिटेल में इतनी सारी चीजें अगर समझ आ गई हो बेटा तो एक बार जरा जोरदार जोरदार जरा चैट सेक्शन में स्वागत हो जाए सबका। आप सब अपने लिए थोड़ी सी जोरदार जो है दिल, अपने लिए दिल फेंक दो जरा, ठीक है। चलो, इतनी देर बैठे रहने के लिए दिल फेंक दो फटाफट से। यस यस, चलिए आगे, next motion in a plane बेटा। नेक्स्ट हम कहां पर आ जाएंगे? Motion in a plane. Motion in a plane जिसे हम क्या बोलेंगे? Two dimensional motion. Motion in a plane जिसमें हम बोलेंगे बेटा टू डायमेंशनल मोशन। सबसे पहला यहां पर जो पॉइंट आएगा वो आएगा independence of motion. Please break break की बात मत करो बेटा, तुम लोग पढ़ रहे हो चुप से शांति से, ठीक है ना। तो तुम्हें अगर ब्रेक लग रहा है तो मुझे तो उससे ज्यादा ब्रेक लगना चाहिए, because I was talking continuously since from eight o'clock, ढाई घंटा हो चुका है, तो मुझे तो ज्यादा ब्रेक की जरूरत लगनी चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है ब्रेक का रिक्वायरमेंट ज्यादा। दैट मीन्स कि आप लोगों को, आप लोगों को तो ज्यादा कंसंट्रेशन के साथ बैठना चाहिए यार। मैं नहीं बोल रहा हूं ब्रेक, तो तुम क्यों बोल रहे हो ब्रेक, ठीक है। चलिए आ जाइए। तो सबसे पहला पॉइंट होता है बेटा यहां पर इंडिपेंडेंस ऑफ मोशन, ठीक है ना। सबसे पहला पॉइंट यहां पर क्या होता है बेटा? इंडी, इंडिपेंडेंस ऑफ मोशन। पहला पॉइंट तो यही समझना, इंडिपेंडेंस ऑफ मोशन। इसका मतलब क्या है? एक्स वाले मोशन का वाई वाले मोशन के साथ कोई लेना देना नहीं है। एक्स वाला, एक्स वाले मोशन का वाई वाले मोशन पर डिपेंड नहीं है। एक्स में मोशन अपना इंडिपेंडेंट होगा, वाई में अपना इंडिपेंडेंट होगा। केवल क्या चीज होगी बेटा? तो ओनली, ओनली दोनों में, ओनली दोनों में, ओनली दोनों में टाइम यहां पर क्या होगा? ओनली दोनों में टाइम यहां पर सेम रहेगा। ओनली दोनों में क्या होगा बेटा? टाइम यहां पर सेम रहेगा। ओनली दोनों में टाइम क्या रहेगा बेटा? सेम रहेगा। मतलब जो एक्स का टाइम है वही वाई का टाइम भी होगा, जो वाई का टाइम है वही एक्स का टाइम भी होगा, ठीक है। आपको इतनी बात अगर समझ में आ गई हो, आगे बढ़ जाते हैं फटाफट से। Two dimensional motion is basically यहां पर two D motion, two D motion जिसे आप कह रहे हैं इंडिपेंडेंटली इज बेसिकली, है ना, यहाँ पर one D motion in x, क्या लिखेंगे बेटा, one D motion in x plus हम यहाँ पर लिखेंगे बेटा one D motion, one D motion in Y, ठीक है। One D motion, one D motion in x plus क्या होगा बेटा यहाँ पर आपका one D motion in Y हो जाएगा। आई बात समझ में, क्लियर है सब लोगों को? सेपरेट इंडी, अ, यहाँ पर होगा। तो कैसे आप कैलकुलेशन करेंगे, कैसे आप चीजें यूज करेंगे, तो आप लिखेंगे, देखिए जरा, only time is interchanging with both ना, एक्स का टाइम और वाई का टाइम सेम रख रहे हैं अपन, तो टाइम दोनों तरफ दिखेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक्स के लिए जब चीजें लिखेंगे तो वी विल राइट कि सर यहाँ पर अपन लिखेंगे v x is equal to u x plus क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पर ए एक्स टी। फिर यहाँ पर अपन लिखेंगे जब ए एस एक्स लिखेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे सर you x into में टी प्लस यहाँ पर क्या लिखेंगे बेटा हाफ, ये क्या हो जाएगा ए एक्स टी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर आप सारे फॉर्मूलाज, ठीक है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो मैं आके इसको ऐसे लिख के खत्म कर देता हूं यहाँ पर, ठीक है। समझ में तो आ गया होगा ना, कोरिलेट तो हो ही गया होगा, क्या ही दिक्कत है इसमें, कोरिलेट तो कर ही चुके होंगे ना कि नहीं कर चुके कोरिलेट। फिर हम आते हैं बेटा यहाँ पर one D motion in Y, तो जब यहां लिखोगे तो v y is equal to लिखना पड़ेगा यू वाई और प्लस लिखना पड़ेगा बेटा ए वाई टी। यहां जब लिखोगे तो S Y is equal to लिखोगे यू वाई इंटू में टी और प्लस क्या लिखोगे बेटा यहां पर half a y t square और क्या लिखोगे बेटा यहां पर एटसेट्रा एटसेट्रा। अच्छा, कन्वेंशन का एक इंपॉर्टेंट रूल समझा देता हूं बेटा, साइन कन्वेंशन, ठीक है ना, नोट पॉइंट, ठीक है। क्या आया, नोट आया, आया रे आया, नोट आया, आया रे आया, नोट आ, और नोट आते ही कान आंख सब खड़े हो जाने चाहिए कि यार इसका मतलब कुछ इंपॉर्टेंट है। नोट का मतलब सर कुछ ऐसी बात बताने वाले हैं जहां गलती होती है, जहां ध्यान ज्यादा देना है। तो नोट पॉइंट ये है, use all values with proper sign convention. क्या है बेटा यहां पर, यूज ऑल वैल्यूज विथ, कैसे बेटा, तो यहां पर with proper use all sign, ठीक है ना। साइन कैसे यूज करेंगे, तो कोई भी अगर वेक्टर आपका राइट में है तो अपन उसको बोलेंगे पॉजिटिव, कोई भी वेक्टर अगर आपका लेफ्ट में है तो अपन उसको बोलेंगे नेगेटिव, कोई भी वेक्टर अगर आपका ऊपर है तो अपन उसको बोलेंगे बेटा पॉजिटिव, कोई भी वेक्टर अगर आपका डाउनवर्ड है तो अपन उसको बोलेंगे negative. That's all, simple simple. Right positive, left negative, ऊपर पॉजिटिव नीचे नेगेटिव, दैट्स ऑल। बस अब आपको वेक्टर्स देखना है कौन कहां कैसे किस तरफ जा रहा है, ठीक, क्लियर बा सबको, बहुत बढ़िया से समझ आ गया। क्लास कब तक चलेगी? मुझे जहां तक लगता है एक या दो बज जाएगी यार बेटा, ठीक है। अगर आप बार बार ऐसा पूछोगे तो मुझे ऐसा लगेगा यार यार मैं कुछ तो अत्याचार कर रहा हूं तुम्हारे साथ, जबरदस्ती बिठाल के रखा हूं, ठीक है। मेहनत कर रहे हैं ना तुम्हारे साथ हम भी, छुट्टी वाला दिन है भाई, लेकिन बैठ के पढ़ रहे हैं। और जब छुट्टी से याद आया यार, मैं भूल गया सेशन की शुरुआत में आप सभी लोगों को ईद की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, ईद मुबारक हो आप लोगों को, ठीक है ना। तो यही हमारे भारत की एक बेहतरीन परंपरा है बेटा, ठीक है ना। यही हमारा भारतवर्ष है जो इसके लिए जाना जाता है कि मैं बोल रहा हूं ईद की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, फिर मैंने कहा ईद मुबारक, मतलब यही प्रेम और सौहार्द्रता दिखाई जाती है हमारे भारत में, राइट। चलिए आ जाइए जरा फटाफट से आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे बेटा। थर्ड पॉइंट यहां पर आता है projectile motion, sorry fourth point है, ठीक है ना। फोर्थ पॉइंट कौन सा बेटा यहां पर? प्रोजेक्टाइल मोशन। जल्दी से, और एक सवाल यार मेरे को ऐसा है ना, जो है अंदर से गट फीलिंग आ रही है कि इस पर आएगा सवाल प्रोजेक्टाइल मोशन पे पक्का। पेपर सेट करने वाले ने ना कर दिया होगा इसको सेट, प्रोजेक्टाइल मोशन सेट हो चुका है। तो आ, देखते हैं, मैं लिखता हूं ऐसा हो सकता है हुआ हो नहीं हुआ हो क्या हुआ हो, तो neet 2024 में आना चाहिए ऐसा मैं लिख रहा हूं अभी, ठीक है। आता है नहीं आता मुझे नहीं मालूम, ठीक है, बस ऐसे मेरे मन में आई बात तो मैंने लिख दी, अब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ठीक है। चलो, तो प्रोजेक्टाइल मोशन क्या है? Projectile motion is basically 2D motion, और ये होता क्या है? ये होता है बेटा यूनिफॉर्म मोशन इन एक्स। ये क्या होता है सर यहां पर आपका यूनिफॉर्म मोशन, ये होगा आपका यूनिफॉर्म मोशन इन एक्स, जहां पर हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन होता है जीरो, इसका मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में स्पीड रहेगी सेम। अरे भाई हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में स्पीड क्या रहेगी? सेम, तभी तो अपन ने उसको यूनिफॉर्म मोशन बोला। प्लस यहां पर होगा मोशन अंडर ग्रेविटी, क्या होगा बेटा यहां पर? प्लस होगा आपका मोशन अंडर ग्रेविटी, प्लस होगा मोशन अंडर ग्रेविटी किसमें? इन वाई। अच्छा, motion under gravity in Y मतलब यहां पर अपन एक्सेलरेशन ए वाई की वैल्यू को क्या लेकर चलेंगे हमेशा? जी। कहां लेकर चलेंगे? डाउनवर्ड। एक्सेलरेशन ए वाई क्या होगा? जी होगा, हमेशा कैसा होगा? डाउनवर्ड होगा। क्या ये बात क्लियर हो गई? बहुत बढ़िया। अब आ जाइए जरा फटाफट से कुछ कुछ चीजें जो एकदम एक सिंगल स्लाइड पर सब कुछ कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। तो ये रहा, यहां पर आपने इस तरह से देखा, कोई भी पार्टिकल लिया जिसको आपने ऐसे फेंका हॉरिजॉन्टल से किसी वेलोसिटी u से किसी एंगल थीटा पे, तो ये क्या करेगा भैया, ये पार्टिकल ऐसे जाएगा और यहां पर आके ऐसे हिट कर देगा, ठीक है, यहां पर आके ऐसे हिट करेगा। जब ये हिट करेगा पार्टिकल यहाँ पे तो ये लैंड करेगा, लैंड करेगा किसी न किसी वेलोसिटी से, और वो वेलोसिटी भी मैं यहाँ पर बना देता हूँ आप लोगों के लिए, सो दैट थोड़ा सा आपको चीज़ें बढ़िया से समझ में आ जावे, ठीक है। अब बेटा एक बात समझिए, जिस एंगल पे आपने फेंका होता है ना, ये उसी एंगल पे लैंड करती है। द ओनली डिफरेंस इज कि इस यू वाले में अगर आप देखोगे तो इस यू वेक्टर में दो बातें हैं, एक यहां पर है बेटा यू एक्स आपका आई केप में, और एक है बेटा यहां पर आपके पास यू वाई जे केप में, ठीक है।
लेकिन यहां पर जो वेलोसिटी v होगा आपके पास उसमें क्या-क्या होंगे, तो उसमें vx तो वही होगा जिसको अपन बोलेंगे ux ही बेटा। Vx तो क्या होगा, ux के बराबर ही होगा, क्योंकि हम यहां पर एयर ड्रैग कंसिडर कर नहीं रहे होते हैं। हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन जीरो लिया, वर्टिकल डायरेक्शन में यहां पर आपको करना पड़ जाएगा माइनस का vy, और वो माइनस का vy भी नहीं, वो माइनस का uy ही होगा j में। द ओनली डिफरेंस इज, आपको ये बात समझ में आ गई कि फाइनल वेलोसिटी में, फाइनल वेलोसिटी में वर्टिकल कंपोनेंट रिवर्स हो रहा है, बाकी सब ठीक है। फाइनल वेलोसिटी में क्या हो रहा है बेटा, uy जो पहले प्लस था वो माइनस हो चुका है। क्या ये बात सबको क्लियर हो रही है एवरीवन? और जिस एंगल से प्रोजेक्ट किया उसी एंगल पर लैंड किया, क्या ये बात भी क्लियर हो रही है? यहां से यहां तक जो पार्टिकल को आप देख रहे होते हो, ये, ये क्या होता है बेटा, इसे हम बोलते हैं कि ये पार्टिकल का रेंज कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? रेंज, जिसको हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं। यहां पर ये क्या होता है बेटा, पार्टिकल का मैक्सिमम हाइट होता है, तो इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, एच बोलते हैं। नाउ फॉर्मूला टाइम, नाउ क्या टाइम बेटा, फॉर्मूला टाइम। अब फॉर्मूला एक एक करके लिखते हैं, ध्यान से सुनिएगा यहां पर। तो सबसे पहले टाइम ऑफ फ्लाइट की बारी आती है। टाइम ऑफ फ्लाइट होता है two U, two U sine theta divided by क्या बेटा, two U sine theta divided by g, जिसको हम लिख सकते हैं two U Y divided by g. बोलो everyone, two U Y divided by g. ठीक है, दूसरा फॉर्मूला होता है यहां पर आपका h is equal to क्या होगा, u स्क्वायर और क्या हो जाएगा बेटा, sine square theta divided by यहां पर क्या होगा बेटा, डिवाइडेड बाय हो जाएगा टू जी, और इसको हमें अगर लिखना हो तो ये हो जाएगा यू वाई का whole square divided by two g. ये दोनों फॉर्मूले देखो जरा ध्यान से सुनना, ये दोनों फॉर्मूले देखो, जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो भी केवल वर्टिकल कंपोनेंट पर डिपेंड कर रहा है और जो एच है वो भी केवल वर्टिकल कंपोनेंट पर डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब यहीं पर एक बात लिखनी है कि यदि यू वाई सेम होगा तो एच और टी सेम होगा। यदि यू वाई, यू वाई क्या हो गया बेटा यहां पर, अगर यू वाई सेम तो एच और टी क्या हो जाएंगे बेटा, यहां पर यू वाई पर डिपेंड करता है टी और एच। किस पर डिपेंड करता है बेटा, यहां पर दो पार्टिकल आपने फेंके और दोनों का क्या होगा, यहां पर दो पार्टिकल आपने फेंके, दोनों का यू वाई सेम है, मतलब हम बोलेंगे दोनों का एच और दोनों का टी सेम होगा। आई बात समझ में? तो T and H depends on U Y only. T and यहां पर क्या होगा, एच क्या हो रहा है बेटा, तो depends, T and H depends, T and H, T and H depends on, uh, U Y only. क्या ये बात भी सबको समझ में आ गई एवरीवन? बहुत बढ़िया। फिर हम बात करेंगे किसकी बेटा, रेंज की। तो रेंज के बारे में जब आप लिखोगे तो रेंज क्या होगा, आर इज इक्वल टू, उसको लिखा जाता है you x और इनटू में टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट।
यहां पर लिख देते हैं भैया you x का मतलब क्या होता है, you x का मतलब होता है you cos theta और यू वाई का मतलब होता है, यू वाई का मतलब होता है, थोड़ा सा ऐसे लिख देते हैं, यू वाई का मतलब होता है सर you sine theta. क्या ये बात सबको क्लियर है? You x और यू वाई का मतलब हो गया बेटा, ठीक है। तो you x into में टी लिखोगे तो यहां पर आप लिखोगे सर you x का मतलब हो गया सर you cos theta और टी का मतलब हो गया sir two u sine theta divided by आप उसे क्या लिखेंगे सर जी लिखेंगे। तो यहां से आपको पता चलेगा कि सर ये हो जाएगा two u x u y divided by क्या होगा बेटा यहां पर जी होगा, और इसी को हम लिख सकते हैं u square divided by g और साथ में क्या हो जाएगा बेटा साइन का टू थीटा। बोलो यस और नो, क्या हो जाएगा बेटा साथ में साइन का टू थीटा। क्या यहां तक सबको सारे लॉजिक क्लियर हो गए एवरीवन? क्या यहां तक सबको सारे लॉजिक क्लियर हो गए? नोट्स मिल जाएंगे परफेक्ट बेटा, नोट्स मिल जाएंगे परफेक्ट, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सारी चीजें अवेलेबल करा दूंगा मैं, बस आप इत्मीनान से पढ़ते रहिए ढंग से जरा, ठीक है, इत्मीनान से पढ़ते रहिए, कोई जल्दीबाजी नहीं करनी अपने को, ठीक है, इत्मीनान से पढ़ते रहिए, there should not be any जल्दीबाजी। गुड, चलिए तो यहां पर हमने इतनी बातें कर ली। अब देखिए जरा ध्यान से, आपको एक बात बताते हैं क्या होगा। यहां पर एक पॉइंट आएगा, ठीक है, पॉइंट वो आएगा कि आर को अगर मुझे मैक्सिमम करना है बेटा, आर को क्या करना है मुझे मैक्सिमम करना है। आर मैक्सिमम कब होगा? तो आर मैक्सिमम होगा तब जब यहां पर थीटा की वैल्यू कितनी होगी बेटा, 45 डिग्री होगी। और आर मैक्सिमम होगा कितना, तो आर मैक्सिमम का जो वैल्यू है वो होता है आपका U square divided by g. R maximum होता कितना बेटा, U square divided by g. Theta is equal to 45 degree पर एच की वैल्यू क्या होगी, तो जहां पर आर मैक्सिमम होगा वहां पर इसकी वैल्यू हो जाएगी यू स्क्वायर डिवाइडेड बाय, आपको लिखना पड़ेगा बेटा फोर जी। क्या हो जाएगा, U square divided by four g. तो जहां पर ये वैल्यू कितनी हुई आपकी दिस, यहां पर एच कितना होगा U square by four g. Theta is equal to 45 degree पर एच की value U square by four g हो जाएगी। और अगर आप देखेंगे किसकी वैल्यू, टाइम की, तो टाइम की वैल्यू जो है टी इज इक्वल्स टू वो हो जाएगा u divided by आपके पास आ जाएगा टू रूट टू और साथ में आएगा बेटा जी। इज दैट क्लियर? ये पता होना चाहिए क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी one by root two. Sine theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा वन बाई रूट टू। मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया, या टू you by जी होता है ना, और रूट टू, रूट टू से मल्टीप्लाई, रूट टू से डिवाइड, तो रूट टू टाइम्स हो जाएगा, माफ कीजिएगा करेक्ट करता हूं मैं, root two u divided by g हो जाएगा ये टाइम का वैल्यू, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट बात करें। अब अगर यदि, यदि थीटा होरिजोन, यदि थीटा वर्टिकल से, यदि थीटा वर्टिकल से, वर्टिकल से लिया जाए, यदि थीटा कहां से लिया जाए बेटा, वर्टिकल से लिया जाए, उस कंडीशन में यदि थीटा वर्टिकल से लिया जाए उस कंडीशन में यहां पर क्या करना है, तो आपको रिप्लेस कर देना है किसको बेटा, उस कंडीशन में आपको रिप्लेस कर देना है जहां जहां साइन थीटा होगा वो रिप्लेस होगा किससे बेटा, कॉस थीटा से। जहां जहां साइन थीटा है वो किससे रिप्लेस होगा बेटा, कॉस थीटा से। आई बात समझ में?
अब देखो जो रेंज है ना, रेंज के फॉर्मूले में साइन भी है और कॉस भी है, तो साइन हो जाएगा कॉस और कॉस हो जाएगा साइन, मतलब ये तो रहेगा सेम, लेकिन जो टाइम है उसका साइन हो जाएगा कॉस, जो एच है उसका साइन हो जाएगा कॉस। इसलिए बेटा यदि अगर आपने थीटा कहां से लिया, वर्टिकल से लिया, मतलब हम बोलेंगे theta plus alpha, theta vertical से, अल्फा हॉरिजॉन्टल से, थीटा वर्टिकल से, अल्फा हॉरिजॉन्टल से, तो उस कंडीशन में theta plus alpha is equal to 90 degree और इसे कहा जाता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। यस और नो, क्या कहा जाता है इसको? Complementary angles. उस कंडीशन में भैया हम लिखेंगे हमारा h divided by h prime, ठीक है, तो वो उसका आंसर कितना आएगा, उसका आंसर आएगा टेन स्क्वायर थीटा। एंड हम लिखेंगे sir t divided by t prime, उसका आंसर कितना आएगा सर, टेन थीटा। एंड यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के लिए आर क्या होता है, सेम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के लिए आर क्या होता है बच्चों, सेम होता है। क्या ये बात समझ में आ गई? क्या ये बात समझ में आ गई एवरीवन? क्या ये बात क्लियर हो रही है सबको? जल्दी बताइए, क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? ठीक है, कैसे हुआ ये आपको समझाते हैं, ये कैसे हुआ मैं लिख देता हूं एक बार, सो that आपको ना आ, आप डायरेक्ट ये नहीं सोचोगे अरे सर जी आपने कुछ तो ऐसा लिख दिया जो हमें समझ ही नहीं आया। तो मैं लिख देता हूं बेटा, यदि आपने थीटा उससे लिया है तो जो एच होगा वो तो हमें पता है क्या है, लेकिन एच प्राइम की जो वैल्यू है ना, मैंने क्या कहा, sine will change to cos, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, you square, ये हो जाएगा आपका cos square theta and divided by क्या होगा सर, टू जी। फिर यहाँ पर आप टाइम को जब टी प्राइम करेंगे तो वो क्या हो जाएगा बेटा, टू you, और ये हो जाएगा आपका cos theta divided by g. समझ आ रही है बात? इसीलिए कई बार ऐसे पूछा जाता है कि बताइए what is T one into T two, है ना। अब यहां पर देखिए, अब यहां पर आपका जो है एक पॉइंट और बनेगा, वो होगा रिलेशन बिटवीन, ध्यान से सुनिएगा, वो क्या होगा बेटा, वो होगा आपका relation between, relation between R T and T prime, R T and T prime. तो बेटा जी R T and T prime, आप चाहो तो एक काम करो कि इस टी को बोल दो टी वन और टी प्राइम को बोल दो टी टू, तो ये एक ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा बेटा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बन जाएगा। तो मैं टी को बोल दे रहा हूं टी वन और मैं टी प्राइम को बोल दे रहा हूं टी टू। तो relation between R T one T two क्या होगा? चले भैया हम आगे, तो हमने देखा कि सर यदि हमने टी वन का इंटू किया टी टू के साथ तो क्या निकलेगा, देखते जरा। तो टी वन तो हो गया two U sine theta divided by g everyone, और T2 हो जाएगा sir ji two u cos of theta divided by g. अब जैसे ही हमने इनको मल्टीप्लाई किया तो हमें पता चला कि सर ये जो नंबर है ना two u sine theta by g और इनटू में एक कॉस थीटा, ये तो आर होता है। तो यहां पर ये जो आपका वैल्यू है टी वन इंटू में टी टू यहां पर एज इट इज रहेगा और ये हो जाएगा sir two u divided by g और साथ में होगा आर, यानी कि यहां से हम बोल सकते हैं बेटा कि जो आर है वो directly proportional to T one into T two होगा। क्या ये लॉजिक सबको क्लियर हो गया? क्या ये लॉजिक सबको क्लियर हो गया एवरीवन? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। फिर हमने यहां पर नेक्स्ट बात करी बेटा, वो आएगा आपका रिलेशन, वो आएगा आपका रिलेशन बिटवीन, रिलेशन बिटवीन किसके किसके बीच में, आर एच एंड हम यहां पर बोलेंगे बेटा H prime, R H and H prime. तो जब आप यहां पर लिखोगे तो एच को क्या लिखोगे, आप लिखोगे कि सर जो हमारा एच है वो तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा u square sine square theta divided by क्या होता है टू जी, और आपका एच प्राइम क्या हो जाएगा, अच्छा तो मैं डायरेक्ट ऐसा मतलब इनटू ही कर देता हूं ना, रुको एक मिनट, इनटू ही कर देता हूं जैसे मैंने इधर किया। तो जैसे आपने किया बेटा एच वन का इनटू किसके साथ, एच टू के साथ, इनटू करते ही, अच्छा मैंने यहाँ पर यू लिख दिया, रुको एक मिनट, हाँ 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 हाँ, यहाँ पे मैं यू गलती से लिख चुका हूँ, हटा दिया बेटा मैंने, हटा दिया यू में गलती से, दोनों you actual में चले जाएंगे, दोनों यू चले जाएंगे किसके साथ, आर के साथ। हाँ तो H one into H two, H one को आप लिखेंगे बेटा यहाँ पर यू स्क्वायर साथ में क्या आएगा sine square theta divided by क्या आएगा टू जी, और इनटू में ये क्या हो जाएगा बेटा यू स्क्वायर साथ में क्या आएगा cos square theta divided by two g. अब आर क्या होता है, रेंज होता है एक साइन थीटा एक cos theta u square by g. यहां तो दो यू स्क्वायर बाई जी हो गए मेरे पास और दो साइन थीटा कॉस थीटा हो गए, यस और नो। अब मुझे ऊपर टू भी चाहिए आर बनाने के लिए, तो हम क्या करेंगे, हम जबरदस्ती यहां पर देखिए, अगर मैं, अगर मुझे आर का स्क्वायर बनाना है तो मैं यहां पर एक साइन एक कॉस के लिए मुझे टू लगेगा, तो मैं, मुझे दो साइन दो कॉस के लिए फोर लगेगा, ऊपर फोर लगेगा नीचे। आई बात समझ में एवरीबॉडी? तो ये जो पूरा टर्म है four g g u square sine square theta u square cos square theta, ये आर स्क्वायर हो जाएगा एवरीवन, ठीक है। ये टू, ये टू और ये फोर ये नीचे के रह जाएंगे, तो यहां से हमारा आर फाइनली आएगा, फोर रहेगा बाहर और अंडर रूट में रहेगा एच वन एच टू। ये अगर आप लोगों ने पढ़ रखा हो तो आपको ध्यान आना चाहिए, ठीक है। मैंने प्रूव भी करा दिया। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो मैं उस तरह से लिखते चले जा रहा हूँ so that you can understand each and everything in detail और आपको समझ में आए कि यार क्या क्या पॉइंट है, किस तरह के पॉइंट है। तो लॉजिक यहाँ तक समझ में आ गया बेटा, यहाँ तक सारी बातें क्लियर है। अगला पॉइंट यहाँ पर क्या आता है, तो पॉइंट नंबर हमारा चार चल रहा है, अभी चार में ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स चल रहे हैं। अभी हम प्रोजेक्टाइल मोशन की बात करें ना बेटा, तो अगला पॉइंट यहाँ पर क्या आएगा, अगला पॉइंट आएगा हमारा रिलेशन बिटवीन, अगला पॉइंट आएगा बेटा रिलेशन बिटवीन आर एंड साथ में क्या होगा बेटा H, relation, relation between R and H, ठीक है। चलिए तो आ, अच्छा दोबारा एक बार बता देते हैं क्या होगा बेटा। यहां पे ना देखो आर का फॉर्मूला हमको पता है, U square by G sine theta cos theta होता है, ठीक है। Two U square by G sine theta cos theta होता है। दो साइन दो कॉस है, तो मुझे ऊपर ना टू और टू फोर चाहिएगा, इसलिए मैंने चार से मल्टीप्लाई चार से डिवाइड किया, ठीक है, ठीक है एवरीवन जल्दी से बताओ, है ना। ये रिलेशन, ये रिलेशन पता होने चाहिए बेटा, ये रिलेशन पता होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, relation between R and H. तो आर और एच में जो रिलेशन होता है वो होता है R tan theta, R tan theta is equal to क्या होता है बेटा, यहां पर फोर टाइम्स ऑफ एच होता है। And this relation is very very important, कई सारी जगहों पर सीधा सीधा यूज होगा। R tan theta is equal to four H. ये क्लियर हो गया बेटा सभी लोगों को। यहां तक अगर किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत हो तो मुझे बता दीजिए, तो मैं अभी आप लोगों को क्लियर करते हुए आगे चलता हूं, ठीक है। यहां पर एक चीज और आएगी बेटा, डायरेक्शन ऑफ, यहां पर आएगा आपका direction of motion, direction of motion, जिससे हमको टेन थीटा निकालना होता है। तो मैं यहाँ पे ही लिख देता हूँ क्योंकि स्पेस है मेरे पास। तो टेन थीटा हमेशा क्या लिखा जाएगा बेटा, लिखा जाएगा U Y divided by U X. क्या लिखा जाएगा बेटा, टेन थीटा हमेशा U Y divided by U X, ठीक है। इसी में एक पॉइंट, क्योंकि यहाँ डायग्राम बना हुआ है इसलिए यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। टॉप मोस्ट पॉइंट पर जो वेलोसिटी होती है, जो यहाँ पर वेलोसिटी होती है बेटा वो मिनिमम होती है, जो यहाँ पर वेलोसिटी होती है बेटा वो मिनिमम होती है, इसीलिए यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी भी मिनिमम होगी और वो वैल्यू किसके बराबर होती है बेटा, you cos theta के बराबर। किसके बराबर होती है सर, you cos theta के। वैल्यू यहाँ पर मिनिमम हो जाती है। पॉइंट ओ से ए तक जाने में और फिर वापस बी तक आने में, तो जब आप ओ से ए जा रहे हो, ओ से ए जा रहे हो तो आपका स्पीड डिक्रीज हो रहा है बेटा, ठीक है। और जब आप ए से वापस बी आते हो तो सेम रेट से आपका we increase होता है बेटा। इसीलिए, इसीलिए यहां जितनी स्पीड है उतनी ही स्पीड से पार्टिकल यहां पे वापस हिट करता है। आई बात समझ में एवरीवन?
क्लियर है कि नहीं? चलो बहुत बढ़िया। अब आ जाते हैं बेटा अपन आगे, अब आ जाते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट पर, वो ये है, नेक्स्ट पॉइंट पर वो ये है कि क्या-क्या और एस्पेक्ट यहां पर प्रोजेक्टाइल मोशन से रिलेटेड बनते हैं। Come on everyone, what are the possible things जो यहां पर बनती है। तो कोई भी अगर आप प्रोजेक्टाइल की बात करोगे, वो प्रोजेक्टाइल ऐसे जाके ऐसे यहां पर आके हिट करेगा, राइट, ठीक है, ऐसे जाके ऐसे हिट करेगा। आपने इसको फेंका है किसी पर्टिकुलर वेलोसिटी से, वो वेलोसिटी आपके पास है बेटा यू, कितने एंगल पर आपने फेंका, थीटा पर। तो किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर व्हाट इज द वेलोसिटी अगर आपको चाहिए, ठीक है, दो दो तीन तीन चीजें यहां पर बनती बेटा। अब यहां जब आप हैं तो ये टॉप मोस्ट हाइट है बेटा आपकी, और इस हाइट को आप यहां पर क्या बोलेंगे, इस हाइट को हम बोलेंगे कि सर ये हो गया हमारा एच। यहां से यहां तक की जो दूरी है आप इसको क्या बोलेंगे सर, आप इसको बोलेंगे R by two. Everyone, H पता चल गया, आर बाई टू पता चल गया। तो एक टर्म होती है जिसे कहते हैं angle of elevation. Point of projection से टॉप पॉइंट तक सीधा सीधा अगर आपने देखा तो एक एंगल बनता है जिसे हम कहेंगे अल्फा, और अल्फा को हम यहां पर क्या कहेंगे बेटा, अल्फा को अपन यहां पर कहेंगे एंगल ऑफ एलिवेशन। क्या कहेंगे बेटा, angle of elevation. Everyone, angle of elevation. और ये जो टेन अल्फा होता है बेटा, यहां पर अगर आपको लिखना है तो ये क्या हो जाएगा सर, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि आर बाई टू, टू ऊपर चला जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आंसर आ जाएगा इस रिलेशन से। देखो क्या लिख सकते हो आप यहां पर, तो टू एच की वैल्यू क्या लिखेंगे, आर बाई टेन थीटा, तो इसलिए आंसर आ जाएगा यहां पर आपका टेन थीटा डिवाइडेड बाई टू। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, क्या सब लोगों को समझ में आ गया? चैट सेक्शन में thumbs up, come on quick guys, यहां तक बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो ये एक पॉइंट हो गया। वेलोसिटी एट एनी पॉइंट अगर आपसे पूछा जाए बेटा, क्या पूछा जाए, velocity at any point, angle of elevation clear हो गया। आपसे पूछा जाए वेलोसिटी एट एनी पॉइंट तो वो होगा v, और उसमें दो बातें होंगी, एक होगी बेटा यहाँ पर, अ, you x आपका आई कैप, और दूसरा यहाँ पर आपके पास होगा बेटा वी वाई जे कैप। तो वी वाई की वैल्यू क्या होगी, वी वाई की वैल्यू होगी यहाँ पर यू वाई और माइनस आपको लिखना पड़ेगा जी टी। अब टी के हिसाब से डिसाइड होगा बेटा, टी के हिसाब से डिसाइड होगा कि यहां पर ये जो आपने लिखा है यू वाई, अ, माइनस जी टी, अब टी यहां पर कितना है, अगर आप देखोगे तो यहां से लगाकर ओ से लगाकर ए तक, ओ से लगाकर ओ से लगाकर ए तक बेटा जो वी वाई की वैल्यू है वो पॉजिटिव रहेगी, और ए से लगाकर बी तक जो वी वाई की वैल्यू है वो नेगेटिव हो जाएगी। तो टाइम के हिसाब से डिसाइड होगा कि वी वाई प्लस आएगा या माइनस आएगा, ठीक है। किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर इफ समवन इज आस्किंग कि बताइए वहां पर उस पर्टिकुलर पॉइंट पर पार्टिकल कितना एंगल बना रहा है, मान लीजिए ये पूछा जाए, तो यहां पर ये वाली वेलोसिटी तो आपकी फिक्स है बेटा, that would be equal to U X, और यहां पर वर्टिकल डायरेक्शन में ये कितनी होगी बेटा, तो दिस विल बी तुम्हारी वी वाई। तो यहां पर अगर आपको एंगल पूछा जाए तो we can get the angle बेटा, डायरेक्शन ऑफ मोशन बताया जा सकता है, और उसके लिए हम लिखेंगे यहां पर डायरेक्शन ऑफ मोशन और डायरेक्शन ऑफ मोशन के लिए एवरीवन, डायरेक्शन ऑफ मोशन के लिए हम बोलेंगे उस पर्टिकुलर पॉइंट पर टेन बीटा, ये वाला angle beta, tan beta is equal to हम लिखेंगे V Y divided by U X, और वी वाई की value means U Y minus G T और डिवाइडेड बाय क्या होगा बेटा यहाँ पर यू एक्स होगा। क्या ये बात भी क्लियर हो रही है सब लोगों को? बहुत बढ़िया, आगे बढ़े एवरीवन, इतना भी क्लियर हो गया। वेलोसिटी आइडेंटिफाई करने का तरीका पता चल गया, सब सारी चीजें हो गई। Now in the projectile motion also, in the projectile motion also particle if going like this and coming like this, तो it will be at the same height for two different time, एक बार जाते वक्त एक बार आते वक्त, ठीक है ना। So your particle will be at the, your particle will be at the same height for two different times बेटा, your particle will be at same height for two different times, एक बार जाते वक्त एक बार आते वक्त। जाते वक्त जो टाइम होगा उसको टी वन बोलेंगे, आते वक्त जो टाइम होगा उसको टी टू बोलेंगे। बोलो यस और no. If this point is A and if this point is say B, तो टाइम ऑफ फ्लाइट, अगर कोई आपसे ये पूछे टाइम ऑफ फ्लाइट क्या पूछा जाए बेटा आपसे, कोई पूछे time of flight from, from A to B, A से बी तक का टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा, सो उसको आप बोलेंगे टी ए बी, और दैट वुड बी एक्चुअली बेटा T two minus T one होगा। कैसे निकलेगा? Because your particle will be at the same height, your particle will be at the same height for two different times, तो वो लॉजिक लग जाएगा एवरीवन, वो लॉजिक लग जाएगा। थीटा बेटा angle of projection and alpha is angle of elevation, लिखा तो है मैंने यहां पर angle of elevation and angle of projection, ठीक है ना। थीटा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है, अल्फा एंगल ऑफ एलिवेशन है। तो हमने क्लास में पढ़ा था बेटा एच को हम क्या लिख सकते हैं, हाफ, यहां पर हम लिखेंगे जी और ये क्या हो जाएगा बेटा T one into T two, and यहां पर हम क्या लिख देंगे बेटा U Y is equals to ये हो जाएगा आपका हाफ, ये होगा G and that would be T one और प्लस हो जाएगा बेटा T two. Everyone T one plus हो जाएगा टी टू। क्या ये बात सबको समझ में आती है? ठीक है, क्या ये बात सबको समझ में आती है? मैं यहाँ की जगह ना थोड़ा इधर लिख देता हूँ क्योंकि स्पेस, आ, नहीं हुआ उधर तो दिखने में नहीं आ रहा आप लोगों को। ये क्या हो जाएगा sir T one plus T two, बताइए जल्दी से, क्या यहाँ तक सबको बात समझ में आ गई? बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं यार ये दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये इतनी इंपॉर्टेंट बातें हैं कि, आ, अगर ये ध्यान में रही तो फिर कोई भी सवाल आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा यहां पर एक बात होती है जिसे कहते हैं चेंज इन मोमेंटम बेटा, ठीक है ना। Next concept is change in momentum. तो चेंज इन मोमेंटम की जब आप बात करेंगे तो आपको लिखना पड़ेगा मास इनटू में आप लिखेंगे बेटा चेंज इन वेलोसिटी। और बच्चों जो चेंज इन वेलोसिटी होगा when particle comes at the ground, ठीक है ना, यहां पर मैं इस पॉइंट को से ओ बोल रहा हूं और इस पॉइंट को से ओ वन बोल रहा हूं, ठीक है। तो कहां से कहां तक मैं I am talking about O to O one, change in momentum कहां से कहां तक बेटा, ओ टू ओ वन, यानी कि पार्टिकल को ग्राउंड से फेंका और लौट के वापस ग्राउंड पर आ गया उस सिचुएशन में। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो आपका सेम है हर जगह, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो आपका सेम है बेटा हर जगह, तो केवल चेंज किसमें हुआ, वर्टिकल कंपोनेंट में, पहले ऊपर था बाद में नीचे हो गया, इसलिए यहां पर आएगा m इंटू में टू यू वाई और आप उसे लिखेंगे बेटा यहां पर m इंटू में two u sine theta, m into में टू you sine theta. बच्चों अगर इसी को मैं g से इंटू करूं, अगर इसी को मैं g से इंटू करूं और g से डिवाइड करूं, तो ये वाला g और m क्या बन जाएगा, वेट, और two u sine theta by g क्या बन जाएगा, टाइम। तो इसी चेंज इन मोमेंटम को मैं क्या लिख सकता हूं, वेट डब्ल्यू इंटू में टाइम ऑफ फ्लाइट। बोलो यस और नो। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, राइट। जल्दी बताइए क्या यहां तक भी सबको समझ आया? एवरीवन क्विकली, यहां तक भी बात सबको समझ में आ गई? तो प्रोजेक्टाइल मोशन क्लियर हो गया सभी लोगों को, किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत? चलिए प्रोजेक्टाइल मोशन में अब हमें नेक्स्ट यहां पर बात करनी होती है बेटा, next point is which is equation of trajectory. Next point is what we have बेटा, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। तो नेक्स्ट आपके पास आएगा equation of, equation of trajectory. Next क्या आएगा बेटा, equation of, equation of trajectory. और इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी की जब आप बात कर रहे हैं तो उसको देखिए जरा कैसे लिखेंगे, क्या होती है बेटा इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। तो ये होता है basically relation between x component of the particle and y component of the particle, and that would be y is equals to होगा बेटा यहां पर x tan theta बाहर लेंगे आप, y is equals to x tan theta minus यहां पर क्या होता है बेटा, ये होता है आपका g x square whole divided by two और यहां पर होता है u square cos square theta. इसी को जब हम थोड़ा सा सॉल्व करेंगे, इसी को जब हम थोड़ा सा क्या करेंगे बेटा सॉल्व करेंगे, तो x tan theta यदि आपने बाहर निकाल लिया तो ये हो जाएगा x tan theta minus sorry x tan theta और यहाँ पर होगा ब्रैकेट में one minus that would be x divided by क्या होगा बेटा आर होगा। आई बात समझ में, आई बात समझ में क्लियर है कि नहीं, यस और नो? और इस इक्वेशन को यूज करने की एक हिंट दे रहा हूं, हिंट ये है बेटा, हिंट ये है, अच्छे अच्छे सवालों को कम समय में सॉल्व अगर करना है तो आप हमेशा ये देखिएगा कि कोई इक्वेशन अगर आप लोगों को गिवन है तो कैसे सोचना है। तो आप देखेंगे कि सर Y is equal to जहां पर जीरो कर दोगे वहां पर x की वैल्यू r के बराबर होगी, ये बात आप याद रखेंगे। जहां पर y जीरो होगा वहां पर x की वैल्यू किसके बराबर होगी बेटा, r के बराबर होगी। क्या आप सभी बच्चों को इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्लियर हो गया? इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्लियर हो गया, ठीक है, सारी बातें क्लियर हो गई। अब एक कॉन्सेप्ट आता है जिसमें कहते हैं टाइम, ठीक है, where time where u is perpendicular to v, और इसी को बोलते हैं initial direction of motion and final direction of motion are perpendicular to each other. तो मैं इसको उतना लैंग्वेज में ना लिखकर बस मैंने मैथमेटिकली लिख दिया। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो यहां पर बेटा अगर आपने कोई भी पार्टिकल प्रोजेक्ट किया किसी भी जगह से, if you are projecting any particle from anywhere, ठीक है ना, तो यहां पर आपने प्रोजेक्ट किया इसको u, ये है इसकी initial direction of motion. Particle यहां से ऐसे जाकर वापस लैंड करेगा, ठीक है। जब वो लैंड कर रहा है तो पार्टिकल की फाइनल वेलोसिटी जो है इससे परपेंडिकुलर होने के लिए, देखो यहां अगर मैं बना दूं तो ये परपेंडिकुलर मतलब ऐसा होना चाहिए एवरीवन। तो ये तभी संभव है जब ये वाला एंगल अगर थीटा है तो ये वाला एंगल कितना होना चाहिए बेटा, 90 माइनस थीटा, मतलब ये वाली वेलोसिटी क्या होगी, v। तो यहां पर इस टाइम का जो फॉर्मूला आता है दोस्तों वो आता है t is equal to, क्या आता है, t is equal to. अब आपको क्या चाहिए, सुनो ध्यान से, कैसे इसको फाइंड करेंगे। मतलब हर चीज में लॉजिक छुपा हुआ है। क्या होता है कि रटना एक अलग चीज होती है और समझ के याद रखना इज अ डिफरेंट थिंग। तो मैं समझा के याद रखवा रहा हूं आप लोगों को। ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेलोसिटी है। Now tell me one thing, मुझे तुम बस एक छोटी सी बात बताओ कि यहां पर ये पार्टिकल की वेलोसिटी है और आगे जाते जाते ये वेलोसिटी हो गई जीरो, यहां पर वेलोसिटी u है, यहां पर वेलोसिटी हो गई जीरो, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू जो होगी वो अगर a है, ये कितने टाइम में होगा? तो तुम क्या बोलोगे? तुम बोलोगे sir u divided by a time में ये वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। Am I right everyone? U divided by u divided by a time में क्या हो जाएगा, यहां पर वेलोसिटी फाइनली जीरो हो जाएगी। अब ध्यान से सुनना, आपने इस तरफ फेंका, आप क्या बोल रहे हो कि वेलोसिटी परपेंडिकुलर हो जानी चाहिए, इसका मतलब यहां पर इस डायरेक्शन की वेलोसिटी जीरो हो जानी चाहिए, इस डायरेक्शन की, यस और नो, जो u के अलोंग है। अब प्रोजेक्टाइल मोशन में where is acceleration due to gravity, बोले सर ये रहा, कितना, तो बोले सर जी। अगर ये 90 माइनस थीटा है तो ये वाला थीटा हुआ कि नहीं हुआ? तो कौन सा कंपोनेंट ऑफ जी, जी का कौन सा कंपोनेंट इसको रोकने की कोशिश करेगा बेटा, g sine theta. Everyone, इस u को, इस u को इधर जाते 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 जीरो कर दो, तभी तो फाइनल वेलोसिटी केवल परपेंडिकुलर बचेगी। बोलो यस और नो एवरीवन। वो कौन सा है? वो है आपका g sin theta. तो इसी फॉर्मूले से आपको बस यहां पर पता चल जाएगा कि टाइम जहां पर u and v will be perpendicular is u divided by क्या होगा, g sin theta होगा। बट, बट ध्यान से सुनना, थीटा की value should be more than equal to 45 degree. If लिख रहा हूं, if theta is less than 45 degree so u and v, u vector and v vector will never be, क्या होगा बेटा, will, uh, never be perpendicular, will never be perpendicular. जल्दी से जरा समझा दो, है ना, मस्त मजा आया कि नहीं? तो ये कंडीशन है, कंडीशन के हिसाब से काम चलता है बेटा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन पर। नेक्स्ट कहानी कहां पर आती है बेटा? हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन पर। प्रोजेक्टाइल मोशन क्लियर हो गया, फोर्थ पॉइंट था बेटा हमारा, फोर्थ पॉइंट था। एक एक चीज डिटेल में समझाइए। फिफ्थ पॉइंट पर आते हैं जिसे हम कहेंगे सर हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन। क्या कहते हैं बेटा उसको हम? Horizontal projectile, horizontal projectile motion, horizontal projectile motion. और what do you mean by horizontal projectile motion? किसी भी पार्टिकल को, किसी भी पार्टिकल को यदि आपने क्या किया, किसी बिल्डिंग से फेंक दिया बेटा, किसी बिल्डिंग से फेंका आपने, किसी पार्टिकल को किसी बिल्डिंग से फेंका सीधा हॉरिजॉन्टली ऐसे, यहां पर आपने पार्टिकल लिया और इस पार्टिकल को ऐसे थ्रो कर दिया with some initial velocity u x is equal to u. यहां पर वर्टिकल वेलोसिटी है ही नहीं भाई, ना तो कोई कंपोनेंट ऐसा ऊपर है और ना कोई कंपोनेंट ऐसा नीचे है, सीधा ऐसे फेंका। जब आपने इसको ऐसे फेंका तो ये क्या करेगा, बट ऑब्वियस बात है, ये ऐसे घूम कर नीचे पहुंचेगा। बोलो यस और नो एवरीवन। जब ये ऐसे घूम कर नीचे पहुंचेगा तो बहुत इंटरेस्टिंग एनालिसिस इसमें होने वाली है। अब आप आ जाइए जरा ध्यान से। वर्टिकल डायरेक्शन में अगर वेलोसिटी जीरो है तो जैसे u is equal to zero से कोई पार्टिकल जब ड्रॉप होता है तो जिस तरह की चीजें फॉलो होती है वो सेम टू सेम यहां पर भी फॉलो हो जाएगी। जैसे एक सेकेंड में पार्टिकल कितना नीचे आता है भैया, तो बोलेंगे सर x नीचे आता है। फिर अगले एक सेकेंड में कितना नीचे आता है, तो बोलेंगे भैया 15 मीटर नीचे आता है। बोलो यस और नो। फिर अगले एक सेकेंड में, तो अगर ये तुम्हारा 5 मीटर है, ये तुम्हारा 15 मीटर है, ये तुम्हारा 25 मीटर है, वक्त यहां पर भी कितना लगा 1 सेकेंड, वक्त यहां पर भी कितना लगा 1 सेकेंड, वक्त यहां पर भी कितना लगा बेटा 1 सेकेंड। एवरीवन सेम जब पार्टिकल यहां आएगा तो 1 सेकेंड लगाएगा, जब यहां आएगा तो पार्टिकल 1 सेकेंड लगाएगा, जब यहां आएगा तो भी पार्टिकल 1 सेकेंड लगाएगा। अब बातों को ध्यान से सुनना, समझना, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन में कितना वक्त लगेगा इसे नीचे गिरने के लिए, तो जो वक्त लगेगा that is time to reach at the ground बेटा, ठीक है ना। यहां पर क्या होगा, time to, time to reach at the ground.
तो time to reach at the ground में आप बोलोगे सर वो टी होगा और उसकी वैल्यू सेम हो जाएगी under the root of two h divided by g के ही बराबर, under the root of two h by g के ही बराबर। और कितनी वेलोसिटी से, कितनी वेलोसिटी से वो यहां पर आके हिट करेगा, वो यहां पर एक इंटरेस्टिंग फैक्टर है जो हमें देखना होता है। तो बेटा ये वेलोसिटी में ना दो चीजें होंगी, इस वेलोसिटी में दो चीजें होंगी, क्या क्या? एक तो इसमें हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, वो तो यू ही रहने वाली है, और एक इसमें हो जाएगी बेटा वर्टिकल वेलोसिटी, और वो वर्टिकल वेलोसिटी होगी तुम्हारी कितनी, जी टी के बराबर या फिर under the root of two g h के बराबर, under the root of two g h के बराबर, जी टी के बराबर या फिर under the root of two g h के बराबर। जबकि, जबकि ये जो पार्टिकल जो फ्री फॉल कर रहा है इसकी वेलोसिटी जब तुम देखोगे यहां पर, तो इसकी वेलोसिटी होगी v y is equal to केवल जी टी या फिर under the root of two g h. इसमें क्या नहीं होगा, इसमें यू नहीं होगा। आई बात समझ में? तो वेलोसिटी फाइनल अगर आपको यहां पर कोई पूछे कि प्रोजेक्टाइल मोशन में कितना है v, तो आपको बोलना पड़ेगा sir which is under the root of u का स्क्वायर प्लस आपको लिखना पड़ेगा सर टू जी एच। आई बात समझ में? हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन के लिए वेलोसिटी ये होगी, जबकि यहां पर फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, केवल under root two g h. तो दोनों particle, if someone is dropped from some height या फिर समवन इज थ्रोन हॉरिजॉन्टली, दोनों की स्पीड अलग-अलग होगी, बट दोनों पहुंचेंगे साइमल्टेनियसली। बोलो यस और नो एवरीवन, जल्दी से। ये वाला और ये वाला, इसका रिजल्टेंट है ये final speed when we thrown from certain height, और सीधा ड्रॉप किया तो both will be reaching simultaneously but with different different speed. Yes और नो एवरीवन? मैं यहां पर लिख देता हूं, ये मेरे लिए पार्टिकल क्या हो जाएगा बेटा, ये मेरे लिए पार्टिकल हो जाएगा वन, ये मेरे लिए हो जाएगा पार्टिकल टू। तो मैं यहां पर लिख भी देता हूं पार्टिकल वन एंड लिखेंगे two reaches ground simultaneously, reaches ground simultaneously but with, क्या लिखेंगे बेटा, बट विथ डिफरेंट, है ना, but with different speed. Got the point everyone? Simultaneously but with different speed. क्या यहां तक सबको समझ में आ गया? एक एक बात क्लियर है? इसकी इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी कैसे बनेगी वो इंटरेस्टिंग फैक्टर है। किसी भी जगह पर अगर आपको वेलोसिटी चाहिए किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर, तो यहां पर जो टाइम टी होगा उसके हिसाब से यहां पर वी वाई की वैल्यू हो जाएगी बेटा जी इंटू में टी, और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो वही यू रहने वाला है, ठीक है।
अब यहाँ पर इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी कैसा होगा बेटा, तो equation of trajectory would be, आपको लिखना पड़ेगा सर हाफ, आपको लिखना पड़ेगा सर जी और लिखना पड़ेगा टी स्क्वायर, जहां पर टी की वैल्यू क्या होगी बेटा, एक्स डिवाइडेड बाई यू। इसको उठा के यहाँ पुट करोगे तो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी हो जाएगी half g and finally that would be x square divided by u square. Am I right? क्या ये बात सबको समझ में आ गई? Come on everyone, clear? Clear है जी, बहुत बढ़िया। तो यहां तक अगर चीजें समझ में आ गई हो, अब आगे बढ़ते हैं। देखो एक केस हमने पढ़ा था, एक केस हमने पढ़ा था प्रोजेक्टाइल मोशन में, जिसमें हमने, अ, उस, उसमें वर्टिकल प्रोजेक्टाइल मोशन में कि किसी बिल्डिंग से पार्टिकल को ऊपर फेंक दिया, तो बताओ यहां पर, अच्छा इसमें एक चीज हमारी अभी थोड़ी सी रेंज क्या होगा, तो इसमें जो रेंज की वैल्यू हो जाएगी बेटा वो हो जाएगी you into में टी, और टी की वैल्यू यहां पर कितनी हो जाएगी, under the root of two h divided by g. तो यहां पर हमारे पास आ जाता है वैल्यू इस तरह से रेंज का, तो रेंज भी निकाल लिया, सब निकाल लिया, क्लियर है बेटा। चलिए अब अगर मान लीजिए कई बार सवाल ऐसे भी आ जाते हैं, ठीक है, तो ये होता है एक तरह से थोड़ा सा, आ, यहाँ पर, आ, ट्रिकी है ना, ट्रिकी जो है सवाल किस तरह के आते हैं, तो ट्रिकी सवाल पर बात करते हैं, ठीक है, ट्रिकी सवाल पर बात करते हैं, ट्रिकी सवाल समझाते हैं क्या होगा। ट्रिकी सवाल में क्या हो रहा है कि कोई भी पार्टिकल अगर आपने किसी बिल्डिंग से, कोई भी पार्टिकल अगर आपने किसी बिल्डिंग से मान लीजिए प्रोजेक्ट किया, और बिल्डिंग से प्रोजेक्ट किया कुछ ऐसे बेटा कि हॉरिजॉन्टल से किसी वेलोसिटी पर फेंक दिया किसी एंगल थीटा के साथ, हॉरिजॉन्टल से किसी एंगल थीटा पर आपने फेंका यू के साथ। अब इस वेलोसिटी के दो कंपोनेंट हो गए बेटा, एक हो गया हॉरिजॉन्टल जिसको हम बोलेंगे u x is equal to u cos theta, और एक हो गया इसका वर्टिकल कंपोनेंट, बोलो यस और नो। इस तरह के सवाल जब आते हैं तो कई बार बच्चे कंफ्यूज में, कंफ्यूजन हो जाते हैं कि अब इसको करे कैसे, इसको सोचे कैसे। तो समझना यहां पर, यहां पर क्या होता है बेटा, ये पार्टिकल जब यहां से ऐसे ऊपर जाएगा, ऊपर जाके फिर वापस वो क्या करेगा, ऐसे नीचे लौटेगा, बोलो यस और नो, ऐसे होगा, ऐसे ही होगा, ठीक है ना। चलिए अब इतनी अगर आपको बात समझ में आ गई हो तो हम आगे चर्चा बढ़ा देते हैं। इतनी बात अगर सबको क्लियर हो गई हो तो हम आगे चर्चा बढ़ाते हैं बेटा। अभी क्या करने वाले हैं, तो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट यहां पर निकालने का एक बहुत सिंपल तरीका है। सिंपल तरीका क्या है, ये वर्टिकल वेलोसिटी है। इससे क्या हो रहा है कि पार्टिकल पहले ना देखो, पार्टिकल क्या हुआ, u sin theta से, ध्यान से सुनना, पार्टिकल क्या किया, u sin theta से पहले ऐसे ऊपर गया और ऊपर जाके फिर वापस नीचे आया और नीचे आके फिर वो ऐसे नीचे गिरा, बोलो यस और नो। और कितना हाइट नीचे गिरा वो तो हम जान रहे हैं कि एच हाइट है। क्या ऐसा सेम टू सेम सिनेरियो मैं आपको भी थोड़ी देर पहले नहीं पढ़ा चुका हूं बेटा?
जाते वक्त इसको टाइम टी वन लगेगा, यहां से यहां से यहां तक आते वक्त जो टाइम लगेगा वो टाइम टी टू लगेगा। क्या मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ऐसे नहीं पढ़ाया? पढ़ाया। तो पता है यहां पर टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा? वो होगा u sine theta divided by g और प्लस लिखना पड़ेगा ब्रैकेट के अंदर, ब्रैकेट के अंदर u sine theta divided by g इस पूरे का होल स्क्वायर और प्लस कर दीजिए आप यहां पर two h divided by g, that's all. अति सिंपल, अति सिंपल, राइट एवरीवन? सर कितनी रेंज चलेगा? बहुत ही सिंपल है, कितनी रेंज चलेगा? तो रेंज तो चलेगा वही u cos theta into में टाइम t, और टाइम t मैंने निकालना सिखा दिया तो आपके पास आ जाएगा आंसर। बोलो यस और नो। यार देखो इस पे दिल बन जाने चाहिए थे, मैंने ना दोनों को कोरिलेट करके पढ़ाया है, ये मैंने तुम्हारे सामने प्रूव किया था, अब बस उसी को यूज कर लिया। वहां पे क्या था, केवल u था, u sin theta नहीं था, क्योंकि पार्टिकल को सीधा सीधा ऊपर फेंका था। यहां पर ऊपर फेंका है लेकिन u sin theta से फेंका है। यस और नो? हो गया क्लियर एवरीवन? सबको समझ आया? किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन? ठीक है, यहां पर एक नोट पॉइंट और बोल देते हैं, जब भी कोई ऑब्जेक्ट, ठीक है, जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी चलती गाड़ी या ट्रेन भी बोल लो, चलती गाड़ी या ट्रेन से फेंका जाता है, सॉरी ड्रॉप किया जाता है, फेंका नहीं, से ड्रॉप किया जाता है तो उस गाड़ी या ट्रेन की same velocity, same velocity object को, ऑब्जेक्ट को मिल जाती है, पर एक्सेलरेशन नहीं, पर एक्सेलरेशन नहीं। ठीक है, समझा? पॉइंट समझ आया बेटा? चलती हुई गाड़ी है 10 मीटर पर सेकेंड से ऐसे जा रही है तो 5 सेकेंड में उसकी स्पीड हो जाएगी 50, एक्सेलरेशन अभी भी है। अब अगर मैं पेन ड्रॉप करूंगा तो यह 50 से पेन भी आगे जाएगा, लेकिन एक्सेलरेशन नहीं मिलेगा इसको। केवल क्या मिलेगा? केवल मिलेगा वेलोसिटी, एक्सेलरेशन नहीं मिलने वाला है। क्या यहां तक सबको बात समझ में आ गई बेटा? कम ऑन एवरीवन, एक बजे तक पूरी कोशिश करते बेटा, एक बजे तक कंप्लीट हो जाए, ये कोशिश कर सकते। देखिए मैं जिस तरह से बता रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, मुझे कंप्लीट तो वैसे ही करना है, ठीक है। आ, एक बजे तक कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए आ जाए, आगे आ जाइए। तो एक चैप्टर यहाँ पर आपका जो है एक कंप्लीट हुआ। अब हम आ गए बेटा नेक्स्ट, उसमें जो है आपका रिलेटिव मोशन। क्या आ गया बेटा नेक्स्ट आपका रिलेटिव मोशन। क्या आ गया बच्चों? रिलेटिव मोशन आ जाता है। क्या आ जाता है दोस्तों? रिलेटिव मोशन। जल्दी से। और रिलेटिव मोशन में क्या होता है, जिसके रेस्पेक्ट में हम देखते हैं, एक होता है ऑब्जर्वर, और ऑब्जर्वर जिसमें बैठा होता है वो होती है फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो हम जिसके रेस्पेक्ट में चीजों को देखते हैं उसको रेस्ट में मान लेते हैं। रिलेटिव मोशन में एक पॉइंट सबसे पहला तो आपको क्या समझना है, हम, हम क्या करते बेटा, हम जिसके, हम जिसके रेस्पेक्ट में बात करते हैं, हम जिसके रेस्पेक्ट में, हम जिसके रेस्पेक्ट में देखेंगे, हम जिसके रेस्पेक्ट में क्या करते हैं बेटा, देखते हैं, उसको रेस्ट पे मान लेते हैं। उसको क्या करते हैं, उसको रेस्ट पर मान लेते हैं, उसको रेस्ट पर मान लेते हैं, मान लेते हैं। और, और वही वेलोसिटी और एक्सेलरेशन, और साथ में ये भी देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और उतना, उतना वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन बाकी सभी, बाकी पूरी दुनिया को, बाकी पूरी दुनिया, बाकी पूरी दुनिया को उल्टा करके, बाकी पूरी दुनिया को उल्टा करके, उल्टा करके देते हैं। एग्जाम्पल से समझ आएगा आपको, ठीक है। किससे समझ आएगा बेटा? एग्जाम्पल से। बस अब इसके पास कितने चैप्टर बचे? लॉज ऑफ मोशन छोटा सा है, फिर उसके बाद में सर्कुलर मोशन वो भी छोटा सा है, work energy, power, centre of mass, collision and rotation. तो वो जो चैप्टर्स है ना बेटा, वो मोर और लेस फॉर्मूला बेस्ड ज्यादा है, तो वहां पर समझाने की जरूरत कम पड़ेगी। यहां तो क्या कुछ कुछ चीजें ट्रिकी ट्रिकी भी बीच में आई थी ना। हाँ यस, करण बोल रहे हैं कि थोड़ा जल्दी जल्दी, हाँ जल्दी कर देते हैं बेटा, जल्दी कर देते हैं। आ, थोड़ा सा ये करेंगे ना कि फास्ट करेंगे, फॉर्मूला फॉर्मूला लिख के आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। हाँ देखो यार अच्छे से रिवाइज करेंगे तो, तो मतलब निकलेगा ना। तो अगर हमने आपसे कहा कि velocity of a particle A is equals to कहा यहाँ पर टू आई प्लस क्या कहा बेटा थ्री जे, एंड यहाँ पर आपसे कहा कि velocity V B is equals to क्या बोल दिया बेटा यहाँ पर थ्री आई माइनस यहाँ पर जे। अब आपसे पूछा है find velocity of B with respect to A. किसके रेस्पेक्ट में पूछा बेटा? ए के रेस्पेक्ट में।
तो क्या करना है आपको, इसको ऐसे लिखना है कि यार B की वेलोसिटी में से A की वेलोसिटी माइनस हो जाएगी, B की वेलोसिटी में से A की वेलोसिटी माइनस हो जाएगी। तो B की वेलोसिटी लिखो तुम as it is three I minus J, और इसमें से क्या होगा बेटा, माइनस करना है तुम्हें कितना यहाँ पर टू आई प्लस यहाँ पर थ्री जे। तो सॉल्व करके तुम्हें पता चल जाएगा कि सर बचेगा आई और माइनस का बचेगा फोर जे। देखो ये रहा आंसर तुम्हारे सामने, क्लियर है कि नहीं? तो जिसके रेस्पेक्ट में पूछा जाता है उसको रेस्ट पे करके बाकी पूरी दुनिया को वेलोसिटी दे देते हैं। जैसे एक एग्जांपल और तुम्हें बताते हैं कि यहां पर, यहां पर एक बस है और बस चल रही है बेटा, यहां पर क्या है आपकी बस है और बस चल रही है कितनी स्पीड से, 10 मीटर पर सेकेंड से। इसके पीछे यहां से 100 मीटर दूर खड़ा एक लड़का है, कितनी दूर खड़ा है बेटा, 100 मीटर दूर खड़ा है, और उस लड़के को जाना है साइकिल पर, उस लड़के को दौड़ के पकड़ना उसको, चलो दौड़ के पकड़ा देते हैं। लड़के को क्या करना है बेटा, दौड़ के बस पकड़नी है स्पीड you से। तो बस को खड़ा कर दो, क्या कर दो बेटा, बस को खड़ा कर दो। बस को खड़ा किया 10 मीटर पर सेकंड से, तो बस को जितनी स्पीड से वो आगे जा रही थी उतनी स्पीड से बस को रोक दिया, तो बस हो गई तुम्हारी कंसीडर्ड रेस्ट। और वही 10 आपका यहां पर क्या हो गया बेटा, इस लड़के की वेलोसिटी में भी माइनस हो गया, ठीक है एवरीवन। तो अब यहां पर क्या होगा, लड़का जब बस में बैठ जाएगा, ये लड़का जब दौड़ के बस में बैठ जाएगा तो उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, यस और नो। और जब फाइनल वेलोसिटी जीरो होगी तो हम बोलेंगे कि sir v final is equal to zero, और v final zero है मतलब v को अपन कैसे लिखेंगे, u minus eighty, ठीक है ना। अब अपने को यहां पर ये 100 दिया हुआ है तो हम टाइम निकाल सकते हैं, टाइम निकाल सकते हैं भैया। मान लेते हैं कि अपन ये भी बोल देते हैं कि अरे 10 सेकंड में इसको पकड़ भी लेता है, ठीक है ना, ये एक सेकंड में इसको पकड़ लेता है, टाइम भी दे देते हैं, थोड़ा आसान कर देते सवाल। तो अब तुम बोलोगे कि 100 मीटर, 100 मीटर तुम चले एक सेकंड में कितनी स्पीड से, u minus ten से, u minus ten से। आई बात समझ में कि नहीं आई एवरीवन? एक सेकंड की जगह 10 कर दे, थोड़ी स्पीड बहुत ज़्यादा ही होगी, तो यहाँ पर 10 सेकंड कर देते हैं, तो ये आंसर आएगा 10 is equal to U minus 10। तो यहाँ पर u की वैल्यू कितनी आ गई, 20 मीटर पर सेकंड। तो कैसे रिलेटिव के क्वेश्चन सॉल्व होंगे समझ आया एवरीवन? रिलेटिव के क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे समझ आया सब लोगों को? बहुत बढ़िया। अब यहां पर देखिए, अगर, अगर कोई भी, अगर कोई भी, जैसे आपसे मैंने कहा कि यहां पर, अ, आपका जो है नेक्स्ट पॉइंट बनेगा पॉइंट नंबर फोर, पॉइंट नंबर 4 बेटा मैंने आपसे कहा कि एक वेलोसिटी है v one which is है 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और वो डायरेक्शन राइट साइड है एवरीवन, ध्यान से देखना। और दूसरी वेलोसिटी वो भी है we to और उसकी भी वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड है और वो भी कहां पर है, राइट साइड, वो भी कहां पर है बेटा, राइट साइड।
तो अब अगर मैंने आपसे पूछा कि बताइए v1 with respect to 2 क्या होगा, तो 1 को रोक, 2 के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं हम, तो 2 को रोकने के लिए जब स्पीड आपने पीछे की तरफ दी, 2 को रोकने के लिए जब आपने स्पीड पीछे की तरफ दी बेटा, तो उतनी ही आपने स्पीड इसमें से क्या कर दी, माइनस भी कर दी। और जब उतनी स्पीड आपने माइनस करी तो इस ये भी नेट वेलोसिटी जीरो हो गया और इसमें भी 10 में से 10 माइनस होकर जीरो हो गया। तो यदि दो पार्टिकल इक्वल स्पीड से सेम डायरेक्शन में जाते हैं, यदि दो पार्टिकल इक्वल स्पीड से सेम डायरेक्शन में जाते हैं तो उनके रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाती है बेटा, जीरो। सिमिलरली, सिमिलरली बेटा अगर मैं आपसे कहूं acceleration a one, acceleration a one is equals to a और है राइट साइड, एक्सेलरेशन ए टू वो भी है ए और वो भी है राइट साइड, तो यहां पर भी क्या होगा, ए रिलेटिव हो जाएगा जीरो। यही वो कारण है, यही वो कारण है जब आप देखते हैं बेटा नोट पॉइंट पर आते हैं बेटा, नोट पॉइंट पर आते हैं कि if one projectile, if one projectile is seen from other, is seen by other, अगर एक प्रोजेक्टाइल को दूसरे ने देखा तो, तो, अ, देन यहां पर लिखेंगे देन इट अपीयर, वो कैसा दिखेगा बेटा, it appear to move, it appear to move in a straight line बेटा कैसा मूव करेगा, स्ट्रेट लाइन में मूव करेगा। क्यों स्ट्रेट लाइन में मूव करेगा? क्योंकि आप प्रोजेक्टाइल मोशन की बात कर रहे हो, एक प्रोजेक्टाइल को दूसरे ने देखा, तो जब एक प्रोजेक्टाइल दूसरे को देखेगा तो ए रिलेटिव क्या हो जाएगा, जीरो। जब रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो होगा तो we relative क्या हो जाएगा बेटा, कांस्टेंट। और we relative जब कांस्टेंट होगा तो रिजल्टेंट पाथ कैसा होगा, स्ट्रेट पाथ होगा। बोलो यस और नो, रिजल्टेंट पाथ कैसा होगा बेटा, स्ट्रेट पाथ होगा। क्या यहां तक आप सब लोगों को बात समझ में आ गई? क्या यहां तक आप लोगों को सब लोगों को बात समझ में आ गई? इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम यहां पर बात करते हैं। और अच्छा एक बात बहुत गहरी और बताते हैं यहां पर, ध्यान से सुनिएगा। पॉइंट नंबर सिक्स पर आते हैं, पॉइंट नंबर सिक्स पर आते हैं। रेन मैन प्रॉब्लम्स के सवाल जब आते हैं तो इस अक्सर, अक्सर बच्चे परेशान होते हैं। रेन मैन प्रॉब्लम्स पर जब डिस्कस करते हैं तो क्या-क्या प्रॉब्लम आती है रेन मैन प्रॉब्लम में। तो वेलोसिटी ऑफ रेन को हमेशा, वेलोसिटी ऑफ रेन में हमेशा दो कंपोनेंट होंगे बेटा, एक होगा we x और एक होगा बेटा यहां पर वी वाई, ठीक है। और जो मेन का वेलोसिटी होगा उसमें कुछ भी हो सकता है। तो यहां पर आप हमेशा लिखोगे कि velocity of rain with respect to main जब बोला जाएगा तो रेन की वेलोसिटी में से मेन की वेलोसिटी को माइनस करेंगे, जिसके रेस्पेक्ट में बोलते हैं उसको माइनस कर देते हैं। अब ध्यान से सुनना, ट्रिक क्या बता रहा हूं, ट्रिक का वक्त आया है। किसका वक्त आया बेटा? ट्रिक का। तो ट्रिक यहां पर क्या कहती है, आ जाइए जरा। अगर मैंने आपसे कहा, अगर मैंने आपसे कहा, इसको नोट पॉइंट की तरह ट्रीट करेंगे, नोट पॉइंट है बेटा, ठीक है ना, तो नोट पॉइंट की तरह ट्रीट करते हैं, और वो ये कि अगर मेन इज क्लेमिंग दैट, ठीक है, if main Saying rain hitting him vertically, that means rain hitting him कैसी बेटा, vertically, that means that is horizontal, horizontal component of rain and main are same. ये बहुत गहरी बात है। जिस डायरेक्शन में वो क्लेम करेगा, जिस डायरेक्शन में वो क्या करेगा बेटा, क्लेम करेगा कि मुझे रेन ऐसे हिट कर रही है, हम बोलेंगे इसका मतलब उससे परपेंडिकुलर डायरेक्शन के कंपोनेंट बराबर होने चाहिए। जिसे rain is hitting him vertically तो हॉरिजॉन्टल के इक्वल हो गए। अब हम बोलेंगे rain is hitting him horizontally तो वर्टिकल कंपोनेंट्स इक्वल हो जाएँगे। एक सवाल से, एक एग्जांपल से समझा दूँ जल्दी से एवरीवन, क्लियर है, समझ आया सबको? म-, मजा भी आ रहा है कि नहीं ये बताइए जरा, मजा भी आ रहा है कि नहीं ये बताइए जरा जल्दी से, ठीक है। एक सवाल करते हैं। आपको सवाल में ये कहा गया है कि rain is, rain is falling at an angle of 30 degree, rain is falling at an angle of 30 degree, ठीक है, with speed 20 metre per second from vertical, and a man is moving, a man is moving on an inclined plane of inclination 30 degree parallel to this. यहां पर जो लड़का खड़ा है वो ऐसे यहां से नीचे उतर रहा है विथ सर्टेन वेलोसिटी, बेटा ऐसे बोलो यस और नो, ठीक है, ये वाली वेलोसिटी अपने को पता लगानी है। ये जो लड़का है ये क्या बोल रहा है, ये क्लेम कर रहा है, क्लेम कर रहा है, क्या क्लेम किया इसने कि रेन जो है, रेन हिट कर रही है, रेन हिटिंग मी, रेन क्या बोल रहा है बेटा, hitting me at, rain hitting me vertically, rain hitting me कैसा बेटा यहां पर, वर्टिकली। अच्छा भाई, इसको रेन कैसी हिट कर रही है, वर्टिकल, रेन वर्टिकल हिट कर रही है, इसका मतलब सुनो, इसको, इसको पानी ऐसे लग रहा है, ऐसे वर्टिकल, इसको पानी ऐसे लग रहा है, ये तभी संभव है जब इस लड़के के रेस्पेक्ट में हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कैंसिल आउट हो जाए। बोलो यस और नो एवरीवन। तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, मतलब वर्टिकल अगर बोला है तो वर्टिकल से परपेंडिकुलर क्या हुआ, हॉरिजॉन्टल। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कंपोनेंट अपने को बैलेंस करने हैं। तो रेन का एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा बेटा, वो कितना होगा, वो होगा 20 कॉस 30, और एक रेन का होगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बेटा, वो कितना होगा, तो उसको अपन बोलेंगे सर 20 साइन 30। एवरीवन अब यहां पर इस लड़के के भी दो कंपोनेंट होंगे, क्योंकि अगर ये 30 है, ये 90 है, तो ये वाला एंगल 60 होगा एवरीवन। तो इसका एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा ये वाला, जिसको अपन बोलेंगे सर ये हो जाएगा आपका v sin, क्या लिखेंगे बेटा, v sin 60, और एक होगा यहां पर वर्टिकल कंपोनेंट जिसको बोलेंगे बेटा यहां पर v cos 60। जो मैंने नोट पॉइंट लिखाया उस लॉजिक के हिसाब से, उस नोट पॉइंट के लॉजिक के हिसाब से अगर rain is hitting him vertically तो यहां पर क्या होना चाहिए, यहां पर होना चाहिए ये जो आपका 20 साइन, आ, क्या है बेटा 30 शुड इक्वल टू क्या होना चाहिए बेटा v sin 60। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? रेन अगर वर्टिकली हिट कर रही है तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इक्वेट कर दो, बस इतना सा लॉजिक है। तो यहां पर कितना हो जाएगा बेटा, दिस इज 20 इंटू में वन बाई टू, ये कितना हो जाएगा बेटा v, ये होगा root three divided by two, by two by two cancel, तो v का वैल्यू आ गया 20 डिवाइडेड बाय रूट थ्री। क्या ये सबको चमकता है? क्या ये सबको चमकता है? बहुत बढ़िया, खत्म सवाल, खत्म सवाल। एक नोट पॉइंट और, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल को ही अफेक्ट करती है, वर्टिकल के साथ उसका कोई लेना देना नहीं, और वर्टिकल वर्टिकल को अफेक्ट करती है, हॉरिजॉन्टल के साथ कोई लेना देना नहीं। राइट एवरीबॉडी। एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल से बता देते हैं आपको। जैसे रेन की वेलोसिटी है बेटा यहाँ पर 3 मीटर पर सेकेंड हॉरिजॉन्टल, और वर्टिकल डायरेक्शन में लड़के की वेलोसिटी है, यहाँ रेन की एक वेलोसिटी 4, लड़का is running at a speed of 3 metre per second. बेटा ये है यहां पर आपका मेन, ये है आपकी रेन। तो अगर लड़के को तुम कंसिडर रेस्ट करोगे ना, कंसिडर रेस्ट तुम किसको करोगे बेटा, लड़के को, तो वो रेन के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को अफेक्ट करेगा, और इसीलिए फाइनल आंसर में तुम्हें केवल और केवल 4 दिखेगा, वो भी नीचे की तरफ, और ये 4 को कोई फर्क नहीं पड़ा, दिस 4 रिमेन्स 4। इसीलिए मैंने कहा है, क्या कहा है कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल को अफेक्ट करते हैं, वर्टिकल को नहीं, और वर्टिकल वर्टिकल को अफेक्ट करते हैं, हॉरिजॉन्टल को नहीं। ये बात अगर आपने ध्यान रखी, नेक्स्ट लेवल पर बात हो जाएगी बेटा। यस और नो एवरीवन, क्लियर है? यहां तक समझ आया सबको? ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया। तो यही छोटी-छोटी बातें होती है जो डे 1 से अगर पढ़ रहे होते हैं तो फिर क्लिक कर जाता है, ठीक है ना। यही छोटी-छोटी बातें होती है जो डे 1 से अपने को पढ़नी होती है बेटा। आ जाइए जरा अगले, यहां पर हम बात करते हैं, जो भी हमारा पॉइंट नंबर चल रहा था 6 हो गया है, 6 हो गया है, पॉइंट नंबर 7 पर आते हैं बेटा। पॉइंट नंबर 7 पर आते हैं। पॉइंट नंबर 7 में हम बात करेंगे रिवर स्विमर प्रॉब्लम की। किसकी बात करेंगे बेटा? रिवर स्विमर प्रॉब्लम्स की। तो रिवर स्विमर प्रॉब्लम्स पर सवाल आते हैं, रिवर स्विमर प्रॉब्लम्स पर सवाल आते हैं। जल्दी से आ जाइए, फटाफट से आ जाइए। बहुत बढ़िया। एनएलएम के पहले ब्रेक दीजिएगा, नहीं बेटा ब्रेक ब्रेक नहीं, ब्रेक की अपेक्षाएं ना करें।
कांट टेल यू कितना प्रेशर फील हो रहा है यार मेरे ऊपर अभी खत्म करने का, ठीक है। तो तुम लोग ब्रेक ब्रेक चिल्लाए जा रहे हो, है ना, तुम लोग ब्रेक ब्रेक चिल्लाए जा रहे हो यार, पढ़ने के लिए आए हैं, पढ़ने के लिए बैठे हैं, बढ़िया रिवीजन हो रहा है, काहे जो है भाई इधर उधर करना है, बैठे रहो चुपचाप, बैठे रहो चुपचाप। हम कह रहे हैं तुमको, अगर बैठे रहे ना हमारे साथ आखिर तक तो मस्त रिवीजन भी हो गया और जहां जहां गलतियां होती वो पॉइंट भी समझ में आ गए। इसलिए धीरज धरो और आगे बढ़ो, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। रिवर स्विमर प्रॉब्लम, नदी जब जब बहेगी, नदी जब जब बहेगी खेला कर देगा, इसीलिए कहते हैं आग पानी, आग पानी के साथ जो है नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए यहां पर रिवर है भैया, river is flowing at speed U, इसमें यहां पर कोई पॉइंट है ए, यहां पर कोई पॉइंट है बेटा बी, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है डी। कोई बोट यहां पर होगी बहुत सुंदर सी, अगर वो बोट यहां पर वी वेलोसिटी से नीचे जा रही है तो टाइम कितना लगेगा टी ए से बी तक जाने में, तो जो वक्त लगेगा टी ए से बी तक जाने में वो होगा बेटा डी डिवाइडेड बाई कितना होगा बेटा, तो यहां पर ये वी को you support करेगा, ये वी क्या करेगा, वी नीचे जाना चाहता है ऐसे, तो इसको यू क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। ये इधर आना चाहता है, ये भी इधर आना चाहता है, तो they will support each other. तो यहां पर क्या होगा, यहां पर हो जाएगा बेटा ये u प्लस वी, चमका कि नहीं। लेकिन अगर यहीं से हमारा ये पार्टिकल अपोजिट, ये क्या कैसा मूव कर रहा है, ये डाउन स्ट्रीम मूव कर रहा है, कैसा मूव कर रहा है बेटा, डाउन स्ट्रीम। ये क्या मतलब होता है डाउन स्ट्रीम का, नदी के बहाव की दिशा में, है ना। यहां पर डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या था, नदी, है ना, अरे यदि लिख दिया मैंने नदी की जगह, नदी के फ्लो के साथ। डाउन स्ट्रीम का मतलब नदी के फ्लो के साथ, सुनना ध्यान से, डाउन स्ट्रीम का मतलब नदी के फ्लो के साथ, और अपस्ट्रीम का मतलब क्या होता है समझाते हैं, अभी आते हैं। तो भाई जब हम बात कर रहे हैं यहां पर किसका, टी बी से ए, मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में आने में, तो वो बेचारा ऐसे ना यूं तैर के जाना चाहेगा और नदी उसको यूं धक्का देगी ऐसे, वो बेचारा कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, वो कोशिश कर रही हूं, जिंदगी हो जाएगी अगर उसकी वेलोसिटी कम और नदी की वेलोसिटी ज्यादा है तो पहुंचेगा ही नहीं, वो पानी बहा के ले जाएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा बेटा टी बी ए को हम लिखेंगे डी डिवाइडेड बाय, और भाई लड़के की स्पीड है ज्यादा और नदी की स्पीड है कम, तभी तो पहुंच पाएगा। अगर मुझे इधर से इधर तैरना है और नदी का बहाव तेज हो तो वो तो बहा के ले जाएगा आगे। हम ज्यादा स्पीड से तैर रहे हैं तभी तो पानी को चीर कर, समस्याओं को हराकर और पहुंच जाएंगे सफलता के उस शिखर तक, मंजिल तक जहां हमें पहुंचना है। क्या कहते हो, यस और नो?
बहुत बढ़िया। तो हम क्या लिखेंगे बेटा यहां पर, T B A is equal to D divided by V minus U. तो ये क्या हो रहा है बेटा, ये अप स्ट्रीम मूव किया। ये कैसा मूव किया, अप स्ट्रीम। अप स्ट्रीम का मतलब क्या है, नदी के, नदी के फ्लो से अपोजिट, नदी के फ्लो से कैसा बेटा, ओपोजिट। बोलो यस और नो, नदी के फ्लो से ओपोजिट। आई बात समझ में? तो यदि u is equal to zero हो जाए, if, if u is equal to zero, तो बताइए टाइम कितना लगेगा पार्टिकल को A से B या B से A आने में, क्योंकि भाई अगर पानी बह ही नहीं रहा तो A से B जाओ या B से A आओ, एक ही बात है। तो ये टाइम कितना होगा, ये टाइम होगा t is equal to d divided by v। और दोस्तों जब हम थोड़ा कैलकुलेशन करेंगे तो हमको समझ आ जाएगा, इस टाइम को आप टी वन बोल दीजिए और इस टाइम को आप टी टू बोल दीजिए। We will write down one thing कि यहाँ से सॉल्व करने पर टी का value would be T one into T two और नीचे कितना आएगा आपका टी वन प्लस आएगा टी टू, ठीक है। सो रिमेंबर दिस फॉर्मूला, ठीक है, बहुत अच्छे से सारी बातें समझा के लिख दिया है, ठीक है। रिवर स्विमर प्रॉब्लम की पहली चीज़ आपको समझ में आ गई। रिवर स्विमर प्रॉब्लम की पहली चीज आपको समझ में आ गई दोस्तों, कहीं किसी को कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं। अगला बात करते हैं, ठीक है ना। यहां पर आता है next concept, very important river swimmer problem में पॉइंट ए बेटा। पॉइंट ए क्या आएगा यहां पर, मिनिमम ड्रिफ्ट, ठीक है ना। यहां पर क्या आता है बेटा, पॉइंट आता है मिनिमम ड्रिफ्ट की condition, minimum drift condition, minimum drift का कंडीशन और मिनिमम ड्रिफ्ट का कंडीशन कैसा होगा समझाते हैं जल्दी से। ये रहा हमारा नदी, ये रहा हमारा नदी। हम चाहते हैं ड्रिफ्ट कम से कम हो, उसके लिए आप ए से शुरू करके और सीधा बी पर पहुंचोगे तभी तो आपका ड्रिफ्ट मिनिमम होगा। ड्रिफ्ट का मतलब क्या है, हम चाहते हैं ए से बी पर पहुंचना, लेकिन हमको नदी धक्का दे के कहीं यहां पहुंचा दे, तो इसी को हम क्या कहेंगे बेटा, ड्रिफ्ट कहेंगे। इसी को हम क्या कहेंगे बेटा, ड्रिफ्ट। हमारी मर्जी कहीं और जाने की, हम पहुंच कहीं और गए, तो इसे क्या कहते हैं, ड्रिफ्ट कहते हैं। तो हमको अगर हम ऐसे जंप करेंगे तो ये नदी हमको इधर धक्का दे देगी इस डायरेक्शन में और हम कहीं यहां पहुंचेंगे। तो हमको कहां पहुंचना है उस बारे में बात करते हैं। हमको पहुंचना है अगर बी पर डायरेक्टली, तो हम तभी पहुंच सकते हैं जब यहां पर हम स्विम करेंगे यहां पर इस तरफ बेटा, ठीक है ना, एट सर्टेन एंगल थीटा। और एक बात और बता दें, बी पर पहुंचना तभी संभव हो पाएगा जब यू का वैल्यू we से कम होगा, ठीक है। यहां पर ए से बी डायरेक्टली पहुंचना तभी संभव हो सकता है बेटा। तो ये क्या होगा, ये आपका यू होगा और ये होगी आपकी रिजल्टेंट वेलोसिटी, और ये कितनी होगी बेटा, ये होगी under the root of Pythagoras theorem लगा दो, v square minus U square. Everyone, यहां पर रिवर की विड्थ कितनी है, डी के बराबर। रिवर की विड्थ कितनी है बेटा, डी के बराबर। तो क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, कैसे आगे बढ़ेंगे, आइए जरा बताते हैं।
तो यहाँ पर हमें सबसे पहले तो ट्रायंगल लॉ लगाना है कि भाई पार्टिकल को सीधा-सीधा अगर ऐसे चलते रहना है वो तभी संभव है जब यहाँ पर इसका v sin theta, इस, अ, स्विमर का v sin theta और इस रिवर का u एक दूसरे के बराबर हो जाए, तभी तो पार्टिकल इस लाइन पर रह पाएगा, अदरवाइज नहीं रह पाएगा। बोलो यस और नो। तो इसको रहने के लिए हमें बोलना पड़ेगा कि sir v sin theta should be equal to u। तो यहाँ से पता चल गया कि sin theta is equal to u divided by v। बोलो यस और नो, चमका कि नहीं एवरीवन? तो एक पॉइंट तो ये हो गया और दूसरा पॉइंट हो गया जो t चाहिए टाइम, वो हो जाएगा सर d डिवाइडेड बाय, दोनों ही बातें हैं, d डिवाइडेड बाय चाहो तो v cos theta से निकालो या चाहो तो d डिवाइडेड बाय आप निकालो इसको under the root of v square minus u square से। ये दोनों फॉर्मूलाज तभी वैलिड है जब यहाँ पर u की वैल्यू लेस देन क्या होगी बेटा v, अदरवाइज हम ये फॉर्मूलाज नहीं लगा सकते। तो अब कंडीशन ऐसी लेते हैं जिसमें u का वैल्यू होगा, कंडीशन ऐसी लेते हैं बेटा जिसमें u का वैल्यू होगा बड़ा किससे, v के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये हमारे पास u है, ये हमारे पास u है, यहाँ पर हमारे पास ये d है, और हमने देखा कि सर जो स्विमर है ना बेचारा, वो स्विमर है थोड़ा सा वेलोसिटी से जंप किया, छोटी सी वेलोसिटी के साथ, इसका एरो बहुत बड़ा है, इसका एरो बहुत बड़ा है, और ये छुटकू वेलोसिटी से जंप किया v वेलोसिटी से। अब इसके v sin थीटा के पास ताकत है ही नहीं, इसका जो v sin थीटा है बेटा, इसके v sin थीटा के पास ये कैपेसिटी है ही नहीं कि इस बड़े से u को बैलेंस कर सके। इसका मतलब ये होगा कि पार्टिकल यहाँ कहीं इस तरफ पहुंचेगा, बोलो यस और नो, पार्टिकल कहीं यहाँ पहुंचेगा, और जब यहाँ पहुंचेगा तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम ड्रिफ्ट कहेंगे। इसको हम क्या कहेंगे बेटा, इसको हम x कहेंगे और इस x को ही हम ड्रिफ्ट कहेंगे। और ये ड्रिफ्ट मिनिमम हमें करना है, ये ड्रिफ्ट हमें क्या करना है बेटा, मिनिमम करना है। अब एक बात जरा ध्यान से सुनिएगा, मतलब हमें यह समझ में आ गया कि particle will be going on this blue line, बोलो यस और नो, तभी तो वो यहाँ पहुँच रहा है। इसका मतलब ब्लू लाइन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में there should not be any velocity. तो अगर ये एंगल थीटा है, ये लाइन अगर हमने यहाँ पर ड्रॉ करी, ये एंगल थीटा है बेटा, ये एंगल अगर आपका थीटा है तो ये वाला एंगल आपका 90 माइनस थीटा हुआ कि नहीं हुआ, तो ये वाला एंगल भी आपका 90 माइनस थीटा हुआ कि नहीं हुआ, इक्वल एंड ऑपोजिट एंगल, तो this angle would be 90 minus theta. तो हमें ये कहना पड़ेगा कि सर यहाँ पर इस कंडीशन में v should be equal to u, और यहाँ पर लिखना पड़ेगा cos 90 minus theta. Am I right everybody?
तो लिखा जाएगा v is equal to u cos 90 minus theta would be sin theta, जिससे हमको पता चलेगा कि sin theta का value v divided by u होगा। याद रखने का एक तरीका बताते हैं, sin theta हमेशा, sin theta की वैल्यू हमेशा प्लस वन और माइनस वन के बीच में होती है बेटा। sin theta की वैल्यू हमेशा प्लस वन और माइनस वन के बीच में होती है। यहां पर तुम कंडीशन क्या ले रहे हो कि v छोटा है u बड़ा है, तो आपको देखना यहां पर क्या था, ये वो कंडीशन है जिसमें u छोटा है और v बड़ा है, तो छोटा ऊपर बड़ा नीचे, छोटा ऊपर बड़ा नीचे साइन थीटा में। यहां पर भी देखो छोटा ऊपर बड़ा नीचे साइन थीटा में, खत्म सवाल, यस और नो। अब ड्रिफ्ट कितना होगा, तो x is equal to, x is equal to ये हो जाएगा सर u में से हम v sin theta को माइनस करेंगे और इनटू में टाइम, और जानते हो टाइम कितना लगेगा, टाइम लगेगा रिवर को क्रॉस करने में d divided by v cos theta, और यहां पर आपको वही d divided by v cos theta into कर देना है। चमका कि नहीं सबको बताइए जल्दी से, ठीक है। नोट्स के लिए बेटा नीचे आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम के, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। वी विल, uh, जो है डेफिनेटली शेयर द नोट्स वहां पे बेटा, ठीक है ना, वहां पे नोट्स आपको शेयर कर देंगे, सारी चीजें शेयर हो जाएंगी। जल्दी से बताइए। तो यहाँ आपका जो है रिवर स्विमर, अब एक बस बचा है लास्ट एक टॉपिक जिसका नाम है कौन सा बेटा, तो मिनिमम टाइम यहाँ पर जो है, आ, कितना लगेगा टू क्रॉस द रिवर, ठीक है, मिनिमम टाइम। अभी मिनिमम ड्रिफ्ट का सवाल किया, यहां पर सेकंड आता है बेटा मिनिमम टाइम का, ठीक है ना। तो मिनिमम टाइम, मिनिमम, मिनिमम क्या बोलेंगे बेटा, time to cross, minimum time to cross river, is that clear? Minimum time to cross river. नदी है हमारे पास, है ना, कहते कहाँ है नदी आपके पास? अरे भाई लेके बैठे हैं हम, ठीक है, नदी लेके बैठे हैं हम। नदी को अगर मिनिमम समय में क्रॉस करना है तो फ्लो की मदद लेंगे, पानी के बहाव के साथ होशियारी नहीं करेंगे। तो क्या करेंगे भाई, हम बोलेंगे हम ए पर रहेंगे खड़े, बी पर जाने की कोशिश नहीं करेंगे, हम सीधा सीधा जंप कर जाएंगे ऐसे। जब हम वी से ऐसे जंप करेंगे, पानी हमको कहीं इधर धक्का देगा, पानी हमको कहीं इधर धक्का देगा, हमारी रिजल्टेंट वेलोसिटी कहीं इधर बनेगी और हम चुपचाप नदी को क्रॉस कर लेंगे मिनिमम, मिनिमम टाइम में। बोलो यस और नो। तो यहां पर जो मिनिमम टाइम लगेगा बेटा रिवर को क्रॉस करने में, उसकी वैल्यू आ जाएगी d डिवाइडेड बाय कितना v, और उस चक्कर में जो ड्रिफ्ट है ना तुम्हारा वो मैक्सिमम हो जाएगा, ड्रिफ्ट तुम्हारा मैक्सिमम हो जाएगा, और उस ड्रिफ्ट की वैल्यू होगी यहां पर कितना, ये u धक्का दे रहा है कितने टाइम तक, जितनी देर में हम नदी को क्रॉस करेंगे उतनी देर में ये u हमको धक्का भी देगा, तो u इंटू में t, और ये हो जाएगा सर यहां पर क्या, ये हो जाएगा यहां पर आपका u और t की जगह पर आपको लिखना पड़ेगा d डिवाइडेड बाई v। बोलो यस और नो, समझ आया?
Class और कितनी देर तक चलेगी और नेक्स्ट Class कब होगा? Class uh, मुझे लगता है एक बजे मैं टारगेट लेके चल रहा था, लेकिन बारह बज गई है। अगले अगले एक घंटे में laws of motion, circular motion, work energy, power और rotation, collision, centre of mass, ये सब तो होने से रहे। तो Class चलनी चाहिए दो बजे तक। वो मेरे एक्सपेक्टेशन में भी था, क्योंकि देखिए मैं भी पहली बार लिखकर पूरी physics जो है रिवाइज करवा रहा हूं, तो समय का अंदाजा तो मुझे भी नहीं लग रहा कि भाई कैसे जो है कहां तक खत्म होने वाला है। बट येस, मैं शिद्दत के साथ सारी चीजें करा रहा हूं। मैं बस एक बात जानता हूं, I am putting up my entire efforts बेटा, ठीक है ना। कुछ कुछ चीजें, कुछ कुछ केसेस जो हमारे नीट के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, ठीक है, उनकी आवश्यकता भी नहीं है, वो हम यहां पर एन टाइप में बना भी नहीं रहे हैं, ठीक है। यस, तो ड्यूरेशन चाहे जो हो, आज physics का एनसीईआरटी का पार्ट वन बेहतरीन कंप्लीट होगा, ठीक है। नवरात्र का वक्त चल रहा है, ईद उल फितर का वक्त है, ठीक है। मैं उपवास में बैठा हूं, बावजूद उसके देखिए पूरी इंटेंसिटी, जोश, जुनून और पूरी एनर्जी के साथ आपसे चर्चा कर रहा हूं। आप भी उस एनर्जी के साथ बने रहिए, ठीक है। एमसीक्यू कौन से डेट्स पर होंगे? चारों लेक्चर खत्म करने के बाद में सीधा एमसीक्यू पर आएंगे बेटा, ठीक है। चलिए आ जाइए अगले पर बात करें बेटा। नेक्स्ट चैप्टर की शुरुआत होती है जिसे हम कहते हैं laws of motion. Next chapter की शुरुआत होती है जिसका नाम है बेटा लॉज ऑफ मोशन। अब ये छोटा चैप्टर है, जल्दी खत्म हो जाएगा। लॉज ऑफ मोशन, इसमें ना फॉर्मूला लिखेंगे फटाक से और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Laws of motion, laws of motion. तो किसी भी ऑब्जेक्ट और बॉडी का सबसे पहले तो यहां पर क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट और बॉडी का होता है कि स्टेट ऑफ द बॉडी, ठीक है ना। क्या होता है बेटा, किसी भी ऑब्जेक्ट और बॉडी का क्या होता है कि स्टेट होता है। तो स्टेट ऑफ बॉडी को समझते पहले। तो जैसे हम अभी हमारी जगह पर बैठे हैं तो हम अपने आप को क्या कहेंगे, रेस्ट में हैं। और हम अभी अगर उठ के चल दें तो हम अपने आप को क्या कहेंगे कि भाई हम तो जो है उठे और चल दिए, तो हम मोशन में आ जाएंगे। तो स्टेट ऑफ द बॉडी में दो बातें यहां पर जो है हम बात करेंगे। एक हमको मतलब है स्टेट ऑफ रेस्ट से और दूसरा हमको मतलब है यहां पर यूनिफॉर्म मोशन से, ठीक है। दूसरा हमको यहां पर मतलब है किससे बेटा, यूनिफॉर्म मोशन से। तो हमारे न्यूटन भाई ने लॉ ऑफ इनर्शिया दिया, जिसे हम बोलेंगे फर्स्ट लॉ, जिसे हम क्या बोलेंगे बेटा, फर्स्ट लॉ ऑफ यहां पर न्यूटन, न्यूटन का first law, first law of Newton या न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ, ठीक है ना। न्यूटन्स का पहला नियम जिसे हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं बेटा, लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। और लॉ ऑफ इनर्शिया क्या कहता है, लॉ ऑफ इनर्शिया क्या कहता है बच्चों? लॉ ऑफ इनर्शिया कहता है कि यदि कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे रहेगा और मोशन में है तो मोशन में रहेगा जब तक कि उस पे कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। बोलो यस और नो। जब तक लताड़ा ना जाए पढ़ाई ना हो पाएगी, जब तक डांटा ना जाए तब तक पढ़ाई ना हो पाएगी, क्योंकि बॉडी बहुत मस्त स्टेट ऑफ एंजॉय में है। तो स्टेट ऑफ एंजॉयमेंट को स्टेट ऑफ स्टडी में लाना है, मार साहब को डंडा लेके पीछे पड़ना पड़ेगा। ए रब उठो पढ़ो।
बाह्य बल, external force is needed. Mummy papa को चिल्लाना पड़ेगा, उठ सुबह हो गई, कितनी देर और सोएगा, जब देखो तब बस, है ना। तो स्टेट ऑफ एंजॉय से स्टेट ऑफ रेस्ट, किसी दुनिया में कोई भी स्टेट जब बदलनी होती है इनर्शिया काम आ जाता है बेटा, ठीक है। इनर्शिया क्या चीज होती है? किसी भी चीज को बदलने जाओगे तो वो रोकेगा, और इनर्शिया इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है बेटा। इनर्शिया क्या होती है? इनर्शिया होती है इनहेरेंट प्रॉपर्टी, मतलब ये मास के साथ पाई जाती है। ये किसके साथ पाई जाती है? मास के साथ पाई जाती है। जहां जहां मास होगा वहां वहां इनर्शिया होगा, जहां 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 मास वहां वहां इनर्शिया, जहां जहां मास वहां वहां इनर्शिया। बोलो यस और नो। अब देखो तुम्हें समझाते हैं दूसरी चीज भाई, अगर नेट फोर्स जीरो है स्टेट बदलेगा नहीं, नेट फोर्स अगर जीरो है तो स्टेट बदलेगा नहीं। तो अब आपको यहां पर समझाते हैं, जैसे हमने टेबल के ऊपर हमने एक ब्लॉक रखा, टेबल के ऊपर हमने एक ब्लॉक रखा और आपसे पूछा बताइए इस ब्लॉक के ऊपर लगने वाला नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा। तो सबसे पहले आपको बनाना पड़ेगा इसका फ्री बॉडी डायग्राम। अब ये क्या होता है सर फ्री बॉडी डायग्राम? बहुत ही सिंपल है। फ्री बॉडी डायग्राम का मतलब होता है एक ऐसा सिचुएशन जहां पे आप ऑब्जेक्ट को, जिस ऑब्जेक्ट का फ्री बॉडी डायग्राम किसका बनाना है, आपको बनाना है भाई एम का, तो एम को आप बाहर निकालो और एम के एम पर लगने वाले सभी फोर्सेस लिखो। तो एक तो लग रहा है सेल्फ वेट एम जी नीचे और दूसरा लग रहा है नॉर्मल रिएक्शन ऊपर। तो आप यहां पर लिखोगे normal reaction N is equal to क्या हो गया, एम जी। बोलो यस और नो, चमका कि नहीं चमका सबको? ऐसे सोचना होता है। आइए जरा, ऐसे फ्री बॉडी डायग्राम कहते हैं। तो स्टेट ऑफ क्या था? स्टेट ऑफ रेस्ट था भाई, जितना फोर्स नीचे लग रहा है उतना फोर्स ऊपर लग रहा है, स्टेट ऑफ रेस्ट है, बदल ही नहीं रहा। अब अगर इसको चेंज करना है, जैसे ये ग्लास है, ये ग्लास हमारा टेबल पे रखा है तो स्टेट ऑफ रेस्ट में है, जितना फोर्स नीचे उतना फोर्स ऊपर, स्टेट ऑफ रेस्ट है। बदलने के लिए बाह्य बल लगाना पड़ेगा, उठाना पड़ेगा, और फिर वाह, इतना आसान होता है भाई physics. हाँ इतना आसान होता है, ठीक है। आइए जरा अगला, अगला एक सवाल और कराते हैं आपको, जिससे आपको थोड़ा सा फ्री बॉडी डायग्राम का जो है, अ, अरेंजमेंट समझ में आएगा। अब आपसे कह दिए कि देखो एक रस्सी को हम लटका के रखें, एक रस्सी को हम लटका के रखें, और रस्सी को जो लटकाए तो लटकाए कैसे भैया, यहाँ पर ऐसे। रस्सी कैसी थी, आइडियल थी। रस्सी कैसी थी बेटा, आइडियल थी। और आइडियल रस्सी में हमने यहाँ पर ब्लॉक लगा दिया। कितना ब्लॉक लगा दिया, तो 10 न्यूटन का ब्लॉक लगा दिया। आपसे पूछा है बताइए इस रस्सी के अंदर टेंशन कितना होगा। क्या करेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। क्या करेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। इस 10 न्यूटन का जैसे ही आपने फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, ये 10 न्यूटन नीचे लगता पाया और इसको बैलेंस करने के लिए टेंशन टी ऊपर लगा। सिंस ये कहीं जा नहीं, ये लटका हुआ है ना भाई, लटका हुआ है, कहीं जा रहा है क्या? कहीं नहीं जा रहा है। तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे कि यहां पर जो टेंशन का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा? टेन न्यूटन के बराबर। चमक गया कि नहीं चमका एवरीवन? बहुत बढ़िया, ठीक है। एक एग्जाम्पल और देखो, लॉज ऑफ मोशन में ना कॉन्सेप्ट कम है, सवाल ज़्यादा कराने पड़ेंगे, तब जाकर तुम्हें सारी चीज़ें ध्यान रहेंगी, ठीक है ना। इसमें कोई ऐसी ज़्यादा थ्योरेटिकल बातें नहीं है, जो है सो बस यही सब है, ठीक है। एक हम रस्सी लिए भैया, एक हम क्या लिए भैया, रस्सी लिए, रस्सी लिए आइडियल, जिसमें यहाँ पर एक ब्लॉक लटकाए पाँच केजी का, फिर एक रस्सी आइडियल लिए, उसके नीचे हम ब्लॉक लटका दिए कितना है, टू केजी का, फिर एक रस्सी हम लिए जिसके नीचे हम ब्लॉक लगा दिए वन केजी का। एवरीवन, ये भी किस में है, केजी में, ये भी किस में, केजी में, ये भी किस में बेटा, केजी में। क्या पूछ लिए बताइए, यहाँ पर टेंशन कितना है टी वन, यहाँ पर टेंशन है अगर आपका टी टू, यहाँ पर अगर आपका टेंशन कितना है बेटा, यहाँ पर अगर आपका टेंशन है टी थ्री। आई बात समझ में? कम ऑन एवरीवन। तो तुम कहोगे कि सर यहां पर चूंकि पूरा का पूरा सिस्टम रेस्ट पे है, तो जो वन केजी जितना नीचे लग रहा है उतना ही ये टी वन लगना चाहिए, तभी तो ये रेस्ट में रह पाएगा ना, अदरवाइज तो ऊपर नीचे हो सकता है। तो हम देखें कि टी वन का वैल्यू तो कितना हो जाएगा वन इंटू टेन यानी कि टेन न्यूटन, लेकिन टी टू, टी टू को, टी टू को ये वन केजी भी सपोर्ट करना पड़ेगा और टी टू को ये टू केजी भी सपोर्ट करना पड़ेगा, तो all in all three KG support करना पड़ेगा। तो टी टू का वैल्यू कितना आएगा, टी टू का वैल्यू आएगा सर थ्री इंटू टेन यानी कि कितना बेटा थर्टी न्यूटन। बोलो चमका कि नहीं एवरीवन? बहुत बढ़िया। अब जब यहां पर इस रस्सी नंबर थ्री की बात हुई, रस्सी नंबर थ्री को five two plus one आठ के जी सपोर्ट करना पड़ेगा, इसलिए यहां पर क्या आएगा बेटा एट इंटू में टेन, आंसर कितना आ गया एटीन न्यूटन। चमका कि नहीं चमका? बोलो यस और नो एवरीवन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखो सवाल आया, आया रे आया, सवाल आया। सवाल ने आके ये कहा कि बहुत हुआ, बहुत हुआ रस्सी कैसी, बहुत हुई रस्सी कैसी लेना बेटा, बहुत हुआ रस्सी को वेटलेस लेना। अब हमने रस्सी वेट वाली ले ली, रस्सी हमने वेट वाली ले ली, इसका टोटल मास एम है, डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर लेंथ एल है। आपसे पूछा है बताइए यहां से, यहां से एक्स डिस्टेंस पर, यहां से एक्स डिस्टेंस पर जो पॉइंट पी है वहां पर टेंशन टीपी कितना होगा। अच्छा एक बात बताओ यार, एक बात बताओ, जैसे तुम यहां पे ये रस्सी आइडियल थी तो तुम टेंशन कैसे निकाले कि सर उसको कितना वेट सपोर्ट करना पड़ रहा उतना टेंशन होगा। वैसे ही जब तुम पॉइंट पी पर टेंशन निकालोगे तो जितना मास पी के नीचे होगा उतना सपोर्ट करना पड़ेगा, सीधी सी बात है, जितना मास पी के नीचे होगा उतना सपोर्ट करना पड़ेगा। एम आई राइट एवरीवन? बहुत बढ़िया। तो यहां पे कितना वेट होगा पता है तुम्हें? तो तुम्हें मालूम है सर कि इसका वेट हम निकाल सकते हैं, इसका वेट होगा एम एक्स, जिसकी वैल्यू होगी भाई टोटल मास तो एम बाई एल था, है ना, और इसमें आप एक्स का इंटू कर दो, भाई टोटल मास अगर एल लेंथ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है तो एक्स लेंथ पे कितना मास डिस्ट्रीब्यूट होगा, उसको हमने एम एक्स बोल दिया। उसके बाद क्या किया, उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसका इसमें इनटू, इसका इसमें इनटू, और आसानी से आंसर आ जाएगा एम एक्स का, आ गया। तो यहां कितना टेंशन सपोर्ट करेगा बेटा, तो टेंशन टीपी का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा आपका एम एक्स इंटू में जी के बराबर, क्योंकि सिस्टम रेस्ट पे है। तो टेंशन टीपी का वैल्यू क्या आएगा, टेंशन टीपी का वैल्यू आ जाएगा एम बाई एल इंटू में एक्स इंटू में जी। बोलो यस और नो। इसीलिए तो बेटा, इसीलिए तो हम कहेंगे कि अगर x हमारा ज़ीरो तो टेंशन हमारा ज़ीरो, और इसीलिए तो हम कहेंगे कि अगर x L हुआ तो टेंशन हमारा mg, यानी कि यहाँ अगर आ गए तो टोटल रस्सी के वजन के बराबर टेंशन फील होगा। इसीलिए जब तुम अपने आप को कभी किसी खंबे पे ऐसे लटकाते हो तो तुम्हारे हाथों में सबसे ज्यादा खिंचाव महसूस होता है, सबसे हाथ, सबसे ज्यादा तुम्हारे हाथों में खिंचाव महसूस होता है। Am I right everyone? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए अब एक और बढ़िया जो है यहां पर अगर बात हो गई तो सेकंड उसमें आ जाते हैं। तो फ्री बॉडी डायग्राम समझ में आ गया, फ्री बॉडी डायग्राम के साथ में लॉज ऑफ इनर्शिया समझ में आ गया। तीन तरह के इनर्शिया होते हैं बेटा, inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction. कोई बॉडी अपने आप को रेस्ट से मोशन में नहीं लाएगी, कोई बॉडी अपने आप को यूनिफॉर्म मोशन से रेस्ट में नहीं लाएगी, कोई बॉडी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चलते चलते अपने आप डायरेक्शन नहीं बदलेगी। आई बात समझ में एवरीवन? इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ सब लोगों को? बहुत बढ़िया, आ जाइए, आ जाइए, जल्दी से आ जाइए। नेक्स्ट हम यहां पर बात करते हैं बेटा, पॉइंट नंबर हमारा कौन सा चल रहा था, थ्री हो गया। पॉइंट नंबर फोर पर आते हैं। पॉइंट नंबर फोर कहता है न्यूटन का सेकंड लॉ। लेकिन न्यूटन के सेकंड लॉ पर आने से पहले हमको पढ़ना पड़ेगा मोमेंटम। क्या पढ़ना पड़ेगा बेटा? मोमेंटम। और क्या होता है मोमेंटम? मोमेंटम को अपन बोलते हैं पी, और मोमेंटम होता है mass of any body into में होता है बेटा वेलोसिटी, मास इनटू वेलोसिटी। कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट का मास और उसमें उस वेलोसिटी को इनटू कर दो तो मोमेंटम बन जाता है। मोमेंटम क्या बताता है बेटा? Rate of measure of inertia. ये मेजर ऑफ इनर्शिया है बेटा, क्योंकि जितना ज्यादा मोमेंटम होगा उतना ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा किसी भी ऑब्जेक्ट और बॉडी को रेस्ट में लाने के लिए, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट और बॉडी को रेस्ट में लाने के लिए जितना ज्यादा उसका मोमेंटम होगा उतना ज्यादा एफर्ट आपको लगाना पड़ेगा। तो मोमेंटम क्लियर हो गया, क्या चीज होती है बेटा? बहुत बढ़िया। मोमेंटम अगर क्लियर हो गया तो यहां से हम आगे बढ़ जाते हैं, मास इनटू में वेलोसिटी। तो फिफ्थ पॉइंट यहां पर क्या आता है, न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन। वो बोलता है कि external force is equals to rate of change of linear momentum होगा, rate of change of linear momentum होगा, जिसमें जब आप मोमेंटम की जगह पर वैल्यू लिखोगे बेटा तो पी की जगह पर क्या लिखना पड़ेगा, मास इनटू में वेलोसिटी। यहां पर यहां पर दो केसेस बनते हैं। पहला जिसमें हम मास को कांस्टेंट कंसीडर कर रहे हैं तो उस कंडीशन में जो आपका एफ एक्सटर्नल है वो हो जाएगा मास एम इंटू में ये होगा बेटा आपका dv divided by dt, और इसी को हम यहाँ पर क्या बोलते हैं बेटा, F is equals to मास इनटू में acceleration, father is equal to mother, ये रिलेशन बन जाता है और ये बहुत ज़्यादा काम आता है न्यूमेरिकल सॉल्व करने में। क्या ये ध्यान है आप लोगों को एवरीवन, है ना? हाँ, कौन सा वाला पोर्शन? देखो बेटा सुनो मेरी बात, मैं बस फॉर्मूला लिख के रिवाइज करा रहा हूँ, समझने समझाने वाला जो, अ, वक्त था ना, थोड़ा स्लो समझाइए। हाँ ठीक है, थोड़ा स्लो कर देते हैं। देखो अब वही बात हो ना, तुमने कहा फास्ट करो सर, टाइम टाइम थोड़ा सा टाइम टाइम फास्ट किया गड़बड़ हो जाता है, इसलिए आराम से चलते रहते हैं जो चल रहा है, ठीक है ना। अगर m कांस्टेंट नहीं हुआ बेटा, अगर m क्या नहीं हुआ, m तुम्हारा कांस्टेंट नहीं हुआ, जैसे आप एक पानी की बाल्टी लेके चलो और उसमें छेद कर दो तो तुम आगे आगे चल रहे हो और पानी पीछे की तरफ गिरता चला जाएगा। जैसे रॉकेट प्रपल्शन, रॉकेट ऊपर हवा में उड़ रहा है, गैसेस नीचे की तरफ रिलीज हो रही है। तो मास कांस्टेंट कब नहीं होगा? मास कांस्टेंट नहीं होने की कंडीशन होती है रॉकेट प्रपल्शन। मास के कांस्टेंट नहीं होने का क-, शर्त क्या होता है बेटा? रॉकेट प्रपल्शन। यहाँ पर मासेस, अ, गैसेस जो है बाहर निकल रही है धुएँ के फॉर्म में D M by D T से, जिससे ये रॉकेट आपका ऊपर की तरफ जा रहा है, क्योंकि इसको लग रहा है एक फोर्स जिसका नाम है थ्रस्ट फोर्स। क्यों आया, कैसे आया, समझाते हैं। तो यहाँ पर जब आप एफ की बात करेंगे, मास अगर कांस्टेंट नहीं है तो लिखना पड़ेगा एम इंटू में D V by D T, तो first function as it is differentiation of second, फिर लिखना पड़ेगा प्लस सेकेंड और लिखना पड़ेगा डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट यानी कि D M by D T. अब बेटा अगर v तुम्हारा कांस्टेंट हो तो उस कंडीशन में dv divided by dt तुम्हारा क्या हो जाएगा, जीरो, और उस वजह से यहाँ पर F थ्रस्ट की वैल्यू बनेगी v इंटू में कितना बेटा यहाँ पर dm डिवाइडेड बाई क्या होगा, dt होगा। बोलो यस और नो एवरीवन। तो जिस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में गैसेस निकल रही होती है, यहाँ पर अगर ये we relative है, जिस डायरेक्शन में ये गैस आपकी बाहर निकल रही है उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में थ्रस्ट होता है, इसीलिए यहाँ पर ये माइनस साइन होता है, इसीलिए यहाँ पर क्या होता है बेटा, ये माइनस का साइन होता है। बोलो यस और नो एवरीवन, क्या यहाँ तक सबको समझ में आया? बेटा जी इन चैप्टर्स के क्वेश्चंस भी होंगे, इन सभी कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चंस होंगे। मैं पूरी एनसीईआरटी जिस तरह से आपको कराने वाला हूं, just trust me and do the, uh, lectures जैसे जैसे मैं करवा रहा हूं, ठीक है। अंडरस्टूड एवरीवन? यहां तक सबको समझ में आ गया? यहां तक क्लियर है? चलिए आइए जरा, तो हमें थ्रस्ट भी कैलकुलेट करना आ गया, हमें यह भी पता चल गया कि कैसे सोचना होता है। नाउ यहाँ पर क्या होता है बेटा, नेक्स्ट जो भी आपका पॉइंट है, पॉइंट नंबर फाइव के बाद पॉइंट नंबर सिक्स बनाते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स में sometimes you will be having a question जिसमें यहाँ पर एक आपके पास वॉल होगी और वॉल से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, वॉल से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में किसी पर्टिकुलर यहाँ पर डायरेक्शन से एक बॉल आएगी और वो यहाँ से आके टकरा के और उसी एंगल पे वापस चली जाएगी बेटा, ठीक है। आके टकरा के क्या करेगी, एंगल थीटा पर वो बॉल आ रही है, एंगल थीटा पर वो बॉल आ रही है किसी वेलोसिटी you से, और टकराने के बाद में वो बॉल उसी वेलोसिटी से उसी एंगल थीटा पर वापस लौट रही है। तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि कितना जो है फोर्स यहाँ पर एग्जर्ट होगा, कितना फोर्स इस वॉल पर एग्जर्ट होगा बिकॉज ऑफ दिस बॉल। तो बेटा जाते वक्त इसका क्या था, मोमेंटम था u cos theta, आते वक्त मोमेंटम क्या था बेटा, यहां पर u cos theta. तो यहां जो फोर्स हमें निकालना होगा उसे हम बोलते हैं change in momentum divided by total time taken. यहां जो चेंज होगा बेटा that would be two M U cos of theta and divided by क्या हो जाएगा सर, डेल्टा टी हो जाएगा। क्या ये लॉजिक सबको समझ आया everyone? Two M U delta theta divided by this. तो ये बात समझ में आ गई। इसी तरह का एक सवाल, एक कॉन्सेप्ट होता है जिसमें हम क्या करते हैं बेटा, यहां पर हमारे पास एक डिस्क होती है, यहां पर क्या होती है हमारे पास एक डिस्क होती है। एवरीवन ध्यान से सुनिएगा, क्या होती है बच्चों, यहां पर हमारे पास एक डिस्क होती है और इस डिस्क पे नीचे से हम क्या करते हैं, नीचे से हम बहुत सारी बुलेट्स को फायर करते हैं, बहुत सारी बुलेट्स यहां से हम फायर करते हैं और ये बुलेट्स जब यहां पर जाती है ऐसे दर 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 उस जाती है, टकरा के वापस आ रही, टकरा के वापस आ रही है। तो गई और टकरा के वापस आई, जिससे ये आपका जो है ना, ये इसका जो सेल्फ वेट है एमजी, इसका जो सेल्फ वेट है एमजी, उसकी वजह से ये डिस्क नीचे गिरना चाहिए था, लेकिन नीचे नहीं गिरेगा, ये वहीं रह जाएगा। अच्छा, ये कैपिटल एम लिया बेटा अपन ने, ये बुलेट का मास स्मॉल एम है, ये बुलेट का मास स्मॉल एम है, ये बुलेट का मास स्मॉल एम है। तो हम क्या करेंगे यहां पर उसको समझा देते हैं आपको, सो that आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि कैसे सोचना होता है, ठीक है। अब एक बुलेट का यहां पर change in momentum delta P four, यहां पर फोर वन बुलेट बेटा, ठीक है ना, change in momentum for one bullet और पार्टिकल, ठीक है। तो वो कितना होगा, वो होगा यहां पर equal to two M U. अगर ये यू से जा रहा है तो कितना होगा बेटा, टू एम यू होगा। क्यों? क्योंकि टकरा के वापस नीचे आ रहा है। दो बातें हो सकती, टकरा के एब्जॉर्ब हो सकता है और टकरा के नीचे भी आ सकता है, ठीक है। टकरा के नीचे भी आएगा और टकरा के वहीं एब्जॉर्ब हो सकता है। अच्छा, एक बच्ची ने कहा अभी कि सर यहां पर आपने साइन थीटा क्यों नहीं लिया? बेटा कॉस थीटा जाते वक्त ऐसा था, आते वक्त ऐसा था, तो कॉस की डायरेक्शन चेंज हो रही है, लेकिन देखो साइन की डायरेक्शन पहले भी नीचे है और साइन की डायरेक्शन अब भी नीचे है, इसलिए चेंज में साइन कंपोनेंट जीरो हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर बच्चों अगर टोटल चेंज इन मोमेंटम, तो ऐसे कितने नंबर ऑफ बुलेट्स हैं, तो हम बोलेंगे ऐसे एन बुलेट्स हैं। कितने बुलेट्स हैं बेटा, ऐसे एन बुलेट्स हैं। तो टोटल चेंज इन मोमेंटम आप यहां पर लिखोगे, टोटल जो होगा बेटा change in momentum would be equals to two M U और साथ में एन मल्टीप्लाई करना पड़ेगा because of number of bullets. Got the point everyone?
अब यहाँ पर आप बोलोगे कि जो फोर्स होगा एवरेज वो किसके बराबर होना चाहिए, सेल्फ वेट mg के बराबर होना चाहिए। और फोर्स क्या होगा बेटा, change in momentum divided by total time taken divided by यहाँ पर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा mg। तो ये होगा टू स्मॉल एम यू, ये होगा आपका n number of bullets divided by यहाँ पर क्या होगा टोटल टाइम, और ये क्या हो जाएगा बेटा आपका mg। बोलो यस और no. Total number of bullet को एक काम करते हैं, कैपिटल एन लिखते हैं, कैपिटल एन लिखते हैं सो that थोड़ा सा आपको ना अच्छे से कोरिलेट कराते हैं। देखिए जरा यहाँ पर ये कैपिटल एन है, ये कैपिटल एन है, तो यहाँ पर भी कैपिटल एन है। कैपिटल एन बाई टी को हम बोलेंगे number of bullets fired per second, ठीक है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर टू एम यू और ये हो जाएगा स्मॉल एन और is equals to capital M G. तो यहाँ से हम जो चाहे वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, बोलो यस और नो। जिसमें स्मॉल एन यहाँ पर क्या है, स्मॉल एन का वैल्यू है number of bullets fired per second या पर यूनिट टाइम। क्लियर है एवरीवन? बहुत बढ़िया, यहां तक समझ आया सबको? यस सर, कैंसिल हो जाता है कौन सा वाला कंपोनेंट, साइन थीटा वाला कंपोनेंट। मस्त, यहां तक तो क्लियर हो गया। अब अगर इतनी बातें समझ में आ गई बेटा कि हमने यहाँ पर वेरिएबल सिस्टम भी देख लिया, हमने यहाँ पर F equals to M A भी देख लिया, हमने यहाँ पर टोटल चेंज इन मोमेंटम की कहानी भी बात कर ली। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्या होता है, जब when you are talking about six seventh वाला बात आएगा, सेवेंथ वाला बेटा, when you are talking about, ठीक है, तो आपने देखा कि sir F is equals to क्या है आपके पास में, F is equals to D P divided by यहाँ पर हो गया बेटा D T, F is equals to D P divided by D T. यदि किसी सिस्टम पर लगने वाला ये एफ एक्सटर्नल आपका क्या हो जाए, जीरो हो जाए, मतलब हम बोलेंगे कि सर हमारा D P divided by D T क्या हो जाएगा, जीरो। और अगर हमारा dp divided by dt zero हो गया तो टाइम तो जीरो हो नहीं सकता, तो जीरो कौन होगा बेटा, dp जीरो होगा। और dp के जीरो होने का मतलब है चेंज इन मोमेंटम का जीरो होना, और चेंज इन मोमेंटम के जीरो होने का मतलब है सर इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम का इक्वल होना। इसी को हम मोमेंटम कंजर्वेशन कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं बेटा, इसी को हम कहते हैं मोमेंटम, मोमेंटम कंजर्वेशन। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? This is what we called momentum conservation, this is what we called momentum conservation. ठीक, क्लियर हो गया। तो P initial is equals to P final और मोमेंटम कंजर्वेशन पर बेस्ड काफी सारे सवाल आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा ऐसे देखते हैं जरा। अगर हम इसको ऐसे लिख लें, इफ यहां पर मैंने लिख दिया बेटा dp is equals to, यहां पर आपने क्या लिखा, ये हो जाएगा F और इसके साथ क्या हो जाएगा dt। तो यहां पर जब आप इसको टोटल चेंज बनाएंगे तो चेंज इन मोमेंटम, ये इंटीग्रल में क्या बनेगा बेटा F dt। अगर ये लार्ज फोर्स है, अगर ये क्या है बेटा यहां पर आपका लार्ज फोर्स हो गया, लार्ज फोर्स हो गया, और ये dt क्या हो गया, स्मॉल टाइम हो गया, ये क्या हो गया बेटा आपका स्मॉल टाइम हो गया। तो large force for a small time, Large force for a small time. कभी कभी हम कुछ गलती कर देते हैं ना, कभी कभी कुछ हम गलती कर देते हैं, गलती कर देते हैं तो क्या होता है, पिताजी बुलाते हैं आ इधर और ये देखो, तो ये क्या हुआ, large force for a very short interval of time, छट से जैसे पड़ती, भाई साहब तुरंत समझ में आता है कि कुछ तो हम गड़बड़ कर चुके हैं, राइट, ठीक है। तो यहां पर इसे क्या कहते हैं बेटा, इसे हम इंपल्स कहते हैं। ये जो पूरी कहानी जिसे तुम देख रहे हो, दिस कहानी is what we call sir, इसी को हम इंपल्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, इंपल्स कहते हैं। तो change in momentum, impulse represented by J, और वो होता है बेटा किसके बराबर, चेंज इन मोमेंटम के बराबर, और इसी को हम क्या कहते हैं बेटा, यहाँ इंपल्स हो जाता है। और ये क्या होगा यहाँ पर, तो इंपल्स हो गया आपका area under the force versus time graph. बेटा ये किसके बराबर हो जाएगा आपका, area under, area under force versus time graph, ठीक है। फोर्स वर्सेस टाइम ग्राफ का एरिया अंडर द कर्व लेंगे तो हमारे पास इंपल्स आ जाएगा। यहां तक सभी लोगों को सारी बातें क्लियर हो गई, ठीक है। F equals to M A पर अब चलते हैं आगे, और कौन-कौन से लॉजिक और क्या-क्या बातें हो सकती है उन पर कनेक्टेड डिस्कशन करते हैं, ठीक है। एवरीवन, एवरीवन डन है बच्चों, चलिए आगे आ जाइए। तो पॉइंट नंबर सेवन के बाद में let's come to the point number eight बेटा। पॉइंट नंबर एट पर आते हैं और पॉइंट नंबर एट क्या बोलता है, just now we have studied F is equals to M A, just now we have studied F equals to M A. अब इस पर बेस्ड कई सारे सवाल बनते हैं बेटा, जहां पर ए को हम बोलते हैं नेट एक्सेलरेशन, एफ को हम बोलते हैं नेट फोर्स, ठीक है ना। ये एफ कैसा होता है, ये एफ हो जाता है आपका यहाँ पर नेट फोर्स, ये क्या हो जाएगा बेटा आपका नेट फोर्स होगा, और ये ए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा, तो ये हो जाएगा आपका नेट एक्सेलरेशन। तो बोले सर एम ने क्या बिगाड़ा, एम टोटल मास होगा, एम क्या होगा बेटा, टोटल मास होगा। जहां पर एम के लिए भी कुछ तो लिखना पड़ेगा ना बेचारा, तो वो एम आपको बताएगा कि वो होगा टोटल मास। क्या होगा बेटा, वो यहां पर आपका टोटल मास होगा। इज दैट क्लियर? बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अब हम यहां पर चर्चा करते हैं, आता है पुली ब्लॉक प्रॉब्लम बेटा, ठीक है ना। क्या आता है यहां पर, पुली ब्लॉक प्रॉब्लम, ठीक है। तो पुली ब्लॉक प्रॉब्लम पर डिस्कशन करते हैं, ठीक है। पुली ब्लॉक प्रॉब्लम पर डिस्कशन करते हैं, बहुत सारी चीजें अभी अब आपको यहाँ पर पुली ब्लॉक प्रॉब्लम, अब पुली ब्लॉक प्रॉब्लम में कुछ बातें आपको समझा देते हैं, शायद पता हो नहीं पता हो, I don't know. पुली क्या करती है, तो पुली के बारे में दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। पुली के बारे में दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए, वो ये कि पुली क्या करता है, तो पुली एफर्ट रिड्यूस करता है। क्या करता है बेटा, एफर्ट रिड्यूस करता है। पुली क्या करता है, एफर्ट रिड्यूस करता है। पुली का पहला काम क्या है बेटा, एफर्ट को रिड्यूस करना। दूसरा पुली का काम क्या है, दूसरा है पुली का काम मैकेनिकल एडवांटेज।
क्या काम है बेटा इसका दूसरा? मैकेनिकल एडवांटेज इंक्रीज करता है। मैकेनिकल एडवांटेज क्या करता है बेटा? इंक्रीज करता है। ना what do you mean by, अब आप बोल रहे होंगे कि सर ये मैकेनिकल एडवांटेज क्या चीज़ हो गई। मैकेनिकल एडवांटेज का मतलब होता है बेटा कम फोर्स में ज़्यादा फोर्स उठा पाना, है ना। मैकेनिकल एडवांटेज का मतलब क्या है? सिंपल भाषा में मैकेनिकल एडवांटेज का मतलब है, मैकेनिकल एडवांटेज का मतलब है कम एफर्ट में ज़्यादा लोड उठाना, कम एफर्ट में ज्यादा लोड उठाना, हम क्या बोलते हैं इसको? मैकेनिकल एडवांटेज कहते हैं। आई बात समझ में? तो पुली को जिस तरह से हम कनेक्ट करते हैं मल्टीपल सेटअप लगा के, उससे हम मैकेनिकल एडवांटेज इंक्रीज कर सकते हैं, फोर्स यानी कि एफर्ट को हम रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये मैकेनिकल एडवांटेज रिड्यू मैकेनिकल एडवांटेज बढ़ाता है, एफर्ट को कम करता है। जैसे आप पुली लगा दोगे डायरेक्ट उठाने में काम आ, जल्दी हो जाएगा, और अगर पुलीज लगा के करोगे एफर्ट तो कम लगेगा, लेकिन वर्किंग का टाइम जो है बेटा वो बढ़ा देता है। तो पुली क्या करता है? पुली यहां पर वर्किंग का टाइम जो है वो इंक्रीज कर देता है, ठीक है ना। तो यहां पर क्या होता है बेटा, time of working, time of working क्या करता है बेटा, तो टाइम ऑफ वर्किंग बढ़ा देता है। टाइम ऑफ वर्किंग क्या करता है बेटा, यहां पर टाइम ऑफ वर्किंग बढ़ा देता है। Is that clear? Message की भाषा में लिख रहे हैं, मतलब मस्त जो है को रिलेट करा रहे हैं सारी चीजें। चलिए तो पुली ब्लॉक प्रॉब्लम पर आ जाते हैं फटाक से। यहां पर हमारे पास एक सस, आ, जो है हमने लिया पॉइंट ऑफ सस्पेंशन, यहाँ पर हमने लिया इस तरह से सेटअप, यहाँ पर हमने ली पुली, और पुली के दोनों तरफ, अच्छा ये पुली इलिप्टिकल बन गई, ऐसी होती नहीं है हालांकि, बट ठीक है कोई बात नहीं, प्लीज़ थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। यहाँ पर एक आपके पास है मास से एम वन, यहाँ पर एक पास से आपके पास से मान लीजिए एम टू, कंसिडर करके चल रहे हैं कि M one is bigger than M two, जिससे ये नीचे आएगा एक्सेलरेशन ए से, तो ये एक ही रस्सी से कनेक्टेड इसलिए ऊपर जाएगा ए टू से। यहाँ इस रस्सी में जो टेंशन होगा वही टेंशन इस रस्सी में भी होगा। टेंशन अगर रस्सी सेम है तो टेंशन सेम रहेगा, रस्सी यदि अलग है तो टेंशन फिर अलग होगा बेटा। तो यहां पर हम एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं, हम एक्सेलरेशन निकालते हैं हमेशा एफ नेट डिवाइडेड बाय क्या करके बेटा, मास टोटल। तो एक्सेलरेशन ए जब निकालोगे तो वो हो जाएगा sir M one minus M two, और नीचे क्या हो जाएगा बेटा, नीचे हो जाएगा आपका एम वन प्लस यहाँ पर होगा एम टू, और साथ में क्या इंटू हो जाएगा बेटा जी। और यहाँ पर टेंशन की अगर आप बात करोगे तो उसका फॉर्मूला आ जाएगा two M one M two, और नीचे क्या आ जाएगा बेटा, नीचे आ जाएगा यहाँ पर आपका M one plus M two और साथ में आ जाएगा जी। आई बात समझ में? ये फॉर्मूला मैंने लिख दिए, बट ये एक सेटअप के लिए लिखे, अलग-अलग सेटअप में अलग-अलग हो जाएगा। कैसे चेंज होगा, कहाँ कहाँ चेंज होगा, चलिए आइए वहां पर जरा आपको चीजें समझाते हैं। एवरीवन क्लियर है?
यहां तक चमक रहा है सबको? आइए जरा, जैसे अब आपको एक केस ऐसा बोल दिया जाए, अब आपको एक केस ऐसा बोल दिया जाए जिसमें आपको बोला गया कि ये रहा हमारा टेबल, टेबल पे यहाँ पर कनेक्टेड है पुली और उसके बाद फिर यहाँ से हमको एक ब्लॉक हैंग करना है, ठीक है। तो अब जब आप यहाँ पर ऑब्जर्वेशन करेंगे तो ये जो ब्लॉक आपका रखा हुआ है, ये ब्लॉक के ऊपर यहाँ ये आपने देखा, ठीक है, ये ब्लॉक इधर लगा हुआ है जिसका मास एम है, इसका मास कैपिटल एम है। तो ये जिस एक्सेलरेशन से नीचे आएगा ये उसी एक्सेलरेशन से राइट में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे निकलेगा एक्सेलरेशन? यहाँ पे एक्सेलरेशन निकलेगा बेटा A is equals to net force M divided by total mass which is capital M plus small m और इनटू में क्या हो जाएगा बेटा जी। बोलो यस और नो। टेंशन निकालने के लिए क्या करोगे? तो टेंशन निकालने के लिए अब आपने अगर फॉर्मूला लगा दिया, सुनना ध्यान से, यहां जो गलतियां होती है, अब अगर आपने फॉर्मूला लगा दिया कि tension is equal to two into में एम इंटू में कैपिटल एम और नीचे लगा दिया आपने कैपिटल एम प्लस दिस और इंटू में जी, तो ये गलत हो जाएगा, पक्की बात है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको यहां पर ये वाला जो आप देख रहे हैं बेटा, कौन सा, ये वाला छोटा जो ब्लॉक है, इसका आपको लगाना पड़ेगा क्या, इस छोटे वाले का आपको लगाना पड़ेगा फ्री बॉडी डायग्राम। तो इस छोटे वाले ब्लॉक का जब आप फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे तो आपको पता चलेगा कि सर सेल्फ एट एम जी नीचे लगेगा, ऊपर की तरफ लगेगा बेटा टेंशन टी, यस और नो, और पूरा सिस्टम कहाँ जा रहा है, नीचे। तो कौन डोमिनेट करेगा? अब देखो ये फोर्स नीचे लग रहा है, ये ऊपर लग रहा है और सिस्टम कहाँ जा रहा है, नीचे। नीचे जा रहा है मतलब नीचे लगने वाला फोर्स डोमिनेट करेगा। तो यहां पर आपको लिखना पड़ेगा कि सर जी एम जी में से टी को करेंगे माइनस इज इक्वल टू लिखेंगे स्मॉल एम इंटू में ए। तो यहां से टी का वैल्यू आ जाएगा स्मॉल एम जी में से एम ए माइनस होगा। चलिए एक काम कीजिए, यहां पर एम को कॉमन करके बाहर निकालिए, हो जाएगा जी माइनस, यहां पर क्या लिखेंगे एम, है ना, इंटू में कैपिटल जी और नीचे क्या हो जाएगा small m plus capital M. तो अब जब आप यहां पर सॉल्व करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा बेटा, आंसर आ जाएगा, यहां से जी को कॉमन करें, एम से एम कट हो जाएगा, तो small m into capital M और नीचे क्या हो जाएगा बेटा, नीचे हो जाएगा आपका small m plus capital M और इंटू में जी। तो चेंज हो रहा है क्या, ये बात सबको समझ में आ रही है एवरीवन? अगर आप लोगों को फ्री बॉडी डायग्राम क्लियर हो गया, अगर आपको फ्री बॉडी डायग्राम क्लियर हो गया तो सवाल फिर चाहे मैं जैसे करा लूं, अगर आपको फ्री बॉडी डायग्राम, अगर आपको फ्री बॉडी डायग्राम क्लियर हो गया, अगर आपको ये लॉजिक समझ में आ गया तो फिर सवाल चाहे मैं जैसे करा लूं हो जाएंगे। बोलिए यस और नो सबको जल्दी से क्लियर है। इस तरह से सोचना है, इस तरह से रिएक्ट करना है बेटा, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। और किस तरह का सवाल एनएलएम में संभव है? एनएलएम में संभव बहुत सारे सवाल होते हैं भाई। एनएलएम में पॉसिबिलिटी इतनी है, आई कांट टेल यू बेटा, मतलब बहुत ज़्यादा जो है सवाल बन सकते हैं। मतलब हर सवाल तो क्लास में बनाना आप यूँ मान के चले कि जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप सीखेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर हमने एक पुली लगाई और एक पुली लगा के इधर हमने एक मास कनेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर पुली लगा के इधर एक मास कनेक्ट करना है। ये वाला एंगल आपका अल्फा होगा, ये वाला एंगल आपका से बीटा होगा। अब यहाँ पर ये वाला ब्लॉक इधर नीचे आएगा, ये वाला ब्लॉक आपका इधर नीचे आएगा, आएगा नीचे भाई, ठीक है। क्लियर है कि नहीं? अब ये वाला अगर मान लेते हैं कि भाई इसका m1 है और इसका m2 है, डिपेंड करता है कि क्या चीज होने वाली है। तो इस तरफ लगेगा इसका क्या बेटा, इस तरफ m2 का एक कंपोनेंट लगेगा जिसको हम बोलेंगे m2 g sin और हम बोलेंगे सर अल्फा। और यहां पर m1 का इस डायरेक्शन में एक फोर्स बनेगा जिसको हम बोलेंगे सर m1 g और हम लिखेंगे सर साइन बीटा। अब सुनना ध्यान से, ठीक है ना, अब सुनना ध्यान से बेटा, यहां पे इफ कंडीशन लगाई हमने, यदि m1 g sin beta बराबर हो जाता है किसके, m2 g sin alpha के, तो g से g कैंसिल हुआ। यहां पर m1 sin beta क्या हो गया बेटा, m1 sin beta is actually equals to m2 sin alpha. अगर ऐसा है तो एक्सेलरेशन की वैल्यू होगी जीरो, एक्सेलरेशन की वैल्यू होगी जीरो और टेंशन की जो वैल्यू है वो हो जाएगी बेटा m1 g sin beta बोलो या फिर आप बोलो m2 g sin alpha, बात एक ही है। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? Everyone, is it clear? Is it clear? क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? जल्दी बताइए चैंपियंस, क्या ये बात सबको समझ में आ गई? बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अब आगे आते हैं नेक्स्ट। लेकिन यदि कंडीशन ऐसी हो, यदि कंडीशन ऐसी ना हो और क्या हो जाए बेटा, कंडीशन में ये हो जाए कि भैया जो हमारा m1 का g sin अल्फा है यदि वो बड़ा हो गया किससे, m2 g sin beta से, तब बताइए एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या होगा। तो आप लिखोगे acceleration A is equals to net force divided by mass total. अब ध्यान से सुनना यार, ये वाला इधर खींचना चाहता है और ये इधर खींचना चाहता है। तुमने क्या लिखा यहां पर कि ये वाला बड़ा है और ये वाला छोटा है, बोलो यस और नो। मैंने यहां पर रुको m2 के साथ बीटा कर दिया है ना, यहां पर बीटा और यहां पर आएगा अल्फा, ठीक है मैं चेंज कर देता हूं, यहां पर आएगा बेटा बीटा, यहां पर आएगा अल्फा। तो जो बड़ा है मतलब कौन बड़ा है, m1, यहां पर g साइन बीटा बड़ा है, उसमें से m2 g sine alpha minus होगा और डिवाइडेड बाय क्या होगा बेटा, डिवाइडेड बाय टोटल मास यानी कि m1 प्लस m2। अब क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है?
तो लॉज ऑफ मोशन में there are multiple possibilities of the diagram and there are multiple possibilities कि सवाल क्या बन सकता है। तो मुझे एक लॉजिक बस आपको समझाना था, if that clears to you I can go ahead बेटा, मैं आगे बढ़ सकता हूं। कम ऑन एवरीवन, यहां तक अगर सबको समझ में आ गया तो ठीक है। जल्दी से चैट सेक्शन में I need the thumbs ups and the hearts बेटा, ठीक है। यहां तक अगर बातें क्लियर है I will move ahead now, ठीक है। अब स्प्रिंग फोर्स पर आते हैं, ठीक है, स्प्रिंग फोर्स पर आते हैं, स्प्रिंग रीडिंग्स पर आते हैं, ठीक है ना। तो स्प्रिंग फोर्स क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। स्प्रिंग फोर्स के बारे में जब आप बात करेंगे तो स्प्रिंग फोर्स जो होता है वो के एक्स होता है, ठीक है ना। और स्प्रिंग बैलेंस में जो रीडिंग होती है, रीडिंग इन स्प्रिंग बैलेंस, तो रीडिंग इन स्प्रिंग बैलेंस जो होती है that is also equal to K X only. जो रीडिंग होगी वो किसके बराबर होगी बेटा, के एक्स के बराबर होगी। तो जैसे मैंने यहां पर एक आपका स्प्रिंग लिया, एक आपका स्प्रिंग लिया और स्प्रिंग को मैंने यहां पर अगर इस तरह से, स्प्रिंग को अगर मैंने यहां पर इस तरह से आ, लगा के और उसमें अगर मैंने कोई टू के जी का, अगर मैंने कोई टू के जी का ब्लॉक हैंग किया, तो पता है स्प्रिंग रीडिंग कितनी होगी यहां पर? स्प्रिंग रीडिंग की वैल्यू हो जाएगी टू इंटू में टेन, यानी कि एम जी के बराबर, यानी कि ट्वेंटी न्यूटन के बराबर, ट्वेंटी न्यूटन के बराबर। आई बात समझ में? डिपेंडिंग अपॉन कि इसका यहां पर एक्सटेंशन कितना होगा तो वो के की वैल्यू पर डिपेंड करता है, और के बताता है यहां पर स्टीफनेस बेटा। के यहां पर क्या बताता है? के बताता है स्प्रिंग कांस्टेंट। के क्या बताता है बेटा? के है आपका स्प्रिंग कांस्टेंट। और एक बात बता दें बेटा, ये जो के होता है स्प्रिंग कांस्टेंट, ये inversely proportional to length of the spring होता है and directly proportional to the area of the spring होता है, directly proportional to the cross cross sectional area of the, मतलब जो स्प्रिंग है ना, मोटा स्प्रिंग है कि पतला स्प्रिंग है, लंबा है कि छोटा है, वैसे तो जितना मोटा स्प्रिंग होगा उतना ज्यादा स्टीफनेस होगा, उतना ज्यादा उसे एक्सटेंड या कंप्रेस करने में एफर्ट लगाना पड़ेगा। जितना पतला होगा उतना ही कम स्टीफनेस कांस्टेंट होगा, उतनी आसानी से आप उसे खींच दोगे, ठीक है। आई बात समझ में यहां पर सभी लोगों को? चलिए अब मान लीजिए यहां पर सिचुएशन ऐसी पूछी जाए कि एक टेबल है, टेबल पर स्प्रिंग बैलेंस रखा हुआ है। कहां रखा हुआ है बेटा? टेबल पर स्प्रिंग बैलेंस रखा हुआ है। तो यहां पर आपका एक पुली होगा, यहां पर आपका पुली होगा और पुली से कनेक्टेड यहां पर ये क्या हो गया बेटा? स्प्रिंग बैलेंस हो गया। स्प्रिंग बैलेंस जो है वो दोनों तरफ रस्सियों से बंधा हुआ। एक बात और, स्प्रिंग में जो फोर्स होगा वो उतना ही होगा जितना रस्सी में टेंशन होगा। स्प्रिंग में फोर्स हमेशा उतना ही होगा जितना रस्सी में टेंशन होगा। अब इधर भी मैंने क्या किया, इधर भी मैंने टू के जी का ब्लॉक लगाया और इधर भी मैंने टू के जी का ब्लॉक लगाया।
तो ये सिस्टम चूँकि इधर खींचने वाला फोर्स और इधर खींचने वाला फोर्स दोनों बराबर वैल्यू के हैं, तो ये सिस्टम कहीं भी जाने वाला नहीं है। जब ये सिस्टम कहीं नहीं जाएगा, इसका नेट एक्सेलरेशन क्या होगा? जीरो। तो इस रस्सी में जो यहाँ पर टेंशन टी होगा उसकी वैल्यू किसके बराबर होगी बेटा? टू जी के बराबर, यानी कि ट्वेंटी न्यूटन के बराबर। उतना ही टेंशन यहाँ पर आएगा। तो जब आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम स्प्रिंग का बनाएँगे तो स्प्रिंग का जो फोर्स होगा बेटा के एक्स, वो भी इसी टेंशन टी के बराबर होगा और वही ट्वेंटी न्यूटन के बराबर होगा। एम आई राइट एवरीवन? अब आप बोलेंगे नहीं भैया, अगर हमने मान लीजिए सेटअप ऐसा लिया जिसमें एक स्प्रिंग हमने लिया यहाँ पर, एक स्प्रिंग हमने लिया यहाँ पर, और उस स्प्रिंग में हमने क्या किया, उस स्प्रिंग में हमने ये किया कि एक तरफ हमने, एक तरफ पुली से ही लटकाए, ऑफ कोर्स दोनों तरफ मासेस आपने हैंग किए, यहाँ पर आपने स्प्रिंग लिया और स्प्रिंग लेने के बाद में यहाँ क्या किया बेटा, इस तरफ आपने मास लगा दिया टू के जी का, लेकिन इधर आपने मास लगा दिया कितना बेटा, यहाँ पर थ्री के जी का या से फाइव के जी का, ठीक है, कितने का बेटा, फाइव के जी का। अब क्या होगा, अब अगर एक तरफ आपका टू के जी है, एक तरफ अगर आपका थ्री के जी, फाइव के जी है, तो ऑफकोर्स जो फाइव के जी वो डोमिनेट करेगा एज कंपेयर टू टू के जी। तो ये पूरा सिस्टम ऐसे एक्सेलरेट करेगा, बोलो यस और नो। ये पूरा सिस्टम यहाँ पर ये ए एक्सेलरेशन से नीचे जाएगा तो ये ए एक्सेलरेशन से ऊपर जाएगा। स्प्रिंग चूँकि हमारा आइडियल होता है, आइडियल स्प्रिंग में मास ऑफ द स्प्रिंग क्या होता है, होता है बेटा, मास ऑफ द स्प्रिंग होता है जीरो, आइडियल स्प्रिंग हमेशा। एवरीवन क्या यहाँ तक क्लियर है? बहुत बढ़िया। सो वी हैव टू से कि यहाँ पर जो एक्सेलरेशन होगा वो हो जाएगा फाइव इंटू में जी में से टू जी माइनस करना पड़ेगा और नीचे टोटल मास हो जाएगा सेवन। तो एक्सेलरेशन ए का वैल्यू होगा बेटा थ्री जी डिवाइडेड बाय सेवन। अब कोई भी एक ब्लॉक ले लो, आइदर टू के जी वाला, आइदर टू के जी वाला या फाइव के जी वाला, कोई भी एक ब्लॉक ले लो जिसका फ्री बॉडी डायग्राम लिखोगे। तो मैंने लिया टू के जी वाले का, टू के जी वाले के फ्री बॉडी डायग्राम में टेंशन ऊपर, टू जी नीचे, लेकिन ये जा कहां रहा है बेटा, ऊपर। तो डोमिनेट कौन करेगा, डोमिनेट टेंशन करेगा। तो टेंशन टी में से टू जी माइनस करके लिखना होगा टू इंटू में एक्सेलरेशन ए, जिसकी वैल्यू थ्री जी बाई सेवन होगी। टू जी उस तरफ जाकर ऐड होगा तो T is equal to six G by seven, उसमें प्लस हो जाएगा टू जी, तो चौदह और छह बीस बेटा, तो यहाँ पर twenty G, twenty G divided by seven, twenty G divided by seven is the correct answer, right everyone. Tension T का वैल्यू कितना आएगा बेटा, टेंशन टी का वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी जी डिवाइडेड बाय सेवन, और यही टेंशन टी किसके बराबर होगा, स्प्रिंग रीडिंग के बराबर होगा।
अब अगर आप में से कोई ये सोच रहा है कि सर यदि मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम ना बनाकर इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाता तो आंसर अलग आता क्या? नहीं। क्यों सेम आता वो समझाते हैं आपको। सेम आने के लिए इसका जो 5G है वो नीचे लगता बेटा, चूंकि ये नीचे आ रहा है तो A नीचे और टेंशन आपका ऊपर, तो 5G में से जब T माइनस होगा तब आप लिखोगे 5 इंटू ए, तो इस वजह से वहां पर भी टेंशन की वैल्यू सेम आएगी बेटा 20G डिवाइडेड बाय 7। क्या ये सबको समझ आया? कम ऑन एवरीवन, ठीक है, क्लियर हो गया, ठीक है। स्प्रिंग दो तरह से कनेक्टेड होते हैं बेटा, एक होते स्प्रिंग सीरीज में, एक होते स्प्रिंग पैरेलल में, ठीक है। एक होते स्प्रिंग यहां पर सीरीज में। स्प्रिंग यहां पर कैसे होते हैं सर? तो स्प्रिंग एक हो जाते हैं आपके यहां पर स्प्रिंग इन सीरीज, एक होते हैं यहां पर आपके स्प्रिंग इन पैरेलल, ठीक है। एक होते स्प्रिंग सीरीज में, एक होते स्प्रिंग आपके पैरेलल में। जब सीरीज में लगे होते हैं तो स्प्रिंग्स को हम ऐसे कनेक्ट करते हैं, जब सीरीज में लगे होते हैं तो स्प्रिंग्स हमारे ऐसे कनेक्ट होते हैं बेटा, यस और नो, लाइक दिस। इसका स्टीफनेस के वन है, इसका स्टीफनेस के टू है। अगर हमने इसको पकड़ के यहाँ पर खींचा है फोर्स एफ से, ठीक है, तो होगा क्या कि इसका जो एक्सटेंशन है वो एक्स टू होगा, इसका एक्सटेंशन एक्स वन होगा, दोनों का जो फोर्स होगा which is F one is equal to F two is equal to F होगा। लेकिन यहां पर, यहां पर जो होगा बेटा कि x one plus x two मिलकर क्या होगा बेटा, एक्स होगा। एक्स को क्या, एक्स वन को क्या लिख सकते हैं? तो sir F one divided by K one लिखेंगे, एफ टू को क्या लिखेंगे बेटा, F two divided by K two लिखेंगे, एक्स को क्या लिखेंगे बेटा, एफ डिवाइडेड बाय के लिखेंगे। F one is equal to F two is equal to F है, इसलिए यहां पर आंसर आ जाता है one by K is equal to one by K one plus one by K two. तो whenever you use spring in the series बेटा, लॉजिक समझ आ रहा है सीरीज में कैसे यूज होगा। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आते हैं पैरेलल ग्रुपिंग में। पैरेलल ग्रुपिंग में एक स्प्रिंग आपका होता है यहां पर ऊपर, दूसरा स्प्रिंग होता है आपका यहां पर ऐसे नीचे, and they are commonly pulled by a force like this. अब इसका स्टीफनेस के वन है, इसका स्टीफनेस यहां पर के टू है, दोनों का जो पुलिंग है बेटा वो सेम होगा, यानी कि यहां पर होगा x one is equal to x two is equal to x, लेकिन क्या अलग-अलग होगा, एफ वन और प्लस एफ टू मिलकर टोटल फोर्स बियर करेंगे, एफ वन और एफ टू दोनों मिलकर टोटल फोर्स बियर करेंगे। बोलो यस और नो, कम ऑन एवरीवन। समझ आया? समझ आया सब लोगों को एवरीवन? ठीक है। तो यहां पर क्या होगा बेटा, एफ वन को क्या लिख सकते हैं, के वन एक्स वन प्लस क्या लिख सकते हैं बेटा इसको, के टू एक्स टू, और इधर क्या लिखेंगे अपन, इसको लिखेंगे के इंटू में एक्स, राइट।
टोटल वैल्यू। तो यहां से k का वैल्यू क्या आ जाएगा, यहां से k का value k1 x1 plus क्या आ जाएगा बेटा यहां पर आपका k2 x2 and whole divided by, आप बोलेंगे यहां पर kx, लेकिन x1 तो x2 तो x के बराबर है, इसलिए k पैरेलल में कितना हो जाता है बेटा k1 plus k2 divided by two, am I right? ये भी क्लियर हो गया, ये भी क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। Next topic laws of motion में, next topic laws of motion में हमारा पॉइंट नंबर क्या चल रहा था, स्प्रिंग फोर्स भी हो गया, ठीक है, F equals to M A चल रहा है अभी, F equals to M A में नेक्स्ट जो तरह की प्रॉब्लम आती है वो प्रॉब्लम आती है कनेक्टेड, कनेक्टेड ब्लॉक प्रॉब्लम, ठीक है ना, connected blocks problem. Connected blocks में प्रॉब्लम कैसे आती है, तो एक होता है बेटा यहां पर with the help of string connect होते हैं और एक होता है आपस में कनेक्टेड। मैं सवाल बना देता हूं दोनों ताकि आपको लॉजिक क्लियर हो जाए। एक यहां पे डिस्कस करेंगे, एक यहां पे डिस्कस करेंगे, दोनों केसेस आपको बता देते हैं। यहां जब आप बात करें तो एक ब्लॉक आपका यहां पे रखा हुआ है, दूसरा ब्लॉक आपका यहां पे रखा हुआ है, तीसरा ब्लॉक आपका यहां पे रखा हुआ है, and you are pulling the entire system with certain force से एफ वन। ध्यान से सुनना, ट्रिक बता रहा हूं। यहां पर एक रस्सी होगी, यहां पर एक दूसरी रस्सी होगी, ठीक है, और यहां पर एक फोर्स होगा एफ टू, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, यहां पर एक फोर्स होगा एफ टू। तो इसको सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हमेशा नेट एक्सेलरेशन कैलकुलेट करो और फिर उसके बाद में किसी भी एक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाकर अलग से सॉल्व कर लो। लेकिन टेंशन हमेशा खींचेगा। टेंशन के बारे में एक बात बताते बेटा, टेंशन हमेशा क्या करता है, तो टेंशन हमेशा, टेंशन हमेशा खींचेगा। क्या करेगा बेटा, टेंशन हमेशा खींचेगा। अगर टेंशन खींचता है तो देखिए जरा, मान लीजिए यहां का जो टेंशन है, आ, अच्छा इसमें कंडीशन और मान रहे कि F1 को हमने बड़ा माना है F2 से, ठीक है, यहां के टेंशन को मैंने बोला T2, तो ये मास मेरा M1 है, ये मास मेरा M2 है और ये मास मेरा M3 है। तो इस T2 को कौन-कौन से मास को खींचना पड़ेगा, तो T2, T2 खींचने का काम कर रहा है M1 और M2 को बेटा। किसको खींचने का काम कर रहा है, M1 और M2 को। एवरीवन, क्योंकि पूरा सिस्टम इधर जाएगा ना बेटा, ऑफ कोर्स नेट फोर्स की डायरेक्शन में पूरा सिस्टम जाएगा, तो ये टेंशन किसको खींचेगा, इन दोनों को खींचेगा कि नहीं खींचेगा? बढ़िया बात है। अब ये टेंशन अगर ये F2 नहीं होता तो इन दोनों को जिस एक्सेलरेशन से खींचना है केवल उतना ही चाहिए पड़ता, लेकिन होगा क्या यहां पर T2 निकालने का डायरेक्ट तरीका, जो मासेस टू बी पुल्ड, यहां पर क्या आएगा बेटा, मासेस टू बी पुल्ड, ये देखो कौन कौन से मासेस पुल करने हैं, डिवाइडेड बाय आपको लिखना है मास टोटल, इनटू में लिखना है F big minus F small और प्लस कर देना है एफ स्मॉल। डायरेक्ट आंसर है। जैसे टी टू यहां पर क्या करोगे, वो एम वन को पुल कर रहा है प्लस वो एम टू को पुल कर रहा है, नीचे टोटल मास क्या करोगे, M one plus M two plus लिखोगे एम थ्री, और यहां पर आपने लिखा नेट फोर्स मतलब कि F one minus F two, बड़े में से छोटा, बी मतलब बड़ा, एस मतलब छोटा, और यहां पर एफ छोटा यानी कि एफ टू हो जाएगा। ये इन ब्लॉक्स को दिया गया एक्सेलरेशन है बेटा, और ये एफ टू उसको कॉम्पनसेट करना है। ठीक, चैट सेक्शन में अगर दिल नहीं बहे फिर क्या मतलब, चैट सेक्शन में दिल, दिल फ्लोट होना चाहिए, ठीक है, चैट सेक्शन में दिल फ्लोट हो जाना चाहिए। अगले जो सेटअप होते हैं बेटा, वो सेटअप कैसे होते हैं कि एक यहां पर ब्लॉक है बड़ा, उससे कनेक्टेड ब्लॉक एक छोटा, एक ब्लॉक है बड़ा, उससे एक कनेक्टेड ब्लॉक है छोटा, ठीक है, उससे कनेक्टेड ब्लॉक क्या हो गया बेटा छोटा, फिर उससे कनेक्टेड एक ब्लॉक हो गया और छोटा, ठीक है, दिख रहा है सभी लोगों को एवरीवन, बहुत बढ़िया। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, यहां पर आपने इसको दिया धक्का, धक्का दिया कितने फोर्स से, एफ वन से, इधर भी दिया धक्का कितने से बेटा, एफ टू से। आपको अच्छा एक बात है बेटा, अगर एफ टू नहीं होगा तो अपन जीरो कर देंगे, यहां भी जीरो यहां भी जीरो, आई बात समझ में, दोनों जगह क्या हो जाएगा, जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहां पर भी सेम काम करना है। मान लीजिए आपको बोला जाए कि ये वाला ब्लॉक आपका मास एम वन है, ये वाला ब्लॉक आपका मास एम टू है और ये वाला ब्लॉक आपका मास एम थ्री है। आपको बोला गया है find the normal reaction between M one and M two. Normal क्या करता है, नॉर्मल हमेशा, नॉर्मल हमेशा, नॉर्मल का काम है धक्का देना। नॉर्मल हमेशा क्या करेगा बेटा, नॉर्मल हमेशा धक्का देगा। क्या करेगा बेटा, नॉर्मल का काम है धक्का देना, नॉर्मल का काम है धक्का देना। अब आपने क्या बोला कि एफ वन बड़ा है एफ टू छोटा है, आपने बोला एफ वन बड़ा है एफ टू छोटा है, तो जो बड़ा फोर्स है वो छोटे की डायरेक्शन में पूरे सिस्टम को धकेल देगा कि नहीं, बड़ा फोर्स छोटे की डायरेक्शन में पूरे फोर्स को धकेल देगा कि नहीं। तो यहां जो नॉर्मल होगा ये कौन कौन से मासेस को धक्का देगा, एम टू और एम थ्री को। ये वाला नॉर्मल किसको धक्का देगा, एम टू और एम थ्री को। कब किसको धक्का दे रहा है कैसे देखेंगे, नेट फोर्स की डायरेक्शन से। नेट फोर्स देखो, वो नेट फोर्स सिस्टम को किस तरफ ले जाना चाहता है वो देखो और क्लियर हो जाएगा, ठीक है बेटा। तो यहां पर हम बोलेंगे कि अगर मुझे नॉर्मल निकालना है तो मैं लिखूंगा यार वो धक्का देगा एम टू को और प्लस एम थ्री को, नीचे मैं लिखूंगा यहां पर क्या बेटा टोटल मास, और इनटू में मैं लिखूंगा बड़े फोर्स में से छोटा फोर्स माइनस और प्लस में कर दूंगा बेटा यहां पर छोटा फोर्स, खत्म।
चमक गया कि नहीं? एग्जाम्पल से समझा देता हूं, फटाक से एग्जाम्पल से समझा देता हूं, आ जाओ जरा। यहां पर मेरे पास एक सरफेस है, यहां पर मेरे पास एक सरफेस है। सरफेस में मैंने आपसे कहा कि यहां पर एक ब्लॉक रखा है विच इज ऑफ 5 केजी, यहां पर एक ब्लॉक रखा है विच इज ऑफ 3 केजी, और हम इसको पुल कर रहे हैं, हम इसको पुल कर रहे हैं 80 न्यूटन से। कितने से बेटा? 80 न्यूटन से। इधर कोई फोर्स नहीं लगाया। आपसे पूछा है find the normal reaction between the blocks, find the normal reaction between the blocks. एवं आसान रद्दी, कैसे देखिएगा जरा। तो हम यहां पर कितना और आवर क्लास चलेगा अब तो बेटा मैं उस पर आ गया कि जब तक चैप्टर खत्म नहीं होंगे तब तक, ठीक है, ठीक है। जोश वोश बचा कि नहीं क्लास में? चलिए आइए जरा। नॉर्मल निकालने के लिए तुम बोलोगे कि इस नॉर्मल को देखो, ये 80 न्यूटन तो धक्का देगा 5 को, लेकिन इस 3 को कौन धक्का देगा? तो वो नॉर्मल देगा। तो वो नॉर्मल जो है वो 3 केजी को धक्का दे रहा है, नीचे टोटल मास हो जाएगा 8, नेट फोर्स हो जाएगा सर 80 है माइनस जीरो और प्लस भी जीरो क्योंकि छोटा फोर्स है ही नहीं। तो आंसर कितना आ गया? नॉर्मल इज इक्वल टू 30 न्यूटन। बोलो मजा आया कि नहीं? कुर्सी छोड़ के डांस करने का मन किया कि नहीं? एवरीवन क्लियर हुआ सब लोगों को? सो कनेक्टेड ब्लॉक्स में टेंशन का नॉर्मल का लॉजिक अगर क्लियर हो गया हो तो आपको आगे बढ़ जाते हैं। आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट जो है यहां पर आता है concept of pseudo force. Concept of pseudo force, और स्यूडो फोर्स बहुत इंपॉर्टेंट कहानी हो जाती है बेटा। क्या होता है स्यूडो फोर्स? व्हेन एवर, जब भी कभी कोई ऑब्जेक्ट और body non inertial frame of reference से, फ्रेम ऑफ रेफरेंस दो तरह की होती है, एक इनर्शियल दूसरी नॉन इनर्शियल। इनर्शियल मतलब ऐसी फ्रेम जिसकी वेलोसिटी या तो कांस्टेंट हो या वो रेस्ट पे हो, और नॉन इनर्शियल मतलब एक ऐसी फ्रेम जिसका कुछ एक्सेलरेशन हो। तो जैसे मैंने यहां पर एक ब्लॉक लिया बेटा, मैंने यहां पर एक ब्लॉक लिया, ठीक है, जो ब्लॉक यहां पर रखा है किसके ऊपर? एक ट्रक के ऊपर। ब्लॉक रखा है कहां पर बेटा? ट्रक के ऊपर। और ट्रक जो है वो एक्सेलरेट कर रहा है। ट्रक क्या कर रहा है बेटा? एक्सेलरेट कर रहा है। ध्यान से सुनिएगा, ट्रक क्या कर रहा है बेटा? एक्सेलरेट कर रहा है विद सर्टेन एक्सेलरेशन से ए। और अब अगर हम इस ट्रक पे ही खड़े होकर इस ब्लॉक को देखेंगे तो इस ब्लॉक का जितना मास होगा वो, और इसके ऊपर एक फोर्स एक्सपीरियंस होगा जिसे हम बोलेंगे स्यूडो फोर्स। क्या बोलेंगे बेटा? Pseudo force, SF.
स्यूडो फोर्स, तो ये कितना होगा? तो this pseudo force FPS is equals to mass into में एक्सेलरेशन होगा। कितना होगा, कितना और किधर, ये सवाल अपने आप से जरूर पूछना होता है हमेशा स्यूडो में, कितना, और दूसरा सवाल क्या होगा बेटा, किधर, कितना और किधर। सुनिएगा, तो कितने का मतलब तो होगा मास ऑफ बॉडी इनटू में एक्सेलरेशन ऑफ द फ्रेम। कितने का जवाब क्या होगा बेटा, कितने का जवाब होगा मास ऑफ बॉडी। कितने का जवाब तो सिंपल है, मास ऑफ बॉडी, और इनटू में क्या होगा, इनटू में होगा acceleration of observing frame, acceleration of observing frame. जिस भी फ्रेम से ऑब्जर्व कर रहे हैं अगर उसका एक्सेलरेशन है तो ये हो जाएगा mass of the body into में एक्सेलरेशन ऑफ ऑब्जर्विंग फ्रेम। किधर का जवाब ढूंढते हैं तो जब किधर का जवाब पूछेंगे तो जवाब मिलेगा, जवाब मिलेगा एक्सेलरेशन, एक्सेलरेटिंग फ्रेम के एक्सेलरेशन से उल्टी दिशा में, ठीक है, एक्सेलरेटिंग फ्रेम के एक्सेलरेशन से ऑपोजिट डायरेक्शन में। क्या ये बात समझ में आ गई? बोलो यस और नो। ऑपोजिट डायरेक्शन में किधर और कितना, किधर और कितना, तो किधर तो मतलब कितना हो गया, किधर तो मास, अ, जो है एक्सेलरेशन से ऑपोजिट। अब देखो ये रही तुम्हारी एक्सेलरेटिंग बॉडी, इसका एक्सेलरेशन कहां था, राइट साइड था, तो स्यूडो फोर्स कहां पे लगा, लेफ्ट में लगा। तो किधर का मतलब समझ में आ गया, कितना, mass of the body into acceleration, mass of the body into acceleration, mass of the body into acceleration. Yes everyone, तो तुम्हें समझ में आ गया स्यूडो का कॉन्सेप्ट, कहीं कोई गलती नहीं होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। जेब बात, इसीलिए तुम्हें कई बार कहा जाता है कि एक चलती गाड़ी से, एक चलती गाड़ी से एक एग्जाम्पल करा देते हैं सो that आपको थोड़ा सा, अ, कनेक्टेड रहें चीजें, ठीक है। इसमें ना देखो लॉज ऑफ मोशन में थ्योरी तो होती नहीं है, सब कॉन्सेप्ट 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 ही होते हैं, तो ऐसे सवाल करा के ही समझाया जा सकता है। तो एक चलती गाड़ी में, ठीक है, हमने ऊपर से एक बॉब को लटकाया हुआ था और गाड़ी को हमने चला दिया एक्सेलरेशन ए से, ठीक। आपसे पूछा है find angle made by string with vertical, find angle made by string with vertical.
तो भैया इसका नीचे सेल्फ वेट लग रहा था, अभी बॉब का नीचे सेल्फ वेट लग रहा था, but because of, because of this acceleration extra pseudo लगेगा, और उस शूडो की वजह से, उस शूडो की वजह से बेटा क्या होगा, यहां पर ये बॉब इधर आ जाएगा। जब ये बॉब इधर आएगा तो यहां पर आप ऑब्जर्व करेंगे इधर लग रहा है आपका एम ए और इधर क्या लगेगा बेटा एम जी, बोलो यस और नो। इधर लगेगा एम जी और इधर लगेगा एम ए, और इन दोनों को जब आपने कोलेट किया तो आपको समझ आया कि सर ये इस डायरेक्शन में लग रहा हमारा नेट फोर्स। एवरीवन वर्टिकल से मतलब ये वाला एंगल पूछा है तो हम लिखेंगे angle tan theta is equals to perpendicular M A upon base which is M G. तो ये हो जाएगा बेटा हमारा answer A divided by G. Answer कितना हो जाएगा ए डिवाइडेड बाय जी। और रस्सी में टेंशन कितना होगा तो वो होगा बेटा एम ए का होल स्क्वायर और प्लस हो जाएगा यहाँ पर एम जी का होल स्क्वायर। एम ए और एम जी के रिजल्टेंट के बराबर ही टेंशन होगा। इस एम ए और इस एम जी के रिजल्टेंट के बराबर ही यहां पर क्या होगा, रस्सी में टेंशन होगा। बोलो यस और नो, सबको चमका कि नहीं चमका? कम ऑन एवरीवन, क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? ठीक है। अब यहीं पर, यहीं पर एक सवाल आता है जो आपने कई बार देखा होगा, वो वेज वाला, ठीक है ना, कि भैया यहां पर हमारे पास क्या है, एक वेज है और वेज के ऊपर एक ब्लॉक रखा है, वेज के ऊपर एक ब्लॉक रखा है। एवरीवन, वेज के ऊपर क्या रखा है बेटा, एक ब्लॉक रखा है वेज के ऊपर। अरे फिर से राउंड बन गया, ठीक है। ये देखिए जरा, आ जाइए यार, मैं आपका तो नहीं कह सकता, but yes I am having a lot of lot of lot of enjoyment, मतलब मजा आ रहा है Class में, ठीक है। अब आप बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। कैपिटल एम की वेज है, स्मॉल एम का ब्लॉक है, आपसे बोला है find acceleration, find acceleration of the wedge so that, यहां पर ब्लॉक, यहां पर पूछा है कि ए का वैल्यू कितना होगा so that, so that small M remains, remains stationary, remains rest पर बेटा। जबकि ये सरफेस कैसा है, ये सरफेस आपका स्मूथ है। अगर स्मूथ सरफेस है तो वो तो अपने सेल्फ वेट एमजी से नीचे गिर जाना चाहिए। सरफेस अगर स्मूथ है तो self weight MG sine theta का कंपोनेंट उसको नीचे लाएगा, नीचे लाएगा तो वो गिर भी जाएगा, ठीक है। एमजी साइन थीटा कहां लगेगा, नीचे, नीचे लगेगा तो नीचे खींचेगा, खींचेगा तो गिर भी जाएगा। लेकिन क्या होगा, जैसे ही आप ए एक्सेलरेशन दोगे, क्या बोला था हम शूडो कैसे लगाते हैं, कितना लगाते हैं, तो mass of the body into में एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी, लेकिन किधर लगाते हैं तो ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाते हैं। बोलो यस और नो।
तो यहां पर बेटा इस स्यूडो का एक कंपोनेंट बनेगा एम ए कॉस थीटा, इस स्यूडो फोर्स का एक कंपोनेंट बनेगा ऊपर की तरफ M A cos theta. So equilibrium condition में एम जी साइन थीटा जो होगा वो बराबर होगा किसके बेटा, एम ए कॉस थीटा के। ए से ए कैंसिल होगा और यहां पर एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी जी टेन थीटा। एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी आएगी, जी टेन थीटा। आई बात समझ में, बोलो यस और नो। एंड इसी सवाल में नॉर्मल कितना होगा, तो जब आप नॉर्मल की बात करेंगे तो इस बार नॉर्मल दो कंपोनेंट बैलेंस करेगा बेटा, एक mg का कॉस थीटा कंपोनेंट, एक mg का कॉस थीटा और साथ ही साथ एक ma का साइन थीटा भी। तो यहां पर नॉर्मल इज इक्वल्स टू लिखना पड़ेगा बेटा ma का साइन थीटा प्लस mg का कॉस थीटा कंपोनेंट। लेकिन a की जगह क्या लिख दोगे, a की जगह तुम लिख दोगे ये वाली वैल्यू, और जब यहां पटकोगे तो n का वैल्यू सॉल्व करने पर आंसर आएगा mg divided by cos theta. क्या आंसर आएगा बेटा, mg divided by cos theta. आई बात समझ में एवरीवन आ गया, क्लियर हुआ? चलिए, तो लॉज ऑफ मोशन में इतनी बातें थी बेटा। एक आता है कंस्ट्रेंट, ठीक है, क्या आता है बेटा, कंस्ट्रेंट। तो कंस्ट्रेंट सिखा दे फटाफट से। नेक्स्ट टॉपिक आता है बेटा हमारा which is constraint motion. Constraint क्या कहता है उसके बारे में चर्चा करते हैं। कंस्ट्रेंट मोशन, ठीक है, कंस्ट्रेंट मोशन, कनेक्टेड। कंस्ट्रेंट का सिंपल बोलचाल की भाषा में नाम है बेटा कनेक्टेड। कंस्ट्रेंट का नाम क्या हो गया बेटा, कनेक्टेड, ठीक है, जुड़ा हुआ। कनेक्टेड मतलब जुड़ा हुआ। तो क्या होता है जी कि जब भी कभी आप ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है, तो रस्सी में जहां टेंशन जितना कम होगा एक्सेलरेशन उतना ज्यादा होगा। देखो आपको एक बात समझाते हैं, आपको एक बात समझाते हैं, वर्क डन वाला कॉन्सेप्ट आपको आता है, ठीक है। तो क्या होता है जी वर्क डन वाले कॉन्सेप्ट में कि अगर मान लीजिए दो ब्लॉक आपने यहां पर लिए और दो ब्लॉक को आपने इस तरह से ऑब्जर्व किया कि यहां पर एक ब्लॉक एम है, यहां पर एक दूसरा ब्लॉक एम है, यहां पर ये ब्लॉक एम वन है, यहां पर ये ब्लॉक एम टू है, और we have connected these two block with the help of a string बेटा, और यहां पर इसमें टेंशन टी है, यहां पर क्या है बेटा, टेंशन आपका टी है, ओके। अब यहां पर जो वर्क, अच्छा ये पूरा का पूरा setup, entire setup is moving, entire setup is moving by certain displacement x. तो work done by tension on M two is equal to minus T X होगा, बोलो यस और नो, क्योंकि टेंशन इधर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है। लेकिन यही वर्क डन जब आप देखोगे, वर्क डन ऑन एम वन, ठीक है, किसकी वजह से, टेंशन टी की वजह से, वो प्लस टी एक्स होगा।
यानी कि किसी भी सिस्टम पर बेटा, किसी भी सिस्टम पर लगने वाला नेट फो नेट वर्क डन जो होगा टेंशन का T dot X is always equal to zero. मतलब हम लिखेंगे sir T one X one is equal to क्या लिख सकते हैं, टी टू एक्स टू। इसी लॉजिक से यहां पर ये बनता है T one V one is equal to T two V two, और बेटा जी बनता है आपका T one A one is equal to T two A two. अब आज समझ आया कहां से आता है ये, आज समझ आया कहां से आता है ये? देखो जरा एक एग्जाम्पल मैं बताता हूं, एक एग्जाम्पल मैं बताता हूं। एग्जाम्पल क्या हुआ, देखो कितनी जल्दी कवर किया यार अपन ने, ठीक है। लॉज ऑफ मोशन 40-45 मिनट भी नहीं लगे लॉज ऑफ मोशन कंप्लीट होने में। स्टार्टिंग में थोड़ा सा वक्त ज्यादा लगा अपने को, स्टार्टिंग के चैप्टर थ्योरेटिकल थे ना भाई। चलिए यहां पर जैसे एक टेबल है और टेबल में यहां पर आपके पास पुली है जो आपने पुली ऐसे बांध के रखी हुई है, ठीक है, राइट एवरीवन देख रहे हैं आप। यहां पर आपका ब्लॉक है और यहां पर भी एक पुली है, इधर भी रखी हुई है, एक पुली यहां भी रखी हुई है। इस पुली से ये ब्लॉक इधर कनेक्टेड है और इस पुली को यहां से हम ऊपर से लेकर गए बेटा और इसको ऐसे नीचे से लेकर आए, ठीक है, ऐसे कुछ, ठीक है। ये टेबल आपकी यहां पर लगी हुई है, ये टेबल आपकी यहां पर ऐसे लगी हुई है, ये ब्लॉक यहां पर। अब देखो क्या होगा कि जब मैं आपसे बात करूंगा बेटा यहां पर टेंशन की, जब मैं आपसे बात करूंगा बेटा इसमें क्या पर टेंशन की, तो अगर ये ये तुम्हारा ए एक्स, मतलब ये अगर तुम्हारा एक्स नीचे खिसका, ठीक है, देखो यहां पर अगर ये तुम्हारा एक्स नीचे खिस, एक्स अगर इधर आया, ये सुनो ध्यान से, अगर ये तुम्हारा एक्स इधर आया तो पता है क्या होगा? होगा यूं कि ये यहां पर एक्चुअल में ये पुली अगर इधर आए तो इधर एक्स और एक्स का एडजस्टमेंट होगा, तो इधर टू एक्स का एडजस्टमेंट होगा, होगा कि नहीं एवरीवन? ब्रेक बनता है, अच्छा नहीं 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 रुको, ब्रेक कैसे बनता है यार, कोई ब्रेक नहीं बनता। एक इससे इससे बढ़िया एग्जांपल लेते हैं, इससे बढ़िया एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। वो जो सर्व मतलब हमेशा जो सबके उस पर लगा रहता है कि सर ये पता नहीं कैसे होगा, राइट। तो यहां पर इधर एक ब्लॉक लिया और इधर हमने ये कैपिटल एम का एक ब्लॉक लिया, इधर स्मॉल एम का एक ब्लॉक लिया, स्मॉल एम का एक ब्लॉक, ठीक है, स्मॉल एम का एक ब्लॉक एक पुली से कनेक्टेड है, स्मॉल एम का एक ब्लॉक एक पुली से कनेक्टेड है और उस पुली को हमने यहां पर फिक्स कर दिया और वो पुली का जो एंड है बेटा वो यहां पर इस ब्लॉक तक आ रहा है, ऐसे इसको यहां पर कनेक्ट किया। फिर ये जो है ये पुली अभी बंधी हुई नहीं है कहीं पर भी, ये पुली आ, जो है घूम के आ रही है एक और पुली के ऊपर, ये आ गई एक और पुली के ऊपर, और वो पुली भी यहाँ पर कनेक्ट हो रही है ऐसे, यस और नो। थोड़ा नीचे करेंगे तब जाकर उसका डायग्राम कंप्लीट बनेगा। मैं बहुत सारी पुलीज लगा रहा हूं देखो। फिर ये वाली जो पुली है इसको भी जब हमने कनेक्ट किया तो ये भी यहाँ पर कनेक्टेड है एक और पुली से, और जब वो कनेक्टेड है तो उसको अपन ने इधर कनेक्ट कर दिया। बोलो यस और नो एवरीवन, देख रहे हो आप। और फाइनली ये वाली पुली अपन ने इधर फिक्स्ड सपोर्ट पे करी। अब सुनना ध्यान से, पांच घंटे होने वाले हैं सर, ठीक है। यहां पर इसमें टेंशन टी है तो इस रस्सी में भी टेंशन टी होगा, तो यहां पर टेंशन कितना होगा बेटा, टू टी होगा, तो यहां पर भी टेंशन टू टी होगा, तो इसमें टेंशन डबल यानी कि टू टी का डबल यानी कि फोर टी होगा, यहां फोर टी होगा तो यहां पर भी फोर टी होगा। अब देखो इस वाले ब्लॉक के पास टेंशन कितना टी, लेकिन इस वाले ब्लॉक के पास tension four plus two six plus one seven. तो बच्चों अगर इसका एक्सलरेशन मैंने कहा मान लीजिए नीचे ए है, तो इसका एक्सलरेशन अगर आप बोल रहे हो कि ऊपर होगा ए टू होगा, तो पता है ए टू कितना होगा, तो आप बोलोगे sir T one A one is equal to T two A two होना चाहिए इस लॉजिक के हिसाब से। तो टी वन मेरा टी है, एक्सलरेशन मेरा ए है, टी टू मेरा सेवन टी है, एक्सलरेशन ए टू निकालना है, तो ए टू की वैल्यू आ जाएगी ए बाई सेवन। टेंशन जितने गुना ज्यादा होगा एक्सलरेशन उतने गुना कम होगा। एवरीवन, टेंशन जितने गुना कम होगा, टेंशन जितने गुना कम होगा एक्सलरेशन उतने गुना ज्यादा होगा। बोलो यस और नो। टेंशन जितने गुना कम होगा एक्सलरेशन उतने गुना ज्यादा होगा। टेंशन जितना ज्यादा होगा, जितने गुना ज्यादा होगा एक्सलरेशन उतने गुना कम होगा। जिस फैक्टर से टेंशन मल्टीप्लाई होगा एक्सलरेशन उसी फैक्टर से डिवाइड होगा। तुम ऐसे याद रख लो, ठीक? क्लियर है? डन? क्लियर है बेटा सबको? चलिए आगे आ जाइए। नेक्स्ट अब आता है अगला चैप्टर जिसका नाम है फ्रिक्शन। अब अगला जिसका नाम है फ्रिक्शन, क्या लगता है कब तक खत्म कर पाएंगे? अभी तो फ्रिक्शन पे पहुंचे यार, फ्रिक्शन उसके बाद में वर्क एनर्जी पावर, फिर सर्कुलर मोशन, ठीक है। <laughs> ठीक है, थोड़ा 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 तो ऐसा होता है। हाँ यार, लाइक्स बड़े कम नहीं रखे तुमने, बाईस सौ तक ही पहुंचा है। हाँ यस, जो फ्रिक्शन है बेटा ये होता है आपका कैसा, तो सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है। फ्रिक्शन कैसा होता है? सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, पहली चीज। दूसरा ये क्या करता है? अपोज करता है। क्या करता है बेटा? अपोज करता है रिलेटिव स्लाइडिंग को। अपोज करता है किसको बेटा? रिलेटिव स्लाइडिंग को अपोज करता है। दो बातें क्लियर हो गई, ठीक है। फ्रिक्शन होता क्या है? तो जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन होता है वो directly proportional to normal reaction होता है। जब आप यहां पर क्या करते हो बेटा, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाते हो, एक कांस्टेंट लगता है जिसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। क्या कहते हैं बेटा इसको हम? कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। गॉट द पॉइंट एवरीवन? क्या कहेंगे बेटा इसको अपन? कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहेंगे, राइट, ठीक है। म्यू की वैल्यू, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। और ये कैसा होता है बेटा? ये होता है सरफेस डिपेंडेंट, ठीक है, अलग-अलग सरफेस का सरफेस डिपेंडेंट होता है, सरफेस डिपेंडेंट होता है। मोर रफ, जितना ज्यादा रफ होगा, मोर रफ होगा तो ये भी क्या होगा बेटा, मोर होगा। तो more rough more mu everyone, ठीक है, more rough more mu, clear, यहां तक समझ आ गया, ठीक है। अब देखिए फ्रिक्शन लगता किधर है, तो जिस तरफ स्लाइडिंग होने की कोशिश, जिस तरफ रिलेटिव स्लाइडिंग होती है, बस उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्रिक्शन एक्ट करता है, ठीक है। तो फ्रिक्शन रिलेटिव स्लाइडिंग को अपोज करता है, लेकिन फ्रिक्शन चलने में मदद भी करता है। फ्रिक्शन चलने में मदद, हम जमीन पर चल पाते हैं बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन ओनली। अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो हम चल ही नहीं पाते। तो ये लॉजिक भी क्लियर हो रहा है सब लोगों को कि फ्रिक्शन क्या चीज है और कैसे है और क्यों है, राइट। अब बेटा देखो, अगर इतनी बातें क्लियर हो गई तो हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। फ्रिक्शन जो होता है, तीन तरह की चीजें फ्रिक्शन में हो सकती है। फ्रिक्शन स्टैटिक होता है, फ्रिक्शन स्टैटिक होता है, फ्रिक्शन काइनेटिक होता है, फ्रिक्शन लिमिटिंग होता है। फ्रिक्शन में तीन बातें बेटा, फ्रिक्शन में तीन बातें, राइट। जैसे यहां पर आपने एक ब्लॉक लिया और उस ब्लॉक के ऊपर आपने, उस ब्लॉक का आपने बोला कि यार पांच केजी का ब्लॉक है, यहां पर उसका कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आपने बोला पॉइंट थ्री। कितना फ्रिक्शन इस सरफेस पर मैक्सिमम लगेगा, तो पता है कैसे निकालते हैं। मान लो मैं इसको ऐसे खींचने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, तो यहां पर यह बोलेगा कि देखो फ्रिक्शन कितना हो सकता है, नॉर्मल एन वो होगा एम जी के बराबर, तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट थ्री इंटू में फाइव इंटू में टेन, तो ये कितना हो जाएगा बेटा आपका यहां पर पंद्रह न्यूटन एवरीवन।
कितना हो जाएगा बेटा? 15 न्यूटन। तो F की वैल्यू 0 से 15 तक, F की वैल्यू अगर 0 तो फ्रिक्शन 0, F की वैल्यू अगर 0 तो फ्रिक्शन 0, और F की वैल्यू अगर 0 से 15 के बीच में तो फ्रिक्शन स्टैटिक होगा, और F अगर 15 से ज्यादा हो गया, F अगर 15 हुआ तो फ्रिक्शन लिमिटिंग होगा, और F अगर 15 से ज्यादा हो गया तो फ्रिक्शन काइनेटिक होगा। फ्रिक्शन में तीन चीजें हैं बेटा, फ्रिक्शन में तीन चीजें हैं, कम ऑन एवरीवन, क्या क्या तीन चीजें भाई? फ्रिक्शन यहां पर स्टैटिक होगा मतलब एफ एस होगा, फ्रिक्शन यहां पर लिमिटिंग यानी कि, अ, मैक्सिमम होगा, और फ्रिक्शन यहां पर क्या होगा बेटा? काइनेटिक होगा। तो यदि आप बात कर रहे हैं कि अप्लाइड फोर्स कैसा हो जाए आपका, लेस देन, अप्लाइड फोर्स क्या हो जाए बेटा, less than F limiting, maximum friction से, मैक्सिमम फ्रिक्शन से कम है अगर अप्लाइड, तो हम यहां पर बोलेंगे फोर्स कैसा होगा, फ्रिक्शन फोर्स कैसा होगा बेटा, नेचर में स्टैटिक, और वो अप्लाइड के बराबर होगा। प्लीज रिमेंबर दिस। जैसे इस डायग्राम में अगर मैं फोर्स कितना लगाऊं बेटा, 8 न्यूटन, अगर मैंने इधर लगाया 8 न्यूटन तो यहां पर फ्रिक्शन भी कितना होगा, 8 न्यूटन होगा। ऐसा नहीं कि वो 15 पे पहुंच जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मेरा यहां पर एफ अप्लाइड कहां हो जाता है, लिमिटिंग के बराबर, तो यहां वो सिचुएशन होगी अगर एफ अप्लाइड मेरा क्या हो गया बेटा, एफ लिमिटिंग के बराबर हो गया, तो अब ब्लॉक वर्ज ऑफ मोशन पे आ गया, यानी कि कभी भी मूव कर सकता है, मूव कर सकता है या फिर कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करेगा क्योंकि नेट फोर्स जीरो हो गया। राइट एवरीवन, टाइम स्टैंप दे देंगे बेटा। और अगर आपका एफ अप्लाइड क्या हो जाता है बेटा, मोर देन एफ लिमिटिंग हो जाता है, तो फिर आपका फ्रिक्शन जो है वो एफ के के बराबर होगा, तो फ्रिक्शन आपका एफ के के बराबर होगा, और एफ के की जो वैल्यू होती बेटा वो होती म्यू के इंटू में नॉर्मल रिएक्शन, जहां पर म्यू के को हम क्या बोलते हैं बेटा, कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन। और, अ, एफ एस यहां पर एफ लिमिटिंग कितना होगा, तो एफ लिमिटिंग को तो आप लिखोगे कि सर वो हो जाएगा आपका म्यू एस इंटू में एन, जहां पर एस क्या होगा, static coefficient of friction. Mu S की वैल्यू हमेशा म्यू के से ज्यादा होगी, नहीं गिवन है तो फिर हम यहां पर सेम ले लेते हैं बेटा, ठीक है, नहीं गिवन है तो फिर हम सेम ले लेते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ, बांके बिहारी जी की फोटो क्या, नहीं सावरिया सेठ की फोटो है पीछे, नहीं नहीं वो, अम, श्रीनाथ जी हैं, श्रीनाथ जी हैं, ठीक है। आइए जरा आगे बात करते हैं। तो यहां पर क्या होगा बेटा, यहां पर क्या होगा, ऑफिस है, ऑफिस में ऐसे क्लास ले रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, ये इस तरह से आपने देखा, यहां पर होगा फ्रिक्शन, यहां पर होगा एफ अप्लाइड। सब लोग ध्यान से देखिएगा, एक एक करके सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी बहुत अच्छे से।
है ना एवरीवन। तो अब क्या होगा बेटा, अगर यहां पर फ्रिक्शन है तो जब आप यहां पर इसको देखोगे, ये स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जब तक एफ की वैल्यू बढ़ेगी फ्रिक्शन बढ़ेगा, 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 और बढ़ के पहुंचेगा कहां तक बेटा, एफ लिमिटिंग तक। बढ़ के कहां तक पहुंचेगा बेटा, एफ लिमिटिंग तक। वहां से फिर एकदम से नीचे गिरेगा और नीचे गिर के फिर कांस्टेंट हो जाएगा, and that is equal to F K, that is equal to F K बेटा। ये वाली वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, एफ के के बराबर हो जाएगी। इसीलिए हम फ्रिक्शन को सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स कहते हैं। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? ठीक है, तो ये पहला कॉन्सेप्ट, पहला कॉन्सेप्ट हमारा फ्रिक्शन में यहां तक क्लियर हुआ। दूसरे कॉन्सेप्ट पर आ जाते हैं जिसमें अपन बोल-, बात करेंगे बेटा, ठीक है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन की। किसकी बात करेंगे बेटा? Second concept is angle of friction. Second concept क्या होगा बेटा हमारा, एंगल ऑफ फ्रिक्शन होगा। एंगल ऑफ फ्रिक्शन पर जब आप चर्चा करेंगे तो क्या होगा, यहां पर अगर आपने सरफेस के ऊपर कोई ब्लॉक रखा जिसका मास एम है, अगर आप इसे खींचने की कोशिश कर रहे हो किसी फोर्स से, तो बेटा इसके ऊपर एक तो होगा नॉर्मल रिएक्शन, बोलो यस और नो, जो कि ऊपर की तरफ होगा, और एक होगा यहां पर इस तरफ फ्रिक्शन जो कि यहां पर एफ होगा, और इस नॉर्मल और एफ का रिजल्टेंट, इस नॉर्मल और एफ का रिजल्टेंट यहां पर आप जब ऑब्जर्व करेंगे तो वो रिजल्टेंट आपको दिखेगा इस तरह से। एवरीवन, सब लोग देख पा रहे हैं, ये क्या होगा, रिजल्टेंट होगा। और ये जो रिजल्टेंट होगा बेटा, this resultant is nothing but equals to, ये होगा एन का स्क्वायर प्लस होगा एफ का स्क्वायर। यहां पर जो एफ होगा बेटा उसको म्यू एन लिखेंगे, तो आर इज इक्वल्स टू आपको लिखना होगा। आप नेक्स्ट क्लास के लिए मुझे ये बताइएगा, आप नेक्स्ट क्लास के लिए मुझे ये बताइएगा कि should I come, uh, with the hand written notes और उसी से रिवाइज करवाऊं, या फिर जिस तरीके से मैं करवा रहा हूं दिस इज ओके, ठीक है। That's what I wanted, uh, to know from your end. तो कल तो नहीं, कल के दिन एक थोड़ा सा रेस्ट कर लूंगा मैं भी, थोड़ा सा आराम भी हो जाएगा, थोड़ी सी चीजें तैयार भी हो जाएंगी। परसों हम दोबारा अगली क्लास करेंगे। दो, मुझे मालूम है कि आपकी क्लास जो है वो 14 अप्रैल की शेड्यूल है बेटा, लेकिन उसको एक दिन हम पहले करेंगे, प्रीपोन करेंगे, ठीक है ना, ताकि हमें चीजें जल्दी कंप्लीट भी करनी है। मैंने बहुत सारी क्लासेस आज की उसमें बताई हैं, राइट। चलिए, तो यहां पर हम लिखेंगे सर ये हो जाएगा एन स्क्वायर प्लस ये होगा बेटा म्यू स्क्वायर और साथ में आएगा एन स्क्वायर। तो यहां से एन स्क्वायर आपका बाहर आके अंडर रूट में क्या बचेगा, वन प्लस म्यू स्क्वायर। और इसी से हमको पता चलता है, इसी से हमको पता चलता है कि जो हमारा कॉन्टैक्ट फोर्स है वो बड़ा या बराबर हो सकता है किसके बेटा, एमजी के। ये वो कंडीशन है, अगर मान लो कोई खींचेगा ही नहीं तो फ्रिक्शन लगेगा ही नहीं, तो कॉन्टैक्ट फोर्स किसके बराबर हो जाएगा, आर की वैल्यू एन के बराबर हो जाएगी, एन मतलब एमजी। और अगर किसी ने खींचा तो फिर कितना खींचा उस हिसाब से हम यहां पर बोलेंगे ये वैल्यू होगा M G under the root of one plus mu square बेटा। इस पे पी वाई क्यू आ चुका है, आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है एवरीवन।
साथ में एंगल ऑफ कांटेक्ट निकालने चले थे। एंगल ऑफ कांटेक्ट कितना होगा, इस एंगल को हम थीटा बोलेंगे, तो हम बोलेंगे sir angle of contact would be tan theta, और टेन थीटा यहाँ पर होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि एफ डिवाइडेड बाय क्या होगा बेटा, एन होगा। एफ की वैल्यू म्यू इनटू में एन होगी, नीचे यहाँ पर भी एन होगा, एन से एन कैंसिल होगा, तो बच्चों टेन थीटा की वैल्यू म्यू के बराबर होगी। किसके बराबर होगी, म्यू के बराबर होगी। Am I right everyone? Clear? यहां तक समझ आ गया? तो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट समझ में आ गया बेटा। उसी तरह से होता है एंगल ऑफ रिपोज। उसी तरह से क्या चीज होती है बेटा, एक होता है यहां पर आपका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आएगा एंगल ऑफ रिपोज। एक कॉन्सेप्ट क्या आएगा बेटा, जिसको अपन बोलेंगे angle of, angle of repose, ठीक है ना। क्या बोलेंगे बेटा उसको अपन, एंगल ऑफ रिपोज। क्या होता है एंगल ऑफ रिपोज? तो जब किसी ऑब्जेक्ट को अपन किसी इंक्लिनेशन पे रखते हैं तो एक ऐसा एंगल जहां पे ऑब्जेक्ट को इंक्लाइन करने के बाद में वो वहां से क्या कर जाता है, स्लाइड कर जाता है। जैसे हम आपको बताते हैं एक्सपेरिमेंट करके, हम आपको बताते हैं एक्सपेरिमेंट करके। हमारा एसी का रिमोट है भैया, ठीक है, ऐसे हॉरिजॉन्टल रखा, ठीक है, प्लेटफॉर्म के ऊपर, एंगल बढ़ाया, एंगल बढ़ाया, एंगल बढ़ाया, एंगल बढ़ाया, एंगल बढ़ाया, देखो स्लाइड नहीं किया, एंगल बढ़ाया, एंगल बढ़ाया, एंगल बढ़ाया, अब स्लाइड किया। आई बात समझ में? तो हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल इसका बना प्लेटफॉर्म का, इसी को एंगल ऑफ रिपोज कहते हैं। वो न्यूनतम एंगल जहां पर ऑब्जेक्ट क्या कर जाता है, स्लाइड कर जाता है। तो जब स्लाइड कर रहा है तो फ्रिक्शन कहां लगेगा, पीछे की तरफ। आगे कितना यहां पर फोर्स लगा होगा, तो आप बोलेंगे sir M G sine theta, M G sine alpha. Friction कितना लगा होगा, तो फ्रिक्शन लगा होगा म्यू इनटू में एन, और एन का value M G cos alpha होगा। लिमिटिंग कंडीशन में जब हम बोल रहे हैं कि कांस्टेंट वेलोसिटी से जाना चाहिए, मतलब एक्सेलरेशन होगा जीरो, तो ये तो तभी संभव है जब एम जी साइन अल्फा खींचने वाला और mu M G cos alpha उसको रोकने वाला बराबर हो। एम जी एम जी कैंसिल हुआ, तो यहां से बच्चों टेन अल्फा का वैल्यू भी किसके बराबर आ गया, म्यू के बराबर आ गया। मतलब हमको पता चला कि sir angle of contact, angle of friction और एंगल ऑफ रिपोज दोनों क्या होते हैं बेटा, बराबर होते हैं। बोलो यस और नो। ये बात भी सबको चमक गया, बढ़िया, क्लियर है बच्चों? गुड, वेरी गुड, यहां तक क्लियर हो गया सब लोगों को। कहीं किसी को कोई परेशानी, कहीं किसी को कोई कंफ्यूजन बेटा नहीं है। चलिए अब पुली ब्लॉक प्रॉब्लम जैसे हम लोगों ने लॉज ऑफ मोशन में पढ़े थे, वैसे यहाँ पर कई सारे, अ, सवाल बन सकते हैं। एक सवाल बहुत फेमस होता है बेटा जो यहाँ पर फ्रिक्शन में आता है, वो मैं आपको करा देता हूँ। फिर फ्रिक्शन से रिलेटेड सर्कुलर मोशन के बहुत सवाल बनते हैं, तो वो तब करेंगे जब हम सर्कुलर मोशन पर जाएंगे बेटा, ठीक है ना। मैं, अ, फ्रिक्शन कराने के बाद में पहले वर्क एनर्जी पावर करवाऊंगा, उसके बाद फिर मैं सर्कुलर मोशन करवाऊंगा, ठीक है, क्योंकि सर्कुलर मोशन में फिर, या फिर एक काम करते हैं, सर्कुलर मोशन को दो पार्ट में तोड़ते हैं। हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन हम अभी कर लेंगे और वर्क एनर्जी पावर के साथ वर्टिकल सर्कुलर मोशन करेंगे, ठीक है। आज का लेक्चर खत्म करने के बाद में आप जाइए और पीवाईक्यू सवाल सॉल्व करिए। आपके पीवाईक्यू में एक भी अगर ऐसा कॉन्सेप्ट हो जो मैंने क्लास में डिस्कस नहीं किया तो फिर बता दीजिएगा कमेंट करके, एक भी सवाल, ठीक है। एक एक चीज, मतलब एक एक चीज आपको इत्मीनान से बता रहे हैं बेटा, ठीक है ना। देखिए क्या होता है कि यदि कोई भी ब्लॉक जो है ऊपर से स्लाइड जब करेगा, कोई भी ब्लॉक जब ऊपर से क्या करेगा बेटा, स्लाइड करेगा, और साथ ही साथ यहाँ पर ये सरफेस कैसा होगा, ये सरफेस आपका रफ भी होगा, ये सरफेस आपका रफ भी होगा। तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, यहाँ पर आपका जो है ना एम जी का साइन थीटा नीचे की तरफ लगेगा और ऊपर की तरफ जो है बच्चों वो लगेगा यहाँ पर फ्रिक्शन फोर्स। ऊपर की तरफ क्या लगेगा, फ्रिक्शन फोर्स। आप, आ, सवाल इसके लेक्चर के बाद में कल का आपके लिए होमवर्क रहेगा कि आप पीवाईक्यू सॉल्व कर लेना लास्ट टेन इयर्स के, ठीक है ना, लास्ट टेन ईयर के पीवाईक्यू सॉल्व कीजिएगा। तो एम जी साइन थीटा, अब यहां पर जो आपने थीटा लिया है, दिस थीटा इज, मैं क्या बोल रहा हूं बेटा, ये हो गया आपका मोर देन, मोर देन यहां पर, अच्छा इसको ऐसे लिख देते ना, इसको ऐसे लिख देते तो आपको कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। जो टेन थीटा का वैल्यू है वो लेस देन यहां पर क्या हो गया बेटा, टेन थीटा का वैल्यू यहां पर मोर देन, टेन थीटा का वैल्यू मोर देन म्यू हो गया। मतलब कि एंगल ऑफ जो आपका रिपोज है उससे ज्यादा एंगल है, ये एंगल ऑफ रिपोज से ज्यादा एंगल है। तो यहां पर अगर आपने ऐसा देखा तो एक्सेलरेशन कितना होगा, तो एक्सेलरेशन होगा नेट खींचने वाला कौन है बेटा, एम जी साइन थीटा, रोकने वाला कौन है बेटा, माइनस का mu M G cos theta, और नीचे क्या लिखोगे यहां पर टोटल मास। तो एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या आ जाएगी, जी को करेंगे कॉमन, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा साइन थीटा माइनस का म्यू यहां पर कॉस थीटा। क्या ये बात समझ में आ रही है सब लोगों को, एवरीवन क्लियर है बेटा? अगर यहां से यहां तक आने का लेंथ अगर एल है तो टाइम कितना लगेगा, जब वो यहां पर पहुंचेगा तो टाइम कितना लगेगा, उसकी स्पीड कितनी होगी, ये सारी बातें पूछी जा सकती है। तो टाइम उसको लगेगा बेटा under the root of, time उसको लगेगा under the root of two L divided by A, और उसकी स्पीड होगी बेटा under the root of, under the root of two A, और अपन लिखेंगे बेटा यहाँ पर एल, ठीक है। अगर ये u is equals to zero से चला हो तो, u is equals to zero से चला हो तो, is that clear? Telegram channel पर मिल जाएगी बेटा, ठीक है। माही सर physics करके आप सर्च करेंगे, you will get the Telegram channel also. और अभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की, इसलिए परेशान मत होइए, ठीक है। क्लियर है? फ्रिक्शन में यहां तक बात समझ में आ रही है? फ्रिक्शन में जो और सवाल बहुत अच्छे आते हैं, फ्रिक्शन में जो कनेक्ट करके सवाल बनते हैं वो ये है बेटा कि यहां पर, यहां पर आपको ये बोला गया है, जस्ट अ मिनट, अभी मुझे ध्यान में आता, मैं एकदम से बिल्कुल ब्लैंक हो गया, ठीक है।
आठ बजे से पढ़ा रहे हैं यार लगातार, ठीक है, चलिए बैठ, खैर कोई बड़ी बात नहीं है, आठ बजे से लगातार पढ़ा रहे हैं, आप बच्चे भी तो पढ़ ही रहे हैं ना, आप भी तो मेहनत कर ही रहे हैं ना, तो हो ही जाता है ऐसा, ठीक है। चलिए आ जाइए ज़रा अगले उस एस्पेक्ट पे बात करते हैं। अगले जो सवाल आते हैं बेटा वो ये आते हैं कि यहाँ पर आ, उससे रिलेटेड ये हॉरिजॉन्टल आपने हॉरिजॉन्टल सॉरी वर्टिकल वर्टिकल आपने वॉल ली और यहाँ पर आपने क्या किया बेटा, एक ब्लॉक रखा और इस ब्लॉक का कुछ मास है से एम, तो यहाँ पर कितना मिनिमम फोर्स आपको जो है आ, आ, लगाना पड़ेगा एफ, सो दैट ये ब्लॉक यहाँ पर क्या हो जाए, ये ब्लॉक आपका रहे यहाँ पर रिमेन्स एट रेस्ट। ये ब्लॉक किस पे रहना चाहिए बेटा, रिमेन्स एट रेस्ट। तो इसके रेस्ट पे रहने के लिए जितने फोर्स से आप इसको धक्का दोगे उतना ही इसके ऊपर नॉर्मल आएगा, जितने फोर्स से आप इसको धक्का दोगे उतना ही इसके ऊपर क्या आएगा बेटा, नॉर्मल आएगा। अब ये अपने सेल्फ वेट एमजी से नीचे गिरना चाहता है तो इसको रोकने के लिए फ्रिक्शन कहां लगेगा, ऊपर की तरफ, ठीक है। तो हमें ये बोलना पड़ेगा कि sir friction should be more than equal to क्या होना चाहिए सर, एमजी। और फ्रिक्शन को क्या लिखोगे सर यहाँ पर, म्यू इंटू में N should be more than equal to mg। और एन क्या होगा, एन तो एफ के बराबर होगा, इसलिए more than equal to mg। तो यहाँ पर जो एफ का वैल्यू है should be more than equal to, आप बोलेंगे self weight divided by mu, इसके बराबर या इससे बड़ा होना चाहिए। अगर इससे छोटा हुआ तो ये ब्लॉक स्टेशनरी नहीं रह पाएगा। ये एक कंडीशन हमने यहाँ पर बिल्ड करके रख ली। क्या ये बात सबको समझ में आ गई एवरीवन? बोलो यस और नो। चमका सबको, चमका सबको, क्लियर है बेटा? ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट बेटा। इस तरह के सवाल भी आपको देखने को मिले होंगे, इस तरह के सवाल भी आपको देखने को मिले होंगे कि सर यहां पर एक टेबल है, यहां पर एक टेबल है और टेबल पे यहां पर हमने पुली लगा के रखी है और पुली से इधर एक आपका ब्लॉक है और वो ब्लॉक यहां पर उसका कुछ मास है से एम, ठीक है। और यहां पर आपको बोला गया है कि यहां पर एक ब्लॉक है इस तरह से जो रखा हुआ है रेस्ट पे, ठीक है। तो इस m का मिनिमम, इस m का मैक्सिमम वैल्यू, इस m का मैक्सिमम वैल्यू कितना हो सकता है, maximum value so that, so that system, so that system remains, so that system remains at rest. क्या ये बात सबको समझ में आती है? Maximum value so that system remains at rest. और यहां पर ये क्या है बेटा आपका कैपिटल एम है। मासेस कुछ भी हो सकते हैं, देखो M1 और M2 भी लिखा हो जा सकता है, ठीक है ना। मैं या तो सवाल के फॉर्म में लिखूं या फिर मैं अननोन के फॉर्म में लिखूं। I am deriving the formulas, that is why मैं अननोन के फॉर्म में बोल रहा हूं। तो देखो ये वाला अपने सेल्फ वेट एमजी से नीचे खींचने की कोशिश करेगा सिस्टम को, उतना ही इसमें टेंशन आ जाएगा और वही टेंशन यहां पर आएगा। ये टेंशन जब इसको खींचने की कोशिश करेगा तो ये सरफेस जो कि रफ है इसको रोक के रखेगा, बोलो यस और नो।
तो कितना मैक्सिमम यहां पर फ्रिक्शन आ सकता है? तो मैक्सिमम फ्रिक्शन आ सकता है म्यू कैपिटल एम जी के बराबर, उतना ही मैक्सिमम टेंशन हो सकता है। तो हम बोलेंगे sir tension T should be less than और equal to mu capital M G, तभी तो सिस्टम कैसा रहेगा बेटा, रेस्ट पे रहेगा। एवरीवन बोलो यस और नो, ठीक है। और टी की वैल्यू किसके बराबर है बेटा, स्मॉल एम जी के बराबर है, should be less than equal to क्या हो जाएगा, म्यू कैपिटल एम जी। अब आपने जी से जी क्या कर देना है, इस कैंसिल, तो स्मॉल एम का वैल्यू होना चाहिए less than equal to mu into capital M, mu into capital M, बोलो यस और नो, ठीक है। आई बात समझ में, यहां तक क्लियर है। अब देखो इसी सवाल को और थोड़ा सा ऊपर उठाते हैं। अगर यहां पर कंडीशन है बेटा, if, if small m is more than mu into capital M, ठीक है, then system will accelerate, then system यहां पर क्या करेगा बेटा, देन सिस्टम का एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा। तो बताइए कि वो एक्सेलरेशन होगा कितना, तो बताइए वो एक्सेलरेशन होगा कितना। तो भाई सिंपल सी बात है यार, एक्सेलरेशन निकालने के लिए क्या करोगे, लिखोगे एफ नेट डिवाइडेड बाय क्या लिखोगे, मास टोटल। एफ नेट को जब लिखोगे तो क्या लिखोगे कि यहां पर ये एम जी इधर नीचे खींचना चाहता है और ये म्यू एम जी उसको रोकना चाहता है, तो तुम्हें लिखना पड़ेगा small M G minus mu capital M G और होल डिवाइडेड बाय क्या करोगे बेटा, यहां पर टोटल मास यानी कि capital M plus small M कर दोगे। <clears throat> आ गया कि नहीं आ गया, बोलो यस और नो एवरीवन। आ गया, आ गया समझ में, बहुत बढ़िया। अब देखो यहां से आगे बढ़ते हैं, अब देखो यहां से आगे बढ़ते हैं। तो अब आपको यह समझ में आ गया, अब आपको यह समझ में आ गया कि यार इस सवाल में ना, इस सवाल में अगर ये टेबल है, यहाँ पर ये पुली हमने लगा के रखी है, यहाँ पर अगर हमने स्मॉल एम को हैंग करके रखा हुआ है और ये स्मॉल एम अगर इस ब्लॉक को स्लाइड कर पा रहा है, तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि बताइए, बताइए इफ कंडीशन ऐसी बेटा, if small m is more than mu into capital M, then, then additional, then additional mass, additional mass M1 on capital M is कितना होगा। सवाल समझ में आ रहा है बेटा एवरीवन? क्लास कब तक लोगे यार? Work energy power, work energy power खत्म करके, है ना, वर्क एनर्जी पावर खत्म करके और फिर जो है फिर शायद अपन ब्रेक कर दें, ऐसा कर ले क्या?
या रोटेशन तक चलते ही देते हैं, रोटेशन अब देखते हैं, जा, चलने दो, चलने दो जब तक मुझे, ठीक है। बीच में मैं अभी एक थोड़ा सा, एक, एक छोटा सा ब्रेक लूंगा पांच मिनट का बस, ठीक है ना। बहुत जोर से भूख लग रही है क्योंकि सुबह से कुछ खाया नहीं, पाँच छः घंटे हो गए लगातार बोलते हुए। I was thinking that कि मैं यहाँ तक सारा खत्म कर दूंगा, बट वो हुआ नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर एडिशनल इसके टॉप पर जो मास रखना है वो m1 है, और इस m1 की कितनी वैल्यू होगी मिनिमम, सो that system यहाँ पर आ, रहना चाहिए कैसे बेटा, रेस्ट पे। सो that system कैसा हो जाएगा बेटा, सो that system remains होना चाहिए एट रेस्ट। क्लियर है, अंडरस्टूड? ठीक है। तो आइए जरा क्या करेंगे बेटा, अभी ये सिस्टम रेस्ट पे रहना चाहिए, ये सिस्टम रेस्ट पे रहना चाहिए। तो सिस्टम रेस्ट पे रहने के लिए self weight small M G नीचे लगेगा और उतना ही, उतना ही इसमें टेंशन आएगा, उतना ही वो टेंशन इस रस्सी में भी आएगा। यहां पर ऑलरेडी कैपिटल एम है, तो ये जो टेंशन है ये बराबर या छोटा होना चाहिए अवेलेबल फ्रिक्शन से, बोलो यस और नो। और फ्रिक्शन किसी भी सरफेस पर जब तुम्हें फ्रिक्शन लिखना हो तो तुम एक काम कर देना, वहां का म्यू और इनटू में उस सरफेस के ऊपर जो टोटल वजन रखा हो वो, वो सरफेस के ऊपर जितने मासेस रखे हैं वो सबको एक साथ करके और लिख दो। क्लियर है कि नहीं? क्लियर है बेटा? तो यहां पर हम बोलेंगे इस कंडीशन के लिए कि टेंशन टी शुड बी क्या होना चाहिए sir, should be less than और equal to mu capital M और प्लस यहाँ पर एम वन इंटू में लिखेंगे जी, और ये क्या होना चाहिए बेटा, यहाँ पर आपका M G should be less than और इक्वल टू ये हो जाएगा म्यू, दिस वुड बी कितना बेटा म्यू, और ये क्या होगा बेटा capital M plus small M one into में जी, जी से जी आपने कैंसिल आउट किया तो यहाँ पर स्मॉल एम के कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा म्यू, और इसमें से माइनस होगा capital M, this should be less than equal to M one, यानी कि एटलीस्ट इतना तो होना ही चाहिए। अगर एम वन की वैल्यू इस वैल्यू से छोटी हुई तो ये सिस्टम रेस्ट पे नहीं रह पाएगा। तो समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है क्या किया था, ये किया था इस सरफेस पर फ्रिक्शन चाहिए कितना होगा, तो इसके ऊपर देखो टोटल मासेस कितने हैं, capital M plus small M one, right everyone? ठीक है, समझ आ गया, समझ आ गया अश्विन बेटा। इस सरफेस के ऊपर देखो capital M plus small M one रखा है, तो कितना टोटल फ्रिक्शन होगा बेटा, mu into capital M plus small M one into में जी। ये स्मॉल एम इसको खींचने की कोशिश करेगा लेकिन टेंशन उसको रोक लेगा। टेंशन कितना मैक्सिमम हो सकता है बेटा, इस फ्रिक्शन के बराबर, इससे ज्यादा हो नहीं सकता। वही हमने लिखा यहां पर, इक्वेट कर दिया, सॉल्व कर लिया, आंसर आ गया।
क्लियर है? अगर m1 की वैल्यू इससे ज्यादा हुई तो तो अच्छी बात है ना, कम से कम इतना चाहिए, कम से कम 5 केजी चाहिए। अब 5 की जगह 7 रख दो, 50 रख दो, 500 रख दो, अच्छी बात है ना, लेकिन मिनिमम। क्लियर है? अंडरस्टूड एवरीबॉडी? सबको समझ आया? चलिए अब एक कॉन्सेप्ट और होता है यहाँ पर, फिर फ्रिक्शन हमारा कंप्लीट होता है बेटा। कॉन्सेप्ट होता है कि एक टेबल है और टेबल के ऊपर रखी है चेन बेटा। टेबल के ऊपर क्या रखी है? चेन रखी है। टेबल, टेबल के ऊपर क्या रखी है? चेन। और चेन को जब हमने देखा तो चेन यहाँ पर लटकती हुई है नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो लटकता हुआ पोर्शन है वो स्मॉल एल है। और टोटल चेन कितनी है बेटा? टोटल लेंथ है यहाँ पर, टोटल लेंथ है कैपिटल एल, टोटल मास है M. Is that clear? Total mass को कैपिटल एम कर देते, चलो टोटल मास है आपका कैपिटल एम। तो पूछा है, और अगर यहाँ ये सरफेस आपका रफ है जिसकी वैल्यू म्यू है, तो ऐसे पूछा जाता है बेटा small L divided by capital L into में 100 ये कितना होगा, तो इसका फॉर्मूला होता है mu divided by 1 plus mu into में 100। क्या ये आप ध्यान रखेंगे everyone? Mu divided by 1 plus mu, क्या ये आप ध्यान रखेंगे एवरीवन? क्लियर है? चलो, सो यहां तक था आपका फ्रिक्शन। फ्रिक्शन से रिलेटेड भी सारी बातें समझा चुके हैं बेटा। अब एक चीज, एक चीज और है यार, वो ट्रक वाला प्रॉब्लम है ना, कई बार वो प्रॉब्लम करता है ट्रक वाला प्रॉब्लम, वो भी बता देते हैं। तो एक आध सवाल ऐसे भी आते बेटा कि यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं एक ट्रक है और ये ट्रक या कोई गाड़ी है which is accelerating with certain acceleration a, और यहाँ पर एक ब्लॉक है जिसका मास स्मॉल एम है, ठीक है ना। तो आपसे पूछा जाता है कि ए का कितना वैल्यू होना चाहिए so that, so that small M remains at rest. बेटा 5 घंटे से हिला भी नहीं हूं मैं, मतलब जैसे बैठा हो वैसे बैठा, 5 भी नहीं, इनफेक्ट 6 घंटे होने को आया यार। तो इस कंडीशन के लिए क्या होगा, फिर से स्यूडो का कॉन्सेप्ट बेटा, स्यूडो का कॉन्सेप्ट, ठीक है। क्या कॉन्सेप्ट बेटा? स्यूडो का कॉन्सेप्ट। यहां पर जो ए है इसकी वजह से इसको स्यूडो फोर्स मिलेगा एम ए, वही इसका नॉर्मल बनेगा। तो ये अपने सेल्फ वेट एमजी से नीचे गिरना चाहेगा जिसको फ्रिक्शन अपोज करेगा। ये अपने सेल्फ वेट एमजी से गिरना चाहेगा जिसको फ्रिक्शन क्या करेगा बेटा, अपोज करेगा। तो friction should be more than equal to MG. Friction कितना होगा, म्यू इनटू में नॉर्मल, और नॉर्मल हो जाएगा एम ए के बराबर, तो should be more than equals to M G, M से एम होगा कैंसिल, तो A should be more than equal to G divided by mu. अगर एक्सेलरेशन इससे कम हुआ तो ये ब्लॉक गिर जाएगा, अगर एक्सेलरेशन से कम हुआ तो ये ब्लॉक गिर जाएगा। बोलो यस और नो? क्या बात है, क्या बात है, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं सबको? यहां तक समझ आया? यहां तक समझ आया एवरीवन?
क्लियर हो गया? जल्दी बताओ मुझे, जल्दी बताओ मुझे। ठीक है, अब अगला जो है चैप्टर वो है सर्कुलर मोशन। अगला जो चैप्टर है बेटा वो है आपका सर्कुलर मोशन, और सर्कुलर मोशन को हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, सर्कुलर मोशन को हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, लेकिन, लेकिन ठीक है, 10 मिनट का ब्रेक मैं यहां पर अनाउंस कर रहा हूं। 10 मिनट का ब्रेक है। आ, एक बज के चालीस मिनट पर हम दोबारा मिल रहे हैं। ठीक है, वन फोर्टी पी एम पर एवरीवन, वन फोर्टी पी एम पर हम दोबारा मिल रहे हैं। जो जो ड्रॉप करके जाएगा वापस आएगा, अपने साथ अपने दोस्तों को भी लाएगा। ठीक है, क्लियर है कि नहीं? मैं रिवीजन, मैं रिवीजन करा रहा हूं, आपके बेटरमेंट के लिए करा रहा हूं। तो 10 मिनट, 10 से 15 मिनट का ब्रेक, ठीक है, विल बी सिटिंग। मैं थोड़ा बहुत कुछ खा के आ जाता हूं, बहुत ज़्यादा जोर से जो है, आ, कार्विंग सी हो रही है, ठीक है, तो पु-, जाना पड़ेगा। फटाक से आता हूं मैं क्विकली, आप लोग भी फटाक से आइए, हैव समथिंग एंड उसके बाद ख़त्म करेंगे बेटा रोटेशन तक। अब शुरू करिए कहानी तो ख़त्म कर ही देते ना, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है ना, राइट एवरीवन। चलिए, coming back in just 10 minutes, coming back in just 10 minutes, okay.
यस एवरीवन, करें शुरू कहानी। सर्कुलर मोशन, सही है, सही है, गुड। चलिए आ जाइए। तो सर्कुलर मोशन की शुरुआत करते बेटा, सर्कुलर मोशन की शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ कुछ चीज़ें समझनी है। देखिए, कभी भी किसी भी रेफरेंस एक्सिस से कोई पार्टिकल समय के साथ जब मूव करता है और उसका वेरिएशन कुछ इस तरह से हो, देखना यहाँ पर अगर आपके पास कोई रेफरेंस एक्सिस है बेटा, ठीक है, ये रेफरेंस एक्सिस है, और इस रेफरेंस एक्सिस पे कोई भी पार्टिकल जब आपका यहाँ पर होता है, ठीक है, इस तरह से, तो वो वक्त के साथ यहाँ से कभी यहाँ आएगा, फिर कभी यहाँ आएगा, फिर कभी यहाँ आएगा। तो जब आप उसके उस पोजीशन वेक्टर को प्लॉट करोगे और ये एंगल अगर आपका थीटा हुआ, ये एंगल अगर आपका थीटा हुआ बेटा, और इसको आपको प्लॉट करना पड़ेगा, तो ये जो आर वेक्टर है इसके पास दो कंपोनेंट होंगे, एक इसमें होगा बेटा एक्स कंपोनेंट और एक इसमें होगा बेटा वाई कंपोनेंट। बोलो यस और नो। जो एक्स कंपोनेंट होगा उसको आप बोलोगे यहाँ पर x is equals to ये हो जाएगा जो भी रेडियस है आर, और ये हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा, और एक कंपोनेंट हो जाएगा ये वाला जिसको आप बोलोगे यहाँ पर आर साइन थीटा, और ये वाई होगा। बोलो यस और नो एवरीबॉडी। वेक्टर नोटेशन में, सर्कुलर मोशन में, सर्कुलर मोशन में जो वेक्टर नोटेशन होगा उसको सबसे पहले यहाँ पर पार्टिकल की एंगुलर पोजीशन चेंज होगी with respect to the time, और हम बोलेंगे कि जो आर वेक्टर होगा उसे लिखा जाएगा यहाँ पर आर, और ये हो जाएगा बेटा क्या, तो आप लिखेंगे sir cos of theta I cap के साथ, और प्लस हम लिखेंगे आर, यहाँ पर होगा साइन ऑफ थीटा ये जे कैप के साथ। तो ये अगर आपने ऐसा लिखा है जिसमें आप चाहें तो थीटा को क्या लिख सकते हैं आर, और ये हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा की जगह आप लिखेंगे ओमेगा टी आई कैप, और प्लस यहाँ पर आप लिखेंगे आर साइन, यहाँ पर थीटा में लिख देंगे ओमेगा टी, और ये आ जाएगा जे कैप। यहाँ पर जो थीटा होता है ना बेटा, उसे हम ओमेगा इंटू टी लिख सकते हैं। जैसे वहां पर आप बात कर रहे थे डिस्टेंस की, वैसे यहाँ पर एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है ना। तो जो ओमेगा होता है वो होता है आपका यहाँ पर थीटा डिवाइडेड बाय टाइम, ठीक है। इसे हम बोलते हैं एवरेज एंगुलर वेलोसिटी, या फिर आप इसको अगर डिफाइन करेंगे तो instantaneous angular velocity, second point यहाँ पर आपका आएगा। तो <clears throat> सेकेंड पॉइंट में पहले एक काम और करते हैं, तो x square plus y square is equal to यदि आर स्क्वायर ऐसा आपको मिलता है तो ये सर्कल का स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है बेटा, ठीक है। यदि आपके पास इक्वेशन आता है कि एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय यहाँ पर आ गया ए स्क्वायर प्लस आपके पास आ गया बेटा y square divided by b square is equal to one, तो ये स्टैंडर्ड इक्वेशन होगा इलिप्स का, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन होगा इलिप्स का, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कॉस के साथ जो लिखा है वो टर्म, साइन के साथ जो लिखा है वो टर्म दोनों सेम हो बेटा, देखो ये भी आर है और ये भी आर है, तो ये डेफिनेटली क्या बनाएगा, सर्कल बनाएगा और उसकी इक्वेशन आ जाएगी इस तरह से। पहला पॉइंट तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट, सर्कल की जब हम बात कर रहे हैं तो सर्कल में यहां पर क्या होगा, अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है। तो बेसिक पैरामीटर्स पर हमको सबसे पहले चर्चा करनी पड़ेगी और वो बेसिक पैरामीटर यहाँ पर थर्ड पॉइंट बनकर, थर्ड नहीं फोर्थ, हाँ third point, third point basic parameters. Basic parameters में सबसे पहले ओमेगा, और ओमेगा होगा यहाँ पर d theta divided by d t. इस d theta by d t, इस ओमेगा को हम क्या कहते हैं बेटा, इसको अपन कहते हैं एंगुलर वेलोसिटी। क्या कहते हैं इसको, एंगुलर वेलोसिटी। और ये जो d theta by d t होता है इसको समझाते हैं कि क्या चीज होती है, ठीक है ना। अब यहां पर ये angular velocity instantaneous angular velocity है। अगर ओमेगा एवरेज चाहिए तो फिर अपने को लिखना पड़ेगा d theta divide del theta divided by del t, ठीक है ना, del theta divided by del t. इतना ध्यान रखना बेटा कि ये जो आपका होता है एंगुलर वेलोसिटी, ये होती है आपकी वेक्टर क्वांटिटी, ये होती है आपकी वेक्टर, लेकिन ये जो है एवरेज एंगुलर वेलोसिटी, ये वैल्यू क्या है बेटा आपकी एवरेज एंगुलर वेलोसिटी, और average angular velocity is a scalar quantity, तो ये आपको पता होना चाहिए, इतनी बात है, ठीक है। अच्छा, अब एंगुलर वेलोसिटी है तो एक टर्म और होगी जिसे हम कहेंगे यहां पर आपका एंगुलर एक्सेलरेशन। तो fourth term is angular acceleration which is alpha, और वो होता है बच्चों यहाँ पर d omega divided by d t. वो बेसिकली आपको बताता है rate of change of, rate of change of क्या बताता है बेटा, rate of change of angular velocity, ठीक है ना, rate of change of angular velocity. अब ध्यान से सुनिएगा, अलग अलग केसेस वाइज डिस्कस करते हैं। सबसे पहले क्या हुआ बेटा, सबसे पहले यहां पर मेरे पास एक सर्कल है, फिर मेरे पास दूसरा सर्कल है, फिर मेरे पास तीसरा सर्कल है, फिर मेरे पास चौथा सर्कल है। ध्यान से देखिएगा, चार अलग अलग मैंने सर्कल्स लिए। इन चारों सर्कल्स में यहां पर ओमेगा, अगर मैंने यहां पर कहा कि ओमेगा मेरा डॉट है, मतलब पार्टिकल ऐसे घूम रहा है, पार्टिकल अगर ऐसे घूम रहा है तो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन में उंगलियां घुमाओ तो अंगूठा बताएगा डायरेक्शन बेटा, ठीक है। तो आपने जब अपने पेपर पे ऐसा बनाया होगा जैसा मैंने बनाया, और फिर अगर उंगलियां आप घुमा रहे होंगे तो अंगूठा बाहर आ रहा होगा, तो यहां पर ओमेगा कैसा है बेटा, डॉट है। अब अगर ये इंक्रीजिंग है, कैसा है बेटा, ये इंक्रीजिंग है, तो यहां पर अल्फा भी डॉट होना चाहिए, यानी कि अल्फा की डायरेक्शन भी सेम होगी।
वेलोसिटी अगर इंक्रीजिंग होगी तो एक्सेलरेशन और वेलोसिटी दोनों सेम डायरेक्शन में होंगे। अब यहां पर मैंने डायरेक्शन तो रोटेशन का यही बनाया, इसकी डायरेक्शन तो ऊपर है ओमेगा की, तो ओमेगा की डायरेक्शन मैंने यहां पर डॉट बनाई, लेकिन मैं उसको बोल रहा हूं कि ये डिक्रीजिंग है। तो ये डिक्रीजिंग तब संभव हो सकता है जब अल्फा उसमें कैसा हो जाए बेटा, एंटी क्लॉकवाइज हो, एंटी पैरेलल हो जाए, यानी कि जो आपका अल्फा है वो ऐसा हो जाए बेटा अंदर की तरफ। बोलो यस और नो एवरीवन। अब मैंने यहां पर आपसे कहा कि ये रहा मेरा ओमेगा। अब ओमेगा कैसा है मेरा, अंदर की तरफ ऐसे घुमाऊंगा मैं हाथ को, तो ओमेगा होगा मेरा यहां पर, ओमेगा क्रॉस है बेटा और क्रॉस इंक्रीजिंग है, ओमेगा है क्रॉस और इंक्रीजिंग। वो तभी संभव है जब अल्फा यहां पर कैसा हो सकता है, क्रॉस। और एक कंडीशन ये जिसमें अगर हमने यहां पर क्या बोल दिया कि ओमेगा मेरा क्रॉस तो है लेकिन डिक्रीजिंग है, वो तब संभव है जब अल्फा मेरा डॉट होगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? अब एक चीज है, जो ओमेगा है जो अल्फा है वो दोनों के दोनों यहां पर along the axis of rotation हमें नजर आ रहे हैं। तो हम यहां पर एक नोट पॉइंट में बताएंगे बेटा आपको एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो ओमेगा है एंड जो आपका अल्फा है आर एक्सियल वेक्टर्स। क्या बोलते हैं बेटा इनको हम? इनको हम कहते हैं एक्सियल वेक्टर्स। क्या कहेंगे बेटा इनको हम? एक्सियल वेक्टर्स कहेंगे। Omega and alpha are axial vectors. क्या ये बात सबको समझ में आ गई? इतनी बेसिक बात क्लियर है। सर्कुलर मोशन में, सर्कुलर मोशन में एक चीज और आपको बताते बेटा, नोट का पॉइंट नंबर टू, जो पोजीशन वेक्टर होगा वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा वेलोसिटी वेक्टर से, ठीक है। इसका मतलब ये होगा कि पोजीशन वेक्टर का डॉट जब भी वेलोसिटी वेक्टर के साथ किया जाएगा आंसर जीरो आएगा। जब दो वेक्टर्स आपस में परपेंडिकुलर होते हैं तो उनका डॉट भी क्या आता है बेटा, जीरो आता है, राइट। क्लियर है? बहुत बढ़िया, इतनी बात समझ में आ गई। सर्कुलर मोशन क्लियर हुआ। सर्कुलर मोशन में टाइप्स ऑफ सर्कुलर मोशन आते हैं। सर्कुलर मोशन में टाइप्स ऑफ सर्कुलर मोशन आते हैं। तो सर्कुलर मोशन दो तरह के होते हैं बेटा। सर्कुलर मोशन यहां पर भाई एक तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो गया, एक नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो गया, ठीक है। दो तरह के सर्कुलर मोशन यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो मैं दोनों को यहां पर ऐसे बाइफर्केट करा देता हूं आप लोगों को। यहां पर हम बात करेंगे, एक तो होगा आपका यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन बेटा, जिसे हम बोलेंगे यूसीएम। यूसीएम में क्या होता है, यहां पर अल्फा की वैल्यू होती है बेटा जीरो, अल्फा की वैल्यू होती है जीरो। अगर अल्फा जीरो है तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी होगा बेटा जीरो, अल्फा जीरो तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी होगा जीरो। मतलब यहां पर नेट एक्सेलरेशन केवल और केवल एक ही, नेट एक्सेलरेशन केवल और केवल एक ही होगा जो होगा सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन के बराबर। एवरीवन, तो अगर पार्टिकल सर्कल में घूमता है तो उसके पास होता है एक सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन जिसकी डायरेक्शन होती है टूवर्ड्स द सेंटर, जिसको अपन लिखेंगे एसी। और इस एसी का वैल्यू कितना होता है बेटा, तो इस एसी का वैल्यू होता है AC is equal to V square over R. क्या ये बात आपको पता है? AC is equal to V square over R. Uniform circular motion है, ठीक है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन अगर है तो AC is equal to V square over R होगा। अल्फा की वैल्यू मैं उसे बोल रहा हूं जीरो। क्लियर है? ओके, इतनी बात समझ आ गई। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जीरो हो गया, ये हो गया। अच्छा, यहां पर बेटा क्या होता है, v आपका क्या करेगा, तो v यहां पर अगर आप देखेंगे तो अगर at आपका जीरो है तो स्पीड ऑफ यहां पर क्या होगा बेटा, स्पीड जो होगी जिसे अपन बोलेंगे मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, वो कैसी रहेगी, वो कांस्टेंट रहेगी। वेलोसिटी एंड यहाँ पर जो आपका एक्सेलरेशन है दोनों ही वेक्टर कैसे रहेंगे, कांस्टेंट नहीं रहेंगे, वेरिएबल रहेंगे। मोमेंटम आपका कांस्टेंट नहीं रहेगा क्योंकि डायरेक्शन लगातार चेंज होगी। काइनेटिक एनर्जी आपकी कांस्टेंट हो जाएगी बेटा, काइनेटिक एनर्जी आपकी कांस्टेंट हो जाएगी। बोलो यस और no, come on everyone. Kinetic energy आपकी कांस्टेंट हो जाएगी। अब अगर इतनी बातें आपको समझ में आ रही हो तो मैं थोड़ा सा आगे बढ़ जाता हूं, ठीक है। तो नेट एक्सेलरेशन किसके बराबर होगा, तो नेट एक्सेलरेशन आप यहां पर बोलोगे कि सर वो एसी के बराबर होगा जिसकी value v square over R ही होगी और बाकी सारी चीजें हमारे सामने हैं, ठीक है। तो ये है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। अगला जो सर्कुलर मोशन आता है जिसे अपन कहते हैं बेटा नॉन यूसीएम, क्या होता है वो, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। इसमें सबसे पहला चेंज तो यही कि अल्फा जीरो नहीं होता है। दूसरा चेंज यहां पर यह कि अगर अल्फा जीरो नहीं है तो एटी की वैल्यू भी आर अल्फा होती है, इसलिए वो भी जीरो नहीं होगा। दोनों बातें क्लियर हो गई, ठीक है। अब अगर अल्फा आपका यहां पर कैसा है बेटा, अगर अल्फा आपका यहां पर कांस्टेंट है तो इक्वेशन ऑफ काइनेमेटिक्स यहां पर सारे यूज हो जाएंगे। इक्वेशन ऑफ काइनेमेटिक्स सारे यूज हो जाएंगे। कैसे यूज होंगे आइए बताते हैं। इक्वेशन ऑफ काइनेमेटिक्स यूज कुछ इस प्रकार से होंगे बेटा कि हमें मालूम है कि ओमेगा फाइनल अगर हमें निकालना है तो वो ओमेगा इनिशियल प्लस क्या हो जाएगा, अल्फा टी से निकलेगा, ठीक है। अगर आपको निकालना है यहाँ पर थीटा तो वो क्या हो जाएगा, ओमेगा इनिशियल इंटू में टी और प्लस क्या लिखना पड़ेगा, हाफ अल्फा टी स्क्वायर हो जाएगा। थीटा अब यहाँ पर ओमेगा फाइनल का होल स्क्वायर अगर आपको चाहिए तो वो हो जाएगा ओमेगा इनिशियल का होल स्क्वायर और प्लस क्या होगा बेटा, यहाँ पर टू अल्फा और थीटा लिखना पड़ेगा। थीटा एन अगर आप लिखोगे तो वो हो जाएगा ओमेगा इनिशियल और प्लस हो जाएगा बेटा अल्फा डिवाइडेड बाय टू और ब्रैकेट में टू एन माइनस वन। सारे की सारी चीज़ें एज इट इज वैलिड है, सारी की सारी चीज़ें एज इट इज क्या हो रही है बेटा, वैलिड है। यस और नो, यहां तक बात समझ में आ रही है। तो अगर अल्फा आपके पास कांस्टेंट है अगर अल्फा आपके पास क्या है, कांस्टेंट है, थोड़ा सा मेरे पास स्पेस नहीं बचा, मुझे इधर करना चाहिए इसको। अल्फा अगर हमारे पास कांस्टेंट चल रहा है बेटा, अल्फा अगर हमारे पास क्या चल रहा है, कांस्टेंट चल रहा है, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ही अगर अल्फा हमारे पास कांस्टेंट चल रहा है तो ये सारे इक्वेशंस वैलिड हो सकते हैं। बोलो यस और नो। तो इसीलिए theta in one second, theta in one second, theta in one time, theta in another time, ठीक है, थीटा इन अनदर टाइम, मतलब थीटा इन वन सेकेंड, फिर theta in two second, theta in three second का जो रेशियो होगा वो यहाँ पर क्या होगा, अगर पार्टिकल ने यहाँ पर जो है theta one is to theta two is to theta three का रेशियो पूछा है, so that will be one is to three is to five, वही होगा जो बातें वहां पर वैलिड होती थी। सेम टू सेम रिजल्ट बेटा, सेम टू सेम रिजल्ट, कोई कंफ्यूजन है क्या? कोई कंफ्यूजन है क्या? Same to same result is valid यहां पे ऑल्सो, ठीक है, same to same result is valid यहां पे भी, ठीक है। एक बात और है, ओमेगा को आप यहां पर क्या लिखेंगे, ओमेगा को अपन लिखेंगे total angle subtend divided by total time taken बेटा। समटाइम्स हम यहां पर क्या बोलेंगे कि ये जो ओमेगा की वैल्यू है वो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन कर रही है, एक रिवॉल्यूशन में टू पाई एंगल, तो एन रिवॉल्यूशन में टू पाई एन। अब अगर वो पर मिनट है इसलिए यहाँ पर आपको सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, जहां पर एन को हम बोलेंगे R P M, number of revolution per minute बेटा। फिर यही ओमेगा क्या हो जाता है आपका, यही ओमेगा केवल और केवल टू पाई एन भी हो जाता है, जहां पर इसको हम बोलेंगे आरपीएस रिवॉल्यूशन पर सेकेंड। अगर एन आपका आरपीएस में है तो सिक्सटी से डिवाइड नहीं होता है, अगर वो आरपीएम में है तो फिर सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। क्या यहां तक बात समझ में आ रही है? अगर आपका एटी कैसा हो गया बेटा यहां पर है, तो एटी की वैल्यू क्या होती है, AT is basically tangential acceleration और वो होता है यहाँ पर dv divided by dt। इसका मतलब ये है कि v का जो मैग्नीट्यूड है बेटा वो भी कांस्टेंट नहीं रहने वाला है, v का मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट नहीं रहेगा, जबकि यहाँ पर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में v का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहेगा। तो कितने एक्सेलरेशंस होंगे यहाँ पर, दो एक्सेलरेशन होंगे बेटा, ठीक है ना। यहाँ के सर्कुलर मोशन में देर आर टू एक्सेलरेशन, एक होगा आपका सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, एक होगा आपका यहाँ पर tangential acceleration. There are two acceleration possible, ठीक है, there are two acceleration possible, एक टेंजेंशियल और दूसरा आपका सेंट्रिपिटल। तो इन दोनों का मिला के रिजल्टेंट होगा बेटा, जो भी होगा इन दोनों का क्या होगा, जो भी होगा रिजल्टेंट इन दोनों का मिला के होगा। क्या ये बात समझ में आ रही है सब लोगों को? तो यहाँ पर हमने इसको ऐसे कनेक्ट कर लिया and then this will be the net result, net acceleration A, और नेट एक्सेलरेशन ए की वैल्यू क्या होगी, under the root of, under the root of A C का स्क्वायर प्लस क्या होगा बेटा, ए टी का स्क्वायर। आई बात समझ में क्लियर है कि नहीं? चमकता है सबको?
ठीक है, जो power delivered to the system होगा, power delivered to the system होगा बेटा, तो पावर केवल और केवल यहां पर कौन डिलीवर कर सकता है, तो मास इनटू में एक्सेलरेशन इनटू में वेलोसिटी बेटा, और ये पावर डिलीवर कर सकता है केवल और केवल टेंजेंशियल फोर्स। इसीलिए यहाँ पर केवल हम टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बेटा जो आपका सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन है वो तो वेलोसिटी से परपेंडिकुलर हो गया, तो वो कोई वर्क नहीं करेगा, इसलिए उसका कोई पावर भी नहीं होगा। ये वाला एंगल अगर अपने को थीटा बोला जाए और इसे निकालना हो तो हम बोलेंगे बहुत सिंपल है, tan theta is equals to perpendicular that is A C upon में बेस, that is हम लिख देंगे बेटा यहाँ पर A T. Is that clear? सबको चमकता है, कोई कंफ्यूजन यहाँ तक अगर बताइए तो सर्कुलर मोशन की जो बेसिक चीज़ें मैंने लिखी है, क्या यहाँ तक आपको क्लियर समझ में आ गई बेटा? क्या यहाँ तक आपको क्लियर समझ में आ गई? ठीक है, तो ये काइनेमेटिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन पूरा आपका यहाँ पर हो चुका है बेटा। दो टाइप्स होते हैं, UCM uniform circular motion, non UCM non uniform circular motion. अब यहां पर आता है dynamics of circular motion. Next हम बात करते हैं किसमें बेटा, यहां पर डायनामिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन में चार, ये पॉइंट नंबर आपका फाइव था kinematics of circular motion everyone. अब आते हैं अपन पॉइंट नंबर सिक्स में, और उसे अपन कहते हैं बेटा dynamics of dynamics of circular motion, dynamics of circular motion. Circular motion dynamics में जब हम बात करते हैं बेटा, तो यहां पर concept of pseudo force involve हो जाता है। क्या इन्वॉल्व हो जाता है? Concept of pseudo force involve हो जाता है। कैसे इन्वॉल्व होता है, लेट्स डिस्कस दिस। क्या होता है जी, यहां पे अगर कोई पार्टिकल है हु इज लाइक से यहां पर एक रस्सी से बंधा हुआ है, ठीक है, कोई पार्टिकल है अगर वो रस्सी से बंधा हुआ है, यहाँ पर भी वो पार्टिकल है, मान लीजिए वो बंधा हुआ है, ये पार्टिकल का मास एम है, ये पार्टिकल का मास एम है। यहाँ पर आपसे पूछा है कि बताइए टेंशन टी वन कितना होगा, यहाँ पे पूछा है बताइए टेंशन टी टू कितना होगा। अगर ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रहा है तो पूरा सिस्टम सेम एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट करेगा। तो बेटा इसके ऊपर कितना स्यूडो फोर्स लगेगा? तो वही बात है कि अगर यहां पर ये ओमेगा से रोटेट कर रहा है तो यहां पर स्यूडो फोर्स लगेगा M omega square over R. बोलो यस और नो। क्या लगेगा बेटा यहां पर? अगर ये ओमेगा से घूम रहा है तो इसके ऊपर स्यूडो फोर्स लगेगा M omega square R one. तो यहां से लगाकर यहां तक की रेडियस को हम बोलेंगे आर वन। ठीक है, तो मैं बना भी देता हूं, everybody please have a look, सवाल करेंगे ना और अच्छे से क्लियर होगा। तो ये तुम्हारा आर वन है, तो इसके ऊपर स्यूडो फोर्स क्या लिखेगा, लगेगा M omega square R one. और यहां पर अगर आप देखेंगे, क्योंकि सेंटर की तरफ towards the centre, towards the centre centripetal force होगा, और जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है बेटा, जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है वो एक्चुअली सेंटर की तरफ है, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहां पर होगा, अवे फ्रॉम द सेंटर होगा। यहां से लगाकर यहां तक का अगर मान लीजिए रेडियस आपका कितना है, are to है, तो इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कितना लगेगा, तो लगेगा M omega square R two का स्क्वायर। आई बात समझ में?
क्लियर है कि नहीं? तो यहाँ पर वी कैन राइट कि सर अगर T1 हमें निकालना है तो T1 की वैल्यू तो हो जाएगी m ओमेगा स्क्वायर, और अगर ये डिस्टेंस भी L है, ये डिस्टेंस भी L है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर वो कितना हो जाएगा बेटा 2L का whole square, so that value comes out to be m omega square, ये हो जाएगा बेटा 4L स्क्वायर, राइट। और अगर हमें T2 लिखना है तो वो हो जाएगा बेटा यहाँ पर T1 plus m omega square R two का स्क्वायर, वैल्यू लिखेंगे four M omega square L square, सवाल भी हो गया देखो, और प्लस करके यहाँ पर आप क्या लिखेंगे सर एम ओमेगा स्क्वायर, और are to की वैल्यू कितनी लिख लोगे एल का होल स्क्वायर। तो result would be T two is equal to five M omega square L square. क्या ये बात क्लियर आ रही है? एक्सिस ऑफ रोटेशन के जितना पास आओगे, एक्सिस ऑफ रोटेशन के जितना पास आओगे, टेंशन उतना ही ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा, टेंशन उतना ही ज़्यादा होगा। इसीलिए कई बार ऐसा सवाल आता है बेटा, कॉन्सेप्ट नंबर सेवन में बताते हैं, कई बार ऐसा सवाल आता है कि हमारे पास क्या है, हमारे पास एक यूनिफॉर्म रॉड है, हमारे पास एक यूनिफॉर्म रॉड है जिसको हमने एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर दिया। इस रॉड का टोटल मास एम है, लेंथ एल है, टोटल मास एम है और लेंथ क्या है बेटा एल है। आपको बोला गया है कि बताइए यहाँ पर इस रॉड के ऊपर टेंशन की वैल्यू कैसे वेरी करेगी। If we are taking the measurement from this axis of rotation, तो यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर एक छोटा सा एलिमेंट हमने सेलेक्ट किया बेटा जिसका डिस्टेंस dx है, जिसका मास छोटा सा है dm है। तो बेटा जी जब आप यहाँ पर देखोगे तो इस dm के ऊपर एक फोर्स लगेगा, वो लगेगा dm omega square x, बोलो यस और no, dm omega square x, और वो यहाँ पर किससे बैलेंस होगा, टेंशन से। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा ना छोटे से एलिमेंट के ऊपर, तो उतना ही यहाँ पे क्या होगा, उतना ही इस तरफ यहाँ पे टेंशन होगा जिसको अपन बोलेंगे dt। जिस टेंशन को अपन क्या बोलेंगे बेटा dt। तो हमने लिखना है टेंशन dt, छोटे से एलिमेंट पर tension dt is equals to यहाँ पर क्या हो गया ओमेगा स्क्वायर एक्स हो गया, और यहाँ पर dm की जगह क्या लिखोगे तो dm को लिखेंगे बेटा लैम्डा इंटू dx, तो यहाँ पर आप लिखोगे बेटा लैम्डा इंटू में dx। टोटल टेंशन के लिए आप यहाँ पर इंटीग्रेट करेंगे over the period of time, तो यू विल अंडरस्टैंड कि सर यहाँ पर x की वैल्यू वेरी करेगी, तो ये क्या हो जाएगा t is equals to ये होगा omega square lambda and that would be x square divided by two. तो x जितना कम टेंशन उतना कम, फिर टेंशन जो है वो यहाँ पर पहुंचेगा अगर एलिमेंट तो बढ़ता चला जाएगा। गॉट द पॉइंट एवरीवन, यहाँ तक समझ आया?
ठीक है, ठीक है, चलो। <laughs> हाँ जी, सर्कुलर मोशन चल रहा है, इसके बाद वर्क एनर्जी पावर और उसके बाद रोटेशन, उसके बाद जो है कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला डायनामिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन में ही इस तरह के सवाल आपने देखे होंगे बेटा कि एक ग्रामोफोन के ऊपर, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रामोफोन बार बार कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि ग्रामोफोन है और अगर ग्रामोफोन को आपने ऑब्जर्व किया कि यार इस तरह का ग्रामोफोन है और यहाँ पर एक्चुअली सेंटर है और यहाँ पर कहीं तो कोई एक पार्टिकल रखा हुआ है आर डिस्टेंस पर, ग्रामोफोन की रेडियस मान लीजिए कैपिटल आर ले लेते हैं, ठीक है। तो ये जो पार्टिकल है और इस ग्रामोफोन के जो सरफेस का रफनेस है वो बेटा म्यू है, ठीक है ना। तो अगर ये यहाँ पे रखा है आर डिस्टेंस पर, पार्टिकल कहाँ पे रखा है बेटा, आर डिस्टेंस पर, तो at what speed this gramophone should rotate so that particle यहां पर क्या नहीं करना चाहिए, स्लिप ऑफ नहीं करना चाहिए, ठीक है। पार्टिकल क्या नहीं करना चाहिए बेटा, स्लिप ऑफ नहीं करे, इसके लिए किस एंगुलर वेलोसिटी से आप इसको घुमाओगे। तो बेटा जी जैसे ही आप इसको ओमेगा से घुमाओगे इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा, बोलो यस और नो एवरीवन, ठीक है। तो वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कितना होगा sir, m omega square into small r होगा, m omega square into small r होगा, m omega square into small r होगा। और उसको रोकने का काम कौन करेगा, फ्रिक्शन करेगा। तो शर्त यह है कि फ्रिक्शन की value should be more than equals to m omega square r. बेटा फ्रिक्शन को लिखेंगे म्यू इंटू में n should be more than equals to m omega square r. यहां पर एन जो होगा उसे क्या लिखेंगे अपन, तो उसको लिखेंगे एम जी और वो होगा more than equals to m omega square r. M से एम आपने कैंसिल आउट किया तो ओमेगा की value should be less than और equal to under the root of कितनी होनी चाहिए बेटा, mu g divided by small r. आई बात समझ में, यस और नो। अब अगर जितनी दूर रखोगे ओमेगा की वैल्यू उतनी कम होती चली जाएगी, जितना पार्टिकल को दूर रखोगे स्यूडो फोर्स उतना बढ़ेगा, उतना ज्यादा ही पार्टिकल के स्लिप होने के चांसेस बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है ना। तो सेंटर के नजदीक, सेंटर के पास में सिक्का ज्यादा महफूज रहता है, ज्यादा सेंटर के पास में वो स्टेबल रहेगा, सेंटर से दूर ले जाओगे तो उसके उड़ने के चांसेस उतने ज्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है भैया, समझ आया कि नहीं सभी लोगों को यहां तक? चलिए, तो ग्रामोफोन वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है बेटा यहां पर डेथवेल, पढ़ा होगा समझा होगा डेथवेल क्या होता है, डेथवेल उसको समझाते हैं। डेथवेल में क्या होता है बेटा कि यहां पर हमारे पास एक ना सिलेंडर होता है। क्या होता है हमारे पास यहां पर एक सिलेंडर होता है, ठीक है। और and if you look at the डायग्राम लाइक दिस, ठीक है, तो आपको समझ भी आ जाएगा कि मैं किस तरह के सिलेंडर के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे हमारे पास यहाँ पर ये डेथ वेल होता है। अब क्या होगा कि ये डेथ वेल को हम रोटेट कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर एंगुलर वेलोसिटी से, right. We are rotating this death well with a particular angular velocity, right. तो जब ये किसी एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट होगा तो यहाँ पे जो पार्टिकल है उस पार्टिकल को नीचे गिरने के लिए कौन फोर्स कर रहा है, उसका सेल्फ वेट एमजी। अब उसको नीचे गिरने से रोकेगा कौन, रोकेगा यहां पर बेटा फ्रिक्शन। अब फ्रिक्शन में तो चाहिए आपको यहां पर म्यू इनटू में एन बोथ। एन कहां से आएगा, तो एन यहां पर होगा एम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर, क्योंकि इसके ऊपर क्या लग रहा है, स्यूडो फोर्स लग रहा है, और वही स्यूडो फोर्स नॉर्मल से बैलेंस होगा। तो कंडीशन फिर से वही है बेटा कि F should be more than equal to क्या होना चाहिए आपका एम जी, लेकिन आप इसको क्या लिखोगे, mu into N should be more than equals to M G. तो ये तो म्यू है, एन की जगह पर क्या लिखोगे, एम ओमेगा स्क्वायर, क्या लिखोगे, R should be more than equals to क्या बेटा, एम जी। आई बात समझ में कि नहीं? तो यहां पर क्या हो गया, म्यू से एम से एम कैंसिल, तो ओमेगा की वैल्यू मैक्सिमम या कम से कम तो जो है इतनी होनी चाहिए कि जी डिवाइडेड बाय यहां पर ये क्या रहे बेटा, म्यू आर। आई बात समझ में कि नहीं एवरीवन? दस फॉर्मूला, दस द फॉर्मूला, ठीक है। थोड़ा सा लंबा वक्त हो गया है लेकिन हमने बीच में ब्रेक कर लिया, तो अब तो ऐसा लग रहा है कि वापस से we have started the class, right, है ना, वापस से we have started the class. तो डेथ वेल क्लियर हो गया, सब कुछ क्लियर हो गया। Dynamics of circular motion, circular motion में चीजें कैसे कैलकुलेट करनी है, कैसे आगे बढ़ना है, how to move, everything, you got the point बेटा, ठीक है। आगे बढ़ें तो 140 नंबर लाने के लिए बहुत बहुत आसानी से आपको क्या करना है, सीरीज को फॉलो करना है। आज थक जाओगे, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड, थोड़ा बहुत जो भी रिवीजन का काम है, फिर बायोकेमिस्ट्री में वो करना है, जो कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ना है उसे कीजिएगा। But today what you have to do is you have to complete previous year questions, ठीक है ना। जितने चैप्टर्स मैंने रिवाइज करा दिए उतने चैप्टर्स के पीवाईक्यू आप सॉल्व करेंगे, फिर मेरे साथ आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी मैं पहले आपको स्टार्टिंग के चार लेक्चर्स में पूरी physics रिवाइज कराऊंगा इस तरह से। अगली क्लास में मैं थोड़ा सा तरीका बदलूंगा जिससे वक्त कम लगे और काम उतना ही इफेक्टिव हो जाए, ठीक है। जो अभी मैं लंच करने गया था तो मुझे एक आइडिया आया है, ठीक है, तो दैट आई विल इंप्लीमेंट, ठीक है एवरीवन, डन। चलिए आ जाइए नेक्स्ट। यहां पर जो आता है बेटा वो आता है बैंकिंग ऑफ कर्व, ठीक है। Next is very very important बेटा। तो नेक्स्ट हमारा जो बन रहा है इज पॉइंट नंबर एट और वो है आपका बैंकिंग ऑफ कर्व, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फटाक से हेडिंग डाल लीजिए, Banking, banking of curve, banking of यहां पर क्या आएगा बेटा, कर्व या फिर bending of cyclist, banking of curve या फिर बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट। जब भी कभी हम हॉरिजॉन्टल टर्न लेते हैं, जब भी कभी हम हॉरिजॉन्टल टर्न लेते हैं, इस तरह से सर्कुलर रोड है बेटा, इस तरह से सर्कुलर रोड है, और इस सर्कुलर रोड में, इस सर्कुलर रोड में जब कोई गाड़ी टर्न करने की बात करती है तो उस गाड़ी के ऊपर, उस गाड़ी के ऊपर क्या लगता है बेटा, एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। कितना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है? तो M V square over R लगता है। अब यदि उस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को काउंटर बैलेंस ना किया जाए तो गाड़ी तो भाई अगर ये फोर्स लग रहा है और इसको कोई बैलेंस करने वाला नहीं है तो ये गाड़ी तो थोड़ी देर बाद यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, और वो तो भारी हो जाएगी। तो उसे स्टेबल रखने के लिए यहां पर क्या लगता है बेटा, यहां पर लगता है फोर्स, और वो फोर्स होता है बेटा फ्रिक्शन फोर्स। कौन सा होता है बेटा? फ्रिक्शन फोर्स। ठीक है, अंडरस्टूड एवरीवन? क्या होगा बेटा? फ्रिक्शन फोर्स होगा। गुड। तो अगर फ्रिक्शन फोर्स है तो हमें यहां पर क्या बोलना पड़ेगा कि सर ये जो F है should be more than और equal to pseudo force that is M V square over R. अब यहां पर आप इसे क्या लिखोगे, म्यू इंटू में एन, और एन की वैल्यू हो जाएगी एम जी। लेवल रोड है बेटा, अभी कैसा है यहां पर ये लेवल रोड, तो इसलिए एन की वैल्यू एम जी के बराबर होगी and that would be M V square over R. M same cancel होगा तो वी की value should be less than और equal to under the root of mu g R. बेटा समझ में आई बात सबको? कितनी होनी चाहिए? Under the root of mu g into R on level road. ठीक है ना। सेफ स्पीड ऑन कहां पर बेटा? Level road. अगर लेवल रोड है, सुनो, अगर रोड कैसा है बेटा? लेवल रोड है, और अगर पानी गिर गया तो म्यू कम हो जाएगा। लेवल रोड है, पानी गिरा, स्लिपरी हो जाएगा रोड, तो म्यू कम हो जाएगा। म्यू जितना कम होगा स्पीड उतनी कम करनी पड़ेगी, तब जाकर आप रोड पे टर्न कर पाओगे। तो इसलिए हम यहां पर क्या करते हैं, बैंकिंग करते हैं। Now what do you mean by banking? तो बैंकिंग का मतलब होता है, बैंकिंग का मतलब होता है यहां पर raising of outer edge of a road with respect to the inner edge. तो पहले आपका रोड ऐसा था बेटा, पहले आपका रोड ऐसा था, ये रही आपकी inner edge of the road, ये रही आपकी outer edge of the road. लेकिन अब आपने क्या किया, इनर एज के रेस्पेक्ट में आउटर एज को उठा दिया, इनर एज के रेस्पेक्ट में आपने आउटर एज को उठा दिया। जब उठाया तो यहां पर ये एंगल क्या हो गया बेटा, थीटा, ये एंगल हो गया थीटा। तो यहां पर ये क्या हो गया बेटा, हाइट हो गया आपका एच, विड्थ हो गया डब्ल्यू। रोड थोड़ा उठ गया, तो अब जो भी गाड़ी यहां पर आएगी उस गाड़ी पर नॉर्मल लगेगा, ऐसे बोलो यस और नो। अब नॉर्मल अगर ऐसे लगेगा तो ऑफ कोर्स बात है कि नॉर्मल के यहां पर कंपोनेंट्स हम ब्रेक कर पाएंगे एवरीवन। ये वाला एंगल अगर आपका थीटा होगा तो नॉर्मल के दो कंपोनेंट होंगे, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। अब ये जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है नॉर्मल का, जिसको हम बोलेंगे एन साइन थीटा, ये वाला कंपोनेंट क्या करेगा बेटा, इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को which is M V square over R, उसे बैलेंस करेगा।
जब मैंने गाड़ी को हॉरिजॉन्टल ऐसे टर्न कराया ना तो बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा, उसको बैलेंस करने वाला कौन है यहाँ पर, एन साइन थीटा। मैं ये क्या कंडीशन ले रहा हूँ, मैंने ये कंडीशन ली कि ये एक ऐसा रोड है जिसमें म्यू जीरो कर दिया, ये एक ऐसा रोड है जिसमें मैंने क्या कर दिया बेटा, म्यू जीरो कर दिया। तो उस सिचुएशन में आप यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है ना, कि सर एन साइन थीटा किसके बराबर होगा, एन साइन थीटा बराबर होगा आपका M V square over R के, और एन कॉस थीटा जो होगा वो बैलेंस करेगा रो आपका सेल्फ वेट को। दोनों इक्वेशन को जब हम आपस में डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आंसर आता है tan theta is equal to V square over R G, जिससे हमें वी की वैल्यू पता चल जाती है कि सर आर जी और साथ में क्या आ जाता है टेन थीटा। क्या ये बात समझ में आ रही है सब लोगों को? तो why, why we have to raise the outer edge, समझ में आ रहा है? आउटर एज को रेज करने से नॉर्मल का एक कंपोनेंट सेंटर की तरफ लगने लगता है, जिसकी वजह से we can balance centrifugal force. यही कारण है जब हम टर्न करते हैं तो हम अपने आप को झुका लेते हैं, हमारे झुकने से हमारा नॉर्मल ऐसे लगने लगता है जिसका एक कंपोनेंट सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को बैलेंस करता है। तो why cyclist bend themselves while taking the turn, समझ में आ रहा है, राइट। अब एक केस यहां पर आता है जिसमें हम बात करेंगे बेटा, केस नंबर वन था, केस नंबर टू था, केस नंबर थ्री, जिसमें बैंकिंग विथ फ्रिक्शन करेंगे। क्या करेंगे बेटा यहां पर हम, हम बात करेंगे सर यहां पर बैंकिंग की, लेकिन बैंकिंग करेंगे किसके साथ, विथ फ्रिक्शन। बैंकिंग करेंगे किसके साथ करेंगे बेटा, विथ फ्रिक्शन करेंगे। Got the point, banking with friction. तो when we are doing banking with friction, we have to understand one thing, we have to understand one thing banking with friction में, कि यहां पर आपको दो चीजें निकालनी, एक वी मैक्सिमम कितना हो सकता है उसकी कैलकुलेशन होगी बेटा, और एक वी मिनिमम कितना हो सकता है उसकी कैलकुलेशन होगी। We minimum क्यों समझाऊंगा अभी, वी मिनिमम क्यों उसके बारे में हम बात करेंगे। देखो वैसे केवल मैंने सोचा था कि मैं खाली फॉर्मूला फॉर्मूला लिखूंगा और मैं कंप्लीट कर दूंगा तो मैं चार घंटे में खत्म कर देता, लेकिन मैंने पूरे समझाने वाले एस्पेक्ट पर आ गया। क्या करें, टीचर वाला दिल है ना, मानता नहीं है। तो ये तुम्हारी इनर एज है, ये तुम्हारी आउटर एज है। यहां पर जब गाड़ी चल रही है तो यहां क्या आएगा बेटा, यहां पर आएगा नॉर्मल, ठीक है, यहां पर आएगा नॉर्मल, यहां पर इसके ऊपर लगने वाला आएगा बेटा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जिसकी वैल्यू होगी M V square over R. बोलो यस और नो। अब यहां पे जब आप ऑब्जर्व करेंगे तो ये वाला एंगल फिर से आपके पास हो जाएगा थीटा। अब गाड़ी अगर मैक्सिमम स्पीड से चला रहे हो तो बाहर की तरफ उड़ने की कोशिश करेगी बेटा, और जब बाहर की तरफ उड़ने की कोशिश करेगी ना बच्चों, तो जो फ्रिक्शन होगा वो इधर लगेगा, फ्रिक्शन यहां पर इधर लगेगा, जिसकी वैल्यू होगी म्यू इनटू में एन। क्या ये बात समझ में आ रही है?
तो ये वाला एंगल तुम्हारा थीटा होगा, ये वाला एंगल तुम्हारा थीटा होगा। तो अब तुम्हें यहां पर ध्यान से सुनना है, समझना है, आपको बातें क्लियर होगी। नॉर्मल, तो हम लिखेंगे सर नॉर्मल का साइन थीटा कंपोनेंट, नॉर्मल का sine theta component plus normal का एफ कॉस थीटा कंपोनेंट, है ना। और एफ को अपन क्या लिख देंगे बेटा, एफ को अपन लिख देंगे म्यू एन कॉस थीटा, मिलकर बैलेंस करेंगे M V square over R को। एवरीबॉडी ठीक है। और जो एन कॉस थीटा है उसमें से देखो कि एन साइन, यहां पर एफ का जो कंपोनेंट है ना बेटा वो नीचे लगेगा, जबकि एन कॉस थीटा ऊपर लग रहा है, तो नीचे लगने वाले को ऊपर लेकर जाओ, तो यहां पर इसमें से माइनस करेंगे बेटा म्यू एन का साइन थीटा और वो बैलेंस करेगा एम जी को, दोनों को आपस में डिवाइड करेंगे, कॉस थीटा को बाहर करेंगे, तो यहां से वी मैक्सिमम का formula that you have to understand and remember also, ठीक है बेटा। क्या वैल्यू आने वाली है, तो वैल्यू आने वाली आर जी, वैल्यू आने वाली आर जी, और यहाँ पर कॉस थीटा आपने बाहर किया, ऊपर आएगा आपके पास tan theta, tan theta plus आएगा बेटा mu, tan theta plus mu, और नीचे क्या आ जाएगा बेटा, तो नीचे आ जाएगा यहाँ पर आपके पास में one minus mu tan theta, one minus mu tan theta. This is the maximum speed everyone, this is the maximum speed. Clear है बच्चों? चलो कोई बात नहीं, ठीक है। फिर सेम टू सेम डायग्राम बनेगा with the only difference is V minimum के केस में क्या होगा, if we are raising the outer edge, outer edge में रेज कर रहा हूं, ये मैंने आउटर एज को रेज किया और ये गाड़ी है मेरी, ये बहुत कम स्पीड से चल रही थी, तो क्या करेगी कि ऐसे लुढ़क सकती है ना नीचे। ये गाड़ी अगर बहुत कम स्पीड से चलेगी, बहुत कम स्पीड से, तो ये तो लुढ़क के सेंटर की तरफ आ जाएगी। तो ये लुढ़क कर सेंटर पर ना आए, इसके लिए मिनिमम स्पीड इसको मेंटेन करनी पड़ेगी, यस और नो, इसलिए वी मिनिमम बताते हैं। तो वी मिनिमम के लिए अगेन जब आप यहां पर डायग्राम बनाओगे, diagram would be like this, सब कुछ सेम रहेगा। The only difference, the only difference that you have to understand is normal यहीं लगने वाला है, ऐसे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी सेम लगेगा, which is M V square over R. बस एक चीज़ का फर्क पड़ेगा कि फ्रिक्शन इस बार ऊपर की नीचे की जगह ऊपर लगने लगेगा, और फ्रिक्शन अगर ऊपर लगने लगेगा तो पूरा डेरिवेशन अब आप कीजिएगा, मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूँ वी मिनिमम, और देखो ज़रा कैसे याद रख सकते हो, देखो ज़रा कैसे याद रख सकते हो। याद रखने का तरीका इज़ वेरी सिंपल, ये होगा आपका इस तरह से, यहाँ लिखोगे आर जी, ऊपर लिखना पड़ेगा sir tan theta minus mu, और नीचे आ जाएगा आपका वन प्लस म्यू, और यहाँ पर लिखोगे tan theta. Got the point everyone?
ठीक है ना, गाड़ी मस्त है, सही है। चलो क्लियर हुआ यहां तक। तो ये था बेटा complete circular motion. Circular motion में अब एक चीज जो है वो है कॉनिकल पेंडुलम। सर्कुलर मोशन में एक चीज है जो है कॉनिकल पेंडुलम बेटा, वो इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। Conical pendulum is based on this concept only जो हमने यहां पर अभी किया था, है ना। अब इसी फ्रिक्शन में, इसी फ्रिक्शन के बेसिस पर जो और चीज़ें होती हैं उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। बैंकिंग से पहले ही आ जाएगा वो, तो बैंकिंग, अ, के पहले ही आ जाएगा, बैंकिंग के पहले ही आ जाएगा। तो अपन जो है बैंकिंग के पहले, अ, यस यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर देते हैं। अभी देखो कई बारी ना ये कॉन्सेप्ट भी आपको देखने को मिलेगा कि एक हेमिस्फेरिकल बाउल पर, एक हेमिस्फेरिकल बाउल है, कैसा बाउल है बेटा, हेमिस्फेरिकल बाउल है कुछ इस तरह का, और उस हेमिस्फेरिकल बाउल में, उस हेमिस्फेरिकल बाउल में एक पार्टिकल जो है वो क्या कर रहा है, हेमिस्फेरिकल बाउल है और उसमें पार्टिकल नीचे से कहीं किसी हाइट पर इक्विलिब्रियम में है, नीचे से कहीं किसी हाइट पर इक्विलिब्रियम में है, किस हाइट पर इक्विलिब्रियम में है वो कई बार पूछा जाता है कि टेल मी दैट हाइट की ये h is equals to कितना होगा, ये h is equals to कितना होगा। अगर ये पार्टिकल यहाँ पर इक्विलिब्रियम में है, क्या हुआ, आपने इसको रोटेट किया ओमेगा से, ओमेगा से रोटेट हुआ, ओमेगा से रोटेट हुआ तो आपका यहां पर स्मॉल are था बेटा। अब हेमिस्फेरिकल बाउल है तो ये सेंटर से लगाकर यहां तक का जो डिस्टेंस है, सेंटर से लगाकर यहां तक का जो डिस्टेंस है ये कैपिटल आर होगा एवरीवन। और इस एंगल को हमने थीटा कहा है, इस एंगल को हमने थीटा कहा है। तो इस ओमेगा की वजह से इसके पास एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। क्या लगेगा बेटा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। और वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कितना होगा, तो जिसको हम बोलेंगे m omega square over R. बोलिए यस और नो। और एक यहां पर इसका सेल्फेट एम जी लगेगा नीचे की तरफ, बहुत बढ़िया। अब यहां पर ये लाइन भी तो वर्टिकल होगी ना, ये लाइन भी तो वर्टिकल होगी, तो ये वाला एंग, ये लाइन आपने इसे आगे बढ़ा दी। This angle is theta, so this angle will be theta बेटा, बोलो यस और नो। ये वाला एंगल भी तो क्या होगा हमारा, थीटा होगा, होगा कि नहीं होगा। अब दो एस्पेक्ट है, दो एस्पेक्ट है, सेम सवाल है, दो एस्पेक्ट है बेटा, ध्यान से सुनना, गलती होती है और डाउट पूछते बच्चे। ये दो एस्पेक्ट है, सेम सवाल है। पहला मैं यहां पर कंसिडर कर रहा हूं कि अगर ये सरफेस आपका स्मूथ हो, अगर ये सरफेस आपका क्या होगा बेटा, स्मूथ होगा, ठीक है, हमने इसको ऐसे रोटेट किया और ये अगर स्मूथ है तो क्या होगा, राइट। स्मूथ अगर है और रोटेट कर रहा है तो यहां पर ये एंगल थीटा है, ये एंगल 90 माइनस थीटा होगा, यस और नो। तो बेटा जी आपको ये देखना पड़ेगा कि ये वाला जो आपका कंपोनेंट है एक, ठीक है, ये, ये वाली लाइन टेंजेंट होगी बेटा, ये वाली लाइन टेंजेंट होगी, ये 90 माइनस थीटा है, ये थीटा होगा। तो we have to से वन थिंग, स्मूथ कंडीशन में जो mg का साइन थीटा कंपोनेंट होगा that would be balanced by m omega square r, और उसका कौन सा कंपोनेंट बेटा, कॉस थीटा कंपोनेंट, राइट। तो यहाँ पर आप m से m कैंसिल आउट करोगे तो वैल्यू आ जाएगी आपके पास में g tan theta, g tan theta is equals to omega square, और इनटू में यहाँ पर स्मॉल आर होता है। अब जो पूछा है वो कैलकुलेट किया जा सकता है, टेन थीटा मैं यहाँ पर निकाल सकता हूँ, कैसे कैलकुलेट करना है वी कैन गेट दैट, ठीक है। तो एक तो बेसिक लॉजिक ये पता होना चाहिए कि कौन से फोर्सेस। अगर यही हम यहाँ पर काम कर रहे हैं जब सिस्टम रफ है, जब रफ होगा तो mg का साइन थीटा इसको नीचे खींचने की कोशिश करेगा और फ्रिक्शन का म्यू mg cos theta इसको क्या करेगा बेटा, ऊपर खींचने की कोशिश करेगा। तो यहां से हमको पता चलेगा कि tan theta is equals to mu हो गया। अब टेन थीटा कैसे निकलेगा, आ जाइए। टेन थीटा आपको बोलना पड़ेगा सर परपेंडिकुलर अपॉन बेस। क्या लिखना पड़ेगा बेटा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर तो यहां पर होगा स्मॉल आर के बराबर, परपेंडिकुलर तो होगा स्मॉल आर के बराबर और बेस होगा ये वाला, और ये बेस बेटा आर माइनस एच होगा, ध्यान से देखना एवरीवन। तो टेन थीटा को लिखेंगे perpendicular upon base r minus capital H is equal to यहां पर क्या हो जाएगा म्यू। और बेटा अगर मुझे थीटा पता है तो I can get r value, r को मैं कैपिटल आर साइन थीटा लिख लूंगा। टेन थीटा अगर मुझे पता है, म्यू अगर मुझे पता है तो I can get small r का वैल्यू वो यहाँ रखूंगा तो वी कैन गेट एच का वैल्यू ऑल्सो। तो तुम्हें समझ आ रहा है, रफ है तो क्या सवाल पूछा जाएगा, स्मूथ है तो क्या सवाल पूछा जाएगा एवरीवन। ये है हेमिस्फेरिकल बॉल से रिलेटेड प्रॉब्लम बेटा, ठीक है। हेमिस्फेरिकल बॉल से रिलेटेड प्रॉब्लम कई बार पूछा जाता है। अभी यहां तक अगर क्लियर हो गया तो बताइए, can we go to the next chapter? Come on everyone, can we go to the next chapter? How's the josh? How's the josh everyone?
हाई तो नहीं दिख रहा मुझे, ठीक है। चलिए आइए, अब मैं फॉर्मूला फॉर्मूला एक्सप्लेन करते हुए फटाफट फटाफट लेट्स गेट दिस डन, फटाफट खत्म करते हैं। तो we are starting with work, energy and power. We are starting with work, energy and power, ठीक है। वर्क, एनर्जी एंड पावर में पहला कॉन्सेप्ट होता है बेटा वर्क डन, और जो वर्क डन होता है वो होता है यहाँ पर कैसे, तो वर्क डन को अपन देखते हैं कि एफ, अ, वर्क डन को अपन लिखते हैं ऐसे, अ, होता है W is equals to F vector का डॉट अपन करते हैं एस वेक्टर के साथ। जब डॉट प्रोडक्ट ओपन होता है तो ये हो जाता है आपका एफ एस कॉस थीटा। इसमें थीटा क्या होता है, तो थीटा होता है हमारा यहाँ पर एंगल, थीटा होता है बेटा हमारा यहाँ पर एंगल बिटवीन फोर्स एंड यहाँ पर हम लिखेंगे sir displacement vector, angle between force and displacement vector, ठीक है। थीटा के अलग अलग केसेस है, अगर थीटा मेरा यहाँ पर जीरो हो जाता है तो कॉस थीटा की वैल्यू मेरी यहाँ पर वन हो जाती है, जिससे मेरा वर्क डन एफ इंटू में एस और ये वैल्यू मैक्सिमम हो जाती है। जब थीटा का वैल्यू यहाँ पर 180 डिग्री होता है तो कॉस थीटा की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाती है बेटा, माइनस वन हो जाती है। और उस कंडीशन में, उस कंडीशन में यहाँ पर क्या होता है मेरा, तो वर्क डन हो जाता है माइनस का एफ एस, राइट। और जब थीटा की वैल्यू मेरी यहाँ पर क्या होती है बेटा 90 डिग्री, उस कंडीशन में मेरा कॉस थीटा वैल्यू क्या हो जाता है जीरो, और उस कंडीशन में मेरा वर्क डन हो जाता है जीरो, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। अब ये तो आपका था पॉइंट नंबर ए, और पॉइंट नंबर ए सबको समझ में आ गया होगा क्योंकि सिंपल था। पॉइंट नंबर बी पर चर्चा करते हैं। पॉइंट नंबर बी ये बताता है कि जो कॉस थीटा की वैल्यू होती है इज, कॉस थीटा की वैल्यू होती है बेटा is positive for theta less than 90 degree. यदि थीटा की वैल्यू लेस देन 90 डिग्री है तो कॉस थीटा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। कॉस थीटा पॉजिटिव होगा तो वर्क डन भी आपका पॉजिटिव होगा, और वर्क डन पॉजिटिव होगा तो सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी, जो पार्टिकल होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगी। ये बात तुम्हें पता होनी चाहिए, ठीक है। जब थीटा की वैल्यू कैसी होगी बेटा, एक्यूट होगी तो वर्क डन पॉजिटिव होगा, वर्क डन पॉजिटिव होगा तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। जब तुम्हारा कॉस थीटा का वैल्यू कैसा होगा, नेगेटिव होगा, मतलब थीटा कैसा होगा, मोर देन 90 डिग्री, उस कंडीशन में तुम्हारा वर्क डन कैसा होगा, नेगेटिव। और जब वर्क डन नेगेटिव होगा तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल यहाँ पर डिक्रीज करेगी, ये पता होना चाहिए। क्या यहाँ तक बात सबको समझ में आ गई? तो वर्क डन क्लियर हुआ बेटा, वर्क डन क्लियर हुआ। वर्क डन में कहीं कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन? वर्क डन में पॉइंट नंबर टू इज वेरी इंपॉर्टेंट, उसे देखिएगा, सॉरी पॉइंट नंबर थ्री यहीं पर बात कर लेते हैं। पॉइंट नंबर सी, ठीक है ना। तो वर्क डन अगर कभी भी पूछा जाएगा आपसे, work done by constant, work done कैसा बेटा, work done by constant force, तो work done by constant force, constant force का मतलब है एक ऐसा फोर्स जिसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों फिक्स हो बेटा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों फिक्स हो, तो उस कंडीशन में हम बोलेंगे वर्क डन जो होगा इज इक्वल्स टू फोर्स की वैल्यू इनटू में हमें लिखना पड़ेगा डिस्प्लेसमेंट अलोंग, डिस्प्लेसमेंट अलोंग कहां पर बेटा, तो डिस्प्लेसमेंट अलोंग फोर्स। बोलो यस और नो, क्या ये बात समझ में आ रही है? डिस्प्लेसमेंट अलोंग फोर्स। इतनी बातें अगर आपको क्लियर है वर्क डन से related, we can move ahead, आगे और सोच सकते हैं जल्दी से। नेक्स्ट, यहां तक क्लियर हो गया बेटा, यहां तक क्लियर हो गया, ठीक है। पॉइंट नंबर टू में आते हैं, पॉइंट नंबर टू में आते हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर टू में work done by variable force आने से पहले वर्क डन बाय ग्रेविटी बता देता हूं मैं आपको, ठीक है ना। तो वर्क डन बाय ग्रेविटी, एक काम करते हैं वर्क डन बाय वेरिएबल बता देते हैं, फिर ग्रेविटी के साथ में आ, आ, जो है पोटेंशियल एनर्जी भी कनेक्ट कर दूंगा। तो वर्क डन जो है वेरिएबल फोर्सेस का, तो work done by variable forces की जब आप बात करोगे तो वो होगा total work done is equal to F into में क्या होगा बेटा, डी एक्स होगा। एफ इंटू में क्या होगा, डी एक्स होगा। तो यहां पर अगर आप देखोगे तो ये क्या बताता है, एफ इंटू में डी एक्स। अगर आपने लिया यहाँ पर एरिया अंडर कर्व, क्या लिया बेटा आपने यहाँ पर, एरिया अंडर कर्व, यानी कि फोर्स वर्सेस डिस्प्लेसमेंट ग्राफ का एरिया अंडर द कर्व आपको क्या बता देगा, एरिया अंडर द कर्व आपको बता देगा यहाँ पर वर्क डन बेटा, ठीक है ना। और अगर work done versus work done versus force का, अगर वर्क डन वर्सेस डिस्प्लेसमेंट का अगर ग्राफ है तो वहां से आपको फोर्स निकल जाएगा स्लोप निकाल के, ठीक है। क्लियर है बेटा, यहां तक बात समझ में आ गई सब लोगों को, क्लियर है? तो एरिया अंडर द कर्व क्या दे रहा है, क्लियर हुआ? चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट यहां पर पॉइंट नंबर थ्री जो होता है बेटा, work done by constant forces में वर्क डन बाय एमजी, क्या निकालेंगे बेटा अपन यहां पर, work done by MG, work done by क्या हो गया बेटा, एमजी। अब जो एमजी है वो मैग्नीट्यूड वाइज भी फिक्स है और यहां पर डायरेक्शन वाइज भी फिक्स है, हमेशा डाउनवर्ड लगता है। तो ये जो एमजी फोर्स है बेटा, ये कैसा फोर्स है, ये कांस्टेंट फोर्स है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट और बॉडी हो, कोई भी ऑब्जेक्ट और बॉडी हो, तो आप यहां पर क्या बोलेंगे बेटा, कोई भी ऑब्जेक्ट और बॉडी होगा, जैसे मान लीजिए यहां पर आपका ये हो गया ग्राउंड फ्लोर, ये हो गया आपका ग्राउंड फ्लोर, ठीक है ना, आपके घर का ग्राउंड फ्लोर हो गया ये, और ये आपका हो गया यहाँ पर फर्स्ट फ्लोर, ठीक है। ये क्या हो गया बेटा आपका फर्स्ट फ्लोर हो गया, ठीक है ना। क्या हो गया बेटा यहाँ पर, ये फर्स्ट फ्लोर हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो फर्स्ट फ्लोर हो गया। आप पार्टिकल को सीधा सीधा यहां से उठा के सीधा ऊपर ले जाके रख दो, एक तरीका ये हो सकता है। एक तरीका ऐसे स्ट्रेट ले जाके रख दो, एक तरीका ये हो सकता है। और एक तरीका आप इसको ऐसे घुमा फिरा के ला के रखोगे तो वो भी एक तरीका हो सकता है। There are multiple possible ways जिससे ये पार्टिकल अपने फर्स्ट फ्लोर से उठ के सेकेंड फ्लोर पे आ जाएगा या ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे आ जाएगा, राइट एवरीवन। अब बच्चों हमने एमजी कहां लग रहा था, नीचे की तरफ, और एमजी के अगेंस्ट फोर्स कहां लगाया गया, ऊपर की तरफ। एक्सटर्नल फोर्स जो लगाया वो कहां लगाया, अगेंस्ट एमजी।
तो इन सभी रास्तों में work done by external agent, work done by external agent किसके अगेंस्ट, तो हमने किया है अगेंस्ट यहाँ पर mg, वो वर्क डन कितना होगा सभी के केस में mgh के ही बराबर होगा। सब केस में क्या सा होगा बेटा, mgh के, क्योंकि अभी हमने पढ़ा, क्या पढ़ा कि कांस्टेंट फोर्स इनटू उसकी डायरेक्शन में displacement, constant force into force की डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट। तो यहां पर भले ये इंक्लिनेशन में गया, फोर्स की डायरेक्शन में तो ये हाइट ही काउंट होगी बेटा, बोलो यस और नो। फोर्स की डायरेक्शन से मतलब है अपने को, और फोर्स की डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है उससे मतलब है। और अगर मैं यहां पर आपसे पूछूं बेटा work done by M G, तो उनमें तीनों ही केसेस में आंसर क्या आएगा, एम जी एच आएगा। आई बात समझ में? तीनों ही केसेस में यहां पर आंसर क्या आएगा बेटा, एम जी एच आएगा। तो यहां पर हमें एक नोट पॉइंट मिल जाता है, नोट पॉइंट मिल जाता है, और वो ये कि जो वर्क डन है बेटा, work done by M G, work done by M G और against it, work done by M G और अगेंस्ट इज, वो कैसा है बेटा, इज पाथ इंडिपेंडेंट। कैसा है बेटा जी वो path independent, is path independent. Work done by M G और अगेंस्ट इट इज कैसा है बेटा, वो पाथ इंडिपेंडेंट है। इसीलिए हम एम जी के वर्क डन को किसी भी पाथ से वो आ रहा है, फर्क नहीं पड़ेगा, हमेशा वो सेम ही रहेगा। तो यहां पर हम क्या बोलेंगे बेटा, mg और इसके अगेंस्ट लगाया गया जो फोर्स है, इसीलिए फोर्स ऑफ ग्रेविटी, इसीलिए force of gravity, force of gravity is क्या होगी बेटा यहां पर, इज कंजर्वेटिव। इज कैसा होगा बेटा, is conservative force, force of gravity is conservative force. तो what do you mean by conservative force? जिनका वर्क डन कैसा होता है बेटा, कंजर्वेटिव फोर्सेस जिनका वर्क डन कैसा होता है, जिनका वर्क डन जो होगा वो होगा पाथ इंडिपेंडेंट। जिनका वर्क डन कैसा होगा बेटा, पाथ इंडिपेंडेंट, पहली चीज। और दूसरा, दूसरा work done in a round trip क्या हो जाएगा बेटा, work done in a round trip क्या हो जाएगा बेटा, work done in a round trip is equal to zero. एक राउंड ट्रिप अगर पूरी कंप्लीट कर दी तो वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ऐसे फोर्सेस को हम कंजर्वेटिव फोर्सेस कहते हैं। कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड के लिए whatever work we do against conservative forces that will store as a gravitational potential energy. देखिए आपने देखा होगा यहां पर, ये मेरा पहला फ्लोर है, ये मेरा दूसरा फ्लोर है, यहां पर पार्टिकल रखा था, हमने इसको उठा के यहां रखा, कितना वर्क किया आपने, एम जी एच के बराबर। इसके कॉन्फ़िगरेशन में चेंज हुआ, अगर इसके कॉन्फ़िगरेशन में चेंज हुआ तो हम यहां पर क्या बोलेंगे बेटा, कि work done against conservative forces वो किस में चला गया, तो वो चला गया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर क्या होगी, एम जी एच के बराबर होगी। और ये बेसिकली क्या होता है, ये होता है work done by external agent, ठीक है, work done by external agent, जिसमें हम वर्क जब कर रहे हैं तो पार्टिकल स्लोली स्लोली शिफ्ट किया जा रहा है, यहां पर चेंज इन काइनेटिक नहीं होती है, इसी वजह से एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन ही ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो जाता है। Is that clear? और यहीं से एक रिलेशन बनता है बेटा फिर कि conservative forces is written as minus of D U divided by, हम इसको बोलते हैं डी आर। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। क्या ये बात भी आप लोगों की पड़ी हुई है बेटा? मैंने सारे डॉट्स ना एक साथ कनेक्ट कर दिए, मैंने सारे डॉट्स क्या कर दिए बेटा, एक साथ कनेक्ट कर दिए, ठीक है everyone? Yes, minus of D U by D R. अब इक्विलिब्रियम जब पढ़ाएंगे तब इस कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे, खैर अभी तो ठीक है, चलो आ जाओ, अब आगे बात करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट, अरे हमने 90 पेजेस का कंटेंट कर लिया यार, 76, ओके ठीक है। <laughs> तो समझ रहे हो, 90 पेजेस का कंटेंट हमने जो है कवर कर लिया बेटा। चलिए अच्छी बात है, अच्छी बात है, बहुत पढ़ाई हो गई, बहुत पढ़ाई हो गई है ना। चलिए आ जाइए फटाफट से। तो क्या करने वाले हैं बेटा, क्या करने वाले हैं, इस पर चर्चा करते हैं थोड़ा सा क्विकली क्विकली। क्या होगा, ये मेरे पास एक फ्लोर है, ये मेरे पास एक फ्लोर है, इस फ्लोर पे मैंने यहाँ पर एक ये रखा है इस तरह से बॉक्स, ठीक है, विच इज़ अ रेक्टेंगल। ये मैंने रखा है यहाँ पर एक सर्कल, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे रखा एक सर्कल, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे रखा है बेटा एक ट्रायंगल, ठीक है, एक क्या रखना है बेटा मैंने यहाँ पर ट्रायंगल, ठीक है, तो ये मैंने ट्रायंगल रख दिया, दिख रहा है सभी लोगों को एवरीवन, ठीक है। और यहाँ पर मैंने रखा है बेटा एक स्क्वायर इस तरह से, ठीक है, ये क्या हो गया मेरा स्क्वायर हो गया। तो let's, let's have a look. तो यहाँ पर इस लाइन को हम बोल रहे हैं datum. What do you mean by datum? Datum समझाते हैं। ये क्या बोल रहे हैं बेटा, इस लाइन को अपन, इस लाइन को अपन बोल रहे हैं डेटम। डेटम का मतलब होता है एक ऐसा रेफरेंस एक्सिस जहां पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है।
डेटम का मतलब होता है कि ऐसा रेफरेंस एक्सिस जहां पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है। इसकी हाइट एच है, तो इसका ग्रेविटेशन यहां पर जब आप देखोगे तो इसका सेंटर ऑफ मास कहां पर होगा, एच बाई टू पर। तो इसके लिए पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, M G H by two हो जाएगी। यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ होगा, तो इसके लिए हाइट कितनी हो जाएगी बेटा सेंटर ऑफ मास की, आर के बराबर। तो इसके लिए पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, एम जी आर। अगर इस ट्रायंगल का हाइट, इस ट्रायंगल का हाइट बेटा अगर कितना है, आर है, तो यहाँ पर इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पर आएगा, कहीं यहाँ पर आएगा, और वो आएगा एच बाई थ्री पर। और एच आपने कितना लिया, आर के बराबर। एच आपने कितना लिया बेटा, आर के बराबर। लेट अस सपोज दैट। तो यहाँ पर आप बोलोगे कि सर ये हो जाएगा M G R by three, यहाँ पर ये स्क्वायर है, ए है, ये भी ए है, तो ये कितने पर आएगा बेटा, इसका, इसका gravitational potential energy will be M G और कितना हो जाएगा, हेलो हेलो, आ रही है आवाज अब? अब आ रही है बेटा? एम आई ऑडिबल नाउ? तो यहां फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, यू है डेटम डिपेंडेंट, डेल्टा यू होता है डेटम इंडिपेंडेंट, और जो यू होता है बेटा वो डिफाइंड होता है केवल और केवल कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए। Non conservative forces are those, non conservative forces are those जिनका वर्क डन पाथ पर डिपेंड करता है, जिनका वर्क डन पाथ पर डिपेंड करता है और जिनका वर्क डन राउंड ट्रिप में जीरो नहीं होता है। एग्जाम्पल के तौर पर फ्रिक्शन। कंजर्वेटिव फोर्सेस कौन-कौन से हैं? कंजर्वेटिव फोर्सेस का यदि आप एग्जाम्पल देखेंगे बेटा तो कंजर्वेटिव फोर्सेस में आपका, आ, ग्रेविटेशनल फोर्सेस, ठीक है ना, ग्रेविटी फोर्सेस, उसके बाद में स्प्रिंग फोर्स, ठीक है, उसके बाद में स्प्रिंग फोर्स, उसके बाद में, आ, इलेक्ट्रिक फोर्स, ये सारे के सारे कैसे होते हैं बेटा, कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं जिनका वर्क डन, जिनका वर्क डन किस पर डिपेंड नहीं करता है, पाथ पर डिपेंड नहीं करता है। बताइए यहां तक सबको बात समझ में आ गई?
एवरीवन? तो कंजर्वेटिव फोर्सेस समझ में आ गए, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस समझ में आ गए, ठीक है। चलिए अभी मुझे रुको एक मिनट यार, थोड़े पेजेस है ना, थोड़े पेजेस बनाने पड़ेंगे अब मेरे को पहले। हाँ जी ठीक है, एक मिनट है ना। चलिए आइए करें कहानी शुरू। ओके चलिए आ जाइए, आ जाइए, फटाफट से आ जाइए, फटाफट से आ जाइए। इतनी बात समझ में आ गई तो सारी बातें। Work done by gravitational force से समझ में आ गया, work done against gravitational force से समझ में आ गया, पोटेंशियल एनर्जी समझ में आ गई, ठीक है। अब यहां पर जो वर्क डन बाय ग्रेविटी होता है वो, अ, पुलिंग ऑफ अ चेन, ठीक है, work done by gravity in pulling of a chain. तो नेक्स्ट यहाँ पर जो भी आपका नंबर आएगा थ्री, उसके बाद में फोर्थ नंबर, ठीक है। Very very most interesting concept है बेटा। Work done, work done in, work done in pulling chain back on the table, right. तो यहां पर अगर हमारे पास कोई टेबल है, यहां पर अगर हमारे पास कोई टेबल है और इस टेबल में what we do have, we have a chain which is hanging like this, वो अगर इस तरह से हैंग कर रही है and we have to pull this off, ठीक है, ऊपर की तरफ अपने को वापस इसको खींचना है। तो जब इसको ऊपर की तरफ वापस खींचना है इस चेन को, चेन में टोटल यहाँ पर इसका मास m है, टोटल लेंथ इसकी L है और चेन का एक पोर्शन जो यहाँ पर L है बेटा, तो कितना part, nth part is hanging, ठीक है ना, कितना बेटा यहाँ पर one nth part is hanging, ऐसे लिखेंगे अपन इसको, one by N, uh, of the total length, one by N of the total length is यहाँ पर क्या हो गया बेटा, हैंगिंग, ठीक है। अब अगर इतनी हैंग कर रही है, वर्क डन कितना करेंगे? तो सबसे पहले जब ये ऐसे हैंग कर रही है तो इसका जो सेंटर ऑफ मास है बेटा ना, वो आइडेंटिफाई करते हैं। इसका सेंटर ऑफ मास आएगा वहां पर जहां पर इस टोटल लेंथ का हाफ होगा। टोटल लेंथ का हाफ कहां पर होगा, एल बाई टू एन पर, ठीक है। तो सेंटर ऑफ मास कहां लोकेटेड है वो हम पहले मार्क कर देते हैं। सेंटर ऑफ मास इसका लोकेटेड है, सेंटर ऑफ मास इसका लोकेटेड है ऊपर से, ऊपर से L divided by two N पर। बोलो यस और नो।
तो the situation is very similar to, situation is very similar to कि यहाँ पर मेरे पास एक मास है जिसकी वैल्यू m बाई एन है और उसको मुझे उठा के यहाँ रखना है। कितना हाइट ऊपर लेकर जाना है, बड़ा सिंपल है, height L by two N, H is equal to L by two N लेकर जाना है। तो जब किसी मास को उठा के एच हाइट ऊपर रखना है तो वर्क डन कितना करेंगे, अपन करेंगे work done M G H के बराबर बेटा। लेकिन एम कितना होगा, एम बाई एन होगा, बोलो यस और नो, ठीक है, एम बाई एन होगा, जी जी होगा और एच की value L divided by two N होगी। तो correct answer in pulling of the chain on the top of the table is M G L divided by two N square. बोलो यस और नो, क्लियर है। अब एक एग्जांपल बता देता हूं पीवाईक्यू का। यहां पर one sixth part of chain, one sixth part of chain hanging from table, from table, find work done in pulling on the top. ठीक है, तो ऊपर खींचने में कितना काम करना पड़ेगा, यहां वन सिक्स्थ में जो n है वो क्या होगा बेटा, सिक्स हो जाएगा। तो पता है आंसर क्या होगा, W is equal to, हम लिखेंगे सर एम जी एल, नीचे लिखेंगे टू और यहां पर n की जगह लिखेंगे सिक्स का होल स्क्वायर, छत्तीस दूनी बहत्तर, M G L divided by कितना हो जाएगा सेवेंटी टू। खत्म सवाल, बोलो यस और नो। बीच में लीव नहीं करूंगा बेटा, इनफैक्ट मैं ना फटाफट से कंप्लीट करूंगा। इनफैक्ट मैं जो है फटाफट से क्या करूंगा बेटा, कंप्लीट करूंगा। मतलब जो है <clears throat> सारी चीज़ें साथ साथ में चला भी रहा हूं and I will finish entire thing. बस एक चीज़ यार, एक चीज़ मुझे सब लोग बताओ, अभी अभी अपन डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि आप लोग भी यहीं पे हो, आप लोगों के लिए मुझे काम करना है एंड, uh, आप ही लोगों के लिए, uh, सुबह आठ बजे से काम कर भी रहा हूँ। It's been three o'clock now, eight o'clock to three o'clock, मतलब कितने हो गए बेटा, सात घंटे हो गए अपने को, है ना। तो मुझे एक बात बताइए, um, can I do one thing, क्या मैं centre of mass collision and rotation का एक छोटा वीडियो अलग से दे दूं आपको रिकॉर्ड करके? जल्दी बताओ, ठीक है, जल्दी बताओ। तो वर्क डन का ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, work done by variable force से समझ में आ गया। अब यहां पर आता है बेटा आपका फिफ्थ वाला पार्ट जिसमें हम बोलेंगे sir work done by friction, ठीक है, work done by, work done by friction, और समझिएगा कि क्या ये कहना चाहता है, work done by friction, work done by friction, है ना, क्योंकि ये बहुत लंबा हो जाएगा अदर, क्योंकि अभी अगर मुझे सेंटर ऑफ मास, हाँ, centre of mass and uh, centre of mass collision and rotation अगर अभी अपन ने और आगे कंटिन्यू किया ना, this will be very very long then, समझिए ना प्लीज। नहीं नहीं, सीरीज तो कंटिन्यू होगी। Next lecture will be on Saturday, next lecture will be on Saturday. कल ही मैं आप लोगों को एक सेशन अवेलेबल करवा दूँ। अपन एक काम करते, देखो नेक्स्ट सेशन में ना थोड़ा सा, क्योंकि टाइम बहुत लग रहा है, टाइम बहुत लग रहा है and we don't have to give that much of time. मुझे था कि यार मैं हाथ से लिख लिख के अगर फॉर्मूलाज लिखूँगा सारे तो बच्चे भी बहुत अच्छे से कलेक्ट कर पाएँगे चीज़ों को। वो हो रहा है, this is very very effective, ये है बहुत इफेक्टिव, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो गया बेटा। तो हमारा प्रैक्टिस, बाकी चैप्टर्स, बाकी सब्जेक्ट, वो सब परेशानी में आ जाएँगे, तो वो मैं समझ रहा हूं। तो नेक्स्ट टाइम से मैंने तरीका थोड़ा सा चेंज कर देना है, कराऊँगा तो मैं पूरा, तो either, either centre of mass collision rotation का अलग से एक वीडियो, या फिर centre of mass collision rotation और पार्ट टू ऑफ इलेवेंथ, वो पूरा, वो सारे चैप्टर्स एक साथ। नो नो नॉट पीपीटी बेटा ऋतिक, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंटरेस्टिंग सोचा है मैंने, मैं आई कांट टेल यू, ठीक है। हाँ, तो सेंटर ऑफ मास के बाद के सारे एक साथ कर देते, वर्क एनर्जी पावर तक का भी रख लेते। हाँ चलेगा, गुड। ये हुई ना बात यार, ये हुई फ्यूचर डॉक्टर्स वाली बात, ये हुई चैंपियंस वाली बात। सेट टू के साथ डन डन, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। चलो, वर्क डन बाय फ्रिक्शन। देखिए, जब भी कभी कोई एक ब्लॉक दूसरे ब्लॉक के ऊपर रखा होता है, whenever a block is placed on one block, है ना, इसके ऊपर फोर्स लगाया गया। अब ये साथ चलेंगे या नहीं चलेंगे तो अपन फ्रिक्शन में देखते ही हैं, ठीक है, F equals to M A के कॉन्सेप्ट से कि अगर आपने यहां पर फोर्स लगाया तो ये जो ब्लॉक हैं, ये ऊपर वाला जो ब्लॉक है ना बेटा, देखो ध्यान से सुनना, ऊपर वाला ब्लॉक यहां पर मान लीजिए इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है, क्योंकि आपने F फोर्स किसके ऊपर लगाया, M1 के ऊपर, तो ये तो इस फोर्स को बियर कर रहा है, तो इसकी तो कोई लिमिट नहीं है, ये मर्जी जितना एक्सेलरेशन कर सकता है depending on the value of this F। लेकिन अगर इन दोनों के बीच में फ्रिक्शन है बेटा, यहां पर अगर ये सरफेस कैसा है आपका, यहां पर रफ है, ध्यान से सुनना, यहां पर सरफेस कैसा है, ये आपका रफ है, रफ है, तो M2 को चलाने वाला कौन है? आपने M2 को M2 के ऊपर फोर्स नहीं लगाया, M2 तो चल रहा है M1 के फ्रिक्शन की वजह से, ठीक है। तो यहां पर बेटा अगर आपने M1 पे फोर्स लगाया और M1 ने M2 पर फोर्स लगाया तो M2 M1 पर फोर्स लगाएगा, बोलो यस और नो। तो जो तुम्हारा M2 है, जो तुम्हारा M2 है वो किसकी वजह से चल रहा है? M2 जो है उसको हम बोलेंगे M2 केवल, M2 क्या होता है बेटा, M2 केवल F की वजह से चल रहा है। किसकी वजह से? F की। M2 केवल F की वजह से चल रहा है, बोलो यस और नो। चमक गया कि नहीं चमका? बोलो यस और नो। तो इसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन जो होगा A2, A2 maximum, पता है वो कितना हो सकता है? वो म्यू जी के बराबर हो सकता है, इससे ज्यादा होगा ही नहीं मैक्सिमम। लेकिन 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 A1 की कोई लिमिट नहीं है, ये हम कह सकते हैं A1 की कोई लिमिट नहीं है, वो यहां पर डिपेंड करता है किसके ऊपर, कोई लिमिट नहीं है, वो डिपेंड करता है डिपेंडिंग ऑन F के ऊपर। जितना F होगा उतना ज्यादा A1 होगा, बोलो यस और नो। Fine everybody. तो बेटा अगर मुझे सबसे पहले तो ये पता लगा जाए कि what is the value of F, so that यहां पर इस कैपिटल F की वैल्यू कितनी होगी, so that, so that, uh, blocks move together, so that यहां पर कंडीशन क्या हो जाए बेटा, ब्लॉक्स मूव टुगेदर। आ जाइए जरा, दोनों साथ साथ चले उसके लिए कंडीशन क्या होगी? दोनों साथ साथ चले उसके लिए कंडीशन ये है कि भाई कॉमन एक्सेलरेशन जो हो वही इस मैक्सिमम एक्सेलरेशन के बराबर हो जाए, क्योंकि देखो इसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना हो सकता है, म्यू जी, और कॉमन एक्सेलरेशन कितना बोल रहे हो आपकी, F divided by total mass which is कितना बेटा, M1 plus M2, और ये जो M1 plus M2 है यही कॉमन वैल्यू किसके बराबर है, म्यू जी के। तो F की मैक्सिमम वैल्यू जो हम अलाउ करेंगे, F की जो मैक्सिमम वैल्यू हम अलाउ करेंगे बेटा वो होगा M1 plus M2 into में किसके बराबर, म्यू जी के। इससे ज्यादा फोर्स नहीं लगा सकते, अगर इससे ज्यादा फोर्स लगाया तो ब्लॉक सेपरेट हो जाएंगे। ठीक, अब ध्यान से सुनना, अब ये दोनों साथ साथ चलेंगे बेटा, साथ साथ चलेंगे तो राइट साइड मूव करेंगे, डिस्प्लेसमेंट एक्स होगा। तो work done by F on, work done by F on M two, तो देखो यहां पर फ्रिक्शन भी राइट में लगा, डिस्प्लेसमेंट भी राइट में हुआ, तो ये वर्क डन कैसा होगा, पॉजिटिव एफ इंटू में एक्स। लेकिन work done of this friction on M one, तो तुम्हें पता चलेगा बेटा, तो तुम्हें पता चलेगा कि सर एम वन के ऊपर फ्रिक्शन ऑपोजिट लग रहा है लेकिन डिस्प्लेसमेंट राइट में हो रहा है, तो यहां पर आएगा माइनस का एफ एक्स। तो work done, total work done बेटा, ठीक है ना, वर्क डन टोटल किसका, फ्रिक्शन का, जितना प्लस उतना माइनस, आंसर हो जाएगा जीरो। बोलो यस और नो। तो work done by friction, work done by friction क्या हो सकता है, तो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। तो यहां पर कुछ बातें लिखेंगे, उन्हें ढंग से हमको समझना है बेटा। तो work done by, work done by static friction, इसको अच्छे से समझिएगा। Work done by static friction can be, can be positive, negative and zero, but work done की जब आप बात करोगे बाय काइनेटिक फ्रिक्शन बेटा, जब बॉडीज मूव करने लग जाएगी, work done by kinetic friction is always कैसा होगा, इज ऑलवेज नेगेटिव। ये तुम्हें पता होना चाहिए। बोलो यस और नो। <coughs> नेगेटिव <coughs> नेगेटिव ही क्यों होगा? Kinetic friction will come into the picture only when there is a relative sliding. आपने एक ब्लॉक को जब पकड़ के खींचा और वो रिलेटिवली खिसक गया, तो उसके रिलेटिव खिसकने की वजह से, रिलेटिव खिसकने की वजह से ही तो काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा, और वो काइनेटिक फ्रिक्शन हमेशा डिस्प्लेसमेंट से ऑपोजिट होगा, इसलिए काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क डन ऑलवेज नेगेटिव होगा। बोलो यस और नो। क्लियर है? क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब आइए यहां पर नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट चर्चा, ठीक है। इतना क्लियर हो गया वर्क डन बाय सब कुछ सारी चीजें। नाउ आता है next which is work done by friction, sorry work done by spring forces, ठीक है ना। तो work done by spring force, तो वर्क डन बाय जब स्प्रिंग फोर्स हम बात करेंगे बेटा, कोई भी अगर आपका एक स्प्रिंग है जो अपनी नेचुरल स्टेट में था, जो अपनी एक नेचुरल स्टेट में था और उसको आपने पकड़ के खींच दिया अगर एफ फोर्स लगा के, तो वो यहां पर के एक्स एक यहां पर क्या करता है बेटा, के एक्स एक फोर्स बिल्ड कर लेता है ताकि वो वापस अपनी नेचुरल लेंथ में आ सके, ठीक है। तो work done by external agent in pulling the, uh, यहां पर दिस, उसका आंसर, उसका वैल्यू आता है बेटा हाफ के, और वो होता है एक्स फाइनल का whole square minus X initial का होल स्क्वायर। यही अगर पूछा जाएगा वर्क डन बाय स्प्रिंग तो होगा minus of half के, और ये होगा बेटा एक्स फाइनल का whole square minus x initial का whole square. Is that clear? Spring forces का work done is always negative. Spring forces का work done is always negative, ठीक है। ऐसा कहना गलत हो जाता है कई सारे केसेस में। क्यों? क्योंकि बेटा sometimes you will be having x initial more than the x final, तब फिर यहां पर ये वर्क डन कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो कई बार ऐसे कॉन्सेप्चुअल लॉजिकल सवाल होते हैं जिसमें बात होती है कि work done by spring forces is always negative, तो ऐसा नहीं होता है। प्लीज थोड़ा सा ध्यान से देखें आप, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए कॉन्सेप्ट नंबर सेवन पर आए बेटा। कॉन्सेप्ट नंबर सेवन इज, ठीक है, वर्क एनर्जी थ्योरम, ठीक है, work energy theorem. Background music चलना चाहिए इसके लिए, तो जैसे ही अपन लिखे ना वर्क एनर्जी थ्योरम, ठीक है, तो वो, वो एक आ, गाना तो है यार कौन सा, ठीक है, आया आया करके कुछ तो आता है ना, मेरे को म्यूजिक अब बताने नहीं आ रहा, बट यस म्यूजिक चलना चाहिए, क्योंकि ये वर्क एनर्जी थ्योरम यहां से शुरू होकर लगभग हर चैप्टर में अपनी टांग अड़ाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये भगवान है हमारे लिए। क्या है बेटा, ये भगवान है हमारे, भगवान तो यही है। कौन है ये? हमारे भगवान है। वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहते हैं ये? ये कहते हैं कि work done by all the forces is equals to change in kinetic energy. Kinetic energy क्या होती है अभी पढ़ाता हूं। Work done by all the forces is equals to क्या होगा बेटा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अब ये ऑल द फोर्सेस में कौन कौन है, क्या क्या है? Work done by all the forces में work done by external agent होगा, work done by conservative force होगा, work done by non conservative force होगा, is equals to change in kinetic energy. Work done by conservative forces is equals to होता है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी बेटा। तो यहां से जो work done by external agent plus work done by non conservative forces है वो हो जाता है change in kinetic energy plus यहां पर चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। बोलो यस और नो, क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या ये बात समझ में आ रही है? ये बहुत ज़्यादा यूज होने वाली चीज़ है। अगर नॉन कंजर्वेटिव यहाँ पर कंडीशन है बेटा कि इफ, आगे चल के मैं बताऊंगा, यहाँ पर इसको अपन बोल देते इफ ये work done by external agent भी जीरो हो जाए एंड अगर आपका work done by non conservative forces भी जीरो हो जाए तो उस कंडीशन में change in kinetic energy plus change in potential energy is equal to zero होगा। और इसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम बोलते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी बेटा। क्या कहते हैं इसको? यही हमारा कहलाता है कंजर्वेशन, क्या कहलाता है बेटा? Conservation of, conservation of एनर्जी। क्या कहा जाएगा? इसी को हम कहेंगे conservation of energy. Is that clear? क्या ये लॉजिक सबको समझ में आ गया? ये जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है इसको अपन लिखते कैसे हैं? You initial plus क्या लिखेंगे बेटा? Kinetic energy initial is equal to U final और प्लस लिखेंगे काइनेटिक एनर्जी फाइनल। क्लियर? ऐसे एप्लीकेशन इसका हम करेंगे बेटा, इसका एप्लीकेशन एक्सटेंसिव होता है कहां पर, तो इसका एप्लीकेशन हम अभी डिस्कस करेंगे वर्टिकल सर्कुलर मोशन में। वर्टिकल सर्कुलर मोशन में इसका एप्लीकेशन डिस्कस करने वाले हैं। बस बेटा प्रणति 10 मिनट और, 10 मिनट और, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड, ठीक है। मेरे लिए भी ये नया एक्सपीरियंस था कि पूरा एक साथ लिख के पढ़ाना कितना वक्त लेता है। It is taking a lot of time, ठीक है। तो <laughs> we can't do this next time onwards. I have a fantastic idea यार, मतलब इतना गजब का दिमाग में बात आई है कि लिखना भी होगा और लिखना नहीं भी होगा, टाइम भी कम लगेगा और रिवीजन भी बहुत तगड़ा वाला होगा, ठीक है। बस ये है कि मेरी बैकएंड मेहनत बहुत बढ़, तुम्हारा तो फायदा हो जाएगा, वो होना भी चाहिए, तुम्हारे इस भाई की बैकएंड मेहनत बहुत बढ़ जाएगी। मेरे को पूरा पार्ट टू इलेवेंथ का कंप्लीट करने के लिए घर पे कम से कम 12-13 घंटे अलग से मुझे राइटिंग वर्क करना पड़ेगा। बट कोई बात नहीं यार, तुम लोगों का प्यार मोहब्बत ही इतनी साथ होती है, है ना। I was missing all these things यार, मतलब काफ़ी टाइम से I was in the offline classes ना, तो वक्त नहीं मिल रहा था ये सब बताने का। अच्छा, Offline classes से याद आया यार बेटा कि अभी अगर if anyone wants to come, like अगर इंदौर सेंटर आना चाहते हैं या आ, आपके कोई छोटे भाई बहन अगर कोई अगर इंदौर सेंटर में कनेक्ट होकर मुझसे पढ़ना चाहते हैं, तो we have started new batches, freshly batches शुरू कर दिए हैं एंड सभी बैचेस पर फ्लैट 40% ऑफ है बिकॉज ऑफ दिस आरंभ। और अगर किसी को ऑनलाइन भी पढ़ना है यार, ठीक है, तो मैंने फाल्कन बैच अपना लॉन्च किया है ऑलरेडी, मेरी प्रोफाइल पर जाकर आप देख सकते हो 2025 के लिए, जिस पे you guys can apply M S live code, आपको वहाँ पर फ्लैट 10% ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी वो आपको नाइन ट्रिपल नाइन की प्राइसिंग दिखाएगा, तो नाइन ट्रिपल नाइन की प्राइसिंग दिखाएगा, बट उसको ऑफ करके आप फोर ट्रिपल नाइन रुपीज़ में एक्सेस कर पाओगे यूजिंग दिस कोड, ठीक है। तो this is what you guys can get. और अगर आप ऑफलाइन में आते हो तो, तो स्वागत है यार, फिर तो मतलब नेक्स्ट लेवल कहानी हो जाएगी। तो चलिए एप्लीकेशन मैं वहां करवाऊंगा। अभी हम बात करते हैं वापस से काइनेटिक एनर्जी पर। काइनेटिक एनर्जी जो होती है बेटा उसको अपन बोलते हैं हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है ना। अगर आप इसमें मास से मल्टीप्लाई करोगे और मास से डिवाइड करोगे तो यही काइनेटिक एनर्जी जो है क्या हो जाएगी बेटा, P square divided by P square divided by two M हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, P square divided by two M हो जाएगा एवरीवन, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी और यहाँ पर मोमेंटम में रिलेशन हमने पढ़ लिया। अब सवाल इस पर कैसे आते हैं, परसेंटेज चेंज वाले सवाल कैसे आते हैं बेटा, परसेंटेज चेंज वाले। तो इफ कंडीशन बता देते हैं, if change percentage change If percentage change in delta P is less than or equal to 10%, then percentage change in kinetic energy would be, percentage change in kinetic energy would be हो जाएगा सीधा 2 times of delta P by P into 100. But, but if the percentage change is more than what we are talking about, तो फिर उस कंडीशन में आपको यहाँ पर 2 से मल्टीप्लाई ना करके, जैसे एक एग्जांपल करा देता हूँ, ज़्यादा अच्छे से, अ, ध्यान रहेगा आपको। एक एग्जांपल करा देता हूँ कि P initial is equals to P but and K initial is equals to यहाँ पर बोला आपको, आ, कितना से K, ठीक है, या P initial is equals to P but K final आपको बोल दिया है, P final is equals to आपको बोल दिया यहाँ पर कि, आ, 300%, ठीक है, 300% मोर देन P। इसका मतलब P final आपका हो जाएगा P प्लस थ्री पी, मतलब कि वो कितना हो जाएगा बेटा, फोर पी हो जाएगा। तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितना होगा, P square divided by two M होगा। काइनेटिक एनर्जी फाइनल कितना होगा, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल में तुम्हें लिखना पड़ेगा फोर पी का whole square divided by two M, तो ये हो जाएगा बेटा कितना, sixteen P square divided by यहाँ पर टू एम। तो आपको हमेशा परसेंटेज निकालने के लिए देखना है कि यहाँ मल्टीप्लायर कौन है, यहाँ मल्टीप्लायर कौन है, और इन दोनों मल्टीप्लायर में तो परसेंटेज चेंज इन जब काइनेटिक एनर्जी देखोगे तो वो आ जाएगा 16 माइनस एक और इनटू में कितना हो जाएगा बेटा 100, तो 1500% आ जाएगा आंसर। तो समझ आ रहा है कैसे सोचना है एवरीवन, समझ आ रहा है कैसे सोचना है बेटा? चलिए लास्ट फटाफट डिस्कस कर लेते हैं वर्टिकल सर्कुलर मोशन। लास्ट फटाफट डिस्कस कर लेते हैं बेटा वर्टिकल सर्कुलर मोशन। लेकिन उसके पहले एक सवाल और करा देता हूं। देखो एक सवाल और करा देता हूं। इफ यहां पर ऐसा बोला है बेटा, if kinetic energy is increased by, if kinetic energy is increased by, uh, कितना यहाँ पर 300%, then, then find percentage increase in momentum would be. तो देखो काइनेटिक एनर्जी के रिलेशन से मोमेंटम को क्या लिखा जा सकता है, under the root of two M K लिखा जा सकता है। क्या लिखा जा सकता है, under the root of two M K. Initial kinetic energy अगर मेरी के है तो इनिशियल मोमेंटम मेरा क्या होगा बेटा, इनिशियल मोमेंटम होगा under the root of two M K only, right. तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, के प्लस तीन सौ प्रतिशत मतलब थ्री के। थ्री हंड्रेड परसेंट का मतलब है बेटा, थ्री हंड्रेड परसेंट का मतलब है तीन गुना बढ़ा देना। थ्री हंड्रेड परसेंट का मतलब है तीन गुना बढ़ा देना, मतलब फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी बेटा, फोर के। तो यहां पर पी फाइनल कितना होगा, ये हो जाएगा under the root of two M और यहां पर आपको लिखना पड़ेगा फोर के, इसका टू बाहर आ जाएगा फोर का बेटा, अंदर रूट क्या बचेगा टू एम के। यहां पर मल्टीप्लायर टू है, यहां पर मल्टीप्लायर बेटा वन है।
तो फाइनल और इनिशियल में कोएफिशिएंट देखो कि क्या है, तो और उस हिसाब से अगर आपको परसेंटेज चेंज चाहिए, ठीक है, परसेंटेज चेंज चाहिए तो आपको कुछ भी नहीं करना था, आपको बस टू माइनस वन और इंटू में हंड्रेड कर देना था। जैसे आपने किया आपको आंसर पता चल जाएगा कि सौ परसेंट कितना बेटा, सौ परसेंट। यस और नो एवरीवन, क्लियर है बच्चों, क्लियर है? बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बेटा, अब इतना अगर समझ आ गया, यहां तक अगर क्लियर हो गया तो उसके अलावा बात करते हैं, उसके अलावा बात करते हैं। अब आता है आपका vertical circular motion. Next concept कौन सा था, ये हमारा सेवेंथ नंबर कॉन्सेप्ट हो गया, एट्थ नंबर कॉन्सेप्ट आ जाएगा। तो एट्थ नंबर कॉन्सेप्ट क्या है हमारा, vertical circular motion. Vertical circular motion, vertical circular motion में जो सवाल आते हैं बेटा वो ये कि अगर कोई पार्टिकल है जिसको हमने रस्सी से बांध के रखा है, रस्सी से बांध के रखा है, और वो पार्टिकल अगर यहाँ से, यहाँ से उसको राउंड करवाना है कंप्लीट, तो ये पॉइंट अगर ए है, ये पॉइंट अगर बी है, राइट, तो यहाँ पर आपको पूछा है फॉर वन कंप्लीट राउंड, ठीक है, फॉर वन कंप्लीट राउंड, यहाँ पर देखिए यू मिनिमम और यहाँ पर जो होगा वो होगा वी मिनिमम, ठीक है, यहाँ पर जो होगा वो होगा बेटा वी मिनिमम. तो आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए for looping the loop, condition है बेटा for looping, for looping loop, loop complete करने के लिए for looping loop what we have to say, U minimum का जो वैल्यू होगा that would be under the root of five G R होना चाहिए। कितना होना चाहिए बेटा, फाइव जी आर होना चाहिए। एंड वी मिनिमम का वैल्यू कितना होगा बेटा, तो वो under the root of G R होगा, under the root of G R होगा। टेंशन मिनिमम कहां पर होगा, तो tension will be minimum at T will be minimum, T minimum कहां पर होगा, एट बी, और उसकी वैल्यू क्या होगी, उसकी वैल्यू होगी टी मिनिमम की जीरो। टी मिनिमम की वैल्यू क्या होगी बेटा, जीरो। एंड उसके बाद अगर टी मैक्सिमम की बात करोगे तो वो कहाँ पर होगा, वो होगा एट ए, और उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो टी मैक्सिमम की वैल्यू हो जाएगी सिक्स एम जी के बराबर। किसके बराबर बेटा, सिक्स एम जी के बराबर। एक बात आपको और बता दें कि ये जो टी मैक्स होगा माइनस टी मिनिमम होगा, इसका डिफरेंस हमेशा सिक्स एम जी रहेगा एट ऑल स्पीड बेटा, ठीक है ना। ये क्या होगा सर, एट ऑल स्पीड, हर स्पीड पर ये वैल्यू क्या रहने वाली है बेटा, सेम रहने वाली है। This will never ever going to be change. ठीक, क्लियर है, ओके, अब यहाँ पर देखिए कंडीशन यहाँ पर है, अगर u का वैल्यू, ठीक है ना, फर्स्ट पॉइंट, अगर u का value less than under the root of two G R है तो यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर होगा ऑसिलेशन। यहाँ पर क्या होगा बेटा आपका ऑसिलेशन। अगर u का value more than under the root of two G R है but less than under the root of five G R है तो फिर यहाँ पर होगा पैराबोलिक मोशन। पार्टिकल का कैसा होगा बेटा, पैराबोलिक मोशन होगा। पार्टिकल का कैसा मोशन होगा बेटा, पैराबोलिक मोशन होगा। क्या यहाँ तक बात समझ में आती है सब लोगों को, एवरीवन? ठीक है। अगर if particle attached, if particle attached, attached to rod, if particle attached to rod then u minimum की वैल्यू हो जाएगी under the root of four G R and यहाँ पर v minimum हो जाएगा उस कंडीशन में जीरो। V minimum क्या हो जाएगा बेटा, जीरो। ये हमें याद रखना है सारे केसेस बेटा हर तरह के सवाल को करने के लिए। बोलो यस और नो, रख लोगे, याद रख लोगे बच्चों, जल्दी से याद रख लोगे? ठीक है। Vertical circular motion, vertical circular motion में, ठीक है, इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट केसेस क्या-क्या होते हैं उसको देखिएगा जरा। नीट के बच्चे अक्सर इस तरह के सवाल को गलत करते हैं और वो होते हैं ये सवाल, ठीक है ना। यहाँ पर आपको बोला गया है कि एक हेमिस्फेरिकल बाउल है बेटा, क्या बोला गया आपको, एक हेमिस्फेरिकल, यहाँ पर मान लीजिए कि स्फीयर है और इस स्फीयर में यहाँ पे पार्टिकल को रख के हमने धक्का दिया। तो आपसे पूछा है कि where at what angle it will leave the contact, at what angle it will leave the contact, ये वाला एंगल आपसे पूछा होता है। It is based on the conservation of energy, purely based on conservation of energy. Let us suppose that यहाँ पर वो कॉन्टैक्ट छोड़ने वाला है, ठीक है। दो बातें पूछी जा सकती है, एक तो हाइट पूछा जा सकता है कि बताइए सेंटर से किस हाइट पर छोड़ा, और एक थीटा पूछा जा सकता है। एक तो ये हाइट पूछी जा सकती है और एक आपको थीटा पूछा जा सकता है, दोनों में से कुछ भी, ठीक है भैया। तो हम सबसे पहले तो कहां पर ये कॉन्टैक्ट छोड़ेगा, तो whenever any body loses its contact, ठीक है ना, क्या होगा बेटा, whenever, whenever any body, whenever any body loses its contact, वहां पर कॉन्टैक्ट लूज करने की शर्त है n is equal to zero.
तो अगर पार्टिकल यहाँ पे था, यहाँ से अगर हमने डेटम मान लिया तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में जो लॉस होगा वही तो काइनेटिक एनर्जी में गेन होगा। तो यहाँ पर पार्टिकल के पास क्या होगी बेटा, एक वेलोसिटी होगी, बोलो यस और नो। तो हम लिखेंगे जो भी होगा लॉस, जो भी होगा बेटा यहाँ पर क्या लॉस, ठीक है, किसमें, इन, जो भी होगा यहाँ पर loss in gravitational, loss in gravitational potential energy is equals to क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पर आपका गेन होगा इन काइनेटिक एनर्जी, बोलो यस और नो एवरीवन। अब अगर मेरा ये डेटम था यहाँ पे, अगर ये मेरा डेटम था यहाँ पे, या मैं बोलूँगा कि सर ये मेरा डेटम था यहाँ पे, बोलो यस और नो, तो ये कितनी हाइट है जहाँ से ये नीचे आ रहा है, तो टोटल आर में से एच माइनस करना है अपने को। क्या माइनस करना है बेटा, आर में से एच। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में लॉस तो हुआ M G R minus H, कितनी काइनेटिक एनर्जी गेन करी, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। जहां पर हम एच को क्या लिख सकते हैं, H is equal to R cos theta, put the value there. तो ये हो जाएगा सर आपका एम से एम कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा जी आर बाहर आ गया, ये बन, बन जाएगी one minus cos of theta is equal to, अच्छा ये टू इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, is equal to V square. इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दो एवरीवन। पूरा सवाल ही करा दे रहा हूँ मैं, पूरा सवाल ही करा दे रहा हूँ, इसके बाद जस्ट पावर बचा है तो और कोई बड़ी बात है नहीं, पूरा सवाल ही करा दे रहा हूँ। तीन घंटे ही सात घंटे पूरे हो गए, ठीक है, <laughs> और दो चैप्टर रह गए, सात घंटे पूरे हो गए वो तो ठीक है, दो चैप्टर रह गए। चलिए, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था ये मेरे लिए भी, राइट। वी स्क्वायर की बात करते बेटा, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो क्या होगा कि बाहर की तरफ एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा जिसकी वैल्यू होगी M V square over R, right. और इसका सेल्फ वेट एम जी जो होगा नीचे की तरफ होगा, ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा, तो वो एम जी का कॉस कंपोनेंट इधर आएगा। नॉर्मल तो जीरो हो ही गया है। इक्वेशन क्या बनेगी बेसिकली, इक्वेशन बनेगी कि सर जो एम जी का कॉस थीटा है वही बैलेंस कर रहा है किसको, M V square over R को लिमिटिंग कंडीशन में, क्योंकि प्लस नॉर्मल लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो जीरो हो जा रहा है। तो एम से एम कैंसिल हुआ, तो वी स्क्वायर की जगह क्या लिख देंगे, वी स्क्वायर की जगह टू जी आर, यहाँ पर one minus cos of theta, V square की जगह वी कैन राइट बेटा G R cos of theta, G R से जी आर कैंसिल करेंगे, यहाँ पर आएगा टू और ये कॉस थीटा टू उस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री कॉस ऑफ थीटा, तो cos of theta would be two by three बेटा। तो यहाँ पर अगर हाइट पूछिए एच तो वो क्या होगा, आर कॉस थीटा, तो वो हो जाएगा सर टू बाई थ्री। कहाँ पर लूज करेगा, एट हाइट टू बाई थ्री, ठीक है, अंडरस्टूड एवरीवन। तो सिंपल है। चलिए आते हैं नेक्स्ट, व्हाट इज पावर, है ना, मेरे ख्याल से it's number nine, it's number nine, number ninth concept. Power क्या चीज़ होती है, तो पावर के बारे में जब हम बात करेंगे तो रेट ऑफ डूइंग वर्क, ठीक है ना। पावर क्या होता है बेटा, रेट ऑफ डूइंग Rate of doing work मतलब सीधी सी बात है, power P is equals to D W divided by D T होगा। मतलब हम यहाँ पर बोल सकते हैं अगर वर्क डन को आपने कांस्टेंट कर दिया तो पावर जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है। तो a person with a more power, more power will do same work in a less time, ठीक है ना। तो यहाँ पर P ज़्यादा कब होगा, जब T कम होगा, ठीक है ना। तो more power, more P more means, P more means less time, P more means less time needed to complete job. Okay, clear है यहां तक सबको? डन है? चलिए अब यहां तक समझ आ गया। वर्क यहीं से, यहीं से पावर का एक फॉर्मूला क्या बनता है बेटा, यहीं से पावर का एक फॉर्मूला बनता है, power P is equal to F into में वी। और ये पावर कौन सा होता है बेटा, इंस्टेंटेनियस पावर। ये कैसा पावर होता है बेटा, this power is instantaneous power, ठीक है ना। कैसा पावर होता है बेटा, इंस्टेंटेनियस पावर होता है। Is that clear? ठीक है, ये बात भी समझ में आ गई। कहीं किसी को कोई कंफ्यूजन, कहीं किसी को कोई दिक्कत नहीं बेटा, ठीक है। अगर पावर P कांस्टेंट होता है, अगर पावर P कैसा है बेटा, यहाँ पर कांस्टेंट है, और इसको अपन क्या लिखेंगे, D W divided by D T. तो यहाँ पर ये क्या होता है, P T is equals to, P T is equals to अपन क्या लिखेंगे sir, P T is equals to total work, और टोटल वर्क होगा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर, और change in kinetic energy half M V square के बराबर होगी अगर इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है तो। मतलब कोई कार अगर रेस्ट से किसी स्पीड v को एक्वायर कर रही है तो final kinetic energy half M V square होगा और वो पी टी के बराबर होगा। तो यहाँ से velocity directly proportional to T to the power one by two. So जो एक्स होगा वो directly proportional to T to the power three by two, yes और नो। और जो यहाँ पर एक्सलरेशन होगा बेटा, एक्सलरेशन जो होगा वो हो जाएगा inverse T to the power minus one by two, क्योंकि भाई वेलोसिटी से x में जाने के लिए इंटीग्रेट किया इसलिए पावर बढ़ा दी, और वेलोसिटी से x पे ए पे आने के लिए अपन ने क्या किया, तो अपन ने वहाँ पर किया है इन डिफरेंशिएशन, इसलिए अपन ने पावर जो है वहाँ पर एक घटा दी, ठीक है ना। आई बात समझ में, क्लियर है सबको? तो बेसिक लॉजिक समझ में आ गया, किसी को कोई परेशानी, किसी को कोई दिक्कत। अब यार है ना एक कॉन्सेप्ट जो ये D M by D T वाला बहुत जोता, बहुत जोरदार आता है, वो है आपका होस पाइप वाले सवाल, ठीक है ना। तो जैसे यहाँ पर कुआं है और कुएं में से पानी खींच के बाहर फेंकना है, किए होंगे ना ऐसे सवाल, है ना, और गलत भी बहुत होते नहीं, क्या बोलते हो? बोले यार सर किए तो हैं, किए तो हैं, लेकिन लास्ट मिनट पर अब ऐसा लग रहा है कि सब कुछ बिखरा बिखरा सा है ना।
नहीं, वो 2000 क्वेश्चन पीवाईक्यूज नहीं होंगे बेटा, दैट विल बी, हाँ एनर्जी टॉपिक उतना ही था बेटा, एनर्जी टॉपिक उतना ही था, काइनेटिक एनर्जी में और क्या ही होता है यार, ठीक है। अच्छा, तो कोई भी पंप जो आपने यहाँ पे सेटअप करके रखा है, कोई भी पंप जो आपने यहाँ पर सेटअप करके रखा है, उस पंप में यहाँ पर जो भी आपके पास है ना वो है सेटअप, राइट, वो यहाँ से पाइप कनेक्ट करके, यहाँ से अपन ऐसे पाइप कनेक्ट करके और क्या करेंगे, पाइप के ज़रिए पानी को बाहर ले जाएँगे। तो जब पानी यहाँ से बाहर ले जाएँगे तो यहाँ से पानी एक पर्टिकुलर रेट से बाहर निकलेगा और उस पानी का रेट होगा D M by D T. उस पानी का रेट क्या होगा बेटा, D M by D T. ध्यान से सुनना। और डी एम मतलब मास, और मास मतलब डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और वॉल्यूम को आपको लिखना पड़ेगा D V divided by D T, right. तो यहाँ पर डेंसिटी तो डेंसिटी रहेगा, वॉल्यूम को लिखोगे क्रॉस सेक्शनल एरिया इंटू में length D L divided by D T. तो ये बेसिकली बन जाता है रो इंटू ए इंटू में velocity with which water is coming out. क्या बन जाता बेटा, velocity with which water is coming out. तो कितनी काइनेटिक एनर्जी से ये बाहर आ रहा है वो यहां पर आपको, तो पहले तो ये कि जब आपको वर्क डन करना है तो वो वर्क डन दो जगह पर लगेगा बेटा। कहां कहां पर, एक तो सबसे पहले आपको डी एम जी एच यानी कि पानी को एच हाइट उठाने में भी, और प्लस दूसरा उस पानी को अगर आपको कहीं पर फेंकना है तो उसको भी आपको भेजना पड़ेगा, राइट। तो जो पावर होगा, पावर वो क्या होगा, डी डब्ल्यू डिवाइडेड बाय क्या होगा, डी टी। तो आप यहां पर बोलेंगे वो हो जाएगा sir D M divided by D T, और इनटू में ये क्या होगा सर, इनटू में ये होगा जी एच, और प्लस ये क्या हो जाएगा बेटा हाफ, ये क्या होगा आपका, this is D M divided by D T, और इनटू में क्या हो जाएगा वी स्क्वायर। तो finally the power would be rho A V, है ना, rho G H into A V, rho G H, और प्लस हो जाएगा बेटा यहाँ पर आपका half rho A V cube. तो काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी के क्यूब पर डिपेंड करती है। तो अगर किसी भी, किसी भी होस पाइप से रेट ऑफ वाटर अगर मुझे क्या करना है बेटा, डबल करना है, तो स्पीड को मुझे यहाँ पर क्यूबिक फॉर्मेट में देखना पड़ेगा। हाफ एम वी स्क्वायर नहीं होता है, यहाँ पर एम भी वेलोसिटी के साथ आता है, इसलिए यहाँ पर वी का क्यूब हो जाता है। और अगर आप मान लीजिए यहाँ पर खाली बोलेंगे कि सर, आ, वेलोसिटी तो हमको ज़ीरो रखनी है, तो पावर खाली यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी एम जी एच और डिवाइडेड बाय हो जाएगा डी टी, यानी कि केवल पानी ऊपर उठाना है और वहीं के वहीं गिराना है, आगे तक नहीं फेंकना है, तो फिर ये पावर हो जाएगा। बताइए सबको यहां तक समझ आया कि नहीं? कम ऑन एवरीवन, आ गया समझ में? राइट। नोट्स आज और अभी इसी वक्त दे दूंगा बेटा मैं, बिल्कुल एक मिनट की देरी नहीं करेंगे नोट्स देने में, ठीक है। दो चीज़ों पर आपके साथ बात करनी बेटा, एक तो ये कि अभी ट्रिपल नाइन का जो फोर ट्रिपल नाइन का ऑफर है that will be drop down to यहाँ पर नाइन ट्रिपल नाइन से फोर ट्रिपल नाइन पर आ चुका है। एम एस लाइव कोड लगाकर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं फाल्कन बैच। फाल्कन बैच कौन सा है बेटा? तो neet 2025 के लिए वन ईयर बैच है, वन ईयर बैच है जिसमें कंप्लीट डिटेल में मैं खुद सारी चीज़ें पढ़ाऊंगा। कब से स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट डेट बता देते हैं आप लोगों को। स्टार्ट डेट जो है फाल्कन का वो है बेटा twenty fourth April, twenty fourth April से शुरू हो रहा है, ठीक है, राइट एवरीवन। अब ये पहली चीज़ थी। दूसरी ऑफलाइन, ये है ऑनलाइन के लिए बेटा, ठीक है ना, अगर कोई ऑनलाइन सपोर्ट चाहता है तो, ठीक है। फिर आप बात करते हैं सर ऑफलाइन में, तो ऑफलाइन में दो बातें आपको बताते हैं, ठीक। पहली तो ये कि दो बड़े अपडेट मैं आपको दे देता हूं। पहली एक तो बेटा अगर कोई लखनऊ का है, ठीक है ना, अगर कोई लखनऊ का है तो मैं उसके लिए अपडेट पहले कर देता हूं कि नाइनटीन्थ अप्रैल को मैं लखनऊ में रहूंगा। If anyone wants to come and meet me, ठीक है ना, तो हमारा गोमती नगर में हमारा सेंटर है, ठीक है ना, गोमती नगर में हमारा सेंटर है, I will be there, ठीक है, गोमती नगर में रहने वाला हूं मैं 19 अप्रैल को, ठीक है। तो लखनऊ में मिलते हैं अगर किसी को मिलना है। 2024 के पहले, 25 के पहले कोई इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए, कुछ अगर आपको क्वेश्चंस चाहिए, कुछ अगर आपको मेरे आ, बनाए हुए असर्शन रीजंस चाहिए, तो I will be there at Gomti Nagar और ये सारी चीज़ें वहाँ पर पहुंचकर आपको मिल सकती हैं। दूसरा ये बेटा कि अगर किसी को मुझसे पढ़ना है तो मैं इंदौर के सेंटर्स पे ऑफलाइन पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो अगर आप क्लास ट्वेल्थ में अगर कोई आपका जूनियर है या आप हैं, आप अगर प्लान कर रहे हैं 2025 के लिए, या फिर अगर आप ड्रॉपर हैं, या फिर अगर आप क्लास इलेवेंथ में हैं, तो तीनों ही के लिए बेटा यहाँ पर टू ईयर का प्रोग्राम, यहाँ इन दोनों जगह पर वन ईयर का प्रोग्राम और फ्लैट 40% ऑफ में आपको मिल सकता है। कब तक? तो टिल फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल, ठीक है ना। ये ऑफर लिमिटेड पीरियड तक है, ऑफलाइन में भी ऑनलाइन में भी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। More info on 2000 question, super forum बेटा, I will prepare one video date wise, कब कब करवाऊंगा, कैसे करवाऊंगा, कौन कौन से दिन करवाऊंगा, ठीक है, क्या क्या करवाऊंगा वो मैंने आपको बताया है। ये सारी चीज़ें अगर आपको क्लियर हो गई है, और आज यार बिल्कुल दिल से आप सब लोगों को शुक्रिया करने का मन कर रहा है, बिकॉज बहुत तसल्ली से शांति से बैठ के हमने पढ़ा यार। BAHUBali PHYSICS वाकई में बाहुबली अंदाज में हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या क्या एक्सप्लेन किया था मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ सभी बच्चों को, ताकि जो अभी नए नए आए हैं उन्हें पता चल जाए।
तो physics में दो सेक्शन है, Class eleventh and class twelfth. चार एनसीईआरटी पार्ट्स हो गए बेटा, Class eleventh के दो है ना, और क्लास ट्वेल्थ के दो। तो दो दो तो थ्योरेटिकल क्लासेस है बेटा, पार्ट वन पार्ट टू करके, ठीक है, और दो दो क्लासेस हमारी क्वेश्चंस की होंगी, जैसे पार्ट इलेवन के एक हज़ार क्वेश्चन एक साथ और ट्वेल्थ के एक हज़ार क्वेश्चन एक साथ। अब पाँच सौ सवाल एक दिन में हो पाएंगे, नहीं हो पाएंगे, अगर एक दिन में नहीं हो पाए तो इसको ब्रेक कर देंगे Class को, ठीक है ना। फिर उसके बाद में एक सिंगल Class में NCERT points to ponder, complete NCERT one day में पॉइंट्स टू पॉन्डर समझाते हुए सारे खत्म कर दूंगा। Complete experimental physics with question, जितने भी एक्सपेरिमेंट है, अट्ठारह टोटल एक्सपेरिमेंट है, जिसमें से सत्रह करने लायक है, अठारहवां तो करना ही नहीं है, तो सेवनटीन एक्सपेरिमेंट्स में क्वेश्चन के साथ एक्सप्लेन करूंगा बेटा, ठीक है। ये भी एक दिन सेशन होगा। ग्राफ बेस्ड पर हम वक्त के साथ देखेंगे, अगर वक्त रहा तो हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ग्राफ्स भी करेंगे, अदरवाइज नहीं तो रहने देंगे। Every day fifty most expected question, बाईस अप्रैल से ये कहानी मैं शुरू कर दूंगा आप लोगों के साथ, जिसमें सेक्शन बी मतलब सेक्शन वाइज करेंगे, section A and section B ऐसे करेंगे। सेक्शन ए में हम क्या करेंगे, तो सेक्शन ए में होगा एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस का सिलसिला, सेक्शन बी में एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स होंगे कंपलसरीली। तो अगर आप बाहुबली सीरीज को फॉलो कर रहे हैं और अगर आप मेरे साथ, दो बातें, डेली जो हम अभी Class कर रहे हैं उससे रिवीजन हो रहा है और बाकी सारी चीज़ें बहुत अच्छे से हम मैनेज कर पा रहे हैं, ठीक है। अब जो Class है हमारी वो नेक्स्ट Class कब होगी, तो परसों होगी, यानी कि सैटरडे को होगी, ठीक है। टाइम उसका बस जो है वो नाइन ओ क्लॉक या टेन ओ क्लॉक हो सकता है। उसके पीछे रीज़न ये है कि मेरी सुबह आठ से साढ़े नौ ना Class लगी हुई है, आठ से साढ़े नौ मेरी Class लगी हुई है ऑफलाइन में, तो वो कंप्लीट करके फिर मैं पढ़ाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। तो थोड़ा सा मुझे हर तरफ टाइम देना है और आ, मतलब अब ये सौभाग्य कह लो दुर्भाग्य कह लो, जो जैसे समझना है समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। तो सिस्टम आ, बहुत सारी चीज़ों के लिए मुझे जिम्मेदारी देता है बेटा, वो मुझे निभानी निभानी होती है, करनी होती है, सारी बातें चल रही हैं। तो Offline classes हैं, उसके साथ मैं मैनेज कर रहा हूँ चीज़ें, तो थोड़ा बहुत टाइम में ऊपर नीचे हो जाता है, तो टाइम को लेकर आप शांत रहिए, मैनेज करिए। बाकी आज का सेशन आपको कैसा लगा do let me know. सात घंटे हो गए हैं बेटा, आपको भी सात घंटे हो गए, मुझे भी। वो इसलिए हो गए हैं क्योंकि हमें हिम्मत हारनी नहीं आती। सात घंटे से हम एक जगह पर बैठे हैं, एक जगह पर बैठकर हम पढ़ रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि हमें कुछ जीवन में अच्छा करना है, बेहतर करना है, आगे बढ़ना है। And for that we need to sit really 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 long hours. मतलब अब वो वक्त है जहां पर आपको पूरा पूरा टाइम बैठना है, ठीक है ना। और इतनी ज़्यादा देर बैठकर जब हम आ, बेहतरीन चीज़ें करेंगे तो फिर डेफिनेटली नेक्स्ट level पर पहुंच पाएंगे, ठीक है ना। डन है एवरीवन? जाते जाते कुछ सुना दें आपको?
जाते जाते कुछ सुना दें आपको, जाते जाते कुछ सुनाते हैं, तो याद रखिएगा ये बातें, ठीक है। तो Bahubali physics, Bahubali physics by Mahi sir. एक चीज चाहिए बस, आप लोगों का बेइंतहा, आप लोगों का प्यार चाहिए सीरीज पे, ठीक है। सो खड़ा हिमालय बता रहा है, खड़ा हिमालय बता रहा है, डरो ना आंधी पानी में, खड़े रहो तुम अविचल होकर हर संकट तूफानी में। आएंगे यार संकट, एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, दस नहीं, बहुत, लेकिन हम हर संकट के लिए तैयार हैं। तो खड़ा हिमालय बता रहा है, डरो ना आंधी पानी में, खड़े रहो तुम अविचल होकर हर संकट तूफानी में, डिगो ना अपने प्रण से। जो सोच रखा है, जो ठान रखा है कि Bahubali physics पूरी करूंगा, सोच रखा है कि इतने क्वेश्चन लगाऊंगा, सोच रखा है कि इतना रिवाइज करूंगा, तो खड़ा हिमालय बता रहा है, डरो ना आंधी पानी में, खड़े रहो तुम अविचल होकर हर संकट तूफानी में, डिगो ना अपने प्रण से तुम, डिगो ना अपने प्रण से तुम, सब कुछ पा सकते हो प्यारे, डिगो ना अपने प्रण से तुम, सब कुछ पा सकते हो फ्यूचर डॉक्टर प्यारे, तुम भी ऊंचे उठ सकते हो, छू सकते हो नभ के तारे। अचल रहा जो पथ पर अपने, अचल रहा जो पथ पर अपने, लाख मुसीबत आने में, मिली सफलता जीवन में उसको, जीने में मर जाने में। ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। एंड, uh, ये सीरीज है, हम कंप्लीट करेंगे, अच्छे से करेंगे, आपका साथ मिलेगा, आपका प्यार मिलेगा, ठीक है। तो wish you all the very best, bye bye, take care. PDF में शेयर करवा रहा हूँ बेटा अभी, राइट नाउ राइट अवे, ठीक है, तो हो जाएगी। चलिए तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, आनंद में रहें, पढ़ाई करते रहें। Wish you all the very best. अगले सेशन को लेकर हम शुरुआत करेंगे कहानी, अम, सैटरडे सुबह 10 बजे के अराउंड सेशन रहेगा, तो बैठते हैं अपन, ठीक है। चलो बच्चों, bye bye, take care, love you all. हाँ जी, एक एक बच्चे के कमेंट और ज़रूर चाहिए मुझे, ठीक है ना। चलिए बाय, टेक केयर।